Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज से मैं आपको पढ़ाना स्टार्ट कर रही हूँ क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश। ओके, आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश विस्तार नहीं, फ्लेमिंगो बुक का पहला चैप्टर द लास्ट लेसन। ठीक है, ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है और आज मैं आपको इसकी एनसीईआरटी की एक एक लाइन को बहुत ईजिली समझा दूंगी और बहुत शॉर्ट टाइम में हम इस चैप्टर को कवर कर लेंगे। ठीक है, ये चैप्टर फिर आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा, चाहे कोई भी क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में इस चैप्टर से, आप उसे सॉल्व कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो ये तो रहा इंट्रोडक्शन इस वीडियो का। अब शुरू करते हैं हम अपने चैप्टर को। चैप्टर का नाम क्या है? लास्ट लेसन। देखो गाइस, हमारा पहला चैप्टर है क्लास का और नाम ही क्या है इसका? लास्ट लेसन। ठीक है, बल्कि इसका लास्ट लेसन पता है आपका नाम क्यों है? क्योंकि इसमें बहुत बड़ी सीख छुपी हुई है जो आज हमें जो है पढ़ने को मिलेगी। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम अपने चैप्टर को। चैप्टर के राइटर कौन है? चैप्टर के राइटर है एल्फोंसो डॉडेट। ठीक है, ये एक नॉवलिस्ट भी और एक शॉर्ट स्टोरी राइटर है। ये चैप्टर किस जमाने की बात है गाइस? ये वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू से भी पहले के ज़माने की बात है, 1870 और 71 के टाइम पीरियड की बात है। प्रॉपर नोट्स है, नोट्स वोट्स की कोई टेंशन मत लो, बस जो मैं बतानी हूँ वो सुनो। ठीक है, क्या चल रहा था? फ्रांस का और प्रशिया का वॉर चल रहा था। ठीक है, फ्रांस का और प्रशिया का वॉर चल रहा था। प्रशिया क्या है? एक किंगडम रहा करता था जिसमें जर्मनी, पोलैंड, ऑस्ट्रिया सबके पार्ट आते थे। ठीक है, बहुत बड़ा किंगडम था। ठीक है, प्रशिया और फ्रांस का वॉर चल रहा था। ये पुराने जमाने वॉर वॉर चलते रहते थे। ठीक है, और तो कुछ काम नहीं था, वॉर होते रहते थे हर थोड़े दिनों बाद। तो इनका वॉर चल रहा था। अब उस वॉर में क्या हुआ, फ्रांस हार जाता है और फ्रांस की दो डिस्ट्रिक्ट जिसका नाम है एल्सेस और लॉरेन, वो आ जाती है प्रशिया के कब्जे में। ठीक है, अब प्रशिया वाले सिर्फ उसकी टेरिटरी को नहीं कब्जाते, सिर्फ पॉलिटिकली उनको नहीं कब्जाते हैं, उनके ऊपर अपनी लैंग्वेज भी थोपनी शुरू कर देते हैं। ये कह देते हैं वह एल्सेस एंड लॉरेन के स्कूल के अंदर आज के बाद फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी, जर्मन लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। समझ गए भाई, वो फ्रांस है तो फ्रांस में तो फ्रेंच भाषा चलती थी। हाँ, अब जब इन्होंने उन वाली दोनों टेरिटरीज को कब्जा लिया तो इन्होंने क्या ऑर्डर भेज दिया कि भाई इनके स्कूलों में अब पढ़ाएंगे जर्मन भाषा। ठीक है, तो अब हम जानेंगे एक बच्चे की कहानी के थ्रू, एक छोटा बच्चा जिसका फ्रांस नाम है, कि जब वो स्कूल जाता है और उसे ये बात पता चलती है तो वो कैसा फील करता है और क्या होता है सिनेरियो स्कूल्स के अंदर जब एक इतना बड़ा उन लोगों को शौक लगता है कि आज के बाद वो अपनी मातृभाषा पढ़ ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं हम अपने इस चैप्टर को। तो बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ठीक है, क्या होता है, सुबह सुबह की बात होती है, फ्रांस ना लेट हो गया होता है स्कूल जाने में, वो भागता भागता स्कूल जा रहा होता है, जैसे वो नोबिता लेट हो जाता था ना। ठीक है, तो फ्रांस बिल्कुल भागता हुआ स्कूल जा रहा होता है और प्लस फ्रांस को ना स्कूल जाने में बहुत डर लग रहा होता है। अब डर क्यों लग रहा होता है समझ जाओ गाइस, उसने होमवर्क नहीं करा था, उसका ना क्लास में टेस्ट होने वाला था पार्टिसिपल्स का। पार्टिसिपल्स क्या होते हैं फ्रेंच में ना, पार्टिसिपल्स होते हैं, वर्ब्स होती है, तो फ्रेंच के पार्टिसिपल्स का उसका टेस्ट था और पढ़ाई वढ़ाई उसने कुछ करी नहीं थी, भागता भागता डरता डरता वो स्कूल जा रहा था। अब क्या हुआ, रास्ते में वो देखता है यार बड़ा सुहाना सा मौसम हो रहा है, बिल्कुल अच्छा सा चमचमाता सूरज निकल रहा था, उधर चिड़िया चहचहा रही थी और दूर कहीं एक फील्ड में एक सॉ मिल थी। सॉ मिल क्या होता है, जहाँ लकड़ियाँ कट रही होती है, उसके पीछे वो नज़र देखता है तो वहाँ प्रशियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे थे। तो ये एक एग्जाम्पल है कि उनके ऊपर अब प्रशिया का कब्जा हो गया था, तो प्रशियन के सोल्जर्स वहाँ पर ड्रिल कर रहे थे। वो देखता है, कहता है भाई बड़ा मज़ेदार मौसम हो रहा है, क्या माहौल सेट हो रखा है, मन नहीं कर रहा स्कूल जाने का बिल्कुल भी, मतलब उसका मन कर रहा होता है कि मैं स्कूल ना जाऊँ, सोचता है बंक मार लूँ क्या, ना जाऊँ स्कूल। बट फिर वो कहते हैं मैंने अपनी सारी स्ट्रेंथ गैदर करी कि नहीं नहीं भैया स्कूल तो जाना ज़रूरी है। मैंने हर चीज़ को रेजिस्ट करा, वो मुझे काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा था सुहाना मौसम और चिड़िया वगैरह, बट मैंने वो सब छोड़ा, मैं भागने भागते अपने स्कूल जाना शुरू कर देता हूँ। अब जब वो स्कूल जा रहा होता है तो रास्ते में आता है उसके टाउन हॉल, ठीक है। अब टाउन हॉल पे ना एक बुलेटिन बोर्ड लगा होता है, स्कूल में भी होते हैं बुलेटिन बोर्ड जिसमें नोटिस आते हैं, हाँ। तो ये जो टाउन हॉल था उसमें बहुत भीड़ लगी हुई थी और फ्रांस बताता है कि ये जो टाउन हॉल का बुलेटिन बोर्ड है इसमें पिछले सालों से ना हर बार कोई ना कोई बुरी खबर आती है। कभी कोई लॉस्ट बैटल की खबर, यानी कि कोई जो जंग हार गए हैं फ्रांस के लोग, या फिर कोई ऑर्डर आ रहा है ऑफिसर्स के थ्रू, सब गलत गलत खबरें इस वाले बोर्ड से आती है। तो फ्रांस जाते जाते ध्यान नहीं देता, उस भीड़ पे कहता है पता नहीं क्या है, आज भी कोई बुरी खबर आई होगी, और फ्रांस भागता भागता जा रहा होता है। अब जब फ्रांस भागता हुआ स्कूल की तरफ जा रहा होता है तो पीछे से बुलेटिन बोर्ड के पास में दो जन खड़े होते हैं। कौन होते हैं? एक होता है ब्लैक स्मिथ, वो जो लोहे लोहार होते हैं ना, वो खड़ा होता है, और उसका शागिर्द खड़ा होता है, उसका अप्रेंटिस, अप्रेंटिस मतलब जो उसका साथ में काम सीखता था, वो उसको आवाज़ लगा के कहते हैं कि ओ फ्रांस आज जल्दी मत कर, तुझे आज स्कूल जाने में कोई लेट नहीं होने वाली है। तो उसको लगता है कि भाई ये मेरा मजाक उड़ा रहे हैं, क्यों मुझे पीछे से ऐसे आवाज़ लगा के बोल रहे हैं, हे बाप डोंट गो सो फास्ट, अभी बहुत टाइम है तुम्हें स्कूल जाने में, ऐसे करके बोलते हैं। तो उसे लगता है मेरा मजाक उड़ा रहे हैं ये, बट एक्चुअली में वो मजाक नहीं उड़ा रहे थे, कुछ बात का मीनिंग था इसका, वो अभी आपको बाद में समझ आएगी। फ्रांस भागता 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 स्कूल पहुंच जाता है। स्कूल जैसे ही पहुंचता है तो वो उसके जो टीचर थे, क्या नाम था उसके टीचर का, एम हैमिल, उनके गार्डन में पहुंचता है, उसकी सांस फूल जाती है, वो दो मिनट सांस लेता है, ठीक है, भागते हुए पहुंचा था, थक गया बिल्कुल वो। फिर वो कहता है अरे भैया स्कूल आज बड़ा डिफरेंट लग रहा था, there were changes in school. कहता है रोज जब मैं स्कूल पहुंचता हूँ तो पास वाली गली तक ना स्कूल की कुछ ना कुछ बसल नॉइज आती है। बसल मतलब क्या, आप कभी अपने स्कूल के बाहर गए जाओगे ना तो कुछ आवाज़ आती रहती है, ठीक है। अ, कैसी आवाज़ें आती है, जैसे कि बच्चों के डेस्क के ओपन करने की और बंद करने की, टीचर का जो रूलर होता है ना उसको ऐसे ऐसे डेस्क पे ही मारने की, ठीक है। और क्या क्या आवाज़ें आ रही होती है, कुछ बच्चे जैसे ले-, पढ़ रहे होते हैं ना चैप्टर, आपने क्लास में देखा होगा कुछ बच्चे चैप्टर पढ़ते हैं ना तो ऐसे कान बंद कर लेते हैं और ऐसे रीडिंग कर रहे होते हैं, तो स्कूल के बाहर काफ़ी बसल नॉइज होती है। बट फ्रांस कहता है आज ना मेरे स्कूल के बाहर कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, ऐसा लग रहा था संडे की मॉर्निंग है। तो मुझसे डर लगता है क्योंकि वो घर से प्लान करके आया था कि स्कूल में शोर शराबा हो रहा होगा और मैं चुपचाप अपने क्लासरूम में छुप के जाके बैठ जाऊंगा, सर को पता भी नहीं चलेगा कि मैं लेट आया हूँ। बट स्कूल में था पिन ड्रॉप साइलेंस। वो खिड़की में से देखता है उसका जो क्लासमेट था और उसके जो टीचर थे, क्लासमेट सर अपनी जगह पे बैठे हुए थे, टीचर अपना रूलर लेके स्केल लेके ऐसे घूम रहे थे। भैया बहुत डरा पड़ा था फ्रांस हमारा कि क्लास में एंटर कैसे करूं, बट जैसे तैसे करके वो डरते डरते क्लास में एंटर करता है और वो मे आई कम इन सर बोलता है। तो बहुत ही कुछ डिफरेंट होता है। आपने तो सोचा होगा उसके टीचर डांटेंगे हमें उसको, बट आज उसके टीचर उसे नहीं डांटते। वो कहते हैं अरे बेटा फ्रांस आप इतनी लेट क्यों आए हो, हम तो तुम्हारे बिना चैप्टर शुरू करने वाले थे। और उसे कहते हैं जाके बैठ जाओ। फ्रांस कहता है अरे भैया सूरज कहाँ से निकला है, सर ने तो डांटा नहीं, बट फिर भी जाके अपनी सीट पे बैठ जाता है। अब फ्रांस जाता है अपनी सीट पे तो उसको कुछ चेंजेस स्कूल के अपने क्लासरूम में भी दिखाई देते हैं। पहले तो स्कूल डिफरेंट था ना, पेन ड्रॉप साइलेंट था, अब क्लासरूम में वो देखता है अपने सर को, उसके सर ने ना अपने सबसे बेस्ट वाले क्लोथ्स पहने हुए थे, बहुत ही ऐसे बन ठन के आए हुए थे टीचर उसके। क्या पहन रखा था, वाइट कलर की फ्रिल्ड वाली शर्ट, ग्रीन कलर का बढ़िया सा कोट और वाइट ब्लैक कलर की ना ऐसी एम्ब्रॉयडरी वाली हैट पहन रखी थी। फ्रांस कहता भाई ये वाली ड्रेस तो ना मेरे सर या तो पेरेंट टीचर मीटिंग हो गई, इंस्पेक्शन टाइप जो होते हैं या जो प्राइस डेज होते हैं उन पे पहन के आते हैं, आज क्या चक्कर है सर ने बढ़िया कपड़े पहने हैं। और दोबारा वो और ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है, ये सबसे ज़्यादा सरप्राइज होता है एग्जाम में अगर क्वेश्चन आए कि सबसे ज़्यादा सरप्राइज फ्रांस के होता है तो वो सबसे ज़्यादा फ्रांस सरप्राइज होता है ये देख के कि जो क्लास की सबसे पीछे वाली बेंचेस थी ना, पे देखता है कौन बैठा था, विलेजर्स बैठे हुए थे, पुराने मेयर हो गए, पोस्ट मेयर, पोस्ट जो पोस्टमैन थे वो बैठे हुए थे, और एक हॉसर बैठा हुआ था, ओल्ड हॉसर, उसने तीन पॉइंट वाली हैट पहन रखी थी, इसमें एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, एक टोपी पहन रखी थी, उसमें इसके तीन कोने थे, ठीक है, वो वहाँ बैठा हुआ था, वो देख के हैरान होता है ये क्यों आए हुए हैं आज यहाँ पे।
वाली बेंच
और जो वो हॉसर था उसने के पास क्या थी, एक प्राइमर थी। प्राइमर क्या होती है, एक बुक होती है, हेल्प बुक होती है, वोकैबुलरी लिखी होती है उसमें, एक प्राइमर थी, उसका चश्मा उस पर रखा हुआ था, वो कहते, और वो प्राइमर थोड़ी सी मुड़ी हुई थी, मतलब बहुत पुरानी बुक थी वो। वो बड़ा हैरान होता भाई क्या चक्कर है आज क्यों ये सब आके यहाँ बैठे हुए हैं। इतने में ही जो उसके टीचर थे एम हैमिल, वो अपने जो है ऐसे अनाउंसमेंट करने के लिए सीट पे खड़े होते हैं और वो एक ऐसी बात बोलते हैं कि हमारा फ्रांस जो है बिल्कुल हैरान हो जाता है। उसके टीचर बताते हैं कि भाई आज ये उनका लास्ट लेसन है, बर्लिन, बर्लिन प्रशिया जर्मनी, समझ गए, प्रशिया जर्मनी, पहले जर्मनी बर्लिन प्रशिया किंगडम में ही आता था, बर्लिन अभी भी जर्मनी में, तो कहता है बर्लिन से ऑर्डर आया है भाई कि आज के बाद एल्सेज और लॉरेन के स्कूलों के अंदर फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी, जर्मन भाषा पढ़ाई जाएगी। तो वो सब बच्चों को वहाँ पे बताते हैं कि बेटा आज ये आपका लास्ट लेसन है, कल से नए जर्मन के टीचर आएंगे, वो आपको जर्मन पढ़ाएंगे, तो आज मेरी तरफ से आपको ये आखिरी लेसन है, प्लीज़ सब बहुत अच्छे अटेंशन से पढ़ना। तो जैसे ही फ्रांस ये बात सुनता है, फ्रांस कहता है ये बात मुझे थंडर क्लैप लगी। थंडर क्लैप क्यों कहता है वो, भाई वो हैरान, उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। वो कहता है कि भाई मुझे ऐसा लगा कि मैं एक फ्रेंच मैन हूँ और आज के बाद मुझे फ्रेंच बोलनी ही नहीं आती होगी और मुझे फ्रेंच पढ़नी ही नहीं आती होगी, ऐसा कैसे मैं फ्रेंच मैन होगा। वो कहता है कि मुझे ऐसा लगा, देखो ऐसा कहते हैं ना जब कोई चीज़ छिन जाती है ना तब उसकी अहमियत पता चलती है। तभी भी मैं आपको कहती हूँ गाइस कि आप अभी अच्छे से पढ़ाई करो कि कल आपको काश ना बोलना पड़े अपने रिजल्ट वाले दिन। फ्रांस के साथ वही होता है, फ्रांस कहता है काश मैं पढ़ लेता। फ्रांस कहता है मुझे ऐसा फील हो रहा था कि वो मेरी ग्रामर की बुक, वो मेरी हिस्ट्री की बुक मेरी बेस्ट फ्रेंड है और वो मुझ-, मुझसे कोई उन्हें छीन रहा है। उसे लगता है कि वो उसके टीचर, उसको अपने टीचर अच्छे नहीं लगते थे, कहता था क्रैंकी लगते थे मेरे को वो, यानी कि गुस्से ऐसे रूड से। कहता है आज मुझे उन टीचर पे बड़ा प्यार आ रहा था, मैंने कहा यार मेरे सर मुझसे बिछड़ जाएंगे। फ्रांस बहुत ही मनी मन परेशान हो रहा होता है। अब इतने में ही जो है फ्रांस को अब समझ में आ जाता है सारी बातें, कहता है अच्छा ठीक है अब सर इसलिए जो है आज अच्छे कपड़े पहन के आए हैं क्योंकि वो ट्रिब्यूट दे रहे हैं अपने लास्ट लेसन को, इसलिए बढ़िया कपड़े पहन के आए हैं। और वो ये भी समझ जाते हैं कि विलेजर्स भी ना जो एम हैमिल जी है उनकी जो इतनी सर्विस, चालीस साल से एम हैमिल जी उसी स्कूल में पढ़ा रहे हैं, तो उसको समझ में आता है कि सर की सर्विसेज को भी रिस्पेक्ट देने सारे विलेजर्स आए हुए हैं, ठीक है। और फ्रांस ये सब बातें सोच ही रहा होता है कि इतने में सर लगाते हैं, फ्रांस को स्टैंड अप करते हैं कि भाई उसका टेस्ट था आज पार्टिसिपल का, वो उससे पार्टिसिपल का टेस्ट पूछते हैं।
फ्रांस ब्लैंक, फ्रांस को कुछ भी नहीं आता था, ठीक है। फ्रांस एक वर्ड बोलता है सब मिक्सअप कर देता है। फ्रांस को मन से बुरा लगता है, सोचता है कि काश कल मैं पढ़ लिया होता, आज मैं पार्टिसिपल वर्ड टू वर्ड ऐसे सुनाता कि सब बहुत हैरान हो जाते, बट नहीं आता था, बिल्कुल भी नहीं आता था उसे कुछ, तो उसके सर उसे बिल्कुल नहीं डांटते। तो एम हैमिल जी आज फ्रांस को बिल्कुल भी नहीं डांटते हैं। वो कहते हैं फ्रांस बेटा देखो तुम्हारी गलती नहीं है, चलो हम इस वाली स्लाइड पे आ जाते हैं। वो कहते हैं फिर फ्रांस बेटा तुम्हारी गलती नहीं है, सिर्फ अकेले की तुम्हारी गलती नहीं है, ये तो हमारा ह्यूमन नेचर हो चुका है, हम रोज़ कल पे काम को टालते रहते हैं, जब तक वो चीज़ हमसे छिन ना जाए ना तब तक हमें उसकी अहमियत पता नहीं चलती है। वो उसको ये समझाते हैं। फिर वो उसे कहते हैं फ्रांस बेटा सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है, तुम्हारे पेरेंट्स की भी गलती है जो तुम्हारी एजुकेशन का ध्यान नहीं रखते थे, जो तुम्हें मिल पे काम करने भेज देते थे कुछ पैसों के लिए। मेरी भी गलती है कि मैं क्या करता था, मैं किसी किसी दिन तुम्हारे को पौधों में पानी देने भेज देता था, या मैं कभी-कभी जब मुझे फिशिंग पे जाना होता था मैं स्कूल की छुट्टी कर देता था। तो सबकी सबकी मिक्स करके गलती है, सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है कि तुम आज नहीं पढ़े और तुम कल पे टाल रहे थे, हम सबकी मिक्स करके गलती है और आज हमें उस गलती का फल जो है वो भुगतना पड़ा है। फिर वो सभी लोगों को वहाँ बैठे हुए समझाते हैं कि भाई जो फ्रेंच लैंग्वेज है, अब आपको इस पर एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है वो फ्रेंच लैंग्वेज पे क्या व्यूज़ देते हैं एम हैमिल जी, वो बताते हैं कि भाई जो फ्रेंच लैंग्वेज है ना वो वर्ल्ड की सबसे ब्यूटीफुल और सबसे लॉजिकल लैंग्वेज है। और वो एट द एंड सारे विलेजर्स को और सारे बच्चों को ये समझाते हैं कि अगर वो अपनी फ्रेंच लैंग्वेज से जुड़े रहेंगे और अगर जो है कोई भी इंसान अपनी लैंग्वेज से जुड़ा रहता है तो वो key to the every prison होती है। अब इस बात का मतलब क्या हुआ, देखो गाइज, अब वो प्रशियंस के अंडर में आ गए थे, अब वो बंद हो गए थे, अब उनके पास अपनी आज़ादी नहीं थी ना, वो लोगों की आज़ादी छिन गई थी, उनसे तो उनकी भाषा बोलने की भी आज़ादी छिन गई थी। तो एम हैमिल जी समझाते हैं कि जब तक वो फ्रेंच भाषा को अपने करीब रखेंगे, जब तक वो फ्रेंच जो है उसको अपने साथ में रखेंगे, तब तक वो उनके पास हर ताले की चाबी रहेगी, तब तक वो फ्रेंच सिटीजन ही रहेंगे और वो जो है बंद नहीं रहेंगे। तो इसलिए वो सबको समझाते हैं कि वो अपनी लैंग्वेज से जुड़े रहे, सो that जो है वो कभी भी जो है बंद ना हो और वो आज़ाद रहे, ठीक है। अब इतने में ही क्या हो जाता है, उनका आगे पढ़ाई करने का टाइम आ जाता है, उनका ग्रामर लेसन स्टार्ट हो, सो उनका ग्रामर लेसन अब स्टार्ट हो जाता है। अब फ्रांस बताता है कि भाई आज जब सर ने हमें पढ़ाना शुरू करा तो मुझे एक एक बात समझ में आ रही थी, आज से पहले मुझे कभी कुछ समझ में नहीं आता था क्लास में बैठे हुए। वो कहता है मुझे समझ में नहीं आता कि भाई हमारे टीचर बहुत अच्छा आज पढ़ा रहे हैं, बहुत पेशेंटली पढ़ा रहे हैं, या मैं बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ा हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। आज मुझे सब कुछ क्लियरली समझ में आ रहा था, ऐसा लग रहा था कि एम हैमल जी अपनी सारी नॉलेज एक ही स्ट्रोक में हमारे को देना चाहते हैं, ठीक है। तो पहले उनका पूरा ग्रामर लेसन चलता है। अब ग्रामर लेसन के बाद उनका राइटिंग लेसन शुरू होता है और जैसे ही राइटिंग लेसन शुरू होता है तो सर सभी लोगों को न्यू न्यू कॉपीज देते हैं। उन कॉपीज पे क्या लिखा था, एल्सेस फ्रांस, एल्सेस फ्रांस, याद रखना। बहुत सुंदर सी कॉपीज होती है। फ्रांस छोटा सा बेबी है, <laughs> बच्चा है वो, सॉरी, वो क्या सोचता है, कहता है ये इतनी सुंदर लग रही थी कॉपी, अगर इनका फ्लैग बना के ऐसे ही वो क्लास में टांग देंगे तो और सुंदर लगेगा। और वो लोग अपना राइटिंग लेसन जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। कहता है इतने पिन ड्रॉप साइलेंस गाइज, हम लोगों ने सिर्फ सुना होगा उनकी क्लास में उस समय पिन ड्रॉप साइलेंस था। कहते हैं हम सब पेपर पे लिख रहे होते हैं ना तो खसखस करने की पेपर पे आवाज़ आ रही होती है, बीटल एक अंदर आ गया हमारी क्लासरूम में तो उसके आने की आवाज़ आ गई, बट कोई जो है इधर उधर नहीं देख रहा था, सब बहुत ज़्यादा अटेंशन से फ्रेंच पढ़ रहे थे। काश हमने पहले ऐसा पढ़ लिया होता। इतने में ही क्या होता है, जब बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस होता है तो उसको ऊपर छत की जो टीन थी उसके ऊपर पिजन की आवाज़ आती है, पिजन गुगू कर रहे होते हैं ना, उसकी आवाज़ आती है। तो वो सोचता है अपने मन में कि अब क्या ये जर्मन पिजन को भी बोलेंगे कि जर्मन में सिंग करो, और इस बात पे बोर्ड एग्जाम में भैया भर भर के क्वेश्चन आते हैं, तो इसको याद रखना। वो फ्रांस का ना मन का गुस्सा दिखा रहा होता है कि भाई उसे इतना गुस्सा आ रहा था जर्मन लोगों पे कि भाई ये क्या बात हुई, हमारी भाषा हमसे क्यों छीन रहे हो, क्या इनको भी बोलोगे, जानवरों को भी, पिजन्स को भी, कि भाई ये भी अब जर्मन बोलना शुरू कर दे। तो इस तरीके से वो अपना गुस्सा दिखा रहा होता है। तो फ्रांस को बहुत तेज़ गुस्सा आता है कि ये जो है जर्मन लोगों ने क्या करा है। अब इतने में ही फ्रांस जो है जब ये सब बात सोच रहा होता है तो वो अपने सर की तरफ देखता है। गाइस उनके सर बहुत परेशान थे, वो अपनी चेयर पे बैठे हुए थे, ठीक है। उन्होंने चालीस साल उस स्कूल में पढ़ाया, आप सोचो, और वो तब से वहीं रहते थे। वो कहता है वो ना पूरी क्लास को ऐसे देख रहे थे कि क्लास उनकी आंखों में समा जाए, ठीक है, जैसे कैमरे से फोटो क्लिक करके यादें बनाते हैं ना, तो वो ऐसे क्लास को देख रहे थे कि क्लास उनकी आंखों में, उनके दिमाग में समा जाए बिल्कुल। वो कहते हैं चालीस साल पहले मेरे स्कूल ने, मेरे स्कूल में सर ने पढ़ाना शुरू करा था, तब से अब तक सब सेम है स्कूल में, बस तब चेयर टेबल नए थे, अब पुराने हो गए हैं। तब सर ने जो वॉलनट ट्री, याद रखना ये क्या क्या चेंजेस हुए होंगे, सर ने एक वॉलनट ट्री लगाया था, तब छोटू सा था, बहुत बड़ा हो गया वो वॉलनट ट्री। सर ने एक हॉपवाइन का प्लांट करा था, अब वो भी बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया, और कोई चेंज नहीं हुआ हमारे स्कूल में। तो सर सब कुछ देख रहे थे ध्यान से कि वो बसा ले अपने दिमाग में। इतने में ही क्या होता है, फ्रांस को ऊपर से आवाज़ आती है। जो उनके सर की बहन थी ना, वो क्या कर रही थी, वो ट्रंक में कपड़े पैक कर रही थी। तो फ्रांस को और बुरा लगता है कि मेरे सर पे क्या बीत रही होगी कि कल उन्हें जाना पड़ेगा और कोई जर्मन टीचर आके यहाँ पे पढ़ाने वाला है। अब इतने में ही क्या होता है, उनकी नेक्स्ट क्लास शुरू हो जाती है हिस्ट्री की। हिस्ट्री की क्लास में छोटे छोटे बच्चे जो उनकी क्लास में होते हैं वो कुछ रीड करते हैं, बा भी ऐसे कुछ कर करके, ठीक है, एक ऐसी राइम सी अपनी रीड करते हैं। उसको जो होल्ड हॉसर है ना, वो बूढ़ा वाला हॉसर, वो भी रिपीट करता है। तो क्लास में काफ़ी अच्छा सा हंसी का माहौल बन जाता है, बट वो लोग हंस भी नहीं पाते क्योंकि वो लोगों को रोना आ रहा होता है, ठीक है। अब उनका जैसे ही ये हिस्ट्री वाला लेसन जो है चल ही रहा होता है कि इतने में घड़ी में बज जाते हैं बारह, चर्च के बेल में बारह बज जाते हैं, बहुत ज़ोर की चर्च की बेल बजने की आवाज़ आती है और एंग्लिस, एंग्लिस एक प्रेयर होती है, वो होनी स्टार्ट हो जाती है। और जो है विंडो में से फ्रांस देखता है कि वो पर्शियन सोल्जर जो उसे सुबह सुबह देखे थे ना, अब वो अपनी ड्रिल ख़त्म करके उसके स्कूल के नीचे से जा रहे थे और ये समय हो चुका था उनके लास्ट लेसन के गाइस एंड होने का। तो एम हैमिल जी जो है he stood up and then वो कुछ बोलने की कोशिश करते हैं, वो कहते हैं आई आई, बट गाइस वो कुछ बोल ही नहीं पाते हैं, समझ गए। उनका मन इतना भरा हुआ था कि वो बोल नहीं पा रहे थे, तो वो बस मुड़ते हैं पीछे और वो क्या करते हैं, चौक लेके अपने बोर्ड पे लिख देते हैं वीव लव फ्रो से, और ऐसे ही मुड़े रहते हैं। उनको मतलब वो किसी को फेस भी नहीं करने पा रहे थे, वो अपने हैंड से ऐसे जेस्चर बना देते हैं और उस जेस्चर का मतलब होता है school is dismissed, you may go, यानी कि आप जा सकते हो, क्लास एंड हो चुकी है। तो इस पे क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि क्या एम हैमिल जी ने कुछ पूछा था, कुछ बोला था एट दी एंड की क्लास खत्म हो गई है, बेस्ट ऑफ लक, आप फ्रेंच पढ़ते रहना, घर पे पढ़। नहीं भैया, उनकी हिम्मत ही नहीं हुई कुछ बोलने की। वो सो ओवरवेल्म्ड विद इमोशंस that वो सिर्फ ऐसे मुड़ते हैं, वीव ला फ्रॉस से लिखते हैं, वीव ला फ्रॉस से मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस, और वो ऐसे करते हैं और फ्रेंच क्लास डिसमिस्ड और यहाँ पे लास्ट लेसन कंप्लीट। तो ये चैप्टर का मीनिंगफुल बात है। देखो गाइस, ये आपका बोर्ड ईयर है ना, तो देखो पहले ही लेसन में हमारे को सीख दे दिया है कि हम भी पूरे साल प्रोकास्टिनेट ना करें। तो आप जितने भी मेरे भाई बहन हैं, चाहे आप साल के पहले दिन वीडियो देख रहे हो या एंड में देख रहे हो, इस लास्ट लेसन से सीख लो और अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो। एक बार रिवाइज करें चैप्टर को, दो मिनट में रिवाइज करा दूंगी। फ्रांस स्कूल के लिए लेट हो रहा था, भागते भागते स्कूल जाता है, डर लग रहा था क्योंकि टेस्ट के लिए प्रिपेयर नहीं कर रहा था। बाहर काफ़ी अच्छा मौसम था तो सोचता है बंक मार लूँ, बट नहीं मारता है, भाग के स्कूल जाता है। भागते भागते देखता है टाउन हॉल पे भीड़ थी, उसे लगता है कोई बुरी खबर ही आई होगी। वॉचर बुलाता है, भैया जल्दी मत जा, तो उसे लगता है मेरा मजाक उड़ा रहा है। स्कूल जाते हैं तो स्कूल संडे जैसा लगता है। क्लास में एंटर करता है, सर डांटते नहीं है। क्लास में जाके बैठते देखता है सर ने डिफरेंट कपड़े पहने और विलेजर्स बैक बेंचेस पे बैठे हैं। सर बताते हैं कि ये लास्ट लेसन है, वो हैरान हो जाता है और गिल्टी फील करता है कि आज तक मैंने टाइम वेस्ट अपना क्यों करा। फिर उनका जो भी लेसन स्टार्ट होता है तो उससे टेस्ट के लिए पूछा जाता है, तो वो पार्टिसिपल नहीं बता पाता, तो उससे मन ही मन बहुत बुरा लगता है कि ये मैंने ऐसा क्यों किया, क्यों मैंने पढ़ाई नहीं करी थी। तो सर उसको कहते हैं बेटा आज सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है, बिल्कुल नहीं डांटते हैं। हैमल जी कहते हैं गलती सभी लोगों की है, मेरी भी है, तुम्हारे पेरेंट्स की भी है, वो तुमसे काम करवाते थे इधर उधर और पढ़ने को नहीं कहते थे, मेरी भी गलती है, हम सबकी टोटल में गलती है। फिर ग्रामर लेसन स्टार्ट होता है तो उसे बड़े अच्छे से समझ में आता है। फिर राइटिंग लेसन स्टार्ट होता है तो पिन ड्रॉप साइलेंस में सब पढ़े होते हैं और वो जर्मन पिजन वाली बात याद रखना। एट द एंड उनका हिस्ट्री का लेसन हो रहा होता है और फिर जो है चर्च की बेल बजती है और उनका लास्ट लेसन एंड हो जाता है। एम हैमल की चालीस साल की सर्विसेज का यहाँ पे एंड हो जाता है और जो है वहाँ पे बैठे सभी लोगों को रिग्रेट हो जाता है कि क्यों उन्होंने अपनी लैंग्वेज पे ध्यान नहीं दिया। विद दिस ये chapter complete, full on clear है। आप चाहिए इसके नोट्स, ठीक है, वो आपको कम्युनिटी में मिल जाएंगे। अब बात रही इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो आएंगे बोर्ड एग्जाम के लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब के, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट गिवन है class twelfth English revision batch, वहाँ पे आपको लेटेस्ट पैटर्न के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे, चाहे वो एक्सट्रैक्ट बेस्ड हो, एमसीक्यू हो या शॉर्ट लॉन्ग हो। तो मैं चलती हूँ, बाबा जी के रान, best of luck. Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and today I'll teach you class 12th English Flamingo Books second chapter Lost Spring. Okay, तो ये जो चैप्टर है इसकी राइटर है अनीस जंग। ये चैप्टर ना उनकी एक बुक है Lost Spring Stories of Stolen Childhood, उसमें से लिया गया है। अब देखो गाइस, एक बहुत ही ना ब्यूटीफुल स्टोरी है जो हमें जो है आप मतलब काफ़ी ना इमोशनल हो गए इसे पढ़ते हुए। देखो क्या बताया गया है हमें इसमें, इसमें हमें चाइल्ड लेबर के बारे में बताया गया कि कैसे छोटे-छोटे बच्चों से उनका बचपन छीन लिया जाता है। वो बचपन के दिन जब उन्हें स्कूल जाना चाहिए, खेलना चाहिए और अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए, वो समय में वो अपने जो है घर वालों के साथ पार्टनर इन सर्वाइवल बनते हैं। वो छोटे-छोटे काम करते हैं, कभी किसी टी शॉप पे काम कर रहे हैं, कभी कहीं काम कर रहे हैं, सो that वो भी कुछ पैसे कमा पाए और वो अपना पेट जो है वो भर के रात को सो पाए। तो ये हम जानेंगे कि कैसे वो बच्चे अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। तो ये रियलिटी आज आपको पता चलेगी कि जो जो है हमें पास जो भी कुछ भी मिलता है ना हमारे को गाइस, हमें उसकी इतनी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं दैट बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पता नहीं कितना कुछ करते हैं सिर्फ और सिर्फ एक वक्त की रोटी खाने के लिए। तो चलो पढ़ते हैं हम अपने इस चैप्टर को।
पहला पार्ट है इस चैप्टर का, वो है sometimes I find a rupee in the garbage. ये जो है यहाँ पे एक हम बच्चे की कहानी पढ़ेंगे जो रैक पिकर है। रैक पिकर कौन होते हैं गाइस? जो कूड़ा बीनते हैं ना, ठीक है, पीछे वो थैला लटका के कूड़ा बीनने आते हैं। एक रैक पिकर फैमिली का बच्चा है। जो दूसरा पार्ट है उसमें हम एक बच्चे के बारे में पढ़ेंगे जो फिरोजाबाद की ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करता है, ठीक है। तो पहले पार्ट को हम शुरू करते हैं जिसमें जो है हम उस बच्चे की कहानी पढ़ेंगे जो एक रैक पिकर है। तो हमारी जो ऑथर है उनका नाम है अनीश जोंग। वो कहते हैं मेरे मोहल्ले में ना कुछ बच्चे आते थे और उनमें से एक बच्चा मैं रोज़ देखती थी कि वो गार्बेज से वो कूड़ा बीन रहा होता था। तो एक दिन मैं उसके पास गई और मैंने उससे पूछा why do you do this, तुम ऐसा क्यों करते हो? तो उसने मुझे इधर उधर देखते हुए जवाब दिया, उसे लगा मैं क्या जवाब दूं उनको, तो वो कहता है मेरे पास कुछ और नहीं है करने के लिए, मैं क्या करूं, मेरे पास यही काम है, मैं यही कर रहा हूँ। तो अनीश जुंग उसको कह देती हैं, राइटर कहती हैं उसको कि why don't you go to school, तुम स्कूल क्यों नहीं जाते? और जैसे ही वो ये बोलती है, कहती है मुझे बड़ी शर्म आई और मुझे लगा कि क्या एडवाइस मैंने उसे दे दिया है, क्या खोखली बात मैंने उसको कह दी है, क्योंकि उन्हें भी पता था अगर स्कूल होता तो वो बच्चा चला जाता, बोल के वो खुद शर्मा जाती है कि क्या बोला मैंने इस बच्चे को। तो वो बच्चा ये रिप्लाई करता है, कहता है there is no school, मेरे आसपास में कोई स्कूल नहीं है, when they will build one I will go. They कौन हुए? गवर्नमेंट। वो कहता है गवर्नमेंट अगर बना देगी, दे कौन है यहाँ पे? गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। कहते हैं जब वो बनाएंगे तो मैं चल जाऊंगा, यानी कि उस बच्चे में तो चाहत है ना पढ़ने की, बट उसके पास फैसिलिटी नहीं है। तो हमारी ऑथर उससे ऐसी कह देती है, कहती है अगर मैं स्कूल बनाऊंगी तो बेटा तुम आओगे? तो भाई उसकी आंखों में इतनी अच्छी चमक हो गई, वो इतना खुश हो गया उनको देखते हैं और कहता है हाँ मैं आऊँगा। और मन ही मन हमारी ऑथर थोड़ी परेशान होती है, कहती है कि मैंने उसके मन में एक उम्मीद की किरण जगा दी है। अब वो कहती है कुछ दिन बीत गए, ये बच्चा मेरे पर भागता भागता आया और मुझसे कहता is your school ready, क्या आपका स्कूल तैयार हो गया? तो कह रही उस समय मुझे बहुत एम्बेरसिंग फील हुआ कि मैंने इस बच्चे के साथ गलत करा, मैंने इसको एक झूठी उम्मीद जगा दी थी। तो वो उसको अभी रिप्लाई कर रही कहती है नहीं बेटा इस कामों में तो काफ़ी टाइम लग जाता है स्कूल वूल बनने में, उसको ऐसे बोल देती है। बट वो कहती है मुझे मन से बुरा लगा कि मैंने उसको क्या झूठा प्रॉमिस कर दिया है। पर फिर वो समझाती है, कहती है ये इस बच्चे के लिए नया नहीं है कि किसी ने इसे प्रॉमिस करा और प्रॉमिस पूरा नहीं हुआ, नहीं, ऐसा इन लोगों के साथ डेली बेसिस पे होता रहता है। जब लोग जो है जैसे पॉलिटिशियंस आते हैं और इनसे वोट्स के लिए इन्हें कुछ प्रॉमिसेस करते हैं, या लोग इनसे कुछ प्रॉमिसेस करते हैं और कल को पूरा नहीं करते, ये उसके बच्चे के लिए नई बात नहीं है, ठीक है। अब वो बच्चा आया कहाँ से था ये जान लो आप। वो बच्चा ना ढाका से आया था, वो उसकी पूरी फैमिली ढाका का का।
ढाका बांग्लादेश।
वो कहते हैं उनकी फील्ड थी अच्छी अपनी जो है बढ़िया, बट स्टॉर्म आ जाता है जब उस फील्ड में तो वो लोग उस जगह को छोड़ के एक बिग सिटी में आके सेटल हो जाते हैं, ठीक है। अब वो कहते हैं काफ़ी महीने हो गए थे मुझे उस बच्चे को जानते हुए। एक दिन मैं उसके पास गई, मैंने उसे उसका नाम पूछा। अब उसके नाम में थी एक बहुत बड़ी आयरनी। तो आयरनी क्या होती है भाई? आयरनी मतलब कि हो, मतलब बोलो कुछ और हो कुछ और जाए, ठीक है, ये होती है सिंपल सी आयरनी। जैसे कि और जो है ये बच्चा से जैसी वो मैडम नाम पूछती हैं तो वो कहते हैं मेरा नाम है साहिब आलम। और पता है इस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? साहिब आलम मतलब लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. वो कहती है अगर साहिब को अपने नाम का असली मतलब पता चल जाए ना तो वो तो बहुत हैरान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स तो क्या भाई, वैसी ज़िंदगी जीना तो क्या, वो बेचारे बच्चे के पास चप्पल भी नहीं है, वो बेयर फुट गाइस सुबह सुबह अपने दोस्तों के साथ आ जाता है, सुबह से चिड़िया आती है ना, और दोपहर तक सारा कूड़ा बीन के चला जाता है, और कूड़े को ऐसे बीनते हैं कि शायद उसमें उन्हें कुछ मिल जाएगा। तो वो कहती हैं कि मतलब मुझे ऐसा लगा कि ये बच्चे जो है कि मतलब वो आप समझ जाओगे इसकी उन्हें कैसा फील हो रहा था उन बच्चों के लिए। वो कहती है कि वो उसने उसके पूरे दोस्त थे ना, मैंने उनको एक नाम दे दिया था। क्या नाम दिया उन्होंने? उनको नाम दिया बेयर फुट बॉयज़ आर्मी। वो कह रही वो नंगे पैर सारे बच्चे सुबह सुबह आ जाते थे मॉर्निंग बर्ड्स की तरह, और मुझे काफ़ी महीने हो चुके थे, मैं उनको ना बाइक पे सबको पहचानती थी। तो एक दिन हमारी मैडम का मन करा, वो, वो एक बच्चे के पास गई और उन्होंने बोला वाई आरंट you wearing चप्पल, बेटा चप्पल कहाँ है तुम्हारी, चप्पल क्यों नहीं पहनी तुमने? तो वो छोटू सा बोलता है मेरी मम्मी नहीं लेकर आई, मेरी मम्मी चप्पल नहीं लाई मेरे लिए। तो एक जो साथ में खड़ा होता है उसने जूते पहने हुए थे, दोनों अलग अलग जूते। वो कहता है इसकी मम्मी लाएंगी भी नहीं, ये तब भी नहीं पहनने वाला है। तो फिर ऑथर उसके जूतों को देखते हैं तो वो ऐसे अपने जूते छुपाने लगता है। फिर एक छोटू सा होता है, वो कहता है मुझे जूते चाहिए। तो मतलब उन बच्चों पे जूते तक नहीं थे, चप्पल भी नहीं थी, और ये उनकी पॉवर्टी को रिफ्लेक्ट करते हैं। वो कहते हैं मैंने इंडिया में, मैं काफ़ी शहरों में घूमी हूँ, गाँव में घूमी हूँ, मैंने बहुत बार देखा है कि बच्चे जो हैं नंगे पैर चल रहे होते हैं। और कई बार इस चीज़ को बोल दिया जाता है कि ये तो ट्रेडिशन है नंगे पैर चलना, बट ये सिर्फ एक एक्सक्यूज़ है, ये एक पॉवर्टी की ही निशानी है, बहुत गहरी पॉवर्टी की निशानी है कि बच्चे चप्पल तक नहीं पहने। अब ये जब वो चप्पल वाली बात देखती है ना तो उन्हें अपनी एक कहानी याद आ जाती है। वो कहती है एक बारी के बाद है मेरे को एक आदमी मिला था, वो उडुपी से था, ठीक है, हो सकता है उनका दोस्त हो, वो उडुपी से था वो, ठीक है। तो वो उडुपी वाला जो उनका दोस्त था वो उनको अपने बचपन की कहानी बताता है। वो उडुपी वाला दोस्त बताता है कि जब वो छोटा था ना तो उसके पापा पुजारी थे एक मंदिर में, ठीक है। तो उसके पास जूते नहीं थे स्कूल पहनने जाने के लिए, तो वो रोज़ सुबह जब स्कूल जा रहा होता था तो वो उस, उस मंदिर के आगे वहीं जा उसके पापा पुजारी थे, रोज़ प्रे करता था भगवान जी को कि मेरे को जो है जूते चाहिए स्कूल जाने के लिए, और जब मेरे को जूते मिले ना, कोई भी मेरे से वो जूते खोए ना, हमेशा मेरे पास मेरे जूते रहे, ठीक है। तो वो कहते हैं अब तीस साल बाद ना मैं उसी टाउन में गई, उडुपी में, उसी मंदिर में मैं गई। अब वो वाला पुजारी वहाँ नहीं थे, कोई और पुजारी वहाँ पे थे। मैं उनके घर गई, पीछे बैकयार्ड में चेयर वेयर रखी हुई थी, प्लास्टिक की एक फोल्डिंग बिछा हुआ था वहाँ पर। जब मैं वहाँ बैठी हुई थी, एकदम से उस पुजारी का बेटा आ जाता है, वो स्कूल से यूनिफॉर्म पूरी सॉक्स वॉक्स पहन के, उसके पैरों में जूते थे, वो अपना बैग फेंक देता है फोल्डिंग पे, जैसे जैसे हम स्कूल से घर पहुँचते हैं ना, बैग वैग छोड़ो भाई हमें खाना दो, वैसे ही वो बच्चा बैग फेंक देता है फोल्डिंग पे और रख देता है फोल्डिंग के ऊपर, और उसने जूते पहने हुए थे। तो ऑथर कहते हैं कि ये कुछ डिग्री ऑफ प्रॉस्पेरिटी अब इंडिया में आ गई है कि चलो प्रीस्ट पुजारी के बेटे पे तो अब जूते हैं तीस साल बाद, बट जो रैक पिकर है, जो कूड़ा बीनने वाले हैं, वो आज भी नंगे पैर हैं। ये दिखा रहा है उनका स्टेट ऑफ पॉवर्टी। तो वो बच्चे सारे शूलेस घूमते रहते थे सड़कों पे। अब ऐसे ही वो इतना कनेक्टेड हो गई थी उन बच्चों से कि गाइस वो उन बच्चों के घर जाती हैं। मैंने कहा था ना कि वो बिग सिटी में आके सेटल हुए हैं। आई you know कौन से बिग सिटी में वो आके सेटल हुए थे? हमारी कैपिटल गाइस दिल्ली, इंडिया की कैपिटल दिल्ली में वो आके सेटल हो गए थे। कहाँ से आए थे वो? बांग्लादेश से आए थे, बता दिया था मैंने। और डिटेल में पढ़ते हैं क्यों आए थे। आपको पता है नाइनटीन वन में बांग्लादेश वॉर हुआ था और तब बहुत सारे रेफ्यूजीज़ इंडिया में आए थे। तो ये जो साहिब है उसकी फैमिली भी उन्हीं रेफ्यूजीज़ में से एक थी। वो आके सेटल हो गए थे सीमापुरी में, जो दिल्ली की पेरिफेरी पे है। पेरिफेरी मतलब इसके कोने पे यहाँ पे सटा हुआ है बिल्कुल दिल्ली से। वो कहती है, है तो दिल्ली के कोने पे बिल्कुल ये Seemapuri, but it is miles away from Delhi metamorphically, यानी कि है तो दिल्ली का ही पार्ट, बट अगर हम मेटामॉर्फिकली यानी कि अगर हम कंपेयर करें, मेटामॉर्फिकली मतलब कंपेयर करेंगे अगर, तो बहुत दूर है दिल्ली से। Delhi is capital of India, developed है इतना ज़्यादा दिल्ली, और यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो जाती हैं सीमापुरी के इलाके में, वो कहती हैं वो घर है इसकी पतली पतली गलियाँ, घर के नाम पे मड के शैक बने हुए हैं, ऊपर टिन की छत डली हुई है जो लीक कर रही है, किसी के सर पे तो टिन की छत भी नहीं है, उन्होंने पन्नी डाल रखी है, और वहाँ गार्बेज ही गार्बेज है, और वहाँ जो है बहुत पॉल्यूटेड सा एरिया है, और वहाँ उन छोटे छोटे घरों में बच्चे जो हैं पार्टनर्स और सर्वाइवल बनते हैं अपने माता पिता का। वो कहती है वो लोग कहाँ से आए थे, रेफ्यूजी बन के आए थे ढाका से बांग्लादेश के टाइम, और दस हज़ार से भी ज़्यादा जो है ऑलमोस्ट आप मान लो वहाँ पे जो है रेफ्यूजीज रहते हैं। अब वो जो लोग हैं गाइस, उनके पास ना कोई आइडेंटिटी नहीं, as I told you they are the refugees, तो उनके पास कोई आइडेंटिटी नहीं है, बट उनके पास राशन कार्ड ज़रूर है, और राशन कार्ड मतलब कि उन्हें फूड मिल जाएगा। आपको पता है ना राशन कार्ड बनो तो उससे तेल, चीनी, आटा और चावल मिल जाता है, तो उनको राशन कार्ड दिया है, और वो किसने दिया, बिग पॉलिटिशियंस ने। सो that ration card अगर मिल गया तो वोटर लिस्ट पर उनका नाम आ जाता है, तो उनका वोट बैंक सिक्योर हो गया। तो यहाँ पे हमारे ऑफिशियल्स की कमी दिखाई जा रही है कि उनको आइडेंटिटी नहीं दी गई, उनको अच्छी लिविंग कंडीशंस नहीं प्रोवाइड की गई, सिर्फ वोट बैंक के लिए उनको राशन दे दिया गया सो that वो फूड ग्रेन के लिए भी उन्हें वोट देंगे। और उनमें से एक औरत ऐसा कहती भी है, उसने टैटर्ड साड़ी यानी कि ऐसी मुचड़ी हुई सी साड़ी पहनी हुई थी, वो अनीस जंग को कहती है देखो अगर हम यहाँ पे रह के हमारे को आइडेंटिटी से हमें कोई मतलब नहीं है, अगर रात को हम पेट भर खाना खा के सो रहे हैं तो वो हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी है, हम यहाँ रह के खुश हैं, हम वहाँ रह के खुश हैं जहाँ पे हमारे को खाना तो मिले एक वक्त का। और फिर एक और औरत कहती है, कहती है देखो भाई हम वहाँ ग्रीन फील्ड में ढाका में रह के क्या करते जो हमें ग्रेन नहीं दे रही थी, आज हम यहाँ सीमापुरी में रह रहे हैं, यहाँ रह रहे हैं तो हमें फूड मिल जाता है। ये गार्बेज जो है उनकी रोटी थी, ठीक है, जो गार्बेज वो कूड़ा बीनते थे वो उनके लिए रोटी थी, ब्रेड थी उनकी, रोटी मतलब होता है कमाई थी गाइस उनकी वो। तो जो बड़े लोग होते थे ना फैमिली के, उन वो तो गार्बेज को अपनी वो ही मानते थे कि उनकी रोजी रोटी है, कमाई कर रहे हैं वो। और जो छोटे बच्चे होते थे उनको गार्बेज ऐसा लगता था कि भाई ये तो बहुत वंडरफुल चीज़ है, तो सरप्राइज है। वो उनको लगता था कि it is wrapped in wonders. क्यों? क्योंकि साहिब बोलता है, कहता है sometimes I find a rupee in the garbage, यानी वो बड़ा खुश होकर बोलता है और कहता है एक बार तो मुझे दस रुपये भी मिले थे गार्बेज में से। तो बच्चों के लिए ना सरप्राइज होता था गार्बेज, वो बड़े खुश होकर गार्बेज को बीनते थे और उन्हें ये लगता था शायद कभी चांदी का सिक्का ना मिल जाए, कभी कुछ ना मिले, कभी कुछ ना मिले। तो बच्चों के लिए सरप्राइजिंग सा लगता था गार्बेज, बट बड़े लोगों के लिए वो उनका फूड था, वो उनका सर्वाइवल का एक माध्यम था। और वो काफ़ी ज़्यादा अब वो सोचते थे, वो कहते थे भाई अब यहीं हमें रोटी मिल गया तो हम यहीं रह के खुश हैं, चाहे कैसे भी घर में हम रह रहे हो वहाँ तो हम भूखे रह जाते, ठीक है। तो अब यहाँ तक ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। अब क्या होता है, एक सर्दियों की बात हो जाती है, काफ़ी समय बीत जाता है, हमारी ऑथर फिर से मिलती है साहिब को, वो कहती है साहिब एक टेनिस क्लब था उसके बाहर से खड़ा हुआ था, देख रहा था दो लोगों को टेनिस खेलते हुए। और जैसे ही वो उसके पास जाती है तो साहिब बताता है कि देखो मैं ना कभी कभी वहाँ चला जाता हूँ, झूले झूलाता हूँ, जो गेट कीपर अंकल है मुझे अलाउ कर देते हैं, मैं चुपचाप अंदर जाके झूले झूलाता हूँ। और उस समय पे साहिब ने जो है एक टेनिस शूज़ पहन रखे थे, उसमें एक छेद था। तो वो कहती हैं कि वो उसके कलर से जो कपड़े उसके थे उससे मैच नहीं कर रहे थे, वो जो जूते हैं बिल्कुल नए थे, शायद किसी अमीर बच्चे ने उन्हें डिस्कार्ड कर दिया होगा क्योंकि उसमें एक छोटा सा छेद था। बट साहिब के लिए जो समय से इतने समय से नंगे पैर घूम रहा है उसके लिए वो ड्रीम कम ट्रू थे। बट उसको टेनिस भी बहुत पसंद आ रहा था, बट वो गेम उसके लिए बहुत ही दूर की बात थी, वो तो वो शायद ही कभी खेल पाएगा। बट आज जूते उसको मिल गए थे। अब फिर कुछ समय बीत जाता है और उन्हें दिखता है आज सुबह सुबह साहिब। अब साहिब के हाथ में आज कूड़े का बैग नहीं था, उसकी पीठ पे एक कनस्तर था, वो मिल्क बूथ जा रहा था, ठीक है। वो उसे देखती हूँ, कहती है साहिब बेटा कैसे हो, कहाँ हो, क्या कर रहे हो? तो वो उन्हें बताता है कि भाई वो जो दूर दुकान है ना टी वाली सड़क के किनारे पे जो चाय की टपरी है, वहाँ मैं काम कर रहा हूँ, मुझे आठ सौ रुपये महीना मिल रहा है और तीन वक्त की रोटी मिल रही है, मैं वहाँ पे काम कर रहा हूँ, ठीक है। अब जो साहिब का फेस था वो काफ़ी डल लग रहा था, इतना खुश जैसे वो पहले होता था, अपना वो कूड़े का बैग लेके वो नहीं लग रहा था। वो उससे पूछते कैसा लग रहा है तुम्हें काम करके, अच्छा लग रहा है? तो साहिब को जवाब नहीं देता है, बट उसकी शक्ल से पता चल रहा था दैट अब वो बर्डन में था गाइस, क्योंकि अब वो एक जो है आप खुद समझो कि अब वो वहाँ पे काम कर रहा था, वो कनस्तर उन अंकल का था जहाँ वो काम कर रहा है चाय की टपरी पे, बट वो जो कूड़े का बैग था वो उसका खुद था, ही वॉज हिज मास्टर, ठीक है। बट अब जो हमारा साहिब था वो मास्टर नहीं रहा था, वो चाय की टपरी वाली दुकान पे एक चाइल्ड लेबर बन चुका था। और यहीं पे आपका ये चैप्टर एंड होता है कि अब साहिब उसको वो कूड़े का बैग भी अपना लगता था, उसका हक था उसके ऊपर, he was having a smile on his face, but अब वो उसकी इतनी छोटी सी उम्र में ही उसे वहाँ जॉब कर रहा है वो, और उसके फेस से सारी स्माइल उड़ चुकी थी, वो टेंशन फ्री केयर फ्री लोग सब हट चुका था। और मैंने आपको कहा था ना कि भाई जो चीज़ मिलती है उसकी कदर करनी चाहिए, तो वही चीज़ हमें इससे समझ में आती है कि आज उस बच्चे से वो भी छिन गया था और वो पार्टनर इन सर्वाइवल बन गया था कुछ पैसों के लिए। तो अब पढ़ेंगे हम नेक्स्ट स्टोरी जिसमें हम पढ़ेंगे मुकेश की। Welcome to my channel, I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class twelfth English Flamingo book का सेकंड चैप्टर लॉस्ट स्प्रिंग का पार्ट टू, जिसमें हम मुकेश की कहानी पढ़ने वाले हैं जो एक ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करता था। अगर आपको पार्ट वन की वीडियो देखनी है जिसमें हमने साहिब की कहानी पढ़ी थी तो वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Now let us start with Mukesh. तो अब जो है हमारी जो ऑथर हैं इस चैप्टर की अनीश चुंग, वो एक बच्चे से मिलती हैं, उसका नाम मुकेश है और वो थोड़ा अलग है बाकी लोगों से क्योंकि वो जो है अपना खुद का मास्टर बनना चाहता है। वो कहता है कि मुझे ना एक मोटर कार मैकेनिक बनना है, ठीक है। वो क्या कहता है, मुझे एक मोटर कार मैकेनिक बनना है। अब ये बात अलग इसलिए थी क्योंकि गाइस वो सब लोग कहाँ काम करते थे, वो उसकी फैमिली और बहुत सारी और फैमिलीज, वो फिरोजाबाद का रहने वाला था और वो सब फिरोजाबाद की ना ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करते थे। और पीढ़ी दर पीढ़ी एक जनरेशन निकलती दूसरी जनरेशन, सभी लोग जो है इस सर्कल में से बाहर नहीं आ पाते हैं और वो हर बार जो है बच्चे पे बच्चे सब लोग वहाँ उस फैक्ट्रियों में काम करते हैं। वहाँ कंडीशंस बहुत ज़्यादा बुरी होती हैं, छोटे छोटे से सेल्स होते हैं, बिल्कुल अंधेरा, और वहाँ पे वो ग्लास के जो फर्नेसेस होते हैं उससे बैंगल बना रहे होते हैं, उससे बच्चों की आईसाइट भी लूज़ हो जाती है, वो अंधे हो जाते हैं बहुत छोटी उम्र में।
और ये हजार्डियस एक्टिविटीज़ में आता है। तो भाई इतने ज़्यादा मुश्किल एरा में काम, मतलब ऐसे मुश्किल सिचुएशन में भी काम करते हुए वो बच्चा ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करता है मुकेश, बट वो सबसे अलग है क्योंकि उसके मन में क्या है कि मुझे क्या बनना है, एक मोटर कार मैकेनिक, मुझे एक ऐसी ज़िंदगी नहीं जीनी है कि मैं ग्लास बैंगल फैक्ट्री में ही रहूँ, मुझे मैकेनिक बनना है, मैं खुद का मास्टर बनना चाहता हूँ। ये उसकी ड्रीम थी और ये ड्रीम वो अपनी ऑथर को बताता है। तो वो पूछते तुम्हें कुछ गाड़ियों के बारे में पता है, तो वो कहता है मेरे तो गाड़ी चलाना सीख लूँगा। तो ये काफ़ी डिफरेंट बात थी उस बच्चे मुकेश के लिए। तो यही बात थी दैट हमारी जो ऑथर है वो फिरोजाबाद जाती है और मुकेश से मिलती है। अब वो हमें फिरोजाबाद के बारे में कुछ बातें बताती है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। फिरोजाबाद हमारे पूरे कंट्री की सबसे बड़ी आप कह सकते हो ग्लास बैंगल मेकिंग इंडस्ट्री है। वहाँ पे बहुत सारे लोग काम करते हैं, बहुत सारी फैमिली जो फिरोजाबाद में रहती हैं वो इसी चीज़ में इन्वॉल्व है, यानी कि वो उन फैक्ट्रीज़ के अंदर काम करते हैं। अब देखो गाइस, उन फैक्ट्रीज़ के में बहुत छोटे छोटे बच्चे काम करते हैं, ऐसी सिचुएशन होती है उस फैक्ट्री के अंदर। ये आप देखो हाई टेम्परेचर होता है, डिंजी सेल यानी कि गुफाएं सी बनी होती है उनके अंदर, पुअरली वेंटिलेटेड, वहाँ कोई ऑक्सीजन ठीक से नहीं आ रही होती है और वहाँ बच्चे इतनी ज़्यादा लाइट के आगे ग्लास ब्लो कर रहे होते हैं फर्नेस के आगे, उससे वो अंधे हो जाते हैं क्योंकि उनकी लाइट ज़्यादा एडजस्टेड रहती है किसमें, डार्क में। वो ज़्यादा जो है जो रोशनी होती है उसे सह नहीं पाते, बहुत छोटी उम्र में वो अंधे भी हो जाते हैं इस वजह से। तो ये ना इलीगल है, हमारे गवर्नमेंट ने एक एक्ट भी बनाया कि बच्चे इस हैजार्डियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हम नहीं कर सकते हैं, बट वहाँ के लोग अनजान हैं इस बात से, फिरोज़ाबाद के लोग। अगर ये एक्ट इन्फोर्स हो जाए तो वो बीस हज़ार बच्चे जो अपना बचपन ख़राब कर रहे हैं इन ग्लास फैक्ट्रीज़ के अंदर, वो बाहर आ सकते हैं। बट ये ऐसा सर्कल बना हुआ है कि ये बच्चे इसमें से बाहर नहीं आ पा रहे हैं। अब ये मुकेश हमारा कुछ अलग बच्चा है, ये क्या कहता है कि नहीं भैया मेरे को तो मोटर कार मैकेनिक बनना है, और अब हमारी ऑथर को ऑफर करता है कि चलो मैम मैं आपको अपने घर दिखाता हूँ, ठीक है। अब वो और मैम को अपने घर लेके जाता है, मैडम को, हमारी अनीस जंग मैडम को। वो कहती है बड़ा एटीट्यूड, मतलब खुश होता है वो, प्राउडली कहता है मैं अपने घर बना के लाऊंगा, मेरा घर अभी भी दोबारा बना है, रीबिल्ट हुआ है, कुछ अच्छा कंस्ट्रक्शन वगैरह हुई होगी उसके घर में। वो कहती है मैं उसके पीछे पीछे जा रही थी, वो रास्ता कैसा था, बहुत तंग गलियाँ थी, गार्बेज बना वहाँ पे पड़ा हुआ था बहुत ज़्यादा, जो नालियाँ थी वो बंद हो चुकी थी गार्बेज से, बहुत फाउल स्मेल आ रही थी, छोटे छोटे घर थे और उनका दरवाज़ा भी ठीक से नहीं टंगा हुआ था दरवाज़ा घर के अंदर, और घर में बहुत सारे लोग रहते थे, साथ में कुछ एनिमल्स भी रहते थे। कहती ऐसा जीवन वहाँ के लोग जी रहे थे, ठीक है। जैसे वो सीमापुरी में जैसा हमने उनका देखा ना साहिब वाला, बिल्कुल वैसा सही था आप समझो।
देखा।
अब जैसे ही वो घर पहुंचते किसके, मुकेश के, कहती है मुकेश जो है थोड़ा खुश था, उसको घर जो है वो उसने क्या बोला तो उसका घर रीबिल्ट हुआ है, बट उसका घर कैसा था गाइस, उसका घर भी वैसा सही था। हमारी ऑथर बताती है एक आयरन का दरवाज़ा लगा हुआ था, उस पर टेढ़ा मेढ़ा सा, वो उसको ऐसे पैर से बैंग करता है, दरवाज़ा खुल जाता है और वो अंदर जाती है मुकेश के घर के। कहती है मुकेश के घर में एक साइड में एक चूल्हा था और चूल्हे पे साथ में ड्राई ग्रास पड़ी हुई थी और साथ में जो है एक पॉट था, उसके अंदर पालक बन रहा था, और वहाँ एक छोटी सी बच्ची थी, ठीक है, एक लड़की थी, बच्ची नहीं कहेंगे, एक लड़की थी, फ्रेल यंग वुमेन थी, वो उस घर की बहू थी, मुकेश के बड़े भाई की वाइफ थी वो, और वो खाना बना रही थी, पालक बना रही थी। वहाँ नीचे एक एल्यूमिनियम प्लेटर में और कुछ ग्रीन वेजिटेबल्स भी पड़ी हुई थी। तो वो कहती है मुझे उसकी देख के बड़ी हैरानी हुई, वो बहुत छोटी ही लग रही थी वो मतलब समझो उन्नीस बीस साल की, बीस इक्कीस साल की वो होगी लड़की और बहुत यंग लग रही थी। और वो कैसी थी गाइस कि उसकी आँखों पे पूरा धुआँ आ रहा था, वो उन आँखों के धुएँ में से ऑथर को देख के स्माइल करती हैं। वो कहती है, मुझे बड़ी हैरानी होती है ये देख के कि इतनी छोटी सी उम्र में इसके ऊपर बहू की सारी जिम्मेवारियाँ आ गई हैं। तीन लोगों की पूरे की पूरी जिम्मेवारियाँ इसके ऊपर थी, एक अपने हस्बैंड की, मुकेश के बड़े भाई की, एक मुकेश की भी और मुकेश के फादर की भी। खाना वाना सब वही बनाती थी और उनके ग्रैंड मदर भी थी तो उनके लिए भी खाना वही बनाती थी। वो छोटी सी बच्ची के ऊपर इतने जिम्मेवारियाँ थी। अब इतने में ही क्या होता है कि जो मुकेश के फादर थे और जो मुकेश का बड़ा भाई है वो भी घर में आ जाते हैं। तो वो जो बच्ची थी जो खाना बना रही थी, बहू थी घर की, वो एकदम से दीवार के पीछे छुप जाती है और घूंघट अपने सर पे ले लेती है, क्योंकि ये ट्रेडिशन है दैट लड़कियों को अपना सर जो है घूंघट से ढक के रहना होता है, जैसे कि बड़े बुजुर्ग घर के आए तो वो घूंघट ढक लेती है। वो कहती है, अब जब मुकेश के पापा आते हैं, वो मुकेश के पापा के बारे में बताती है। वो एक बहुत हार्ड वर्किंग मैन है, उन्होंने बहुत साल अपनी ज़िंदगी के जो है काम करा, बहुत काम करा उन्होंने, ग्लास बैंगल फैक्ट्री में इतना काम करा उन्होंने, और वो एक टेलर भी रह चुके थे। बट इतना काम करने के बाद भी, इतनी मेहनत करने के बाद भी ना गाइस, वो अपने फैमिली के लिए एक अच्छा घर नहीं बना पाए, उनका घर अच्छे से नहीं, एक पक्का हाउस नहीं बनवा पाए। वो देखा वो मुकेश, वो तो थोड़े से भी कंस्ट्रक्शन होने पे, घर को ठीक होने पे खुश हो रहा था, बट अभी भी वो एक पक्के हाउस में नहीं रह पाता था। ना ही जो उसके फादर थे अपने दोनों बच्चों की स्कूलिंग करा पाए, कोई भी स्कूल में नहीं पढ़ा हुआ था, उन्हें बस एक ही काम आता था, ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करना, वही उन्होंने अपने बच्चों को सिखाया, वही उसके बच्चे कर रहे थे। तो ये चीज़ उनके ना पूरी फैमिली में रिपीट होती रहती थी। वहीं पर इनके पीछे दादी बैठी होती है, जो मुकेश की दादी थी। इतने में ही वो हमारी ऑथर को कहती है कि ये हमारा कर्मा है, ये हमारी डेस्टिनी है, ठीक है, ये हमारी किस्मत है। डेस्टिनी मतलब ये हमारी किस्मत है कि हम इस वाले यहाँ पे पैदा हुए हैं, ग्लास ब्लोइंग फैक्ट्री वाले ये वाले काम के लिए हम पैदा हुए हैं, चाहे कुछ भी हो जाए हम इस सर्कल से निकल नहीं पाएंगे, हमारा कर्मा है, हमेशा हम यहीं पे काम करते रहेंगे। तो उनकी दादी की ऐसी सोच बन चुकी थी, उन्होंने खुद के हस्बैंड को भी अंधे होते हुए देखा था, उनके जो हस्बैंड है ना अब नहीं रहे थे वो, बट उनकी आंखें भी ऐसी ख़राब हो चुकी थी। किससे? वो ग्लास ब्लोइंग से ना, वो ऐसे कुछ निकलता है गाइस उसमें से, पॉलिश वगैरह से, उसके जो आ, मुकेश के दादाजी थे वो भी ब्लाइंड हो गए थे सब की वजह से। तो वो कहती है कि उनके ना मन के अंदर से उम्मीद ही ख़त्म थी। उसकी दादी जी को तो ये लगता था कि ये उनकी किस्मत है कि वो ऐसे ही अपनी ज़िंदगी जीते रहेंगे, मुकेश कल को मुकेश के बच्चे सब लोग भी ऐसे ही ग्लास फैक्ट्री में काम करते रहेंगे, ऐसी उसकी दादी की सोच बन चुकी थी। उन्हें ओके, तो उनकी दादी को ऐसा लगता था कि उनकी किस्मत है, ये कर्मा है, ये डेस्टिनी है कि वो पीढ़ी दर पीढ़ी इसी चीज़ों में जो है लगे रहेंगे। और अब तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था इस चीज़ को कि हम ग्लास ब्लोइंग फैक्ट्री में काम करने के लिए ही बने हैं, वो एक्सेप्ट कर चुकी थी अब इस सिचुएशन को। हर घर में फिरोजाबाद की ज़्यादातर हर घरों के अंदर ना वो लगे होते थे रिंग्स, जिसके ऊपर क्या बनाई जाती हैं, चूड़ियाँ बनाई जाती हैं कांच की। और हर घर के अंदर जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंट्स के साथ अंधेरे में बैठ के वो ग्लास ब्लोइंग फैक्ट्री की तरह ही घर पे भी बैठ के कई लोग जो है वो बनाते रहते थे अलग अलग रंग की बैंगल्स, चाहे वो ब्लू हो, चाहे वो ग्रीन हो, रेड हो, अलग अलग रंग की बैंगल्स सब बनाते रहते थे। और ज़्यादातर सभी लोगों ने अपनी डेस्टिनी को एक्सेप्ट कर लिया था कि भाई यही हमारे लिए है। तो अब यहाँ पे तो मुकेश के घर की बात हो चुकी है, इतना था कि था आपका मुकेश के घर का, दादी जी का पॉइंट ऑफ व्यू आपको पता चल गया, मुकेश के फादर का पॉइंट ऑफ व्यू पता चल गया। वो कहते हैं मैंने बहुत मेहनत करी बट आप देख सकते हो कि ना ही वो अपने बच्चों की स्कूलिंग करा पाए, ना ही वो जो है अपना अच्छा घर बना पाए थे। वो बहू उनके घर की जो एक छोटी सी लड़की है उसके ऊपर इतनी जिम्मेवारी है, तो आप समझ सकते हो कि कैसी लिविंग कंडीशंस में वो लोग रह रहे हैं, ठीक है। अब वो जाती हैं किसी और के घर पे, वो देखती है कि छोटी सी बच्ची होती है, उसने पिंक से कलर की ड्रेस पहन रखी होती है और वो जो है दो, एक एल्डर वुमेन के साथ में बैठ के वहाँ पे वो लगा होता है सिस्टम पूरा, जैसे ग्लास की बैंगल्स बनती है, उसके हाथ यानी ऐसे मशीनों की तरह चल रहे थे, वो गर्म कांच को जो पिघला हुआ कांच था उसको ऐसे ही यूँ रख रही थी और जो है बैंगल्स बना रही थी। वो कहती है कि वो जो छोटी सी बच्ची थी मैकेनिक की तरह काम करती है, एक मशीन की तरह ग्लास बैंगल्स बना रही थी, but I don't think so कि उसको बैंगल्स का मीनिंग पता होगा। वो बच्चे उसको लग रहा है वही उसका काम है, तो उन्हें वो सोचती है, कहती है ये बैंगल क्यों पहनी जाती है, बैंगल सुहाग की निशानी होती है, बैंगल जो है इतनी सेंटिटी, इतनी प्योर चीज़ होती है, जब एक लड़की की शादी होती है उसके लिए उसके सुहाग की निशानी होती है। आज ये छोटी सी बच्ची ये सब बैंगल बना रही है, इसे कोई मीनिंग नहीं पता है इसका। एक दिन जब ये भी बड़ी होगी, इसकी भी शादी हो जाएगी, इसको भी घूंघट पहना दिया जाएगा, लाल जोड़ा पहना दिया जाएगा, तब इसको चूड़ियाँ पहनाई जाएगी, तब जाके शायद इसे समझ में आए कि ये क्या बना रही है, बट बचपन इसका इसी चीज़ में निकल जाएगा। तो ये इस चीज़ से वो ये एग्जाम्पल दे रही है कि इतनी सी बच्ची जिसको खेलना चाहिए, नर्सरी में जाके नर्सरी राइम्स पढ़नी चाहिए, वो वो बैंगल बना रही है जिसको उसकी इंपॉर्टेंस भी नहीं पता। She is becoming the partner in survival. और जो वो लेडी उसके साथ में बैठी हुई थी, वो बच्ची के पिंक ड्रेस वाली बच्ची के, वो कहती है कि एक वक्त सैर भर खाना भी नहीं खाया। वो हमारी ऑथर को बताती है कि उन्होंने आज तक अपनी लाइफ में पेट भर के रोटी भी नहीं खाई है, ठीक है, रात को वो भूखे पेट सोते हैं। और उनके जो हस्बैंड थे उन एल्डर लेडी के, वो कहते हैं मैंने अपनी लाइफ पूरी लाइफ काम करा है, जैसे भी मैंने काम करा है, जितनी मैंने कमाई करी है, बस मैंने ये इंश्योर करा है कि हमारे सर पे छत तो है कम से कम। तो ये भी उन्हें एक बहुत बड़ी चीज़ लग रही थी कि वो एक घर के अंदर रह रहे हैं, छत के नीचे रह रहे हैं, इवन दो वो एक वक्त की रोटी भी उन्होंने कभी ठीक से नहीं खाई है। तो इतनी ज़्यादा गरीबी की ज़िंदगी में वो सब लोग जो है वो जी रहे थे। अब हमारी ऑथर हमें ये सब चीज़ों का रीज़न समझाती है, कहती है ये ना एक विशियस सर्कल बन चुका है फिरोज़ाबाद में, एक फैमिली है, फिर उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, फिर उनके बच्चे, इस चीज़ में बिल्कुल फंस चुके हैं, वो इस चीज़ से निकल ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि जो सिस्टम है, जो ब्यूरोक्रेट्स हो गए, जो पॉलिटिशियंस हो गए, जो मिडिल मैन होते हैं, उन्होंने इन लोगों को ऐसे फंसा रखा है। चाहे ये इलीगल है बच्चों का वहाँ काम करना, बच्चों की आईसाइड पता है छिन जाती है, उनको ना रोशनी में नहीं देख पाते हैं वो, और बहुत छोटी उम्र में वो ब्लाइंड हो जाते हैं। बट क्या करें, कोई सिस्टम ही नहीं है। तो वो कुछ बच्चों से मिलती है, कुछ एल्डर यंग लोगों से मिलती है, उनको कहते हैं तुम एक अपनी ऑर्गेनाइजेशन बना लो, तुम अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बना लो और प्रोटेस्ट करो, सो that आप लोग जो है अपने लिए जो है प्रोटेस्ट करके कुछ मांग कर पाओ। तो वो बताते हैं, कहते हैं कि अगर हमने कुछ प्रोटेस्ट करा और हमने अपनी कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाई तो कल को हमें ही पीट दिया जाता है, हमारे पे ही कोई इलीगल काम करने का आरोप लगा के हमें जेल में डाल दिया जाता है। इस विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी में से हम बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। There are many साहूकार, साहूकार मतलब मिडल मैन है, पुलिस में हो गई, वो भी उनके साथ है, ब्यूरोक्रेट्स हो गए, मिल पॉलिटिशियन हो गए, और ये कांच की फैक्ट्रियों के जो ओनर्स हो गए, इन्होंने ऐसे जकड़ रखा है इन लोगों को कि ये उन्हें उसमें से बाहर ही नहीं निकलने देते हैं। अगर ये अपना कोई कोऑपरेटिव बनाए भी, जैसे ट्रेड यूनियंस होते हैं ना, तो अगर ये बनाए भी तो इनको ही किसी गलत इंजाम में फंसा के जेल में डाल दिया जाता है। तो इसलिए दे आर इन दिस, आप कह सकते हो, सर्कल ऑफ पॉवर्टी। अब इतने में वो हमें बताती हैं, कहती हैं मुकेश इन सबसे अलग था। मुकेश का क्या था, मुकेश भी ऐसी ही हालत में जी रहा था। बाकी लोगों ने तो ना ड्रीम करना भी छोड़ दिया था। जैसे छोटे बच्चे होते हैं उन्हें ग्लास की फैक्ट्री में भेज दिया जाता है, वो इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं कि ठीक है हमारे पापा भी ग्लास की फैक्ट्री में काम करते थे, दादा भी, परदादा भी, हम भी यहीं काम करेंगे, कल को हमारे बच्चे भी करेंगे। बट मुकेश ऐसा नहीं था। मुकेश की आंखों में एक चमक थी। मुकेश ने क्या कहा कि मैं बनूंगा मोटर कार मैकेनिक। हमारी ऑथर उससे क्वेश्चन करती है, कहती है तुम मोटर कार मैकेनिक कैसे बनोगे, जो गराज है जहाँ पे तुम्हें सीखने जाना है वो तो बहुत दूर है, कैसे जाओगे? तो मुकेश पता है क्या जवाब देते हैं उनको, मुकेश कहता है मैं पैदल चल के चला जाऊंगा। तो मुकेश सिर्फ बातें नहीं कर रहा है कि मैं बनूंगा कार मैकेनिक, वो उसके लिए मेहनत करने के लिए भी तैयार है, ठीक है। तो वो कहता है मैं तो पैदल चल के चला जाऊंगा। तो अब ऑथर को समझ में आ जाता है कि हाँ इस बच्चे में कुछ स्पार्क तो है। फिर वो ऐसी उससे थोड़ा सा मजाक करती है, वो उससे पूछती है कि तुम प्लेन भी चलाना चाहते हो क्या, यानी कि वो उसको ट्राई करना चाह रही थी कि क्या ये जो उसकी ड्रीम है क्या वो उसके लिए सच्ची में डिटरमाइंड है या ऐसे ही सोच के बैठा है। तो वो पूछती है उससे तुम प्लेन चलाना चाहते हो, एरोप्लेन? तो वो ऐसे हंसता है कि क्या बात करनी है, एरोप्लेन कौन चलाता है, थोड़ा सा हंसता है वो और फिर कहता है नहीं नहीं मैंने कभी कभी फिरोजाबाद के ऊपर से प्लेन उड़ते हुए देखे हैं, बट नहीं मुझे तो मोटर कार मैकेनिक ही बनना है। और यहाँ पे आपका चैप्टर एंड हो जाता है। तो ये चैप्टर बहुत सिंपल था बट बहुत डीप मीनिंग था इसका। हमें क्या समझ में आया कि छोटे-छोटे बच्चे, यहाँ पे बच्चों की हेल्थ पे भी बात आ रही है, वो आई साइट लूज कर देते हैं अपनी बहुत छोटी उम्र में because of working in the glass bangle factories.
क्योंकि गाइस इतनी।
और ज़्यादातर सभी लोगों ने फिरोजाबाद के इस चीज़ को कि वो ग्लास बैंगल फैक्ट्री में ही काम करेंगे, अपनी डेस्टिनी कहो अपना कर्मा कहो, उसकी तरह एक्सेप्ट कर लिया। चाहे उन्होंने एक वक्त रोटी भी सही से नहीं खाई हो, इस काम से उन्हें कोई कमाई भी नहीं हो रही है, ना ही उनके घर अच्छे से बने हुए हैं, बट फिर भी वो इस चीज़ से बाहर नहीं निकल पा रहे क्योंकि जो सिस्टम है ऑफ साहूकार्स, of middle man, of politician, वो उन्हें बाहर नहीं आने दे रहा, उन्हें जकड़ रखा है उन्होंने सिस्टम में और उनकी लाइफ इतनी ज़्यादा पेनफुल है और इतनी ज़्यादा आप समझ सकते हो कितनी उनकी मुश्किल लाइफ बन चुकी है। तो यहीं पे हमने ये चैप्टर एंड करते हैं। तो दोनों स्टोरीज पढ़ के आपको क्या समझ में आया कि इन सब चीज़ों के बीच में बच्चों का बचपन छिन गया। वहाँ साहिब में क्या हुआ था, साहिब के जो फैमिली के लोग थे उन्होंने क्या कहा, ये हमारी रोटी है, कूड़ा, हम कूड़ा बीनेंगे, ठीक है, तो हमारी रोटी मिल रही है, हम इससे हमारी रोज़ी रोटी है। वहाँ पे भी बच्चे का बचपन छिन गया। और यहाँ पे भी उन्होंने, बड़े लोगों ने तो अपना एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ हम ग्लास बैंगल फैक्ट्री में काम करेंगे, हमारे बच्चे भी कर लेंगे। छिना किसका बचपन? उन छोटे बच्चों का जिन्होंने अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं करा, स्कूल नहीं देखा और जो है छोटी सी उम्र में उनके ऊपर बर्डन आ गया कमाई करने का। तो विद दिस ये चैप्टर एंड होता है। तो अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Notes as I told you community पे भी आपको मिल सकते हैं और इंस्टाग्राम आईडी पे भी मैंने अपलोड करे, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। तो links are given in the description box. मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and best of.
Welcome back to my channel. I am Simran Sahni and today I'll teach you class 12 English Flamingo Books third chapter Deep Water. तो भाई ये चैप्टर बहुत ही एडवेंचरस चैप्टर है। राइटर है इसके विलियम ओ डगलस। अब इनके साथ क्या होता है, बचपन में ये जो चैप्टर उनका ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है, इनके साथ एक होती है दुर्घटना, मिस एडवेंचर। ये एक पूल पे गए होते हैं स्विमिंग सीखने के लिए, वहां पे एक आता है बुली जियान जैसा, जो लोगों को तंग करने में उसको खुशी मिलती है, इन्हें उठा के पूल में फेंक देते हैं। इन्हें स्विमिंग आती नहीं थी, ये डूब जाते हैं उसके अंदर, तीन बार डूबते हैं, तीन डुबकी हम भी खाएंगे इनके साथ में पूल के अंदर आज, ठीक है। तो आज ये हमें अपना एक नियर डेथ एक्सपीरियंस बताने वाले हैं। मरते मरते बचे थे गाइज ये, कि उन्हें कैसा फील हुआ जब वो पूल में ऐसा नीचे गिरते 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 जा रहे थे, क्या क्या उन्हें फील हुआ और कैसे उन्होंने इस चीज़ को फाइट करा, कैसे वो जिंदा बचे, ये हमें बताएंगे। अब जब ये ऐसे वो पूल वाला उनके साथ इंसिडेंट हो गया था ना, मिस एडवेंचर जो हो गया था, उसके बाद पूरी ज़िंदगी, तो वो तो छोटे थे तब हुआ था ये वाला मिस एडवेंचर, तो फिर जब ये बड़े भी हो जाते हैं ना, एडल्ट हो जाते हैं, तब भी इनके मन में पानी के रिलेटेड डर रहता है। बट इन्हें फिशिंग वगैरह करने का बहुत शौक था, तो ये अपने उस पानी के डर को ना बाहर निकालते हैं, उस डर के आगे जीत पाते हैं ये, माउंटेन ड्यू पी के नहीं, प्रॉपर ट्रेनिंग लेके। तो आज हम जानेंगे विलियम ओ डगलस की कहानी। ये जो उनकी कहानी है, एक बुक है men and mountains, of men and mountains, उसी में से ली गई है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं इसको। तो भाई चैप्टर जैसे ही शुरू होता है, ऑथर बताते हैं मैं ना दस ग्यारह साल का था, मैंने सोचा भाई मैं ना स्विमिंग सीखूंगा। कहाँ रहते थे वो? याकिमा नाम की एक सिटी में रहते थे, यूएसए में है ये, वॉशिंगटन में याकिमा नाम की सिटी है। वो कहते हैं मैंने सोचा मैं स्विमिंग सीखूंगा, बट जो है ना मैंने फिर कहा कहाँ सीखूँ कहाँ सीखूँ, तो उनके यहाँ पे एक स्विमिंग सेंटर था जिसका नाम था वाई एम सी ए, ठीक है। ये एक स्विमिंग सेंटर था, इन्होंने कहा यहाँ जाके सीख लूँगा मैं, तो उन्होंने डिसाइड कर लिया। अब वो कहते हैं हमारे वाले याकिमा टाउन में ना, हमारी याकिमा सिटी में ना एक रिवर बहती है, उसका नाम भी याकिमा ही रहे, और वो रिवर बहुत ट्रेचरस है। ट्रेचरस मतलब वो बड़ी बड़ी डेंजर रिवर है, वो बहुत लोग उसमें डूब के मरे हैं, और उनकी मदर बहुत डरती है उस रिवर से। वो हमेशा जो है डगलस को बताती रहती है, अगर डगलस चाहे भी ना कि अगर वो पानी का डर मन में से निकाले, या अगला डगलस चाहते भी हैं कि वो स्विमिंग करने जाए, तो उनकी मदर बार बार याद दिलाती होती है याकिमा रिवर में नहीं जाना, वहाँ पे बहुत लोगों की मृत्यु हुई है डूब कर। तो इसलिए वो डिसाइड करते हैं भाई मैं याकिमा रिवर में नहीं जाऊंगा स्विमिंग करने, मैं जाता हूँ स्विमिंग पूल के सेंटर में, वहाँ मुझे क्या होगा, वहाँ तो सब सेफ होता है। तो वो चले जाते हैं Y M C A centre पे।
उनकी मदर ने ना गाइस।
वो कहते हैं उन्हें बता रखा था कि भाई याकिमा रिवर तो बहुत डेंजरस है, तो इसलिए वो डिसाइड करते हैं वो Y M C A swimming centre पे जाके स्विमिंग सीखेंगे। और वो उन्हें लगता है वो पूल सेफ साउंड इसलिए भी था क्योंकि वो शैलो एंड्स पे, यानी कि जो किनारा किनारा था वहाँ से सिर्फ दो से तीन फीट डीप था, और जो बिल्कुल उसका जो डीप वाला एंड होता है वहाँ से वो नौ फीट डीप था। तो उन्हें लगा ठीक है भाई यहाँ पे तो मैं स्विमिंग सीख सकता हूँ, तो वो अपना एडमिशन वहाँ पे ले लेते हैं। कहते हैं वाटर विंग्स वगैरह मैं पहन लेता हूँ और मैं वहाँ जाता हूँ पहले दिन।
ठीक है, कहते हैं मुझे बड़ी शर्म आ रही थी, मैं ना वो काफ़ी दुबला पतला सा था तो मेरी स्किनी लेग्स को वहाँ जाने में मुझे थोड़ी शर्म आई थी। मैं कहा भाई शर्म वरम छोड़ो, मेरे को तो स्विमिंग सीखनी है, वो वहाँ चले जाते हैं, ठीक है। अब वो जैसे ही वहाँ पे जाते हैं, कहते हैं जैसे ही मैंने पूल को देखा तो मेरा पुराना एवर्जन, एवर्जन मतलब होता है डर एक टाइप का, तो जो मेरा पुराना डर था ना पानी का वो मुझे वापस आया। देखो उन्हें बचपन से ही चार साल की उम्र में जब वो थे ना तब से उनके मन में ना एक पानी का डर आ गया था। क्या हुआ था, वो छोटे थे, वो कैलिफोर्निया गए थे अपने पापा के साथ, ठीक है, कैलिफोर्निया के बीच पे गए थे। अब वो कैलिफोर्निया के बीच पे गए, वहाँ पे उन्होंने करी सर्फिंग। सर्फिंग बोर्ड होता है ना वो, उस पर लहरों पे ऐसे सर्फ कर रहे होते हैं, हाँ, तो वही वो करने गए थे अपने पापा के साथ। चार साल के छोटू से थे वो। तो वो कह रहे मैं और मेरे पापा एक ही सर्फिंग बोर्ड पे थे और एकदम से क्या हुआ, हम सर्फ कर रहे थे, एक लहर आई और उस लहर ने क्या करा, हमारे को ऐसे ही उसने लहर उनके ऊपर आई और वो नीचे गिर गए, ठीक है, बीच पे आके वो दोनों गिर गए सर्फिंग बोर्ड से। तो उस दिन उनके मन में वो पानी का डर बैठ गया, उन्हें बहुत डर लगा, अरे क्या हुआ ये मेरे साथ, मैं नीचे आके गिर गया। और उनके फादर उन्हें काफ़ी हंसी आई थी क्योंकि उनके लिए तो एडवेंचरस था ना, वो तो एडल्ट थे। उनके फादर जोर जोर के हंसते हैं जब लहर उन्हें नीचे ज़मीन पे गिरा देती है, बीच की ज़मीन पे। बट हमारे विलियम डगलस जी के चार साल की उम्र में उन्हें थोड़ा सा डर लग जाता है पानी से, जो ये कैलिफोर्निया बीच वाला इंसिडेंट था उसके बाद। तो वो कहते हैं यही डर निकालने के लिए मैं वाई एम सी आया था। मैं कहा कोई नहीं भैया अब स्विमिंग सीख लूँगा मैं अच्छे से। तो वो Y M C A pool पहुँच जाते। कहते हैं एक दो दिन लगता है मुझे वहाँ सेटल डाउन होने में। मैंने क्या करना शुरू करा, मैंने दूसरों को देख के ना उनकी चीटिंग करनी शुरू कर दी। एपिंग, एप मतलब उनको कॉपी करना शुरू करा। जैसे बाकी लड़के अपनी प्रैक्टिस करते थे, वो अपने मूव्स करते थे, जिस तरीके से वो लोग स्विमिंग कर रहे थे, मैंने उनको देख के थोड़ा सा मैं यूज टू हो गया। अब वो कहते हैं मैं अभी मुझे कुछ कंफर्टेबल लगना शुरू ही हुआ था Y M C A pool में कि वो दुर्घटना, वो मिस एडवेंचर हो जाए। जैसे होता है ना किसी चीज़ में सेटल हो गए हो तुम और एकदम से परेशानी आ जाए, वो हो जाते हैं उनके साथ। कहते हैं एक दिन हुआ, मेरे को अब अच्छा लगने लग गया था वहाँ पे Y M C A pool में, बट एक दिन क्या हुआ, मैं सुबह जल्दी पहुँच गया वाई एम सी ए अपने स्विमिंग सेंटर पे। मैंने देखा भैया वहाँ पूल ना बिल्कुल साफ़ सुथरा दिख रहा था, वाइट कलर की टाइल नीचे पूल की दिख रही थी और वहाँ स्विमिंग सेंटर पे अभी कोई भी नहीं आया था। तो मैंने सोचा भाई अभी मैं नहीं जाता हूँ, पहले तीन चार जने और आ जाए फिर जाऊँगा पूल के अंदर। तो इतने समझदार वो थे, वो कहते भाई अभी मैं रुक जाता हूँ, अभी नहीं जाता हूँ। तो वो साइड में पूल के बैठ गए, वेट कर रहे थे तीन चार जने जब आएंगे तब मैं स्विमिंग करना शुरू करूँगा, अभी अकेले मैं नहीं कर रहा। इतने में ही एक बुली आ जाता है। बुली मैंने आपको बताया था कौन, जो दूसरों को तंग करता है, और एक ऐसा इंसान, ठीक है, वो अट्ठारह साल के करीब का, तो काफ़ी मस्कुलर ऐसे बॉडी वॉडी वाला। वो क्या करता है, हमारे नरेटर को उठाता है ऐसे और कहता है skinny would you like to be ducked, और उठा के उन्हें फेंक देता है पूल के अंदर। और नरेटर हक्के पक्के, भाई क्या हो गया, अच्छा खासा पे बैठा हुआ था, और सीधा वो पूल में ऐसे लैंड कर रहे होते हैं, ठीक है। वो कहते हैं मुझे बहुत डर लग रहा था, एक्सट्रीम मुझे डर लग रहा था, मेरी दिल की धड़कन इतनी तेज़ थी, बट फिर भी अब मैंने अपने माइंड में एक स्ट्रैटेजी बना ली कि जैसे ही मैं पूल के बॉटम को टच करूँगा, जैसे ही मेरे पैर नीचे ज़मीन टाइल को टच करेंगे, मैं जैसे वो शैम्पेन का ढक्कन होता है और वो ऐसे उछल के खुल जाता है ना, मैं शैम्पेन के ढक्कन की तरह ऐसे ही हूँ स्प्रिंग अप करता हुआ, स्प्रिंग होती है ना जैसे, मैं स्प्रिंग की तरह ऊपर आ जाऊँगा पानी में से और फिर ऐसे किनारे पे आ जाऊँगा, ये सोच रहे थे वो, ठीक है।
बट वो कहते हैं वो नाइन फीट का पूल जिसने उसने बिल्कुल बीचम बीच में फेंका था, वो कहते हैं वो नाइन फीट जब मैं नीचे जा रहा था वो मुझे नब्बे फीट लग रहे थे। मेरी दिल की धड़कनें इतनी तेज़, मेरी लंग्स फटने को तैयार थी, मुझे ऐसा लग रहा था मैं पानी मेरे फेस पे आ रहा है। And he was swallowing water, बहुत ज़्यादा दिक्कत वो उस समय पे फील कर रहे थे। बट फिर भी वो ये चीज़ याद रखते हैं जैसे ही वो बॉटम पे टच करते हैं कि भाई उन्हें स्प्रिंग अप होके ऊपर आना है। तो वो जैसे ही नीचे जाते हैं वो टच करते हैं टाइल को, बॉटम फ्लोर को, पहली बार अभी वो डूबे हैं, वो ऐसे एग्जर्ट करके ऊपर आते हैं। बट जैसा उन्होंने सोचा था ना कि मैं जंप मारूंगा, गाइस वो जंप वम्प तो लगती रही है, ठीक है। जो उन्होंने सोचा था उससे बिल्कुल उल्टा होता है। उन्होंने सोचा था वो बहुत तेज़ी से स्प्रिंग की तरह ऊपर आएंगे, बट वो बहुत धीरे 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 ऊपर आते हैं, ठीक है। कोई स्प्रिंग अप नहीं हुए, वो बहुत धीरे धीरे जंप करते हैं तो ऊपर आ रहे होते हैं। वो अपनी आंखों खोलते हैं तो उनको पीले से रंग का पानी दिख रहा होता है, येलो टिंज लिखा है गाइस। येलो टिंज मतलब वहाँ अंडर वाटर उन्हें पानी में ऐसा पीला सा रंग दिख रहा था। और वो कहते हैं मेरी दिल की धड़कनें इतनी बढ़ चुकी थी और मुझे बहुत डर लग रहा था, मेरे स्वेलो कर रहा था मैं वाटर को और मुझे वो पानी में कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, बस मैं अपने आर्म्स को मूव कर रहा था कि मैं बस कहीं ना कहीं से इस पानी में से बाहर आ जाऊँ। फिर एकदम से क्या होता है, ऑथर की जो नाक है और जो ऑथर की आँखें हैं वो तो पानी से बाहर आ जाती हैं, यानी कि वो फर्स्ट अटैम्प्ट उनका कुछ सक्सेसफुल हुआ था, वो पानी से थोड़ा सा बाहर आ रहे थे। बट वो कहते हैं मेरी लेग्स जो थी वो बिल्कुल पैरालाइज हो गई थी, ऐसा लग रहा था डेड हो गई हैं वेट्स की तरह और कोई मुझे नीचे खींच रहा है। तो उनकी आंखें और नाक बाहर आ गई गाइस, बट उनका माउथ बाहर नहीं आया था। और क्या होता है नीचे से ऐसा होने लगता है कोई उन्हें, क्योंकि उन्हें स्विमिंग नहीं आती है ना, तो इसलिए उन्हें लगता है कोई उन्हें खींच रहा है और उनकी वेट लेग्स जो है वो कोशिश करते हैं ऊपर होने की कि भाई मैं स्विमिंग करके ऊपर आ जाऊँ, नहीं आ पाते और वो दूसरी टाइम डूब रहे होते। जस्ट इमेजिन कि कैसा वो फील कर रहे होंगे, वो दूसरी टाइम नीचे डूब जाते हैं। अब जब वो दूसरी टाइम नीचे डूब रहे होते हैं तो भी वो काफ़ी डिजी फील कर रहे होते हैं, उन्हें चक्कर से आ रहे होते हैं।
तो ऑथर को
और आ रहे थे चक्कर और उनकी जो लंग्स थी उनमें बहुत तेज़ उन्हें दर्द होने लग गया, सर उनका बज रहा था, हेड थ्रॉब्ड, ऐसा लग रहा था उनके सर में कुछ बहुत जोर की थ्रॉबिंग हो रही हो। एंड गाइज आप सोचो उन्हें कैसा लग रहा हो। बट इस सब में भी उनको अपनी सेकंड टाइम वाले गिरते हुए भी उनको अपनी स्ट्रैटेजी याद थी कि वही मैंने जो है शैम्पेन के ढक्कन की तरह स्प्रिंग अप होके ऊपर आना है और फिर जल्दी से जो है मेरे को कोई रोप वगैरह ढूंढनी है सो that मैं अपनी जान बचा पाऊँ। बट जो है जैसे ही वो नीचे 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 endless bottom of the pool में पहुंचते हैं, आंखें खोलते हैं, पीले से रंग का वही डार्क सा शेड उन्हें दिख रहा होता है और वो अपनी तरफ से एफर्ट्स करने की कोशिश करते हैं कि वो कुछ करे और वो ऊपर आने की कोशिश करते हैं। बट गाइस इस समय उन्हें बहुत पैरालाइज्ड फील होता है, उनकी बॉडी बहुत पैरालाइज स्टोन जैसी उन्हें लगती है, बहुत रिजिड होने लगती है और डर, इतना डर उनके मन में आ जाता है, उन्हें समझ में आ जाता है कि भाई मैं बचने नहीं वाला हूँ। बहुत ज़्यादा वो डरते हैं। वो कहते हैं मैं चिल्लाता हूँ, ऐसा लगता है मेरी चीखें फ्रोज हो गई हैं, मैं चिल्ला रहा हूँ। भाई पानी में कैसे चिल्लाओगे, नहीं चिल्ला सकते ना। तो वो चिल्लाने की कोशिश करते हैं। उनकी हार्ट बीट ही एक चीज़ थी जिसकी वजह से उन्हें लग रहा था कि वो जिंदा, उनके ना सर में उनकी हार्ट बीट आवाज़ आ रही थी उनको, अदरवाइज उन्हें लग रहा था भाई मैं तो मर ही गया हूँ, बट वो हार्ट बीट से उन्हें लग रहा था मैं अलाइव हूँ। ये सेकंड टाइम थे। वो बहुत कोशिश करते हैं, ऐसे अपने हैंड्स को मूव करते हैं, कोशिश करते हैं ऊपर आओ ऊपर ऊपर आओ, और कहते हैं सडनली क्या हुआ, वो पीली सी रोशनी हटने लगी और मेरे को वाइट सी लाइट दिखने लग गई। क्या हुआ, अब वो थोड़ा सा ऊपर आने लग गए पानी में। वो फिर से जो है ऊपर आ रहे होते हैं पानी के अंदर, फिर से उनकी नाक और उनकी आंखें बाहर आ जाती है, बट उनका जो माउथ है अब की बार भी वो पानी में से बाहर नहीं आ पाता। और क्या होता है, वो एयर की जगह बहुत सारा पानी स्वेलो कर लेते हैं, उनके मुंह में बहुत सारा पानी चला जाता है स्विमिंग पूल का, और वो थर्ड टाइम अब गाइस डूबना शुरू कर देते हैं। अब जब हमारे ऑथर थर्ड टाइम डूबे तो उनके अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी कोई भी एफर्ट्स करने की। उन्हें ऐसा लग रहा होता है कि ब्लैकनेस मेरे माइंड पे आ रही है, ऐसे बेहोश से हो रहे होते हैं वो, और वो अपने मन में सोचते हैं नो नीड टू जंप, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस सो जाओ। और एकदम से क्या कहते हैं वो, कहते हैं ऐसा लगने लगा मुझे कि सारी टेंशन रिलीव हो गई है। उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें किसी टेंडर आर्म्स ने, उन्होंने किसी ने आके हक कर लिया और कोई उन्हें सुला रहा है। उन्हें लगता है कि मेरी मदर आके मुझे सुला रही हैं और उनको कोई एफर्ट्स करने की ज़रूरत नहीं, आराम से बिल्कुल। और कहते हैं मैं ओब्लिवियन में चला गया, यानी कि मैं बेहोश हो की हालत में था, और कर्टेन ऑफ लाइफ फेल, यानी कि वो प्रॉपर तीसरी बार में जब डूबे थे गाइस तो वो पूल के अंदर बेहोश हो गए थे। अब कैसे क्या हुआ आगे, तो कहते हैं जैसे ही मेरी आँख खुली तो मुझे याद है मैं पूल के किनारे पे था, ठीक है, और मैं वॉमिटिंग कर रहा था, और वो एक आदमी था वो उस बुली को डांट रहा था, अरे बच्चा मरते मरते बचा है, अभी क्या करा तुमने। वो उस बुली को डांट रहा था, वो बुली कह रहा मैं तो मजाक कर रहा था, मुझे क्या पता था ये सब हो जाएगा। और वो बुली ने तो सब चीज़ें लाइटली मिली। कहते हैं फिर मेरे को लॉकर रूम में ले जाया गया, दो तीन लड़के मुझे लॉकर रूम में लेके गए, कुछ देर में वहीं पर रहा, फिर मैं अपने घर गया। और घर जाने के बाद गाइस ऑथर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, कहते हैं छोटी से छोटी एग्जर्शन जो थी वो मुझे बहुत ज़्यादा तंग करती थी, थी मुझे अपनी नीज़ में अजीब सा डर लगता था, पूरी बॉडी में मुझे डर लगता था। उस दिन उन्होंने कुछ भी नहीं खाया और पूरा दिन वो डरते डरते रहे। अब यही चीज़ जो है काफ़ी समय बीत जाता है, कहते हैं वो जो वाटर का डर था ना मेरे मन में पड़ गया, ठीक है, अब भाई वो निकलने वाला नहीं। तब कहते हैं ना डर बहुत गंदी चीज़ होती है गाइस, अगर डर पड़ जाए ना मन के अंदर तो उसे निकालना बहुत मुश्किल होता है। भाई माउंटेन ड्यू पी के नहीं निकलता, बहुत मेहनत करनी होगी तब डर निकलेगा। वो कहते हैं मैं बड़ा हो गया और मैंने सोचा कि अब ना वो गाइस, अब यहाँ पे चैप्टर में ना बड़े अलग अलग से नाम दे रखे हैं, फलानी रिवर, फलानी रिवर, फलानी रिवर, तो वो रिवर्स वगैरह मैं थोड़ी सी आपको बता देती हूँ और जो मेन पॉइंट है वो हम हमारे ऑथर बड़े हो जाते हैं, ठीक है।
गाइस, तो अब
अब वो कहते हैं भाई मेरे को क्या था, मेरे को पानी का ये जो डर था मेरे मन में बैठ गया था, ठीक है। अब मेरे इस जो है मुझे काफ़ी शौक था कैनोइंग करने का, बोटिंग करने का और फिशिंग करने का ना उनको बड़ा शौक था। देखो गाइस, अब देखो दो टाइप के इंसान होते हैं, एक को पानी का डर आ गया मन में, लीव एवरीथिंग, ठीक है भैया पानी के पास नहीं जाना, कोई बहुत बड़ा तो कुछ बात नहीं है, ठीक है मत जाओ पानी के पास। बट हमारे जो ये विलियम डगलस जी थे ना, he was very challenging person, ठीक है, इनके अंदर एक स्पिरिट थी अलग से। इन्होंने कहा भाई अगर पानी का डर है तो इसका मतलब ये थोड़ी है मैं अपने लाइफ में एडवेंचर स्पोर्ट जिस चीज़ का मुझे शौक है मैं उसे पूरा नहीं करूँगा, नहीं। इन्हें फिशिंग करनी अच्छी लगती थी, इन्हें कैनोइंग करनी अच्छी लगती थी, तो इन्होंने अपने उस डर को मन से बाहर निकालने के लिए ही प्रैक्टिस्ड। तो ये चीज़ अब हम समझते हैं, ठीक है। तो वो बताते कहते हैं मैं एडल्ट हो गया, मैं बड़ा हो गया और मैंने को पता चला मेरे को कैस्केडिस के वाटर के बारे में। अब ये सब आप इतना जो है ऐसे लर्न मत करना, ऐसे रट्टे मत मारना, ये वाली रिवर, ये वाली रिवर, ये वाला लेक, ये वाला लेक, जो मैं इंपॉर्टेंट बता रही हूँ बस उसको याद रखना, ठीक है। तो वो कहते हैं मेरे को कैस्केडिस के वाटर के बारे में पता चला, मैं वहाँ गया, बम्पिंग रिवर के बारे में पता चला, मैं वहाँ जाता था, मेरे को काफ़ी शौक था कि भाई मैं रिवर में जो है बाथ लूँ, मैं वार्म लेक में जाके बाथ लूँ और वहाँ पे इंजॉय करूँ, जाके एडवेंचर स्पोर्ट्स करूँ, बट मुझे बहुत डर लगता था। जैसे ही मैं पानी के पास जाता था मेरे पूरे के पूरे पैर फ्रीज फ्रीज हो जाते थे और मुझे बहुत ज़्यादा टेरर आता था, मेरा डर लग जाता था मुझे बहुत तेज़ की। कहते इस सब चीज़ों की वजह से, पानी के डर की वजह से मैं कभी भी फिशिंग करने नहीं जा पा। मुझे सैलमन फ़िश करने जो है उसको फिशिंग करने का बहुत शौक था, वो कहाँ पे होती थी, वो करने जाते थे उसको कहाँ पे, मेन लेक पे। तो ये याद रख लेना, चलो मेन लेक पे वो सैलमन फिशिंग करने के लिए जाते थे। कहते मुझे बड़ा हैंडीकैप्ड सा फील होता था इस डर की वजह से कि बाकी लोग तो कर पा रहे हैं, मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। फिर वो कहते हैं न्यू हैम्पशायर में मैं ट्राउट एक फ़िश होती है ना, उसकी फिशिंग के लिए गया, वहाँ भी मुझे बहुत डर लगता था। तो कह रहे मेरी लाइफ का बड़ा अपना इंजॉयमेंट खत्म हो गया था इस चीज़ की वजह से कि मुझे शौक है वाटर स्पोर्ट्स का, बट वो समय कर नहीं पड़ा था। चाहे मुझे कैनोइंग करनी, कैनोइंग एक पानी वाली बोट सी होती है उसको चलाते फोटो में देख लो, या बोटिंग करनी हो, स्विमिंग करनी हो, फिशिंग करनी हो, ये मेरे पानी के डर ने सब खराब कर रखा था। तो मैंने सोचा भाई इस डर को निकालूंगा बाहर। बाहर कैसे निकालते हैं वो, एक इंस्ट्रक्टर को हायर करके। अब वो अपना ये डर बाहर निकालते हैं। कहते हैं मैंने एक इंस्ट्रक्टर हायर करा, वो पाँच दिन मुझे हफ्ते में सिखाता था, एक घंटा रोज़। अब स्टार्टिंग एक्सरसाइज उनकी क्या होती है, ये मैं देखो मैंने ये रेड पेन से यहाँ लिख दिया है, यहाँ पे अगर आपको विजिबल नहीं है तो कम्युनिटी के नोट्स में जाके देख लेना, एक एक लाइन विजिबल हो जाएगी, वहाँ प्रिंटेड फॉर्मेट के डाले हैं, ठीक है। तो यहाँ आपको समझाने के लिए मैंने खुद लिखा है इंपॉर्टेंट वाले कीवर्ड, ठीक है। तो कहते क्या हुआ, अक्टूबर की बात है, मैंने हायर करा इंस्ट्रक्टर। इंस्ट्रक्टर हफ्ते में पाँच दिन रोज एक घंटा सिखाता था मेरे को स्विमिंग करना। कहते पहली बार में उसने क्या करा, अपने अक्रॉस एक बेल्ट बांध, मेरे को एक बेल्ट बांध दी और उसको रोप से वो इंस्ट्रक्टर खुद को बांध रखी थी, पकड़ रखा था, एक पुली टाइप बन गई थी कि जो हमारे ऑथर है वो डूबे ना, इंस्ट्रक्टर उन्हें बचा ले। वो कहते हैं उन्होंने मुझे ऐसे पूरा बेल्ट वगैरह बांध रखी थी और उन्होंने मुझे क्या सिखाया पहले कि मैं पूल में back and forth proper way में स्विम करूँ, ठीक है। कहते हैं तीन महीने तक मेरी ये वाली एक्सरसाइज चलती है, मैं पूल में बैक जाता हूँ, फोर्थ जाता हूँ, और कभी भी अगर वो थोड़ा सा ढीला कर देते रोप को, अगर वो रोप को ज़्यादा ऐसे पक्के से पकड़ के नहीं रखता था जो हमारा ट्रेनर है, तो मैं पानी को जब देखता था तो मुझे काफ़ी डर लग जाता था उसी समय। तीन महीने बाद वो उसको दूसरी एक्सरसाइज कराते हैं हमारे ऑथर को, वो उसको कहते हैं, वो उनको जो है पानी के अंदर फेस करके इनहेल एक्सहेल वाली एक्सरसाइज कराते हैं। तो इंस्ट्रक्टर बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट थे, piece by piece he built a swimmer. ऐसा नहीं एक दिन पे सारी एक्सरसाइज करा दी, नहीं। फिर ऑलमोस्ट तीन महीने बाद उन्होंने फेस डाउन करके इनहेल एक्सहेल वाली एक्सरसाइज दिखाई, सिखाई उनको। कहते हैं मैंने कम से कम सौ बार ये काम करा होगा, इनहेल एक्सहेल इनहेल एक्सहेल, ऐसे करके मैंने ये वाली एक्सरसाइज करी। कहते हैं फिर भी मेरे को ना जब भी मैं पानी के अंदर देखता था और वो बॉटमलेस पूल को देखता था तो मुझे डर आता था। याद है ना क्या हुआ था तब उस दिन उनके साथ पीले रंग का पानी दिख रहा था, तो वही सब डर कह रहे मेरा वापस आता था। फिर फोर्थ वीक में उन्होंने उनको क्या सिखाया उन्होंने, फिर उन्होंने दिखा चार वीक तक, ठीक है। फिर उनकी नेक्स्ट एक्सरसाइज क्या हुई, इंस्ट्रक्टर ने कहा कि आप पूल के बिल्कुल साइड में हो और अपनी लेग्स को किक करो पानी के अंदर, बस कुछ करना नहीं, बस लेग्स को किक करना। कहते पहले तो मेरी लेग्स चलती ही नहीं थी पानी में, बट फिर जैसे तैसे मैंने एक्सरसाइज करी, चार हफ्ते तक रोज़ मैंने यही करी। And then piece by piece उनने मुझे बना दिया एक स्विमर। मुझे कहा मेरे इंस्ट्रक्टर ने बाय द अप्रैल, अक्टूबर में शुरू करी थी ट्रेनिंग, अप्रैल तक जाके उसने मुझे कहा कि भाई मैं रेडी हूँ, मैं स्विमिंग कर सकता हूँ। तो कहते हैं उनके लिए मैं रेडी था, इंस्ट्रक्टर के लिए मैं रेडी हो चुका था, फिजिकली I was ready, मुझे स्विमिंग करनी आती थी, बट मेंटली मैं अभी भी रेडी नहीं था। मुझे खुद पे अभी भी श्योरिटी नहीं थी कि मुझे तैरना अच्छे से आता है या नहीं आता है। तो मैंने क्या करा, एक दिन इंस्ट्रक्टर के बिना मैं पूल की पूरी लेंथ को मैंने जो है क्या करा, मैं पूल में अकेले जो है पूरी मैंने स्विमिंग करी। उस समय पे थोड़ा सा डर उनके मन में आया, जो पहले पुराना डर था ना उनके मन में आता है, तो वो उस डर को जवाब देते, कहते हैं ओ मिस्टर टेरर क्या करोगे मेरा, ठीक है। तो थोड़ा सा डर उनको तब भी आता है। अभी भी गाइस उनके मन में ना कुछ चीज़ें थी जो उनको पूरी करनी थी। वो कहते हैं ठीक है मैं पूल में तो जो है मैंने स्विमिंग कर ली है, बट कहते हैं मुझे अभी और डर निकालना था अपना। तो वो डर को निकालने के लिए जुलाई आ जाता है, गर्मियों का मौसम आ जाता है, ये जाते हैं लेक वेंटवर्थ में। Now this is the most important part of your chapter. अगर आपको यहाँ लेक वेक का सीन याद करना है तो ये वाला इंपॉर्टेंट है। कहते हैं जुलाई में मैं जाता हूँ लेक वेंटवर्थ पे, ठीक है। वहाँ पे मैंने डुबकी मारी, मैं दो माइल स्विम करके जो है बाहर आ गया। और वहाँ पे मुझे जब मैंने लेक के बिल्कुल बीचों बीच में लेक को अंदर देखा था तो तब मेरे को थोड़ा सा डर आया था, ठीक है, हल्का सा डर उनके मन में आया। लेक सोचो भाई, झील के बीचों बीच में हमारे नरेटर है, मतलब इंस्ट्रक्टर ने उन्हें इतना बड़ा रे-, बढ़िया रेडी कर दिया था कि वो झील तक में जो है स्विमिंग करने चले गए थे। But guys physically he was prepared, mentally अब वो खुद को स्ट्रॉन्ग कर रहे थे। तो वो लेक वेंटवर्थ में जाके डुबकी मारते हैं, कहते हैं जब मैंने झील के अंदर पानी को देखा तो मुझे थोड़ा सा डर आया, बट मैंने उस डर को क्या जवाब दिया, वेल मिस्टर टेरर क्या बिगाड़ लोगे तुम मेरा। और मैंने दो माइल्स बढ़िया से अपनी जो है मैंने स्विमिंग करी अच्छे से लेक के अंदर, और ये उनका लेक वेंटवर्थ का एक्सपीरियंस था। क्या वो यहाँ पे रुक गए? नहीं, कहते हैं मुझे अभी भी रेजिडुअल डाउट्स थे, कुछ कुछ डाउट मुझे अब भी था। भाई जुलाई में एक लेक में स्विमिंग कर चुके हैं, कहते हैं मुझे अब भी डाउट था। तो मैं फिर गया वार्म लेक पे, ये दोनों याद रखना गाइस अच्छे से। कह रहे हैं फिर मैं गया वार्म लेक पे, उसमें वो एक शोर से दूसरे शोर तक, एक किनारे से दूसरे किनारे तक स्विम करके जाते हैं। और कहते हैं अब की बार मैं जब स्विम करके गया मुझे कोई डर नहीं लगा। फिर मैं चढ़ा गिलबर्ट पीक पे, ठीक है, वहाँ पे कोई एक पीक होगी ना, पहाड़ी होगी पूरी, एक, एक किनारे से दूसरे किनारे पे लेके गए वो स्विम करते हुए। फिर वहाँ पे एक पीक पे चढ़े, वो गिलबर्ट पीक थी, कह रहे उस पे चढ़ के मैंने ज़ोर की चिल्लाया मैं, और वो एको होके मेरे पास मेरी आवाज़ आई। और उस दिन मुझे फील हो गया कि हाँ मैंने अपने डर के ऊपर जीत हासिल कर ली है। जैसे वो माउंटेन ड्यू में दिखाते हैं ना, वो बड़े से माउंटेन पे कई बार जो है वो ऐसे चिल्लाते हैं और आवाज़ एको की आती है, बिल्कुल वैसा ही हमारे नरेटर ने करा। पर हमारे नरेटर ने प्रैक्टिस करके, इंस्ट्रक्टर हायर करके, day by day by day खुद को स्विमर बनाया। और जब स्विमिंग आ भी गई तो उसके बाद मेंटल डर को बाहर निकालने के लिए पूल में वो जो है उन्होंने स्विमिंग करी। वो लेक वेंटवर्थ गए, वो वार्म लेक पे जो है गए, तब जाके एट द एंड उनका डर बाहर आता है मन से। और वो at the end of the chapter हमें ये बताते हैं, देखो मैंने लाइफ में दोनों चीज़ें सही हैं। डेथ से नियर एक्सपीरियंस भी सहा है कि मैं नियर डेथ एक्सपीरियंस था, मैं मरते मरते बचा हूँ स्विमिंग पूल में, और डेथ का डर भी मैंने सहा है कि बाद में जो मैंने डर सहा अपनी आधी ज़िंदगी इसकी वजह से।
तो एट द एंड अब हमारे डगलस जो है बिल्कुल बढ़िया से स्विमर बन चुके हैं और अब वो हमें बताते हैं कि उन्होंने अपनी लाइफ में क्या सीखा। देखो, उन्होंने नियर डेथ एक्सपीरियंस भी सहा है जब वो बिल्कुल पूल में मरने वाले थे, और उन्होंने डर भी सहा है वो कि जब वो मर रहने की बिल्कुल सिचुएशन है तो क्या डर उनको फील हुआ था। तो इससे उन्होंने ये समझा कि that in death there is peace. देखो, मृत्यु में पीस है वो कहते हैं, यानी कि जब उस दिन भी वो जब वो तीसरी बार पूल में डूबे थे और जब वो बेहोशी की हालत में थे तो उन्हें बहुत पीसफुल महसूस हो रहा था। तो वो कहते हैं डेथ में तो पीस है, बस जो वो डर लग रहा होता है कि इंसान को फाइट करने के लिए वो जो डर होता है वो चीज़ जो है सबसे बड़ी जड़ होती है हर प्रॉब्लम की। तो वो ये बात बोलते हैं in death there is peace. और एक रूजवेल्ट, एक बहुत फेमस, अ, जो है प्रेसिडेंट है अमेरिका के रूजवेल्ट, उनकी भी एक ये कोटेशन है क्या, that all we have to fear is fear itself. तो वो कहते हैं ये बात मैं भी मानता हूँ, मेरे को अपने डर से ही तो आगे जीत पानी थी और वो उन्होंने पा भी ली। जैसे उन्होंने इंस्ट्रक्टर हायर करा और उन्होंने स्विमिंग सीख ली, फिर मेंटली उन्होंने अपने आप को ट्राई करा और उन्होंने सीख ली। तो वो कहते हैं all we have to fear is the fear itself. वो कहते हैं डेथ में कोई डर नहीं लगता है, जब डेथ में तो बिल्कुल पीस है, बस हमें जो वो डर हमारे मन में होता है हमें उसके ऊपर जीत पाने की ज़रूरत है। जैसे बचपन में भी उन्होंने ट्राई करा तो उन्हें कैलिफोर्निया बीच वाले इंसिडेंट के बाद उनके मन में डर था तो उन्होंने उसके ऊपर जीत हासिल करने की कोशिश करी। अब जब उनके साथ ये स्विमिंग पूल वाला किस्सा हुआ उसके बाद भी उन्होंने कोशिश करी। तो all we have to fear is the fear itself. आपको किसी सिचुएशन से नहीं डरना चाहिए। तो मैं भी तो आपको हमेशा यही कहती हूँ, किसी सिचुएशन से मत डरो, चाहे आपके बोर्ड एग्जाम में आप मत डरो that you are average student, तुम्हारे आज तक नंबर नहीं आए, ठीक है, ये डर ही तो होता है जो तुम्हें जीतने नहीं देगा। तो डगलस जी भी यही कह रहे हैं that all we have to fear is the fear itself. अगर आप डरोगे नहीं, मेहनत करोगे तो यू कैन डू एनीथिंग। तो ये chapter complete, bye bye, take care.
Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास 12 इंग्लिश फ्लेमिंगो बुक का चैप्टर द रैट ट्रैप। ये जो चैप्टर है इसकी राइटर कौन है गाइज? इसकी राइटर है सेल्मा लैगरलॉफ। और ये जितनी भी जो है स्टोरीज लिखती है उसमें ज़्यादातर पता है इनका मैसेज क्या होता है? इनका मैसेज और थीम ये रहता है कि अगर हम अप-, अच्छे काम करेंगे, अगर हम सामने वाले के साथ जो है अच्छे से पेश आएंगे तो शायद अगर सामने वाला इंसान ईवल भी है तो उसकी ईवलनेस बाहर आ जाए। ये अपनी हर स्टोरी से ये मैसेज देती है कि अगर हमारा काइंड बिहेवियर रहेगा, अगर हम सामने वाले से अच्छा व्यवहार करेंगे तो शायद अगर वो एक गलत इंसान भी है, शायद अगर वो ईवल है तो वो कुछ सुधर जाए हमारे अच्छे बिहेवियर को देख के। और आज ऐसी ही एक कहानी हम पढ़ने वाले हैं। इस वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे एक पुअर रैट ट्रैप सेलर के बारे में। रैट ट्रैप क्या होता है गाइस? चूहे का पिंजरा। एक आदमी है, उसका घर नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है, उसको जो है कभी चैप्टर में वेगाबाउंड बोलेंगे, कभी ट्रैम्प बोलेंगे, कभी स्ट्रेंजर बोलेंगे, अलग-अलग नामों से हम उसे बुलाएंगे, हमें उसका नाम भी नहीं पता चलेगा क्या है। वो इधर से उधर जो है घूमता रहता है अपने चूहे के पिंजरे लेके उन्हें बेचने के लिए, जैसे तैसे करके वो अपना पेट पाल पाता है, ठीक है। तो
ये जो रैट ट्रैप सेलर है इसके अंदर से ईविलनेस, इसने गलती करता है ये, तो वो ईविलनेस इसके अंदर से निकालती है एक एडला नाम की लड़की। वो सब आपको चैप्टर पढ़ के ही पता चलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और काफ़ी सीख देता है हमारे को ये चैप्टर। तो ये जो चैप्टर है ये एक फेरी टेल स्टाइल में लिखा गया, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। फेरी टेल स्टाइल मतलब क्या हुआ? फेरी टेल, फेरी टेल मतलब हुआ जैसे बचपन में हम कहानी पढ़ते थे तो वो शुरू होती थी वंस अपॉन अ टाइम से, तो ये चैप्टर भी ऐसे ही शुरू हुआ है वंस अपॉन अ टाइम से। तो चलो शुरू करते हैं हम अपने चैप्टर को, ठीक है। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है हमें बताया गया है कि भाई एक बारी की बात है, एक आदमी घूमता रहता था सड़कों पे इधर से उधर, और वो क्या बेचता था, वो चूहे के पिंजरे बेचता था, जिसे इंग्लिश में हम रैट ट्रैप कह देते हैं। अब वो चूहे के पिंजरे कैसे बनाता था, वो लोहे की तारों से बनाता था ऑब्वियसली, बट वो तारे भी ना वो जैसे तैसे करके जुगाड़ कर पाता था। कभी किसी से जो स्टोर्स होते हैं वहाँ से जाके वो उनसे मांग लेता था, कभी किसी बिग फार्म पे चला गया उन्हें कह देता था कि उन्हें तारे दे दे, और उन तारों से वो जो है लोहे की से चूहे के पिंजरे बनाता था और उन्हें बेचता था। बट गाइस उसका जो ये बिजनेस था ये बिल्कुल भी प्रॉफिटेबल नहीं था, वो ज़्यादा पैसे इससे नहीं कमा पाता था। तो इसीलिए उसको अपनी बॉडी और अपनी सोल को साथ में रखने के लिए, यानी कि अपने शरीर को आत्मा से जोड़े रखने के लिए, अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो अपना पेट भरने के लिए और अपने आप को जिंदा रखने के लिए उसको कभी कभी छोटी मोटी चोरी भी करनी पड़ती थी। ऐसे कोई डाके वाके नहीं डालता था, कोई छोटी मोटी चोरी करनी पड़ती थी और उसे भीख भी मांगनी पड़ती थी। यानी कि वो इतनी गरीबी की ज़िंदगी जीता था, रैट ट्रैप बेचता था, बिजनेस था उसका, बट वो चलता नहीं था, या अगर कभी बिकते भी थे तो इतने पैसे नहीं कमा पाता था कि अपना पेट भर सके, तो उसे कभी कभी चोरी भी करनी पड़ती थी, कभी कभी भीख भी मांगनी पड़ती थी। अगर हम उसकी अपीयरेंस देखें तो रैग्स पहन रखे, रैग्स होते हैं बहुत फटे पुराने गंदे मैले से कपड़े वो पहन के घूमता रहता था। इधर से उसके जो है यहाँ गले में इतने सारे जो रैट ट्रैप्स होते हैं ना वो इधर से उधर झूल रहे होते थे, पूरा डैंगल्स कर रहे होते थे वो, और जो है वो इधर से उधर घूमता रहता था। उसके चीक्स बिल्कुल ऐसे संकन थे, बहुत पतला सा था वो, हड्डियाँ दिखती रहती थी उसकी, और उसकी आंखों में भूख दिखाई देती थी, हंगर दिखाई देती थी। ऐसी सिचुएशन में था हमारा रैट ट्रैप सेलर। अब एक बारी की बात होती है, ये जो रैट ट्रैप सेलर होता है इसकी बहुत सैड लाइफ होती है, कोई इसका दोस्त नहीं है, ना ही इसका घर है, कोई ऐसा नहीं है जिसको ये अपना कह सके। तो ये इधर से उधर रास्तों में घूमता रहता था, वॉन्डर करता रहता था। तो एक दिन इसके दिमाग में आती है एक लाइन ऑफ थॉट, भाई एक दिन बन जाता है हमारा रैट ट्रैप सेलर क्या, एक फिलोसोफर। प्रॉपर एक ऐसी थिंकिंग आती है इसके दिमाग में जो एक बिल्कुल ही आप कहो, आप कहोगे हाँ भाई ऐसा तो होता है, एक फिलोसोफर बन जाता है हमारा रैट ट्रैप सेलर। क्या सोचते हैं, ऐसे घूमते घूमते सोचने लगता है, कहता है देखो जैसे मैं ये चूहे का पिंजरा बनाता हूँ और इसमें क्या होता है, इसमें लोग क्या लगा देते हैं, बेट लगाते हैं, जो वो कीड़ा लगाते हैं ना मछली पकड़ने के लिए, और जो चूहों को पकड़ने के लिए हम घर पे रोटी के ऊपर घी लगा के लगाते हैं, ब्रेड के ऊपर घी लगा के, बाहर के देश में लोग चीज़ और पोक लगाते हैं। तो वो जो लालच दी जाती है ना चूहे को कि वो पिंजरे में बंद हो जाए, या मछली के लिए दाना डाला वो कीड़ा लगा के भेजा जाता है पानी के अंदर, तो वो सबको बेट कहा जाता है। तो वो कहते हैं जैसे चूहे के पिंजरे में बेट लगाई जाती है और चूहा आके बंद हो जाता है, वो कहता है वैसे ही ये जो पूरा वर्ल्ड है ना, जो पूरा संसार है, पूरी दुनिया है, ये भी एक रैट ट्रैप है। जैसे कि जो नदियाँ हो गई, जो पेड़ है, जो आसमान है, सारी चीज़ें वो कहता है ये मिल करना ये हमारा वर्ल्ड नहीं है, ये पूरा बहुत बड़ा सा रैट ट्रैप है और इसमें चूहे की जगह हम इंसान अलग अलग लालचों के लिए भागते रहते हैं। और आप इस चीज़ से जो है अग्री करोगे, क्या होता है जैसे ही हम लोग पैदा होते हैं गाइस, उसी समय हम उस दुनिया की भागदौड़ में लग पड़ते हैं। क्या पहले अच्छा स्कूल से पढ़ना है, फिर अच्छी जॉब चाहिए या बिजनेस करना है, रोटी कपड़ा मकान, फिर रोटी पकड़ा कपड़ा मकान अगर किसी का पूरा हो जाए तो फिर लग्जरी चाहिए, एक गाड़ी आ गई तो महंगी गाड़ी चाहिए, फ़ोन ले लिया तो आईफोन चाहिए, आईफोन ले लिया तो नया वाला चाहिए। ऐसी लग्जरी चीज़ों के और नेसेसिटीज़ के पीछे इंसान भागता रहता है, भागता रहता है, भागता रहता है। तो ये रैट ट्रैप सेलर सोचता है कि भाई हम कौन सा डिफरेंट हुए, जैसे चूहा रोटी के लिए रैट ट्रैप में आके बंद हो जाता है, वैसे ही हर एक इंसान इस दुनिया का क्या करता है, वो वर्ल्ड के रैट ट्रैप में इन चीज़ों के पीछे भागता रहता है, मटीरियलिस्टिक चीज़ों के, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में सरल भाषा में कहते हैं सब मोह माया है, सब मोह माया के पीछे भागते रहते हैं। तो ये बात वो सोचता था और जब भी वो खाली बैठा होता था ना, बोर हो रहा था, तो वो ये बातें सोचता था, उसे काफ़ी इंजॉयमेंट मिलती थी। वो सोचता था अरे हाँ उसके साथ भी ऐसे ही हुआ था, ऐसे पीछे पीछे भाग रहा था उस लालच के, फिर उसके साथ जो है रैट ट्रैप बंद हो गया था, उसके साथ ऐसे हुआ था। तो लोगों के बारे में ऐसे बुरा सोच के कि इसके साथ गलत हुआ था, इसके साथ गलत हुआ, तो उसे थोड़ा सा खुशी मिलती थी, क्योंकि लाइफ में कभी उसने उसे किसी ने समझा नहीं, तो ऐसे सोच के वो अपना टाइम पास करता रहता था। अब एक बारी की बात है, अब एक बात बता देती हूँ बिफोर कंटिन्यूइंग द चैप्टर, ये जितनी भी नोट्स है गाइज, मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स आपको एनसीईआरटी जो है ये देख लो, ये एनसीईआरटी की मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइंस यहाँ पे लिखी हुई हैं। आप बस एक बार इन नोट्स को रीड कर लोगे, आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है। ये सारे के सारे नोट्स आपको मेरे चैनल के कम्युनिटी पे मिल जाएंगे, आप यहाँ देख सकते हो, हर चैप्टर की गिवन है, जाके चेक कर लेना। तो अब आते हैं वापस चैप्टर पे। तो एक बार एक बात होती है, रैट ट्रैप रात को अकेला घूम रहा होता है, बेचारा उसके घर नहीं है तो इधर से उधर घूमता रहता है। तो उसको एक ग्रे कलर का ना कॉटेज दिखता है, ठीक है, उसे दिखता है ग्रे कलर का कॉटेज और बहुत ठंड हो रही होती है, तो वो सोचता है नॉक करके पूछ लेता हूँ क्या ये मुझे यहाँ पे एक रात रुकने देंगे, सो that वो शेल्टर में रुक जाए, बाहर बहुत ठंड थी। ये जो स्टोरी है ये स्वीडन की है, वहाँ बहुत ठंड होती है, ठीक है। तो वो नॉक करता है, बट यूजुअली जब भी वो नॉक करते हैं किसी के दरवाजे पे तो लोग सड़े हुए मुंह बनाते हैं, हाँ, ऐसे निकलो निकलो कौन रोक रहा है तुम्हें, ऐसे टाइप से। बट आज बड़ा अलग होता है, आज जब वो नॉक करता है दरवाजे पे तो उसको जो है एक्सेप्ट कर लेता है उस घर का जो ओनर था। उस घर का ओनर एक बूढ़ा आदमी था, उसकी वाइफ नहीं थी, उसके बच्चे नहीं थे, तो वो अकेलापन फील करता था। तो उसे लगा कोई नहीं भैया, एक ट्रैम्प, एक सड़क छाप इंसान ही सही जिसका कोई घर ठिकाना नहीं है, कब आ रहा ही सही, कोई नहीं, मैं आज ऐसे अपने घर आ जाता हूँ, ये मेरे घर आ जाता है, मैं इससे बातें बातें कर लूँगा। तो आप देख सकते हो कि वो कितना लोनली था कि उसने उस आदमी को अपने घर में एक्सेप्ट कर लिया। और फिर जैसी जो है हमारा रैट ट्रैप सेलर उसके घर में जाता है, तो वो जो आदमी था ना जिसने अपने घर में बुलाया था, बूढ़ा आदमी, वो बड़ा अच्छा था। वो ना उसको इतना अच्छे से ट्रीट करता है, हॉस्पिटैलिटी करता है, वो उसके लिए ना पॉरिज दलिया चढ़ा देता है, ठीक है। जैसे आपके घर में कोई आता है, आप चाय बनाते हो तो वो दलिया बनाने रख देता है और फिर वो उसको दलिया खिलाता है। उसके बाद दलिए के बाद क्या करता है, टोबैको रोल लेता है, ठीक है, तंबाकू का पूरा रोल लेता है, उसको कट करता है, बड़ा सा बिग रोल लेता है बिल्कुल उसका, उसको कट करके थोड़ा सा उसको दे देता है। पाइप स्मोक करते थे भाई पुराने ज़माने के लोग ही है, ठीक है, तो वो पाइप उसको थोड़ा सा दे देता है, खुद और दोनों स्मोक करते हैं, ठीक है।
फिर वो इतना ज़्यादा फ्रेंडली होता है, वो उसको क्या करता है, फिर अपने लिए कार्ड्स निकाल के लाता है। पत्ते होते हैं ना, पत्ते निकाल के लाते हैं और उससे कौन सा गेम खेलते हैं, वो मेजोलिस नाम का गेम खेलते हैं, वन मार्कर्स में ये सब आ सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रीट करता है वो ओल्ड मैन हमारे रैट रैप सेलर को। फिर वो उससे बातें करते करते इतना ज़्यादा घुल मिल जाता है कि वो बूढ़ा आदमी अपनी पर्सनल बातें हमारे रैट रैप सेलर से शेयर करनी स्टार्ट करता है। क्या बताते हैं उसको कि भाई जब मैं जवान था ना, मैं वहाँ काम करता था रैम्स जो कि आयरन मिल पे, यानी कि जहाँ पे आयरन मिल थी वहाँ पे मैं काम करता था और मैं वहाँ पे क्रॉफ्टर था। तो पूरे चैप्टर में हम इस बूढ़े आदमी को क्या बोलेंगे, क्रॉफ्टर। क्रॉफ्टर का घर। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो भी ऐसे ही आएगा कि रैट रैप जब क्रॉफ्टर के घर पे गया था रैट रैप सेलर, तो उसने उसे कैसे उसका ध्यान रखा था, कैसे उसे ट्रीट करा था, तो अच्छा अच्छा ट्रीट करा था, ये सब आप बता देना, ठीक है। तो वो बताते भाई जब मैं जवान था ना तो मैं क्रॉफ्टर था, वहाँ काम करता था, बट अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरे में जो है इतनी एनर्जी नहीं है, मैं इतना स्ट्रांग नहीं रहा हूँ अब कि भैया मैं वहाँ पर काम करूँगा आयरन मिल पे। तो अब जो है मैंने एक गाय है मेरे पास और मेरी गाय बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, इतना अच्छा दूध देती है वो, अभी पिछले महीने मैंने तीस करोनर कमाए हैं उस गाय का दूध बेच के। तो वो अपनी पर्सनल बातें उससे शेयर करता है, वो बड़ा खुश होकर बताता है, कहता है अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मैं वहाँ आयरन मिल पे काम नहीं कर पाता हूँ, तो मेरी गाय है बड़ी सही गाय है मेरी, एक्स्ट्राऑर्डिनरी, इतना अच्छा मिल्क देती है वो कि भाई इतना पैसा मुझे प्रॉफिट कमा के देती है। तो तीस करोड़ जैसे वो बताता है कि मेरी गाय ने मुझे प्रॉफिट कमा के दिया है दूध से, तो भाई जो वो था ना हमारा स्ट्रेंजर, पेडलर, ट्रैम्प, कुछ भी आपको, वो ऐसे देखता है कि अच्छा भैया गाय का दूध बेच के तीस करोड़ कमा लिया। उस जमाने के हिसाब से तीस करोड़ बहुत जाते हैं। अब now what is kronor, जैसी हमारी करेंसी है रुपीस, ये जहाँ रहते थे उनकी करेंसी क्या थी, क्रोनर थे। तो वो बड़ा हैरान होता है, यहाँ ऐसे झूठ बोल रहा होगा। रैट ट्रैप की शक्ल देख के ऐसा लग रहा था कि वो क्रॉफ्टर की बात पे बिलीव नहीं कर रहा है, रैट ट्रैप सेलर की शक्ल देख के। तो वो क्रॉफ्टर कहता है अच्छा तुम्हें यकीन नहीं हो रहा ना, रुको बताता हूँ। वो उठता है, उसके घर के पे ना एक खिड़की लगी हुई थी, खिड़की पे ऐसा एक पाउच सा टंगा हुआ था, वो उस पाउच को निकालता है, ठीक है, और तीस करोनर निकाल के दिखाता है। तीस करोनर कैसे थे, दस दस करोनर के तीन बिल थे। जैसे मैं आपको कह रही हूँ तीस रुपए, तो मैंने क्या किया, दस दस के तीन नोट थे, तो समझो आप तीस करोनर थे तो मतलब दस दस के तीन करोनर के बिल्स थे। बिल मतलब क्या होता है, नोट को इंग्लिश में बिल कह देते हैं। तो वो दिखाता है, देख ले मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैंने कमाए हैं, और वापस उसको पाउच में डाल के खिड़की पे टांग देता है। वो लोग बातें करते हैं और सो जाते हैं, ठीक। अब सुबह हो जाती है, क्रॉफ्टर सुबह सुबह उठ जाता है, इवन दो ही इज़ बूढ़ा इंसान, बट जल्दी से सुबह सुबह उठ जाता है वो टाइम पे बिल्कुल, और वो अपनी काऊ का जो है मिल्क निकालने जा रहा होता है, ठीक है, अपने काम पे जा रहा होता है वो। तो फिर रैट ट्रैप सेलर सोचता है भाई मैं क्यों रुकूँ भाई, जब घर का मालिक घर से बाहर जा रहा है मैं क्यों यहाँ पे सोता रहूँ। वो भी उठ जाता है, क्रॉफ्टर ताला मारते हैं अपने घर को, बाय करते हैं एक दूसरे को, रैट ट्रैप सेलर अपने रास्ते, क्रॉफ्टर अपने रास्ते। कुछ ही देर बीतती है, that rat trap seller crofter के घर के बाद फिर आ जाता है, बट घर के दरवाजे पे नॉक नहीं करता, ऊपर जाता है विंडो पे और हाँ भाई चोरी कर लेता है उसके पैसों को। वो विंडो को ऐसे तोड़ता है, कांच को, उस पाउच में से पैसे निकालता है, अपनी जेब में डालता है, वापस पाउच टांग देता है और चल पड़ता है। और रास्ते में चलते हुए अपने आप को बहुत तीस मार खा समझ रहा होता है कि भाई मैं तो बड़ा बढ़िया वाला चोर निकला, मैंने तो इसके यहाँ पे चोरी कर ली। He was feeling proud on himself कि भाई मैंने तो तीस करोड़ चुरा लिए। अब वो रास्ते में जा रहा होता है तो वो सोचता है मैं पब्लिक हाईवे नहीं लेता हूँ, क्योंकि गाइस अगर वो पब्लिक हाईवे लेता तो शायद वहाँ पुलिस उसकी चेकिंग कर लेती और वो पकड़ा जाता। तो वो अपने आप को थोड़ा ज़्यादा ही इंटेलिजेंट समझता है और कहाँ चला जाता है, एक फॉरेस्ट का रास्ता वो पकड़ लेता है, ठीक है।
अब जैसे ही वो फॉरेस्ट में जा रहा होता है, अंधेरा होने वाला होता है रात को, तो भाई एक घंटे तक तो फॉरेस्ट बिल्कुल सही चल रहा होता है, सीधा सीधा वो चल रहा है फॉरेस्ट में। बट कहता है धीरे धीरे वो फॉरेस्ट ना एक भूल भुलैया बनने लगा, बहुत स्कैरी हो गया वो फॉरेस्ट। वैसे ही दिसंबर चल रहा था, रात हो गई थी, ठंड का दिन, और कहता कि ऐसा लगा मुझे थोड़ी देर बाद रैट ट्रैप के साथ, रैट ट्रैप सेलर के साथ क्या हुआ, वो थोड़ी ही देर बाद उसी फॉरेस्ट के अंदर गोल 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 चक्कर लगा रहा था। वो एक जगह से चलता वापस उसी जगह पे आ जाता। काफ़ी घंटे बीत गए उसे ऐसे घूमते घूमते, रात हो रही थी, अब वाइल्ड एनिमल्स का भी खतरा हो जाता कि कोई आ जाता वहाँ पे, तो वो बहुत डर जाता है। अब उसको अपनी गलती रियलाइज़ होती है, वो कहता है कि मैं बड़ा सोचता था ना लोगों के बारे में कि ये दुनिया रैट ट्रैप है और लोग लालच के पीछे फंस जाते हैं, आज मैं ही रैट ट्रैप में फंस गया हूँ। उसको क्या लगता है कि ये पूरा फॉरेस्ट अब रैट ट्रैप बन गया है। कहता है पेड़ जो है ना, पेड़ की जड़ें और पूरा का पूरा पेड़ ने ऐसा लग रहा है मुझे भूल भुलैया में जकड़ लिया है, अब मेरा दिन ख़त्म भैया, मेरी गलती हो गई, वो जो तीस करोड़ थे वो मेरा लालच था, मैं उसके चक्कर में पड़ गया, मैं तो गया, ठीक है। बहुत थक जाता है, सोचो आप कितनी देर से जंगल में अकेला घूम रहा है, ठंड हो रही है इतनी रात को, बहुत थक जाता है और आराम से वो जो इतना थक जाता है कि वो अपना सर जो है ज़मीन पे रख देता है, ठीक है। ऐसे अपना जैसे ही वो बहुत बिल्कुल टायर्ड होता है, अपना सर ज़मीन पे रखता है तो उसकी आवाज़ आती है, आवाज़ आती है उसको लोहे चलने की, लोहे को पीटने की ना, हैमर चलने की उसे आवाज़ आ रही होती है अपने कानों में। तो वो सोचता है अरे ये कैसी आवाज़ है, तो तभी उसे रियलाइज़ होता है कि हाँ शायद पास में ना एक आयरन मिल है। गाइस वो वही आयरन मिल है जिसमें क्रॉफ्टर काम करा करता था। उस आयरन मिल का नाम क्या है, रैम्स जो आयरन मिल। तो जैसे ही उसे आवाज़ आती है तो उसे कुछ उम्मीद की किरण लगती है कि अच्छा ठीक है, मैं वहाँ आयरन मिल पे जा सकता हूँ, वहाँ पे जाके मैं शेल्टर सीख कर सकता हूँ, मैं बच जाऊँगा। उसमें हिम्मत नहीं होती बिल्कुल भी उठने की, जैसे तैसे करके वो अपनी स्ट्रेंथ गैदर करता है और आयरन मिल तक पहुँचता है। अब आयरन मिल में क्या था, आयरन मिल में रात हो रही थी और बहुत ज़ोरों शोरों से वहाँ पे काम चल रहा था, बड़े पंखे थे उनमें से हवा आ रही थी और बाहर बारिश हो रही थी तो टीन पे पटर पटर आवाज़ आ रही थी बारिश की।
वहाँ पे बड़े बड़े
और एक आदमी जो है हर थोड़ी देर बाद ना इतने बड़े से वेसल में लोहा पिघल रहा था, उसको आके ऐसे स्टर कर रहा था, चारकोल की आवाज़ आ रही थी। ये मैं आपको फॉर्ज का जो है अंदर का सिनेरियो बता रही हूँ। फॉर्ज क्या होता है, जहाँ पे लोहा पिघल रहा होता है ना आयरन मिल में, उसको फॉर्ज कहते हैं। तो फॉर्ज के अंदर बहुत शोर शराबा था, सारे वहाँ के लोग अपने अपने काम में व्यस्त थे। तो वो एक लड़का बार बार जाके ना गर्म लोहे को ऐसे ऐसे पिघला रहा था, ठीक है, बहुत हीट थी वहाँ पे, काफ़ी गर्म जगह थी। तो इतनी ज़्यादा वहाँ पे शोर शराबा हो रहा था कि जो वहाँ के ओनर जो काम कर रहे थे ना वो लोग आयरन मास्टर वगैरह, उनको पता नहीं चलता है कि जो पेडलर है वो वहाँ अंदर एंटर हो चुका है। तो पेडलर अंदर जाके वहाँ फौज के आगे अपने हाथ ऐसे सेक रहा था, फर्नेस के सेक रहा होता है, अपने उसे उतनी ठंड लग रही होती है।
हाथ आगे तो
तो फिर इतने में ही जो वहाँ पे लोग जो काम कर रहे थे, ब्लैक स्मिथ तो था वहाँ का मेजर वाला, वो उसको देखता है तो उससे परमिशन मांग लेता है रैट ट्रैप सेलर कि हाँ मैं यहाँ रुक जाऊँ रात को। तो वो उसको ऐसे सर हिला के बस कहते हैं हाँ रुक जाओ। वो उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता कि भाई कैसा है, तू क्यों आया यहाँ पे, क्या है, कुछ नहीं है, कोई बात नहीं करता है, क्योंकि रोज़ उसके साथ ऐसा होता था, कोई ना कोई गरीब इंसान अंदर आते रहते थे रात को शेल्टर सीक करने के लिए, ठीक है। तो वो कुछ भी नहीं कहता और ट्रैम्प को भी, हमारे पेडलर को भी कोई इंटरेस्ट नहीं था उससे गप्पे मारने में, वो भी चुपचाप जाता है साइड में, फिर जहाँ पे बिल्कुल भट्टी जल रही थी उसके कोने में एक पिग आयरन उठाता है ना, what is pig iron, एक रॉ आयरन का पीस उठाता है, उसे रखता है, उसके ऊपर सर रख के तकिया बना लेता है उसे, उसके ऊपर सर रख के लेट जाता है और फिर जो है मुंह पे अपनी हैट जो होती है वो रख लेता है और सो जाता है आराम से।
अब इतने में ही क्या होता है, उस मिल के जो ओनर थे आयरन मास्टर, वो आ जाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो वो वहाँ पे आते हैं और उनका आने का, रात को वहाँ आने का रीज़न क्या था, क्योंकि वो बहुत एम्बिशियस आयरन मास्टर थे, उनकी मिल थी। तो वो ऐसा चाहते थे भैया कि मेरी मिल से ना सबसे बेस्ट वाला जो आयरन है वो पूरे वर्ल्ड में जो है जाए, मेरी कंट्री में सबसे अच्छा आयरन मैं बना के भेजूँ। तो इसलिए वो इंस्पेक्शन करने के लिए आते रहते थे कि भाई सही से काम चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो वो जैसे ही आते हैं तो वो देखते हैं कि भैया वो कौन है वहाँ पे, उनको रैग्स में लेटा हुआ एक आदमी दिखता है कि भाई उसने ऐसे गंदे से कपड़े पहन रखे, तो उसका ध्यान चला जाता है। अब वो काफ़ी डिफरेंट थे अपने उस ब्लैक स्मिथ से जो उनके यहाँ पे काम कर रहा था ना, उसने तो उससे कोई बात नहीं करी थी ट्राम से, बट जो ये आयरन मास्टर थे गाइस वो बहुत डिफरेंट थे। वो उसको देख के उसके पास जाते हैं और उन्हें वो दिख भी इसलिए रहा होता है जो हमारा रैट ट्रैप सेलर है, क्योंकि उसके कपड़े ना गीले थे, बार बारिश हो रही थी। तो अब जब वो भट्टी के बराबर में सो रहा था तो उसके कपड़ों में से इवेपोरेशन हो रहा था, तो जो ऐसे धुआँ सा निकल रहा था उसके कपड़ों में से। तो फिर वो वहाँ जाता है, जो उनका ओनर हो गया भाई आयरन मिल का ओनर, बड़ा अमीर आदमी है ये, वो जाता है और जो हमारा वो रैट ट्रैप सेलर सो रहा था उसने अपने मुंह पे एक हैट रखी हुई थी, उसके हैट उठाता है उसके मुंह से। अब वहाँ पे जैसे ही वो उसका हैट हटाता है उसके मुंह से, वहाँ गाइस बहुत ज़्यादा ना अंधेरा था, अंधेरे में भट्टी जल रही थी, धुआं धुआं हो रखा था सारे में। तो उस एटमॉस्फेयर में जो उसका ओनर था ना आयरन मिल का, उसको एकदम से कन्फ्यूजन हो जाता है। उसको क्या लगता है कि ये जो रैट ट्रैप सेलर है उसका कोई पुराना आर्मी का दोस्त है। वो उसका हैट हटाता है और कहता है नील्स ओलफ, भाई तू यहाँ क्या कर रहा है, नील्स ओलफ। तो उसको क्या लगता है हमारे आयरन मास्टर को, जो पूरी की पूरी मिल का ओनर था, उसको लगता है कि ये रैट ट्रैप सेलर हमारा कौन है, उसका कोई आर्मी का दोस्त है। और फिर वो उससे बातें करनी शुरू करते कहता है अरे भाई तुझे क्या हो गया, ये कैसी हालत में आ गया है तू। तो अब इतने में हमारा रैट ट्रैप सेलर के दिमाग में आता है कि भाई ये इतना बड़ा अमीर आदमी मुझे अपना दोस्त समझ रहा है, तो क्यों ना मैं इसको ऐसे ही पागल बनाता हूँ, मैं इसे मना नहीं करता हूँ कि मैं इसका दोस्त नहीं हूँ। और ये ऐसा क्यों करता है, इसको लालच थी कि अगर ये मुझे दोस्त समझ तो शायद ये मुझे कुछ पैसे दे दे। तो गाइज़ वो इतना गरीब था, I you guys know that वो हमेशा भूखा रहता था, तो उसको लगा यार ये मुझे अपना दोस्त समझ रहा है आर्मी का पुराना, तो शायद ये मुझे कुछ पैसे दे देगा। तो इस लालच में वो मना भी नहीं करता है। जब आयरन मास्टर पूछते कि भाई तेरे साथ क्या हो गया, तू इस हालत में कैसे आया है, तो क्या रिप्लाई करता है, कहता है हाँ कुछ बुरी चीज़ें हुई मेरे साथ में और इस वजह से मैं ऐसा हूँ, ऐसे कर देता है। तो अब भाई आयरन मास्टर बहुत कंपैशनेट टाइप के आदमी थे, वो कहते हैं अरे मेरे दोस्त तुझे ऐसा कैसे हो गया, मैंने अगर रिटायरमेंट ले ली होती ना जल्दी, अगर मैं जल्दी रिटायर नहीं हुआ तो आज तुम्हारी ये हालत ना होती, अब चलो चलो मेरे घर चलो। अब यहाँ पे भैया हमारा रैट ट्रैप सेलर शौक कह रहा भाई ठीक है दोस्ती तक सही था, अभी तुम मुझे कुछ पैसे दे देते बट मैं तुम्हारे घर थोड़ी जाऊँगा। वो डर जाता है, कहता है अभी वैसे ही मैं क्रॉफ्टर के यहाँ से चोरी करके आया हूँ, अब मैं इसके बंगले पे जाऊँगा तो शायद मैं फंस सकता हूँ। तो वो मना कर देता है आयरन मास्टर को, नहीं नहीं मैं नहीं जाऊँगा। तो आयरन मास्टर को लगता है कि भाई मेरे दोस्त के ऐसे कपड़े हैं और वो ऐसी हालत में है तो शायद इसलिए ये मेरे घर आने से शर्मा रहा है। तो आयरन मास्टर कहता है अरे यार मेरा घर इतना भी कोई बहुत महंगा और आलीशान नहीं है जो तुम शर्मा रहे हो मेरे घर आने से, चलो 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 क्रिसमस है वैसे ही चलो मेरे घर चलो। वो वो बहुत ज़बरदस्ती करते हैं। आयरन मास्टर इतने अच्छे इंसान थे, उन्हें लगा अरे मेरा दोस्त है तो भाई मैं तो उसे अपने घर लेके जाऊँगा। वो उसे कहते हैं अरे चल लो प्लीज़ चल लो मेरे साथ में। तुम्हें पता है मेरी जो वाइफ है एलिजाबेथ, उसकी डेथ हो चुकी है, मेरे जो बच्चे हैं वो बाहर पढ़ने गए हुए हैं दोनों लड़के, बस मेरी बड़ी बेटी है घर पे एडला, और हम तो अभी बात ही कर रहे थे कि भाई हमारे पास क्रिसमस पे कोई है नहीं, हम क्रिसमस किसके साथ सेलिब्रेट करेंगे, हमारे पास कोई गेस्ट नहीं है, तो देखो तुम तो आ जाओ आज हमारे घर पे, क्रिसमस पे हमारे साथ रहना, डिनर विनर करेंगे, चल भाई चल मेरे घर चल, ठीक है। तो ऐसी वो बिछड़े हुए दोस्त से मिलते हैं तो वो ऐसे ही कहते हैं, उनको तो लग रहा है रैट ट्रैप सेलर उनका कोई पुराना दोस्त है, वो बहुत ज़बरदस्ती करते हैं। बट वो जो हमारा रैट ट्रैप सेलर था उसे पता था कि भाई मैं वहाँ जाऊँगा तो मेरे को मुसीबत हो सकती है, तो वो मना करते हैं no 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 no. तो अब आयरन मास्टर भी क्या करे, वो वापस मुड़ जाते हैं। जाते जाते तो उनका ब्लैक स्मिथ था जो वहाँ पे काम कर रहा था, लोहा पिघला रहा था, वो उसको जाके बोलते हैं कि अच्छा ठीक है मैं चलता हूँ। और जाते जाते ना वो थोड़ा हंस रहे होते हैं आयरन मास्टर, तो उनका जो वो ब्लैक स्मिथ था वो समझ जाता है कि अब ये हंसते हुए जाने तो अब ये कुछ ज़रूर करने वाले हैं। और वैसा ही होता है, बस कुछ घंटे बीते होते हैं कि बाहर आ जाती है कैरेज की आवाज़, वो घोड़ा गाड़ी होती है ना उसकी आवाज़ आती है, काफ़ी अमीर लोग थे ये, वो घोड़ा गाड़ी की आवाज़ आती है और आती है हमारे आयरन मास्टर की बेटी। ये है हमारे चैप्टर की हीरोइन मिस एडला विलियमसन, ठीक है। ये जो है ये आयरन मास्टर की बेटी है, ये भी बहुत अच्छी लड़की है, दिल से बहुत अच्छी है, बहुत काइंड है, कंपैशनेट है, दिखने में सुंदर नहीं है बट मॉडेस्ट है, ठीक है। ये आती है अपने वैले के साथ एक फर कोट लेके, भैया आप वैले के साथ आइए मैडम, ठीक है। वो आती है हमारे फॉर्ज के अंदर, वो भी जाती है हमारे रैट ट्रैप सेलर के पास, उसके फेस पे से वो स्लाउच हैट हटा देती है वो भी, तो एकदम से ना वो सोया पड़ा होता है हमारा रैट ट्रैप सेलर, एकदम से जाग जाता है। तो ये चीज़ दिखाई जा रही है कि उसकी नींद इतनी कच्ची थी कि किसी ने उसके पास भी अगर कोई आता था तो वैसे उठ जाता था। वाई गाइस? बिकॉज उसने कभी चैन की नींद ली ही नहीं है, वो हमेशा सड़कों के किनारे सोता था, तो उसे हमेशा डर रहता था अपनी लाइफ का, तो वो ऐसे एक आँख खोल के सोता था, आप समझो कि जैसे ही किसी के कोई के, उसके पास आया तो वो उठ जाता, तो वो डर के मारे उठ जाता है। तो वो देखता है ये कौन आई है, तो वो बताती है कि मैं एडला विलियमसन हूँ, मेरे फादर ने मुझे भेजा है एंड आप ऐसे जो है हमारे साथ चलिए, क्रिसमस में हम लोग डिनर करेंगे। और एडला इतनी ज़्यादा समझदार थी कि जब वो रैट ट्रैप सेलर को देखती है, उसको तो लग रहा था ना कि उसके पापा के दोस्त हैं वो, तो पर वो ये बात समझ जाती है कि ये इनकी शक्ल पे ना, रैट ट्रैप सेलर की शक्ल पे डर है, ये मना इसलिए कर रहा है क्योंकि शायद ये कोई क्राइम करके आया है, क्राइम करके आया है मीटू से, या तो ये चोरी करके आया है या जेल वेल से भाग के आया है, इसलिए ये मना कर रहा है हमारे साथ हमारे घर चलने के लिए। तो वो बोलती है रैट ट्रैप सेलर को कि देखो सर, आपको मैं अपने यहाँ डिनर पे बुला रही हूँ, I want कि मेरे फादर चाहते हैं आप चलो, आप प्लीज़ हमारे साथ चलिए, और मैं आपको ये भी इंश्योर कर रही हूँ जैसे आप जाओगे, जब आपका मन करेगा आप हमारे घर से जा सकते हो। मतलब हम श्योर करती है उनको कि भाई तुम्हें कोई जेल वेल में नहीं डलवाएंगे हम, तुम हमारे घर से जैसे जाओगे जब मर्जी हो चले जाना। तो उसको, उसको देख के ही समझ में आ जाता है, एडला देखो कितनी समझदार है, उसको आंखें देख के पढ़ लेती है वो रैट ट्रैप सेलर की कि भैया ये कोई क्राइम करके आया इसलिए हमारे यहाँ आने से डर रहा है। अब वो लड़की इतने ज़्यादा कंपैशनेट वे में बोलती है कि रैट ट्रैप सेलर मना नहीं कर पाता लड़की को, तो वो कहता है अरे मिस मुझे तो लगा नहीं था तुम आओगी, चलो अब मैं तुम्हें क्या मना करूँ, चलने लगता है, ठीक है। वो वैले जो उसने बेकार से कपड़े अपने पहन रखे थे रग्स, वो जो वैले उसके ऊपर फर का कोट पहना देता है और हमारा भैया रैट ट्रैप सेलर की किस्मत बदल रही है, कैरेज में बैठता है और जा रहा होता है उनके मेनर पे। मेनर क्या होता है, बड़ा बंगला भाई, बहुत अमीर लोगों का होता है वो, तो वो मेनर पे जा रहा होता है। अब जैसे ही वो कैरेज में बैठ के जा रहा होता है ना गाइस, उसका मन में घबराहट शुरू हो जाती है। वो कहते हैं मुझे ईविल फोरबिडिंग्स आ रही थी। ऐसा होता है ना, हमारी गट फीलिंग होती है, जैसे कुछ गलत होने वाला होता है तो हमें पहले से ही फील हो जाता है। तो रैट ट्रैप सेलर को पहले से ही फील हो रहा था, अरे गलती कर दी यार, मैंने क्यों चुराए तीस करोड़, मैं फॉरेस्ट में गया, मैं ये आयरन मिल में आया, अब मैं वहाँ बंगले पे जा रहा हूँ, इनके कुछ ज़रूर मेरे साथ गलत होगा, उसको पहले से ही अपने मन में फील हो रहा होता है, ठीक है। वो लोग वहाँ पहुँच जाते हैं, रात निकल जाती है। अब सुबह सुबह की बात होती है, आयरन मास्टर और उनकी बेटी जो है बातें कर रहे होते हैं, ठीक है। रात को ट्रैम्प वहीं सोया होगा उनके घर पे, तो आयरन मास्टर और उनकी बेटी बात कर रही होती है। आयरन मास्टर बैठे होते हैं, उनकी बेटी जो है टेबल सेट कर रही होती है, खाना वाना लगा रही होती है सुबह का। तो वो कहते हैं अरे मेरे दोस्त के साथ देखो क्या हुआ है, अब तो एक काम करूँगा, पहले तो इसको थोड़ी स्किन जो है ना इसकी, इस पर जो ऐसा कुछ खाना वाना खिला के इसको थोड़ा सा मोटा ताज़ा सा करेंगे, उसके बाद मैं ऐसे ही रैटरा वैटरा अपनी भेजने दूंगा, मैं इसके लिए एक बिजनेस स्टार्ट करूँगा। तो वो देखो एक अब मतलब अब लोग अपनों के लिए इतना नहीं करते हैं, वो अपने किसी पुराने जुड़े हुए दो-, दोस्त के लिए सोच रहे हैं कि नहीं भैया मैं ऐसे ऐसी हालत में नहीं रहने दूंगा, मैं तो भैया इसके लिए बिजनेस लॉन्च करूंगा एक बढ़िया सा, मैं अपने दोस्त को ऐसी हालत में नहीं छोड़ूंगा। तो एडेला इतने में अपने पापा को कहती है, पापा मुझे नहीं लग रहा उनको देख के कि वो एजुकेटेड भी है, आप उन्हें आर्मी का फ्रेंड अपना कह रहे हो। तो एडला को अंडरनीथ थोड़ा सा शक है कि वो जो रैट ट्रैप सेलर है वो कोई एजुकेटेड इंसान नहीं है, वो कोई और है। एडला को थोड़ा सा शक था। तो उसके फादर कहते हैं नहीं बेटा अभी वो नहा धो के आ जाएगा ना, वो उसकी ट्रैम्पनेस हटा देगा, यानी कि अपनी सड़क छाप वाली जो है पूरी उसके ऊपर जो छवि बनी हुई थी, वो बाल ऐसे शेव नहीं हो रखी थी, गंदे कपड़े, जब वो सब हटा देगा तो उसके बाद वो मेरा दोस्त आ जाएगा, चलो चलो वेट करते हैं। अब इतने में ही ये होता है जो उनका वैले था वो हमारे ट्रैम्प को, ठीक है, अब ट्रैम्प बोला क्या है, ट्रैम्प को तैयार करके ले आता है। अब उसने सूट बूट पहना होता है, उन्हीं का सूट पहन रखा होता है उसने आयरन मास्टर का बढ़िया सा, और उसकी शेव हो चुकी होती है, उसके बाल काट दिए जाते हैं। अब वो लक बहुत अच्छा रहा था दिखने में, बट आयरन मास्टर को वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। क्यों नहीं लगता? ऑब्वियसली वो पहचान जाते हैं वो उनका दोस्त नहीं है। आयरन मास्टर को आता है गुस्सा देख के कि भाई ये तो मेरा दोस्त नहीं है, इसने मुझे झूठ बोला। आयरन मास्टर कहते हैं कि ये क्या बात हुई, तो ट्रैम्प डर जाता है। ट्रैम्प कहता है सर अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, मैं अपना सूट पहनता हूँ, मैं अपने पुराने कपड़े पहनता हूँ, फटे पुराने, और मैं जा रहा हूँ यहाँ से। तो आयरन मास्टर कहते हैं नहीं, अब तो तुम तभी जाओगे जब शेरिफ आएंगे। शेरिफ मतलब होता है पुलिस।
अच्छा भाई, तो आयरन मास्टर को आ जाता है गुस्सा और वो तो कहते हैं मैं बुलाऊंगा शेरिफ को, पुलिस को। अब रैट ट्रैप सेलर को भी गुस्सा आ जाता है, वो कहते हैं भैया मैं तो इन्हें सोच रहा था कि मैंने बार बार कहता मुझे मत लेके जाओ अपने घर, एक तो ज़बरदस्ती लाए हैं, ऊपर से अब मुझे कह रहे पुलिस में डलवाएंगे ये बात। तो वो अपने मन में ही सोच रहा होगा। इतने में वो क्या करता है, ऐसे अपनी फिस्ट बनाते है और उसे टेबल पे मारते है और कहता है कि देखो ये वर्ल्ड ना रैट ट्रैप है, आज आपने मुझे इस रैट ट्रैप में फंसाया, अपने घर पे बुलाया, डिनर क्रिसमस डिनर ऐसे कह के ज़बरदस्ती बुलाया है, और मैं इस लालच में पड़ के आपके घर आ गया। कल को आपके साथ भी ऐसा ही होगा, आप भी किसी एक लालच के पीछे फंस जाओगे और तुम भी ऐसे ही फंस जाओगे जैसे आज मैं इस वर्ल्ड के रैट ट्रैप में फंस गया हूँ।
अब ऐसी फिलोसफिकल बातें कि भैया ये रैट ट्रैप है, दुनिया में लालच में फंस गया, ऐसी फिलोसफी जब आयरन मास्टर ने एक ऐसे वेगाबाउंड से सुनी, एक ऐसे ट्रैम्प से सुनी, तो उन्हें बड़ी हंसी आ जाती है, उन्हें बड़ा कॉमिक लगता है कि भैया ये क्या साइकोलॉजी है बंदे की, इसने तो बड़ी बढ़िया बात कही है कि मैं लालच के पीछे भागा, मैं फंस गया, कल को तुम भी भाग सकते हो, डर जाता है वो। तो वो कहता है अच्छा ठीक है ठीक है, हम शेरिफ को क्रिसमस पे अकेला छोड़ देते हैं, तुम जाओ यहाँ से, डन जाओ।
तुम जाओ।
अब इतने में ही एडला विलियमसन जाके घर का दरवाज़ा बंद कर देती है और अपने फादर को कहती है कि नहीं मैं इसको यहाँ से नहीं जाने दूँगी। उसके फादर कहते हैं भाई क्या हो गया, दिमाग सही है तुम्हारा, क्या कह रही हो तुम? तो फिर जो है वो कहती, उसको पहले खुद समझ में नहीं आता कि उसने ऐसा क्यों करा, दरवाज़ा बंद क्यों करा है। फिर वो अपने फादर को समझाती है, कहती है देखो पापा, हम इनको अपने घर खुद लेकर आए हैं, ठीक है, कि जैसे कि हमारे साथ डिनर करे, क्रिसमस सेलिब्रेट करे, और हम ऐसे किसी इंसान को अपने घर से क्रिसमस के दिन, क्रिसमस मतलब ही होता है गाइस गुड थिंग्स करना, पॉजिटिविटी फैलाना। और वो कहती है कि अब हम किसी को जिसको हम खुद इनवाइट करके लाए हैं उन्हें अपने घर से धक्के मार के निकाल दे, नो फादर मैं ऐसा नहीं करना चाहती हूँ। वो अपने फादर को समझाती है, वो कहती है देखो ये जो है ना ये एक पेडलर है, पेडलर मतलब इधर से उधर घूमता रहता है, इसका कोई घर नहीं है, कोई ठिकाना नहीं है, कोई एक दिन ऐसी नहीं होगी जिस दिन इसने चैन की सांस ली होगी, तो क्या ये डिजर्व नहीं करता कि क्रिसमस पे ये एक दिन आराम कर सके? तो उसके फादर भी सोच रहे होते हैं, मतलब उसे कुछ मना नहीं कर पा रही होते हैं वो। तो एडला समझ जाती है इतने में कि मेरे पापा मेरी बात मान चुके हैं। तो उसके फादर कहते हैं उसको कि you teach worse than a parson, यानी कि तुम मतलब कि जो मतलब प्रीस्ट होते हैं ना, जो उनसे भी बढ़िया तरीके से प्रवचन देते हो, मैं तुम्हारी बात मान चुका हूँ, ठीक है। तो वो उसकी अपनी बेटी की बात मान जाते हैं और वो उसको वहाँ पे रुकने देते हैं। एडला उसको ट्रैम्प को हमारे हाथ पकड़ के वहाँ टेबल पे बिठा देती है और उसे खाना देती है। वो सोच रहा होता है अपने मन ही मन में, ये कैसी लड़की है, ये, ये मुझे अपने घर पे रख लिया इसने। तो वो बड़ा हैरान होता है, बट उसको बड़ा अच्छा लगता है कि ये लड़की ने मेरी बात समझी और मुझे ऐसे घर से निकाला नहीं, उसे काफ़ी बिलीव नहीं होता है इस बात पर। फिर पूरे क्रिसमस जो है जैसे कि प्रॉमिस किया गया था रैट ट्रैप सेलर को, वो वहीं पर रहता है। वो पूरा दिन वहाँ पे क्या करता है गाइस, वो कुछ नहीं करता, वो पूरा दिन वहाँ पे सोता रहता है क्रिसमस वाले दिन पे। उनके गेस्ट रूम में जो एक सोफ़ा था वहाँ पे हमारा स्ट्रेंजर जो है पूरा दिन सोता रहता है। जब सुबह सुबह ब्रेकफास्ट का टाइम होता है तो उसको उठाया जाता है, वो आके ब्रेकफास्ट कर लेता है। फिर दोपहर में जब खाना खाने का टाइम होता है तब उसे बुलाया जाता है, तब वो खाना खा लेता है। शाम को जब कैंडल्स जलानी होती है क्रिसमस की तब उसे बुलाया जाता है, तब वो आता है, नीचे डिनर करता है। और फिर जो है डिनर के समय पे क्या होता है, उसको जो है सब एक दूसरे को ट्रीट करके जब वापस जा रहे होते हैं तो एडला आके हमारे रैट ट्रैप सेलर को कहती है कि ये जो कोट है, ये जो सूट बूट है जो आपने पहना हुआ है, ये हमारी तरफ से गिफ्ट है आपके लिए, और अगर आप चाहो तो अगले क्रिसमस पे भी ऐसी आके हमारे साथ क्रिसमस सेलिब्रेट कर सकते हो। तो एक्चुअली में क्या करा था उस रैट ट्रैप सेलर ने, वो पूरा दिन उनके घर पे सोता रहा सोता रहा, चैन की नींद ले रहा था और अच्छा खाना खा रहा था। तो ये चीज़ ये दिखाया जाता है कि भैया वो रैट ट्रैप सेलर जो था, वेगाबाउंड ट्रैम्प, जिसका कोई घर ठिकाना नहीं था, उसको एक दिन चैन की नींद भी नहीं मिली थी, तो वो पूरा दिन वहाँ पे सोता रहा, ठीक है। अब सुबह हो जाती है, क्रिसमस डे ख़त्म हो जाता है, अगले दिन क्रिसमस की सुबह होती है, तो वो जो एडला होते हैं उसके पापा होते हैं वो तो सुबह सुबह चर्च चले जाते हैं, जो स्ट्रेंजर था वो घर पे सो रहा था, वो उसको नहीं जगाते हैं, तो वो दोनों पापा बेटी चले जाते हैं। जब वो वापस आ रहे होते हैं चर्च से दस बजे के करीब, तो एडला गाड़ी में मुंह लटकाए बैठी होती है, ठीक है। वो ऐसे बहुत परेशान होकर बैठी होती है क्योंकि उन्होंने वहाँ चर्च में बात सुनी थी कि अभी एक दो दिन पहले क्रॉफ्टर के घर पे एक रैट ट्रैप सेलर ने तीस करोड़ चुराए हैं। उन्हें ये बात पता चल गई थी कि जिस आदमी को उन्होंने अपने घर पे एज अ गेस्ट रखा है वो एक चोर है। उसके फादर जो हैं आयरन मास्टर एडला को बोलते हैं हाँ और रखो तुम ऐसे इंसानों को घर पे, पता नहीं जब हम घर जाएंगे तो कितनी चांदी की चमचे वहाँ बची होंगी, ऐसे वो उसको बोलते हैं और वो घर पहुँच जाते हैं। जैसे ही वो घर पहुँचते हैं वो वैले से पूछते हैं ये कहाँ है वो स्ट्रेंजर जिसको हमने रखा था और क्या वो उसने कुछ चुराया बुराया तो नहीं है, आयरन मास्टर पूछते हैं। तो वैले बताते हैं नहीं उसने कुछ नहीं चुराया है, वो चला गया है वहाँ से, तब तक हमारा रैट ट्रैप सेलर चला गया था। वैले बताता है इसने कुछ नहीं चुराया है, इनफैक्ट वो एक गिफ्ट दे के गया था एडला के लिए। ओके, तो फिर एडला उस गिफ्ट को अनरैप करती है, वो जल्दी से अनरैप हो जाता है और जो है उसके अंदर एक छोटा सा क्या था, चूहे का पिंजरा था जो उसने खुद बनाया था, ठीक है। और उसमें तीस करोना थे, वही पैसे जो उसने क्रॉफ्टर के घर से चुराए थे वो वापस कर देता है वो, और साथ में एक छोटा सा लेटर होता है। उस लेटर में उसने thank you करा होता है एडला को। वो एडला को कहता है thank you तुमने मुझे मिस नोबल मिस करके वो उसको बोलता है, कहता है thank you तुमने मुझे एक कैप्टन की तरह ट्रीट करा, तुमने मुझे एक कैप्टन वाली इज्जत दी, इवन दो मैं कैप्टन नहीं हूँ, मैं तो एक वेगाबाउंड हूँ, पुअर इंसान हूँ मैं, बट तुमने मुझे कैप्टन की ट्रीट करा तो मैं भी कैप्टन की तरह ही रिएक्ट करूँगा। ये आप ले सकती हो, ये जो तीस करोनर है ना, ये प्लीज़ उसको रिटर्न कर देना उस क्रॉफ्टर को जिसने अपने घर के बाहर इन्हें रखा था, खिड़की के ऊपर इन्हें टांग के रखा था, सो that ये एक लालच की तरह, एक बेट की तरह काम करते थे हमारे जैसे गरीब लोगों के लिए, तो उसको ये आप वापस कर देना। और बाद में thank you करता है एडला को फिर से कि thank you तुमने मुझे इस वर्ल्ड के रैट ट्रैप में जो है फंसने से बचा लिया। ये गिफ्ट एक रैट की तरफ से, अपने आप को वो चूहा बोलता है, कहता है ये मेरी तरफ से एक गिफ्ट है और thank you तुमने मुझे इस रैट ट्रैप में बचने से बचा, फंसने से बचा लिया है। और एंड में क्या लिखता है, विद फ्रेंडशिप एंड रिगार्ड्स, और साइन क्या करता है, कैप्टन वॉन्स्टेल। तो वो अपना असली नाम बता के तो देखो एडला को नहीं चाहता है, जैसे एडला ने उसे कैप्टन की तरह ट्रीट करा तो वैसे ही वो लेटर भी कैप्टन वाले तरीके से ही लिख के जाता है। एंड में साइन करता है कैप्टन वॉन्स्टेल। तो एग्जाम के लिए आप याद रखना एंड में क्या लिखा था, ये देखो ये रही लेटर की फोटो, एंड में इस तरीके से उसने लिखा था। और ये चीज़ शो करती है कि एडला के काइंड बिहेवियर ने एक सड़क छाप इंसान को जिसका कोई घर नहीं है, ठिकाना नहीं है, जिसने चोरी करी है, उसको बदल दिया उसकी काइंड बिहेवियर। उसे लगा इसने मुझे कैप्टन वाली इज्जत दी है तो मैं क्यों गलत तरीके से व्यवहार करूं, मैं क्यों एक चोर वाला व्यवहार करूं, और वो बदल जाता है। और यहाँ पे आपका चैप्टर एंड हो जाता है और सेल्मा लागरलॉफ का मैसेज भी यहाँ पे पूरा हो जाता है। तो with this let's end this video. Notes आपको कम्युनिटी में मिल जाएंगे, बाकी चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं तो क्लास टेंथ इंग्लिश की प्लेलिस्ट में, क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश की प्लेलिस्ट में गिवन है। अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन देखने हैं बोर्ड एग्जाम्स के लिए, लेटेस्ट पैटर्न के लिए, तो उसके लिए क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का रिवीजन बैच गिवन है, वहाँ से आप देख सकते हो। Bye bye, take care and best of luck.
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश फ्लेमिंगो बुक का चैप्टर इंडिगो। ये जो चैप्टर है ये लिखा है लुइस फिशर ने और ये ना उनकी बुक में से एक एक्सर्प्ट लिया गया। कौन सी बुक है? The life of Mahatma Gandhi. तो उन्होंने इस चैप्टर में हमें यही बताया कि कैसे वो महात्मा गांधी जी से मिले थे और क्या-क्या बातें महात्मा गांधी जी ने उन्हें बताई थी। तो चलो let us start with the chapter. अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊँ तो इस चैप्टर में हम डिटेल में क्या पढ़ने वाले हैं, हम ये पढ़ेंगे कि कैसे महात्मा गांधी जी ने जो चंपारण के इंडिगो प्लांटेशन वर्कर्स थे ना उनकी मदद करी थी और कैसे वो एक हमारे पास एक प्रूफ मिला हमारे को, वो एक पहला मूवमेंट था आप एक तरीके से कह सकते हो जहाँ पे ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो है इंडियंस ने आवाज़ उठाई और इंडियंस की जीत हुई थी। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं हम अपने इस चैप्टर को। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, लुइस फिशर जो चैप्टर के राइटर है वो हमें बताते हैं कि मैं ना महात्मा गांधी जी से मिला था 1942 में सेवाग्राम में उनके आश्रम में। वो वहाँ महात्मा गांधी जी से बातचीत करने जाते हैं और महात्मा गांधी जी पूरी स्टोरी उनको अब बताते हैं कि कैसे महात्मा गांधी जी ने डिसाइड करा था फ्रीडम स्ट्रगल में पार्टिसिपेट करने का और कैसे महात्मा गांधी जी ने 1917 में सोच लिया था और ठान लिया था कि अब वो ब्रिटिशर्स का डिपार्चर तो भैया तय है कि अब भैया ब्रिटिशर्स तो जाएंगे ही इंडिया से, ठीक है, कि वो अब फ्रीडम स्ट्रगल में पार्ट लेंगे एंड now Britishers हमें अपने ही कंट्री में जो है इस तरीके से तंग नहीं कर सकते।
ओके,
तो ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है ना, ये महात्मा गांधी जी के ही वर्ड्स में हम पढ़ेंगे, वो सारी बात लुइस फिशर को बता रहे हैं और हम पढ़ेंगे वो बातों को। तो महात्मा गांधी जी लुइस फिशर को बताते हैं कि मैंने तो 1917 में ही सोच लिया था कि हाँ अब ब्रिटिशर्स का डिपार्चर तय है। अब वो सोचा कैसे था ये हम जानते हैं। देखो 1916 में महात्मा गांधी जी ने एनुअल सेशन अटेंड करा था कांग्रेस का इन लखनऊ। देखो कांग्रेस जो है उसके अलग-अलग सेशंस होते थे, साल के एंड में सेशन होता था, सेशन मतलब मीटिंग होती थी, वहाँ सभी बड़े-बड़े जो लीडर्स थे, पॉलिटिशियंस हो गए, डेलीगेट्स, डेलीगेट्स मतलब एजुकेटेड इंग्लिश स्पीकिंग लोग जो होते थे जाते थे और बैठ के देश से रिलेटेड काफ़ी सारी बातों पे डिस्कशन करते थे। तो इस मीटिंग में महात्मा गांधी जी भी गए थे। कौन सी डेट है? 1916 में, ईयर बताया गया हमारे को। और इस मीटिंग में 2301 डेलीगेट्स भी आए थे और, और भी बहुत विजिटर्स। तो काफ़ी बड़ी मीटिंग चल रही थी कांग्रेस की, इसमें महात्मा गांधी जी भी गए थे। अब महात्मा गांधी जी कहते हैं इस मीटिंग में क्या हुआ, मेरे से मिलने आता है एक राजकुमार शुक्ला नाम का पीजेंट। कौन पीजेंट कौन होते हैं? फार्मर। वो कहते हैं वो मुझसे फार्मर था, वो मुझसे मिलने आया, उसको देख के भी पता चल रहा था कि वो एक फार्मर है। अब देख के पता चल रहा था का मतलब उनका ये था कि वो फार्मर काफ़ी दुबले पतले से थे और वो रिप्रेजेंट करता है फार्मर्स की state in India at that time that Britishers उन्हें इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते थे that farmers को देख के भी आप पहचान सकते हो कि वो कितनी पॉवर्टी की स्टेट में रह रहे थे। तो वो कहते हैं भैया राजकुमार शुक्ला नाम का एक फार्मर मेरे पास आता है और मुझे आके बोलता है कि भाई आप प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए, मैं चंपारण से हूँ, हमारे साथ ब्रिटिशर्स बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी करते हैं, तो हमारे साथ आप चंपारण चलो। वो गांधी को कहते हैं कि आप हमारे साथ चंपारण चलो और हमारी मदद करो। तो वो कहते हैं राजकुमार शुक्ला भी वहाँ आए हुए थे उस वाली मीटिंग के अंदर और उन्हें किसी ने बोला था कि आप गांधी के पास जाओ, गांधी जी आपकी मदद करेंगे। तो राजकुमार शुक्ला जी उनसे जाके मदद मांगते हैं।
अब भैया अभी तक तो गांधी जी कहते हैं मुझे पता भी नहीं था चंपारण कहाँ है, ठीक है। उन्होंने बोला चंपारण कहाँ था, in the foothills of Nepal. Foothills of Nepal मतलब बिहार में है ना चंपारण, तो उन्होंने इस तरीके से मेंशन करा है। तो वो कहते हैं मुझे तो पता भी नहीं था चंपारण कहाँ है, बट राजकुमार शुक्ला मुझे कहते हैं कि मैं उनके साथ चलूँ मदद करने। तो मैंने राजकुमार शुक्ला को कहा कि मैं चलना चाहता हूँ बट अभी मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ। महात्मा गांधी जी के back to back back to back guys appointments दिए अलग अलग शहरों के अंदर। वो कहते हैं पहले मुझे जाना था कानपुर, फिर मुझे जाना था अहमदाबाद अपने आश्रम में, और उसके बाद मुझे जाना था कहीं और। तो फिर जो वो थे हमारे राजकुमार शुक्ला जी फार्मर, वो कहते हैं भाई वो इलिटरेट थे, वो पढ़ा लिखे नहीं थे, बट वो बहुत रेजोल्यूट थे। रेजोल्यूट मतलब बहुत ज़्यादा अपने काम को ठान ली थी उन्होंने, ज़िद पे थे वो अपनी कि महात्मा गांधी जी को चंपारण लेकर ही जाना है। तो जहाँ जहाँ गए हमारे गांधी जी, चाहे वो कानपुर गए, चाहे अहमदाबाद गए, आश्रम में गए, हर जगह ये जो राजकुमार शुक्ला थे महात्मा गांधी जी का पीछा करते रहे कि भाई मैं तो इन्हें लेके ही जाऊँगा। अब जब फाइनली महात्मा गांधी जी अपने आश्रम में पहुँचते हैं, राजकुमार शुक्ला जी भी वहाँ होते हैं, तो वो कहते हैं राजकुमार शुक्ला जी गांधी जी को प्लीज़ एक डेट फिक्स कर दो जिस दिन आप चंपारण आओगे, क्योंकि वो बार बार उनके साथ हर जगह जा रहे थे ना। तो गांधी जी उन्हें बताते हैं, फाइनली वो उनकी ऐसी डिटर्मिनेशन देख के गांधी जी उन्हें डेट बता देते हैं। वो कहते हैं इस डेट को मुझ पे कैलकटा में आके मिलना, कैलकटा से वहाँ हम ट्रेन लेके बिहार चलेंगे, पटना चलेंगे। तो वो कहते हैं वो दिन आ जाता है, मैं राजकुमार शुक्ला से फिर से मिलता हूँ काफ़ी महीनों के बाद, बिल्कुल उसी स्पॉट पे उस दिन पे जिस दिन मैंने कहा था, राजकुमार शुक्ला कैलकटा में वहाँ मेरा वेट कर रहा था, ठीक है। फिर वो दोनों वहाँ से ट्रेन लेते हैं कैलकटा से, गांधी जी और राजकुमार शुक्ला जी ट्रेन लेके पहुँचते हैं पटना, ठीक है, बिहार पटना पहुँचते हैं वो। वो कहते हैं पटना में फिर जो है राजकुमार शुक्ला मुझे राजेंद्र प्रसाद के घर पे लेके जाते हैं। You know Rajendra Prasad India के फर्स्ट प्रेसिडेंट, हाँ वो एक लॉयर थे। तो वो कहते हैं वो मुझे उनके घर पे लेके जाते हैं। उनके घर क्यों लेके जाते हैं राजकुमार शुक्ला? क्योंकि गाइस ये चीज़ को आप समझते हुए चलो, राजकुमार शुक्ला जो फार्मर हैं वो मदद मांगने गए थे गांधी जी से। वो ऑलरेडी भी बहुत सारे लॉयर्स से कांटेक्ट में थे, क्योंकि ब्रिटिशर्स के साथ जो नाइंसाफ़ी होती है उसमें बाकी लॉयर्स भी हेल्प कर रहे थे। तो वो राजेंद्र प्रसाद को ऑलरेडी राजकुमार शुक्ला जानते थे। तो राजकुमार शुक्ला ना इलिटरेट थे, तो वो सारी जानकारी केस से रिलेटेड महात्मा गांधी को नहीं दे सकते थे कि दिक्कत क्या आ रही है। तो इसलिए वो राजेंद्र प्रसाद के घर लेके जाते हैं कि वो लॉयर हैं तो वो महात्मा गांधी जी को अच्छे से समझा देंगे। बट अनफॉर्चुनेटली उस दिन पे राजेंद्र प्रसाद अपने घर पे नहीं होते हैं। तो वो उनके घर का एक किस्सा आप गांधी जी बताते कहते हैं वो तो घर पे नहीं थे तो हमारा काम वहाँ तो नहीं हुआ। बट जब हम वहाँ उस घर पे रुके थे राजेंद्र प्रसाद के, तो एक इंसिडेंट उनके साथ हुआ, वो हमें बताते हैं। वो कहते हैं वहाँ उनके घर पे क्या हुआ कि जो उनके घर के सर्वेंट थे उन्होंने मुझे उस कुएं से पानी पीने को मना कर दिया जो राजकुमार राजेंद्र कुमार के घर में था। पानी पीने से क्यों मना करा उस कुएं में? क्योंकि वो जो सर्वेंट्स थे उनको ये नहीं पता था कि गांधी जी अनटचेबल है या नहीं है, तो इसलिए वो गांधी जी को उस वेल में से पानी नहीं पीने देते। और ये बात ये शो करती है कि उस समय में इंडिया में जो है वो जो है अनटचेबिलिटी प्रेजेंट थी। तो ये बस गांधी जी ने हमें बताया है, ठीक है। वो कहते हैं यहाँ पे तो हम मुझे कुछ समझ पता नहीं चला, राजकुमार शुक्ला भी मुझे कुछ नहीं बता सकते थे केस से रिलेटेड और राजेंद्र प्रसाद भी नहीं थे, तो मैं कैसे केस की जानकारी जो है वो लेता। तो इसलिए मैं कहाँ गया, मैं गया मुजफ्फरपुर।
अब देखो यहाँ पे क्या होता है, महात्मा गांधी जी जो राजकुमार शुक्ला है, जो फार्मर हैं, उनको कहते हैं तुम तो चले जाओ वापस चंपारण, तुम वापस चंपारण चले जाओ, मैं जा रहा हूँ मुजफ्फरपुर अब बाकी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए। तो वो मुजफ्फरपुर में उनके एक फ्रेंड थे, एक प्रोफेसर जिनका नाम था जे बी कृपलानी, वो आर्ट्स कॉलेज के वहाँ पे प्रोफेसर थे। वो उनको टेलीग्राम कर देते, टेलीग्राम आज वाला नहीं, पुराने ज़माने वाला टेलीग्राम करते हैं, और उनको बोल देते हैं मैं आ रहा हूँ। वो ट्रेन पकड़ के मुजफ्फरपुर जाते हैं। जैसे ही वो मुजफ्फरपुर पहुँचते हैं, रात हो रही होती है, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ सत्रह की बात है। वो कहते हैं जे बी कृपलानी और उनके सारे स्टूडेंट्स मेरा welcome करने के लिए आए थे, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स गांधी जी का welcome करने आते हैं। और फिर महात्मा गांधी दो दिन कहाँ रुकते हैं, मुजफ्फरपुर में रुकते हैं, ठीक है। अब ये ना इस चैप्टर में काफ़ी नोट्स की ज़रूरत होती है कि महात्मा गांधी जी क्या गए एंड ऑल that, तो वो प्रॉपर नोट्स बने हुए आपको मेरे चैनल की कम्युनिटी पे मिल जाएंगे और इंस्टाग्राम पे भी, ठीक है। तो वो मुजफ्फरपुर जाते हैं, तो वो कहते हैं दो दिन मैं मुजफ्फरपुर में रुका, और पता है आपको मैं किसके घर में रुका था? वो रुके थे एक प्रोफेसर के घर में जिनका नाम था मलकानी, प्रोफेसर मलकानी। अब आप इसमें कंफ्यूज मत होना, जो welcome करने आए थे स्टेशन पे वो थे जे बी कृपलानी, और जिनके घर वो रुके थे वो थे मलकानी। वो कहते हैं जो ये प्रोफेसर मलकानी थे जिन्होंने मुझे अपने घर पे रुकाया, ये काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात थी कि उन्होंने मुझे उस दिन अपने घर पे रुकवाया। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यों थी? क्योंकि उस ज़माने में जब ब्रिटिशर्स का रूल था, अगर कोई भी आदमी अपने घर में ऐसे इंसान को रख रहा है जो ब्रिटिशर्स के खिलाफ है, क्योंकि महात्मा गांधी जी तो ब्रिटिशर्स के खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे ना, ब्रिटिशर्स के होम रूल के सपोर्ट में थे वो, होम रूल मतलब कि ब्रिटिशर्स भारत छोड़ो, तो वो कहते कोई भी इंसान ना डरता था ऐसे लोगों को अपने घर में रखने से जो होम रूल को सपोर्ट करते थे। बट प्रोफेसर मलकानी नहीं डरे, उन्होंने मुझे अपने घर में रखा and that was extraordinary. इस पे एग्जाम में क्वेश्चन भी आ सकता है। तो वो कहते हैं दो दिन में वहाँ मुजफ्फरपुर में रुका। मुजफ्फरपुर में भी जब मैं था तो क्या हुआ, बहुत सारे फार्मर्स था चंपारण से और इधर उधर आसपास के इलाकों से महात्मा गांधी जी को देखने आए, मिलने आए। क्यों आ रहे थे? क्योंकि उनको सुनने में आ गया था कि भाई कोई महात्मा आया है उनकी मदद करने। तो पैदल चल के, साइकिलों पे, बुलक कार्ट पे, जैसे पॉसिबल हो बहुत सारे फार्मर्स महात्मा गांधी से मिलने आ रहे थे। अब महात्मा गांधी जी कहते हैं वहाँ मैं उन लॉयर्स से मिला जो अभी फार्मर्स का केस देख रहे थे, और मेरे को पता चला कि वो फार्मर्स से बहुत ज़्यादा फीस ले रहे थे, बहुत फीस। तो मैंने उनको डांटा। चिडेड मतलब क्या होता है, डांटा। उन्होंने लॉयर्स की डांट लगाई कि तुम क्यों इंडियन फार्मर से इतना पैसा ले रहे हो जब आप लोगों को पता है कि जो है ऑलरेडी ब्रिटिशर्स उनके साथ इतनी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। तो पहले तो वो उन्हें डांट देते हैं, फिर वो पूरा का पूरा केस समझते हैं कि ब्रिटिशर्स के साथ में केस क्या चल रहा है, क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो जब वो पूरा का पूरा केस समझ जाते हैं तो वो लॉयर्स को कहते हैं कि ये वाले केस को हमें कोर्ट में ले जाके कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, यानी कि कचहरी में कोर्ट में ले जाके हमें अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। प्रॉब्लम क्या है कि ये जितने भी फार्मर्स हैं इनके मन में बहुत डर है, ये फियर, फियर मतलब क्या हुआ, ये डर रहे हैं बहुत ज़्यादा ब्रिटिश लैंडलॉर्ड से, जो ब्रिटिश ज़मींदार है, बड़े बड़े ज़मींदार जो है उनसे ये डर रहे हैं इसलिए इनकी हार हो रही है। ये इनको कोर्ट में कोई जो है फैसला पाके कुछ भी उनको हल नहीं निकलेगा जब तक ये इन लैंडलॉर्ड से डरना नहीं बंद करेंगे। तो वो लॉयर्स को कहते हैं हम कोई अपने केस को कोर्ट में नहीं लाएंगे, तुम जो है सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हमें इन फार्मर्स के मन से डर निकालना होगा, ठीक है। अब फाइनली हम जानते हैं कि राजकुमार शुक्ला जी मदद मांगने क्यों आए थे और क्या प्रॉब्लम थी इन द चंपारण। तो देखो गाइस, प्रॉब्लम क्या थी चंपारण में। प्रॉब्लम में ना एक एग्रीमेंट, चंपारण में क्या चलता था, एक एग्रीमेंट चलता था फार्मर के बीच में और लैंडलॉर्ड के बीच में, ठीक है। ये चीज़ को बहुत ध्यान से समझो आप। लैंडलॉर्ड कौन हुआ, जो इस ज़मीन का ओनर है, ठीक है। ये सोचो कि ये एक खेत है, इसका ओनर कौन हुआ, ये लैंडलॉर्ड, ठीक है। अब क्या ये लैंडलॉर्ड खुद अपनी ज़मीन पे काम करते हैं? नहीं, वो काम कराता है दूसरे फार्मर से, ठीक है। वो दूसरे फार्मर को ये ज़मीन रेंट पे दे देता है और फार्मर यहाँ पे काम करते हैं, फसल बोते हैं, फसल उगाते हैं, ठीक है। अब जो है फार्मर जब काम कर रहा है तो क्या ये फ्री में करने देगा अपनी ज़मीन पे? नहीं ना, ये इससे मांगेगा रेंट। जैसे आप किसी के घर पे रह रहे हो तो रेंट मांगता है ना मालिक, जो होंगे मकान मालिक रेंट मांगेंगे, वैसे ही ये फार्मर ज़मींदार की ज़मीन पे काम कर रहे थे रेंट पे, तो वो क्या मांगते हैं उनसे, रेंट मांगते हैं। बट ये रेंट ये लोग पैसे में नहीं देते थे, ये फार्मर चंपारण के, ये रेंट ये देते थे इन्हें इंडिगो क्रॉप के रूप में। इंडिगो क्या होती है? इंडिगो एक क्रॉप होती है गाइस, उससे नीले रंग की डाई बनती है। तो इनका एग्रीमेंट क्या बन रखा था, फार्मर ज़मींदार की ज़मीन पे काम करते थे और उसके बदले में उन्हें पंद्रह परसेंट हिस्से में ज़मीन के इंडिगो उगाना होता था और वो सारा का सारा इंडिगो वो लोग इस ज़मींदार को दे देते थे। इंडिगो की बाहर के मार्केट में बहुत डिमांड होती थी, ये फार्मर्स से लेकर इंडिगो वो लोग बाहर बेच दिया करते थे और प्रॉफिट कमा लेते थे। तो ये प्रॉपर सिस्टम अच्छा खासा चंपारण में चल रहा था। बट हाँ, इंडिगो उगाना आसान काम नहीं था। ये पंद्रह परसेंट हिस्से में जो इंडिगो उगाया जाता था, हमने क्लास अपनी जूनियर क्लासेस में नाइन्थ में भी पढ़ा था हम लोगों ने कि कैसे इंडिगो उगाने के बहुत नुकसान होते हैं, पूरी फसल ख़राब कर देता है, जो पूरी की पूरी एग्रीकल्चर लैंड होता है उसे ख़राब करता है। इंडिगो उगाना आसान भी नहीं होता है, तो फार्मर्स के लिए भी बहुत प्रॉब्लमेटिक रहता था ये इंडिगो उगाना। बट हाँ, ये कॉन्ट्रैक्ट लगता था इनके बीच में। अब ये फार्मर्स को पता है क्या बोला जाता है, जो इस तरीके से रेंट के रूप में अपनी फसल देते हैं, पंद्रह परसेंट फसल जैसे इन्होंने दी, इनको बोला जाता है शेयर क्रॉपर। क्या? क्योंकि इन्होंने अपनी क्रॉप को शेयर करा ना, जैसे ये इनका लैंड है, इसके पंद्रह परसेंट हिस्से में इन्होंने इंडिगो का के ज़मींदार को दे दिया, बाकी जितने हिस्से में जो क्रॉप थी वो इन्होंने अपने पास रख ली, उससे अपना प्रॉफिट कमा लिया। तो इसको कहा जाता था, जो भी फार्मर ऐसे काम करता था उसे शेयर क्रॉपर कहा जाता था। और ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हो रखा था सभी के बीच में, फार्मर के बीच में और लैंडलॉर्ड के बीच में, कि ऐसे पंद्रह परसेंट हिस्से में ये इंडिगो उगा के दे देंगे, ठीक है। अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट चल रहा था, जो भी बात है ये कॉन्ट्रैक्ट अच्छा खासा चल रहा था। फिर क्या होता है भाई, ये जो अमीर अमीर लैंडलॉर्ड थे इनको पता चलता है कि जर्मनी में फैक्ट्रियों के अंदर सिंथेटिक इंडिगो बनना शुरू हो गया है। जर्मनी की फैक्ट्री में उन्होंने कुछ केमिकल वेमिकल से इंडिगो बना लिया है। अब आप मुझे खुद बताओ कमेंट सेक्शन में कौन सा इंडिगो महंगा होगा, प्लांटेशन करा हुआ या सिंथेटिक वाला? ऑब्वियसली प्लांटेशन वाला महंगा होगा क्योंकि उसे उगने में टाइम लगेगा, उसमें लेबर ज़्यादा लगेगी, और फैक्ट्रियों वाला सस्ता होगा जो सिंथेटिकली लैब में बनाया गया है। तो अब लैंडलॉर्ड समझ जाते हैं कि कुछ समय के अंदर ही उनका जो प्लांटेड इंडिगो है उसकी वैल्यू जो है और जो उसकी डिमांड है वो ख़त्म हो जाएगी और जर्मनी का लैब वाला चलना शुरू हो जाएगा। तो वो समझ जाते हैं कि ये जो पंद्रह परसेंट इंडिगो हम इन फार्मर से ले रहे हैं तो वो उनके लिए कोई यूज़ में नहीं होगा, लैंडलॉर्ड समझ जाते हैं। तो ये लैंडलॉर्ड होते हैं बड़े चालू। ये क्या सोचते हैं, अभी किसी को नहीं पता चला होता है सिंथेटिक इंडिगो बना है, बस लैंडलॉर्ड्स को, ज़मींदारों को पता चल गया था जो पंद्रह परसेंट इंडिगो फार्मर से ले रहे थे, उन्हें पता चल गया भैया अब तो कुछ समय बाद इस पंद्रह परसेंट की हमें ज़रूरत नहीं होएगी इंडिगो की, क्योंकि मार्केट में डिमांड ही खत्म हो जाएगी, सब जर्मनी से मंगाएंगे। तो ये करते हैं एक प्लान। ये क्या करते हैं, ये फार्मर्स के पास जाते हैं, ठीक है, या आपको ये शेयर क्रॉपर के पास, जैसे जैसे राजकुमार शुक्ला एक फार्मर है, ये उनके पास गए और इन्होंने ऑफर दिया राजकुमार शुक्ला जैसे और फार्मर्स को कि हम ये कॉन्ट्रैक्ट पंद्रह परसेंट इंडिगो उगाने वाला इसको खारिज कर देंगे, इसको एंड कर देंगे, तुम हमें कुछ पैसे दे दो। समझे? बड़े बड़े भैया बहुत ही लालची थे ये ज़मींदार। ये गए फार्मर के पास और उन्हें बोले ये पंद्रह परसेंट वाले सिस्टम को हम एंड कर देंगे, ये जो कॉन्ट्रैक्ट हमारा ख़त्म हो जाएगा, बदले में तुम हमें कुछ पैसे दे दो, ठीक है। तो भैया ये पैसे देकर काफ़ी सारे फार्मर्स ने तो अपनी मर्जी से ये पंद्रह परसेंट इंडिगो वाले सिस्टम को एंड कर दिया। क्यों करा, मैंने आपको बताया इंडिगो उगाना आसान काम नहीं थी। तो उन्होंने कहा ठीक है भैया, सर से टेंशन गई, पैसे दे दो इन ज़मींदारों को, हम इस वाले एग्रीमेंट से बाहर हो रहे हैं, आज के बाद हमें इंडिगो नहीं उगाना पड़ेगा। कुछ ने अपनी मर्जी से करा और कुछ को ज़बरदस्ती कराया गया, गुंडों से पीट के और जो है ठग से पीट के, ठीक है। अब भाई फार्मर्स को ऐसा तो नहीं है ना खबर पता नहीं चलेगी, फार्मर्स को भी पता चल गया कुछ समय बाद कि भाई इंडिगो बन चुका है सिंथेटिक वाला जर्मनी में। तो तब फार्मर्स को पूरा का पूरा इनकी साजिश समझ में आती थी ज़मींदार की कि इन्होंने तो फालतू में ही पैसे लूट लिए फार्मर से, ये तो कॉन्ट्रैक्ट ऑलरेडी एंड होता, जब इन लोगों के पास इंडिगो की ज़रूरत ही नहीं होती तो ये तो खुद ही मना करते फार्मर्स को कि इंडिगो मत उगाओ, हमारे को मत देना आज के बाद इंडिगो। बट इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट के जरिए कुछ पैसे और लूट लिए फार्मर्स से, और यही पैसे फार्मर्स को अब वापस चाहिए थे। यही पैसे वापस दिलाने के लिए गांधी जी आए थे। तो ये मैंने इतना <laughs> डिटेल में क्यों पढ़ाया है, इसलिए पढ़ाया है सो that आपको चैप्टर का कोर्स समझ में आए। तो अब गांधी जी आते हैं इंडिगो प्लांटेशंस को, उनका प्लांटेशन वर्कर्स को उनका वो पैसा वापस दिलवाने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट खत्म करने के चक्कर में ज़मींदारों ने लूटा था। अब गांधी जी इन्फॉर्मेशन गैदर करने के लिए सबसे पहले जाते हैं ब्रिटिशर्स की लैंडलॉर्ड एसोसिएशन में। वहाँ पे जाते हैं, वहाँ का जो ऑफिसर था वो उन्हें कहता है मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा, तुम तो आउटसाइडर हो, तुम तो बाहर के जन हो, तुम्हें क्यों बताऊँ। तो महात्मा गांधी उन्हें कहते हैं मैं कोई आउटसाइडर नहीं हूँ।
ठीक है, वो चंपारण के बिहार के नहीं थे बट वो इंडियन तो थे तो वो कहते हैं, मैं इंडियंस की मदद कर रहा हूँ, मैं कोई आउटसाइडर नहीं हूँ। फिर वो जो है, वो कहते हैं, मेरे को ना एक ब्रिटिशर्स ऑफिसर था तिरहुत डिवीज़न चंपारण डिस्ट्रिक्ट थी, वो तिरहुत डिवीज़न में ही आती थी तो वो कहते हैं, मुझे तिरहुत का ऑफिसर बुलाता है और उसने मुझे बुला के अपने पास बहुत बुली करा।
चंपा
यानी कि उन्हें डराया धमकाया कि वापस चले जाओ बट महात्मा गांधी उसकी बात नहीं मानते हैं। फिर महात्मा गांधी का मुजफ्फरपुर में इतना कुछ ही वो पता लगा लेते हैं सारी बातें लॉयर्स वगैरह से बात कर लेते हैं। फिर वो कहते हैं, फिर मैं गया चंपारण की कैपिटल सिटी में, कहाँ पे? मोतीहरी में। कहते हैं, वहाँ जाके मैंने एक हेडक्वार्टर बनाया अपना, एक घर पे जो है सारी की सारी इन्वेस्टिगेशन करनी मैंने स्टार्ट कर दी। तो वो मोतीहरी में जो है अपना पूरा का पूरा हेडक्वार्टर बना लेते हैं। कहते हैं, बहुत सारे लॉयर्स वहाँ पे आए मुझसे मिलने और हम लोगों ने इंक्वायरी करनी शुरू कर दी। अब जब वो अपने हेडक्वार्टर में काम कर रहे होते हैं तो उन्हें कुछ खबर मिलती है कि पास ही के किसी गाँव में जो है, कहाँ है महात्मा गांधी? मोतीहरी में है। तो उन्हें खबर मिलती है भाई पास ही के किसी गाँव में किसी एक फार्मर के साथ कुछ नाइंसाफ़ी हुई, कुछ मैल ट्रीटमेंट हुआ, उससे कोई बदतमीज़ी हुई है। तो महात्मा गांधी जी सोचते हैं मैं उस फार्मर से मिल के आता हूँ। तो वो हाथी की सवारी करते हैं और वहाँ जा रहे होते हैं। रात तो वो हाथी की सवारी करके जा रहे होते हैं तो एक पुलिस वाला उन्हें बीच में रोक देता है।
में
वो कहता है कि आप नहीं जा सकते उससे मिलने, आप वापस चलो। महात्मा गांधी जी उसकी बात मान जाते हैं और अपने हेडक्वार्टर में जो है मोतीहरी में वापस आ जाते हैं। जैसे ही महात्मा गांधी जी आते हैं, वो महात्मा गांधी जी को एक नोटिस देता है, वही सुपरिटेंडेंट, और उस नोटिस पे लिखा होता है, वो ब्रिटिशर्स ऑफिसर की तरफ से आया होता है, वो महात्मा गांधी जी को ऑर्डर करते हैं कि वो चंपारण इसी समय छोड़ दे और वापस चले जाएं। तो यानी कि आप ये समझो कि अब ब्रिटिशर्स को पता चल चुका था कि भाई फार्मर्स की मदद करने कोई आ चुका है और वो भी फंस सकते हैं, तो इसलिए वो महात्मा गांधी जी को ऑर्डर भेज देते हैं कि आप यहाँ से जाओ। महात्मा गांधी जी उसी वाले नोटिस के पीछे लिख देते हैं आई डिफाई, यानी कि मैं ये बात नहीं मानूंगा, और वो वापस नहीं जाते। तो यहाँ पे देखो महात्मा गांधी जी ने एक लॉ ब्रेक करा, उन्हें कानूनी नोटिस आया था कि जाओ और उन्होंने कानून की बात नहीं मानी। तो अब क्या होता, अब उनके ऊपर एक केस चलता कि वो कानून उन्होंने तोड़ा है, तो उनके ऊपर केस चलने वाला था। अगले ही दिन उन्हें कोर्ट में कचहरी में बुलाया जाता है कि उनके ऊपर केस चलेगा, अगर वो गिल्टी प्रूव होंगे तो उन्हें जेल होगी। तो वो कहते हैं मैंने रात को ही जो है, जो इन्फ्लुएंशियल मेरे लॉयर फ्रेंड्स थे जैसे राजेंद्र प्रसाद और सबको बोला कि वो आ जाए चंपारण, कि अगर बाई चांस मोतीहरी आ जाए वो, अगर मेरे को जेल होती है तो वो लोग जो है सब कुछ संभाल लेंगे। और वो पूरी रिपोर्ट बना के वाइस रॉय को भेज देते हैं। वाइस रॉय कौन होता है? ब्रिटिशर्स के जो ऑफिसर होते हैं, लॉर्ड होते हैं उनको, कि उनके भी देख रेख में रहे जो भी बात हुई है। अब सुबह सुबह की बात होती है, महात्मा गांधी जी कचहरी पहुंचते हैं और कचहरी पे लगी होती है भीड़ कोर्ट कचहरी के बाहर। कौन? It was blacked with peasants. पता है इतने फार्मर वहाँ पे आते हैं कि इतनी भीड़ इकट्ठी हो जाती है कि ऑफिसर्स उन भीड़ों को संभाल नहीं पाते हैं। महात्मा गांधी जी की सपोर्ट में हर कोने से फार्मर आ गए होते हैं। उन्हें पता चलता है कि कोई महात्मा हमारी मदद करने आया और उसी को प्रॉब्लम में डाल दिया गया है, तो वो सब मदद करने आते हैं। वो सब वहाँ कचहरी के बाहर होते हैं। अंदर बैठे हुए ऑफिसर्स डर जाते हैं कि भाई ये कौन ऐसा इंसान है जिसके लिए सारे फार्मर्स इकट्ठे होके आ गए हैं।
तो ये समझो आप कि यूनिटी होनी शुरू हो गई थी। महात्मा गांधी जी को खुद जाके उस क्राउड को कंट्रोल करना पड़ता है। अब अंदर केस शुरू हो जाता है। तो जैसे केस शुरू हो जाता है तो पहले जज कहते हैं कि भाई ये केस हम डिले कर रहे हैं, कुछ दिनों बाद डिसीजन लेंगे इस पर, क्योंकि वो भी डर चुके थे वो भीड़ को देख के। तो महात्मा गांधी कहते हैं कोई डिले नहीं, आज ही फैसला होगा। तो फैसले की घड़ी आती है। अब महात्मा गांधी जी को जब बुलाया जाता है तो वो कहते हैं हाँ मैं गिल्टी हूँ, मेरी गलती है, मैंने कानून नहीं मारा, हाँ मेरी गलती है। बट फिर वो बोलते हैं कि मेरी गलती है, बट देखो दो ड्यूटीज़ होती है एक इंसान की, एक होता है कि उन्हें कानून मानना है और दूसरा होता है कि उन्हें इंसानियत से पेश आना चाहिए। तो मेरी वो सेकंड वाली ड्यूटी यहाँ पे मैंने फुलफिल की है, मैं इन पुअर पीजेंट्स की मदद करना चाहता हूँ। तो सेकंड ड्यूटी के चलते, इंसानियत की ड्यूटी के चलते मैंने ये लॉ ब्रेक करा है और मैं यहाँ पे सही हूँ, ठीक है, और मुझे जो सज़ा मिल सकती है वो दे सकते हैं। मैंने अपनी इंसानियत की ड्यूटी को चलते ये आप लोगों की बात नहीं मानी कि मैं चंपारण से जाऊँ। अब जज को फैसला सुनाना था कि अब महात्मा गांधी जी का क्या फैसला लिया जाएगा, उन्हें जेल में दिए, जेल में सज़ा दी जाएगी या क्या होगा क्या नहीं होगा। बट जज कहता है दो घंटे बाद मैं फैसला सुनाऊंगा। तो जज को भी समझ में नहीं आ रहा था क्या बोलूँ, बाहर जितनी पीजेंट की भीड़ खड़ी है। तो जज कहते हैं दो घंटे बाद फैसला होगा। महात्मा गांधी को कहते हैं दो घंटे की बेल दे दो, ठीक है। महात्मा गांधी कहते हैं मैं तो नहीं दूंगा बेल, मेरे को नहीं देनी है क्योंकि तुम ले रहे हो ना, आप कर रहे हो डिले। महात्मा गांधी कोई बेल नहीं देते, जज कुछ नहीं कहता है। दो घंटे बाद सेशन फिर से शुरू होता है और जो वहाँ पे जज हैं वो कहते हैं कि ये वाले केस के ऊपर सुनवाई अब कुछ दिनों बाद होगी, पता नहीं कितने दिनों बाद होगी, तब तक के लिए महात्मा गांधी इज फ्री। तो देखो यहाँ पे महात्मा गांधी की जीत हो गई। महात्मा गांधी जी को बिना कोई फैसला सुनाए और बिना कोई बेल वेल भरवाए जो है रिहा कर दिया जाता है। That means he is free. अब वो जो है बाहर जाके इन्वेस्टिगेशन वगैरह करेंगे, ऑब्वियसली चंपारण में वो रह सकते हैं, उनको जेल नहीं होती है और ये केस अभी ऐसे ही पेंडिंग रह जाता है। तो महात्मा गांधी जी बाहर आते हैं एंड महात्मा गांधी जी वो अब तो उनको समझ में आ जाता है कि भैया ये थोड़ी उनकी जीत हो चुकी है। अब आप समझो वो जो फार्मर्स की भीड़ आई थी ना बाहर, उसको देखकर अंदर केस में डिसीजन नहीं लिया गया कि उन्हें जेल होगी या उन्हें चंपारण बाहर भेज दिया जाए, उसको देखकर जो है अंदर डिसीजन ये नहीं लिया गया था। ये यूनिटी की पावर होती है। अब महात्मा गांधी जी कहते हैं मुझे पता था कि अगर ऐसा ना हो किसी दिन, अगर ऐसा हो कि मेरे को ये जेल में भेज दे, मैंने लॉ ब्रेक करा है, तो मैंने सारे लॉयर फ्रेंड्स को बुलाया, राजेंद्र प्रसाद थे, ब्रिज किशोर बाबू, सारे बड़े बड़े लॉयर्स को मैंने बिठाया और मैंने उनसे पूछा कि अगर मैं जेल चला गया तो आप लोग क्या करोगे। तो वो कहते हैं कि सर अब हम तो आपकी मदद करने आए हैं, अगर आप जेल चले गए तो हम वापस चले जाएंगे जहाँ से आए हैं। तो फिर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो सोचते हैं कि भाई ये महात्मा गांधी तो बाहर से हैं, तो चंपारण के भी नहीं हैं, बिहार के भी नहीं हैं, जब ये पीजेंट्स की मदद करने के लिए जेल जा सकते हैं जिन्हें ये जानते भी नहीं है, तो हम क्यों ना करें। तो वो कहते हैं सर हम आपकी पूरी साथ में हैं, अगर आप जेल जाओगे तो हम भी आपके पीछे पीछे जेल जाने के लिए तैयार हैं, हम भी फार्मर्स की मदद करेंगे। और यहाँ पे महात्मा गांधी कहते हैं the battle of Champaran is won. तो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि कब महात्मा गांधी ने कहा कि battle of Champaran is won, तो वो तब कहते हैं जब लॉयर्स एकजुट होते हैं और कहते हैं हम भी जेल जाने के लिए तैयार हैं, हम भी करेंगे फार्मर्स की मदद। तो भाई लॉयर्स आज तैयार हो गए कि वो फार्मर्स के लिए जिनसे वो इतनी फीस ले रहे थे उनके लिए भी वो जेल जाने को तैयार है। तो ये कमाल करा था महात्मा गांधी जी ने, ये यूनिटी लेकर आए थे महात्मा गांधी जी। तो फिर क्या होता है, अब वो लोग जो है कुछ दिन बीत जाते हैं और कुछ दिनों बाद उनके पास एक लेटर आता है। लेटर कहाँ से आता है? कोर्ट से आता है। लेफ्टिनेंट गवर्नर वो मैसेज भेजते हैं और उस केस का, उस लेटर में क्या लिखा होता है कि वो जो महात्मा गांधी पे केस चल रहा था ना, कि उन्होंने चंपारण से जाने वाली बात नहीं मानी थी और केस चला था अभी, वो केस को ड्रॉप कर दिया जाता है। तो यहाँ पे देखो सिविल डिसोबीडियंस की पहली विक्ट्री मिलती है। महात्मा गांधी जी ने रूल तोड़ा, बट ब्रिटिशर्स ने कुछ नहीं कहा। उन पे जो केस चलाया ब्रिटिशर्स ने उसी केस को ड्रॉप कर दिया, क्योंकि अब ब्रिटिशर्स को समझ में आ गया था कि महात्मा गांधी और सारी फार्मर, सारे लॉयर सब इकट्ठे हो चुके हैं, तो आप पंगा नहीं ले सकते। तो उन्होंने केस ही ड्रॉप कर दिया। तो यहाँ पे महात्मा गांधी जी कहते हैं कि this was the first time in modern India हमने एक विक्ट्री हासिल करी थी। क्या विक्ट्री हुई कि भाई महात्मा गांधी पे केस चला, बट इन्होंने खुद से केस को खारिज करा क्योंकि ये यूनिटी देख के डर गए थे। अब वो कहते हैं अब जब ये समय आया मेरे पास तो मैंने बहुत इंक्वायरी करी, दस हज़ार से भी ज़्यादा फार्मर्स के रिटर्न में डॉक्यूमेंट्स बनाए, रिपोर्ट्स बनाई, सो that जो है वो प्रूव कर पाए कि लैंडलॉर्ड्स ने उन लोगों को जो है लूट करी है, उनसे उनको गलत तरीके से उनसे कॉन्ट्रैक्ट का पैसा हड़पाए। तो वो पूरी रिपोर्ट रेडी कर लेते हैं और उसको भेज देते हैं। अब कुछ दिनों बाद जून स्टार्ट हो जाता है तो वो और जो sir Edward Gait lieutenant governor थे वो महात्मा गांधी जी को बुलाते हैं।
जून आ जाता है।
क्यों बुलाते हैं? इसी चीज़ के लिए बुलाते हैं कि अब फादर डिसीजन लिया जाएगा फार्मर्स के ऊपर। तो महात्मा गांधी जी जाते जाते भी पूरा प्लान बाकी लॉयर्स को बता के जाते हैं, कहते हैं कि अगर बाई चांस मैं वापस नहीं आया, मुझे अगर ये लोग जेल में डालिया वट तो तुम लोग आगे की इंक्वायरी करोगे, ठीक है। अब वो कह, उनका ना चार लॉन्ग इंटरव्यूज़ चलते हैं, ठीक है, बहुत सारे इंटरव्यूज़ चलते हैं। कौन कौन होता है? फार्मर्स की तरफ से महात्मा गांधी जी होते हैं, सोल रिप्रेजेंटेटिव, अकेले महात्मा गांधी जी। लैंडलॉर्ड्स थे और ये थे सर जो ये एडवर्ड गेट थे। इनके मिलके चार लॉन्ग इंटरव्यूज़ होते हैं और अब डिसीजन लिया जाता है कि कितना पैसा जो है ये प्लांटर्स जो है वापस देंगे, ठीक है। अब ये जो बड़े बड़े प्लांटर्स होते हैं इन्हें लगता है कि महात्मा गांधी जी हंड्रेड परसेंट पैसा जो है वो वापस मांगेंगे, ठीक है। उन्हें लगता है कि महात्मा गांधी जी कितने पैसे मांगेंगे वापस गाइस, हंड्रेड परसेंट, क्योंकि इन्होंने तो इतना लूटा था ना सारे के सारे फार्मर्स को, वो कॉन्ट्रैक्ट एंड कराने के लिए पंद्रह परसेंट इंडिगो वाला, तो लोगों को सबको लगा वहाँ पे कि Mahatma Gandhi ji hundred percent refund मांगेंगे। बट महात्मा गांधी जी एक अलग ही सोच के थे, एक कदम आगे चलते थे। उन्होंने उसकी जगह पचास परसेंट कंपनसेशन मांगा। उन्होंने कहा ये जो इन्होंने लूटा है ना पैसा फार्मर्स से, उसका पचास परसेंट वापस ये दे दे लैंडलॉर्ड्स। बट लैंडलॉर्ड्स क्या बोलते हैं, ये और चालू थे, ये कहते हैं पचास परसेंट भी नहीं देंगे, हम देंगे पच्चीस परसेंट, सो that एक डेडलॉक बन जाए और महात्मा गांधी जी माने ही नहीं। तो इन लोगों को लगा लैंडलॉर्ड्स को कि भाई हम पच्चीस परसेंट बोलते हैं, ये मानेंगे नहीं, केस यहीं पे एंड हो जाएगा। But Mahatma Gandhi ji was very smart, वो इस पच्चीस परसेंट पे हाँ कर देते हैं। ये देख रहे हो आप, अब आप सोचोगे ऐसा क्यों किया उन्होंने कि भाई बेचारे फार्मर जिनसे इतना पैसा लूटा गया उन्हें सौ परसेंट का सिर्फ पच्चीस परसेंट वापस मिल रहा है, उन्होंने क्यों माना? तो वो कहते हैं मेरा एक रीज़न था मानने का। क्या रीज़न था? वो कहते हैं कि पैसे यहाँ मैटर नहीं करते थे, यहाँ मैटर करता था डर, फियर और प्राइड। अब आज के बाद ये जो लैंडलॉर्ड्स पहले अपने आप को समझते थे कि ये ओवर the law है, ये बहुत लॉ के भी ऊपर जा सकते हैं, ये कुछ भी कर सकते हैं फार्मर्स के साथ में, आज उन्हें समझ में आ गया है कि there is law और फार्मर्स की जीत हुई है कि इन्हें 25% ही चाहे इन्होंने वापस करा, बट अब इनके बीच में कैसा रिश्ता स्टार्ट होगा, एक फार्मर और लैंडलॉर्ड वाला। अब इसमें वो उनको ज़्यादा डोमिनेट नहीं कर पाएंगे क्योंकि एक तो उनको भी पता होगा ज़मींदारों को कि हमारे पास इनका पैसा है, ऊपर से जब फार्मर्स की जीत होगी तो उनके मन में भी अलग ही एक जीत होगी और उन्हें पता होगा कि हाँ भाई हम भी कोई अगर ये हमारे साथ कुछ गलत करेंगे तो हमारे पास कोर्ट है अपनी बात सुनवाने के लिए। तो वो महात्मा गांधी जी यही बताते हैं कि ये मैटर मनी की नहीं थी, ये मैटर प्रेस्टीज और प्राइड की थी कि आज फार्मर्स जीते हैं, आज इन लैंडलॉर्ड से जो इतना एक्सप्लॉयटेशन करते हैं उनसे फार्मर्स जीत गए हैं और वो कहते हैं वो जीतना ही बहुत बड़ी चीज़ थी सबके लिए। तो वो 25% पे हाँ करके मान जाते हैं। और पता है कुछ समय बाद क्या होता है, ये जो पूरा का पूरा शेयर क्रॉपिंग पैटर्न था ना, यही डिसअपियर हो जाता है। अभी तो 25% ही वापस मिला जो है पुअर पीजेंट्स को, कुछ समय बाद ये पूरा का पूरा शेयर क्रॉपिंग सिस्टम एंड हो जाता है। जो पूरे के पूरा ये जो लैंडलॉर्ड की ज़मीन थी यही जो है फार्मर्स के पास चली जाती है। तो देखो कितनी अच्छी बात हुई। तो अब यहाँ पे ये वाला केस तो सॉल्व हो गया, महात्मा गांधी जी ने चंपारण के पीजेंट्स को जीत दिलवा दी, उनको 25% हिस्सा वापस मिल गया जो उन्होंने पैसा दिया था उसका। और सेकेंडली अब उनके अंदर एक प्राइड थी कि हाँ अगर हमारे साथ कुछ गलत हो तो कानून है जो हमारी मदद करेगा और कानून को भी सुननी पड़ेगी क्योंकि अब फार्मर्स एकजुट थे, लॉयर्स एकजुट थे। अब महात्मा गांधी चले जाते वापस चंपारण से, हो गया काम ये वाला। बट नहीं, महात्मा गांधी जी कल्चरल और सोशल चीज़ों पे भी बहुत ध्यान देते थे। उन्होंने देखा कि चंपारण में बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं है। इसके ऊपर गाइज एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं यहाँ वाले से, ठीक है, टर्म 2 में भी आता, मैंने बताया था। तो अब महात्मा गांधी जी जो है जा सकते थे बट वो नहीं जाते हैं, वो वहीं रुकते हैं चंपारण में और समय, और वो वहाँ पे कल्चरल और सोशल डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं। वो सबसे पहले तो दो टीचर्स को बुलाते हैं क्योंकि वहाँ पे कोई स्कूल नहीं था, तो वहाँ पे दो टीचर्स को बुलाते हैं, महादेवी देसाई और नरहरि पारेख। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके चैप्टर में, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं, मार्क my words, ठीक है। तो वो और भी बहुत सारे महात्मा गांधी जी के जो फॉलोअर्स थे बॉम्बे से पूना से आते हैं, सो that वो वहाँ पे चंपारण पे बच्चों को पढ़ा पाएँ। फिर जो उनका यंगेस्ट सन था देवदास, वो भी वहाँ पे आ जाते हैं आश्रम से और वो भी जो है मिलकर वहाँ पे काम करते हैं। महात्मा गांधी जी चंपारण में प्राइमरी स्कूल्स ओपन करते हैं 6 विलेजेस में। तो देखो 6 विलेजेस में उन्होंने स्कूल खोला, तो वो एजुकेशन पे ध्यान दे रहे थे। फिर उनकी जो वाइफ थी कस्तूरबा गांधी, वो क्या करती थी, वो आश्रम के रूल्स, पर्सनल क्लीनलीनेस के, हाइजीन मेंटेन करने के वहाँ पे लोगों को सिखाती थी। फिर एक दिन गांधी जी ने अपनी वाइफ को बोला कि वो जितनी भी वहाँ पे लेडीज़ हैं उनसे पूछे कि उनकी जो साड़ी है वो इतनी फिल्थी स्टेट में क्यों है, फिल्थी मतलब बहुत मैली क्यों है, वो ऐसे कपड़े उन्होंने क्यों पहने हुए हैं। तो उनकी वाइफ जाके पूछती है लेडीज़ से कि why you are wearing these clothes. तो वो वहाँ पे लेडीज़ बताती हैं कि उनके पास एक ही साड़ी है और रखने की भी कोई जगह नहीं है, तो इस वजह से उन्हें काफ़ी दिनों तक एक ही साड़ी को पहनना पड़ता है। तो ये चीज़ गरीबी दिखा रही है कि उनके पास एक से ज़्यादा कपड़े अफोर्ड करने के भी पैसे नहीं थे, तो इतना बैकवर्डनेस था वहाँ चंपारण पे उस समय में।
और इन्हीं का पैसा लूट रहे थे वो देखो ज़मींदार लोग, ठीक है। और फिर वो हेल्थ के लिए भी वहाँ पे बहुत काम करते हैं, वो वहाँ डॉक्टर्स को भेजते हैं। और महात्मा गांधी जी ने बहुत सारे अपने जो है डिसाइपल्स को बुलाया था ना, तो वहाँ पे वो एक डॉक्टर को भी बुलाते हैं छः महीने के लिए। और तीन टाइप की मेडिसिन वहाँ पे दी जाती है। कौन कौन सी मेडिसिन है, कई बार यहाँ से ना शॉर्ट क्वेश्चन आ जाता है। तीन मेडिसिन, कैस्टर ऑयल, किनिन और सल्फर ऑइंटमेंट, ठीक है। तो जिसको कोटेड टंग की प्रॉब्लम होती थी उसे कैस्टर ऑयल दे दिया जाता था, जिसे मलेरिया होता था उसे किनिन दे दिया जाता था और कैस्टर ऑयल, और जिसे कोई स्किन डिजीज़ होती थी तो उसको ये ऑइंटमेंट दे दिया जाता था। तो इस तरीके से महात्मा गांधी जी ने वहाँ पे हेल्थ का, एजुकेशन का, क्लीनलीनेस का ध्यान रखा और वो वहीं पे रहे चंपारण को थोड़ा डेवलप्ड करने के लिए। तो ये आप देख सकते हो महात्मा गांधी जी इतने समय तक चंपारण में। अब जब इतने समय वो चंपारण रह रहे थे, जो उनका आश्रम था वो वहाँ पे भी इंस्ट्रक्शंस भेजते रहते थे, कभी वॉशरूम साफ कराने के, कभी अलग अलग, वहाँ भी वो कनेक्टेड थे, वो यहाँ भी सब देख रहे थे। तो उनका जो काम करने का स्टाइल था वो बहुत डिफरेंट था। अब वो लुइस फिशर को बताते हैं, वो कहते हैं कि जो चंपारण का किस्सा था ना, ऐसा मैं कुछ सोचिए चंपारण नहीं गया था कि मैं हाँ ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ूंगा और ब्रिटिशर्स को मैं हराऊंगा, नहीं।
तो वो
गए तो एक इंसान की मदद करने गए थे, एक इंसान के कहने पे मदद करने गए थे, बट देखो कितना बड़ा कमाल वो वहाँ करके आते हैं। और यही है टिपिकल गांधी पॉलिटिक्स। अब अगर एग्जाम में क्वेश्चन है टिपिकल गांधी पॉलिटिक्स क्या होती है, वो क्या होती है, तो देखो गांधी जी का वर्क करने का तरीका क्या था, वो एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ में सिर्फ बिलीव नहीं करते थे।
गांधी तो गांधी
एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ मतलब कि सिर्फ कहने की बातें नहीं, he was loyal to human beings. देखो वहाँ पे उस बात से प्रूव हो जाता है जब महात्मा गांधी जी ने कोर्ट के ऑर्डर को, आप कोई भी इंसान क्रिमिनल बनने से डरेगा, कोर्ट के ऑर्डर को तोड़ने से डरेगा। चंपारण में जब उन्होंने कहा मत चले जाओ तो वो नहीं गए, क्योंकि वो लॉयल थे ह्यूमन बींग्स को ज़्यादा, क्योंकि उन्हें पता था कि इस समय पीजेंट्स को मेरी ज़्यादा ज़रूरत है। यहाँ वो एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ में नहीं पड़ेगी कल को लोग मुझे क्रिमिनल समझेंगे कि मैंने रूल ब्रेक कर दिया एंड ऑल that, नहीं, उनकी पॉलिटिक्स थी ही ऐसे काम करने का तरीका ऐसा ही था that he was loyal to human beings. तो ये एक तरीके से वो एक सीख देते थे वहाँ इंडिया में हमारे सभी लीडर्स को, सभी लोगों को कि इंसानियत सबसे बड़ा जो है चीज़ है जिसको हमें फॉलो करना चाहिए, इंसानियत से के बाद हमें बाकी चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए। अब एक चीज़ राजेंद्र प्रसाद यहाँ पे बताते हैं, जैसे कि आपको पता है राजेंद्र प्रसाद ने भी जो है कितनी बार हमने चैप्टर में उनका नाम पढ़ा, that he was also there in this movement. तो राजेंद्र प्रसाद बताते हैं एक किस्सा जो इस समय पे चला था चंपारण वाले, वो कहते हैं गांधी जी ने हमें सेल्फ रिलायंस का, आत्मनिर्भर होने का एक लेसन दिया था। कब दिया था? वो कहते हैं गांधी जी के एक डिसाइपल, उनके एक फॉलोअर जिनका नाम है चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज, वो गांधी जी से मिलने आए थे, वो इंग्लिशमैन थे, वो गांधी जी से मिलने आए थे, कहीं जा रहे थे, फिजी आइलैंड जा रहे थे ट्रेनिंग पे अपनी तब, ठीक है। तो वो कहते हैं वो मिलने आए थे तो मैंने कहा और हम लोगों ने कहा कि क्यों ना एंड्रू हमारे पास रुक जाए यहाँ पे, और एंड्रू रुकने को तैयार भी थे। बट गांधी जी जो है समझ जाते हैं इस चीज़ को कि राजेंद्र प्रसाद क्यों कह रहे थे एंड्रू को रुकवाने को, और गांधी जी कहते हैं नहीं एंड्रू नहीं रुकेंगे, और वो एंड्रू को भेज देते हैं। तो राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि गांधी जी को समझ में आ गया था कि हमने क्यों कहा है। तो राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि हम एंड्रूज को रुकवाना चाह रहे थे। वो एंड्रू को क्यों रुकवाना चाह रहे थे? क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अगर अंग्रेज़ों की लड़ाई के खिलाफ एक अंग्रेज़ हमारे साथ होगा तो सही रहेगा। बट गांधी जी ये बात को समझ जाते हैं और वो कहते हैं नहीं, और वो राजेंद्र प्रसाद को समझाते हैं कि एंड्रयूज को हम अपने साथ नहीं रखेंगे, ये लड़ाई हमारी है, हम इसे खुद लड़ेंगे सारे इंडियंस मिलके, और अगर एक इंग्लिशमैन हमारे साथ में होगा तो ये दिखाया जाएगा कि हम कमज़ोर हैं और हम कमज़ोर नहीं हैं, हम अकेले से जीतेंगे। तो राजेंद्र प्रसाद कहते हैं हमारी एक बात जो हमारे मन में भी थी वो भी गांधी जी समझ गए थे कि क्यों हमने एंड्रूज को रोकने को कहा था, और इससे उनको बहुत बड़ा लेसन गांधी जी देते हैं ऑन द सेल्फ रिलायंस. वो उनको समझ में आ गया था कि अगर हमें इंडिपेंडेंस हासिल करनी है, आज़ादी हासिल करनी है, तो वो तभी होगी जब सारे इंडियंस इकट्ठे आएंगे। इस चैप्टर से आपको एग्जाम्पल मिला, भाई सारे फार्मर आके कोर्ट के बाहर खड़े हो गए तो जज ने फैसला नहीं सुनाया, सारे लॉयर्स इकट्ठे हो गए, सारे फार्मर्स इकट्ठा हो गए, तो वो वाले केस को ही लीव कर दिया गया। और गांधी जी सिर्फ 25% रेवेन्यू के लिए भी मान जाते हैं क्योंकि उन्हें, क्योंकि उन्हें समझ में आ गया था कि भाई प्रेस्टीज ज़्यादा मैटर करती है, कि आज फार्मर्स को पता है हमारी जीत हुई है और कल को फिर भी फार्मर्स जो है लड़ने के लिए तैयार होंगे अगर उनके साथ कोई नाइंसाफ़ी होगी। तो विद दिस ये चैप्टर आपका कंप्लीट होता है। सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन गाइज यही वाला है आपका कल्चर, जो उन्होंने हेल्प करी थी वहाँ पे कल्चर सोशल डेवलपमेंट में। और साथ ही के साथ बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात रही तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का रिवीजन बैच है वहाँ से मिल जाएगी। तो अब मैं चलती हूँ, bye, take care, best of luck. Community से आप नोट्स भी ले सकते हो एंड मिलेंगे नेक्स्ट।
Take one.
Oh shoot start हो चुका है। ऑफिस बॉय जी प्लीज़ ये पैनकेक ले जाइए। Hi everyone, welcome to my channel, I am Simran Sahni. तो ये ऐसे एक्टिंग मैं इसलिए कर रही थी बिकॉज आज मुझे आपको पढ़ाना है एक चैप्टर जिसका नाम है पोएट्स एंड पैनकेक। अब ये जो चैप्टर है इससे बच्चे ना थोड़ा सा कंफ्यूजिंग बोरिंग समझते रहते हैं, बट चैप्टर बहुत ही मज़ेदार है और आज मैं ये चैप्टर आपको बहुत जल्दी से पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। तो देखो जब मैंने इस चैप्टर को तीन चार बार पढ़ लिया तो मुझे ये चैप्टर सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। सिंपल सा चैप्टर है, स्टोरी टेलिंग, एक असली बात हम पढ़े, जब सच पढ़ते हैं तो सुनने में और अच्छा लगता है। तो यहाँ हमारे को इस चैप्टर के जो राइटर है जिनका नाम है अशोका मित्रन, वो अपने लाइफ की हमें बातें बताने वाले हैं। जब वो लोग जेमिनाई स्टूडियो में काम करते थे अशोका मित्रन जी, तो उनका जेमिनाई स्टूडियो में समय कैसे बीता वो सब आज हमें इस चैप्टर में बताएंगे। ये जो चैप्टर है ये उनकी एक बुक में से लिया गया है जिसका नाम है माई ईयर्स विद बॉस। ये जेमिनाई स्टूडियो में काम करते थे, इनका बॉस कौन थे? वासन जी, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम अपने इस चैप्टर को। कुछ ही मिनटों में आपको ये चैप्टर बहुत अमेजिंग, सबसे प्यारा लगने लगेगा। तो भाई ये जो जेमिनाई स्टूडियो था ना, वहाँ पे पैनकेक नाम का एक मेकअप ब्रांड बहुत ज़्यादा यूज़ करा जाता था। ये देख रहे हो जैसे मैं ये कर रही हूँ, ठीक है। तो ये पुराने ज़माने में पैनकेक नाम का मेकअप ब्रांड था, इसका जो ये पाउडर वगैरह होता था ये बहुत ज़्यादा वहाँ पे यूज़ किया जाता था, ये कॉम्पैक्ट बहुत यूज़ होता था वहाँ पे। ये वाले ब्रांड का मेकअप जो था बहुत बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस वैजयंती माला, ग्रेटा गार्बो बहुतों ने यूज़ करा था, बट वो कहते हैं रति अग्निहोत्री ने नहीं करा था क्योंकि जब तक वो एक्ट्रेस बनी वो फेमस हुई तब तो ये वाला ब्रांड बंद हो चुका था। तो पैनकेक तो भर भर के आता था यहाँ हमारे जेमिनाई स्टूडियो में, वहाँ पे उसका मेकअप होता था पैनकेक का, ठीक है।
यूज़ हुआ करता था। अब मेकअप डिपार्टमेंट जो था ये जेमिनाई स्टूडियो का, वो एक बिल्डिंग के ऊपर था। वो बिल्डिंग एक ब्रिटिश ऑफिसर की थी जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव जो था वो बहुत बार मद्रास आता रहता था। उसकी मद्रास में दर्जनों प्रॉपर्टी थी, उनमें से एक ये बिल्डिंग थी। वो बिल्डिंग को उसने अपने घोड़ों का अस्तबल बना रखा था और ऊपर था जेमिनाई वालों का अपना स्टूडियो। अब रॉबर्ट क्लाइव बहुत बार जब मद्रास आता ही था, मतलब बहुत ज़्यादा बार नहीं आता, जितनी बार भी आता उस बीच में उसने मद्रास में एक लड़की से शादी कर ली थी। कहाँ पे करी थी?
सेंट
मेरी चर्च। वो कहाँ पे था? वो सेंट जॉर्ज फोर्ट में था। ध्यान रखना है इसको, शायद वन मार्कर में आ जाए। तो भाई ये रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव के बारे में पढ़ी क्यों रहे? वो बस हमें बता रहे रॉबर्ट क्लाइव के स्टेबल के ऊपर ही मेकअप डिपार्टमेंट था। मेकअप डिपार्टमेंट दिखने में कैसा था? एक नाई की दुकान जैसा था, बिल्कुल हेयर कटिंग सलून जैसा, शीशे वीशे लगे हुए थे, उसके ऊपर लाइटें लगी थी, ठीक है, और चेयर थी बिल्कुल वैसी नाई की दुकान वाली। अब हमारे ऑथर कहते थे भैया वो वहाँ पे बैठना आसान काम नहीं था, वहाँ पे बैठ के जो पूरे एक्टर वगैरह अपना मेकअप कराते होंगे उनकी बुरी हालत हो जाती होगी, क्योंकि वहाँ पे इनकैडेसेंट लाइट जलती थी, वो इतनी हीट एमिट करती थी कि पता नहीं बेचारों का क्या हाल होता होगा। अब हमारे राइटर बताते हैं कि वो जो मेकअप पूरा का पूरा डिपार्टमेंट था उसका हेड पहले हुआ करता था एक बंगाली, फिर वो बहुत फेमस हो जाता है, वो वहाँ से छोड़ के चला जाता है और उनकी जगह कौन आते हैं? एक महाराष्ट्रियन आते हैं और उनकी पूरी अपनी टीम होती है और उनकी टीम में अलग अलग स्टेट्स के लोग होते हैं। कोई आंध्र प्रदेश का था, कोई मद्रास का था, कोई क्रिश्चियन था, कोई तमिल था, अलग अलग स्टेट्स के लोग थे। तो एक तरीके से यूनिटी इन डाइवर्सिटी जो थी वो मेकअप डिपार्टमेंट में दिखती थी। वो कहते थे एयर इंडिया पे ना जैसे ये शोज़ चलने बाद में शुरू हुए कि यूनिटी एंड डाइवर्सिटी हो, सारी स्टेट्स के लोग मिलकर रहे, बट हमारे जेमिनाई स्टूडियो के मेकअप डिपार्टमेंट में तो अच्छी खासी यूनिटी पहले से चलती थी। अब भैया हमारे जो ये राइटर हैं इनका व्यूज़ मेकअप के ऊपर डिफरेंट था। वो कहते थे मेरे को ऐसा लगता है कि ये मेकअप करके ये सारे लोगों को और ज़्यादा बदसूरत बना देते हैं, हमें तो लगता है ना मेकअप करके ब्यूटीफुल बना देते हैं, हमारे ऑथर को लगता था मेकअप करके जितने भी ये जेमिनाई स्टूडियो के आर्टिस्ट हैं ये मेकअप करके उनको और अगली बना रहे हैं। वो कहते थे इनके पूरे के पूरे मेकअप डिपार्टमेंट में एक हायरार्की चलती थी, जो सबसे जो है मेन वाला मेकअप आर्टिस्ट होता था वो मेन वाले जो है लीड एक्टर एक्टर की करता था, जो उसको असिस्टेंट होता था वो जो साइड रोल और कॉमेडियन की करता था। और फिर बारी आती थी क्राउड की, जैसे अगर कभी कोई क्राउड व्राउड की शूटिंग होनी हो तो अगर उनका जो है मेकअप करना होता था तो उसकी ड्यूटी होती थी एक ऑफिस बॉय नाम के आदमी की, ठीक है, ऑफिस बॉय होते हैं ना, ठीक है। तो वो कहते हैं ऑफिस बॉय की ड्यूटी होती थी पूरे क्राउड की शूट करनी थी। ऑफिस बॉय क्या करता था क्राउड शूटिंग के अंदर एक बाल्टी लेता था, उसमें ये पैनकेक मिलाता था, घोलता था और सारे के सारे क्राउड के मुंह पे ऐसे पोत देता था कि एक भी पोर उनका ना बचे, वो भी गोरे चिट्टे हो जाए और वो शूटिंग के लिए रेडी हो जाए। अब वो बताते हैं कि ये जो ऑफिस बॉय था, वैसे ये कोई बॉय वॉय नहीं था, ये चालीस साल का था, ये बहुत समय पहले जेमिनाई स्टूडियो में आया था इस उम्मीद में कि ये एक बड़ा एक्टर बन जाएगा, प्रोड्यूसर डायरेक्टर कुछ बन जाएगा या कुछ और बन जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं होता है, वो बस एक ऑफिस बॉय रह जाता है। और वो जो है अंदर से बहुत चाहता था कि वो एक डायरेक्टर बन जाए, स्क्रीन राइटर बन जाए। तो वो जब भी फ्री होता था तो वो हमारे ऑफिस बॉय जो है वो हमारे ऑथर के कमरे में आता था। वो क्या काम करते थे हमारे ऑथर, हमारे ऑथर क्या करते थे, अखबारों में से क्लिप्स काटते थे वो, जब भी कोई न्यूज़ छपी होती थी उनकी इंडस्ट्री से रिलेटेड, उसकी क्लिप्स वो निकाल के जो है एक कॉपी पे पेस्ट करते थे। वो कहते थे वहाँ सभी लोगों को लगता था कि मेरा काम बहुत इनसिग्निफिकेंट है, जब भी कोई खाली होता था आके मुझे लेक्चर देता था, किसी को गुस्सा आता था सारा गुस्सा आके मेरे पे लगा देता था, अगर किसी को कोई काम करवाना होता तो मेरे पास आके मेरे से काम कराते थे, क्योंकि लोगों को लगता था मेरा काम क्या है, न्यूज़पेपर की कटिंग ही तो कर रहा हूँ। और ऑफिस बॉय भी ऐसा ही था, जब भी वो बोर होता था या परेशान होता था आके मुझे अपनी कहानियाँ, अपने स्क्रीन प्लेज वगैरह सुनाता रहता था और मैं पक जाता था उसकी बातें सुन सुन के। और वो प्रे करते थे कि काश जो है क्राउड की शूटिंग हो जाए, जिससे इसे बुला लिया जाए क्राउड की जो है फेस पे मेकअप पोतने के लिए, सो that मैं बच जाऊँ इसकी एपिक से। तो ये ऑफिस बॉय का सीन था। फिर वो बताते ऑफिस बॉय जो था ना, ये, ये एक इंसान से बहुत ज़्यादा चिढ़ता था। वो इंसान कौन है, चलो उनके बारे में पढ़ते हैं, नोट्स वगैरह सब आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और ये मैंने कम्युनिटी पे भी पोस्ट कर दिया है। वो कहते थे ये ऑफिस बॉय एक इंसान से बहुत ज़्यादा चिढ़ता था जिनका नाम था कोठामंगलम सुब्बू। कोठामंगलम सुब्बू जो थे उनके पूरे जेमिनी स्टूडियो में सेकंड नंबर पे आते थे। सबसे पहले बॉस वासन जी, सेकंड नंबर पे कोठामंगलम सुब्बू। वो कहते हैं कोठामंगलम सुब्बू बहुत ही, आप कह सकते हो, एक बहुत ही अच्छे एक्टर भी थे, साथ ही के साथ बहुत अच्छे पोएट भी थे और बहुत अच्छे इंसान थे, बट फिर भी ऑफिस बॉय उनसे चिढ़ता था। ये बहुत सक्सेसफुल थे कोठामंगलम सुब्बू, सेकंड नंबर पे तो सोचो सक्सेसफुल तो होंगे ही। तो कहते हैं ऐसा नहीं है कि कोठामंगलम सुब्बू ने अपनी लाइफ में स्ट्रगल नहीं करा है, मेहनत नहीं करी है, नहीं, इनके ज़माने में तो और भी ज़्यादा इन्हें दिक्कत रही होगी क्योंकि इतने बड़े बड़े तब स्टूडियोज़ नहीं थे और ये इतने ज़्यादा एजुकेटेड भी नहीं थे जितना ऑफिस बॉय है, बट फिर भी ऑफिस बॉय उनसे चिढ़ता है। बट ये जो कोठामंगलम सुब्बू है, इन्हें एक एडवांटेज रही होगी अपनी लाइफ में जो ये इतने आगे बढ़े हैं, वो एडवांटेज ये थी कि ये ब्राह्मण थे तो इन्हें काफ़ी इज्जत मिलती थी समाज में। तो जो भी है, कोठामंगलम सुब्बू बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल थे और वो टेलर मेड थे मूवीज़ के लिए, यानी कि कोई भी अगर जो है मूवीज़ से रिलेटेड काम हो, चाहे वो किसी एक सीन को डायरेक्ट करना हो या वो एक्टिंग करना हो, परफेक्टली कोठामंगलम सुब्बू कर देते। वो एक एग्जांपल देते हैं, वो कहते हैं अगर कभी ऐसा हो हमारे जेमिनी स्टूडियो में कि मेन डायरेक्टर जो है उसको कोई सीन समझ में नहीं आ रहा है तो वो सुब्बू को बुलाते, तुम बताओ कैसे होगा। वो एक सीन का भी एग्जाम्पल देते हैं। वो कहते हैं सोचो अगर हमें कोई ऐसा सीन शूट करना हो जिसमें हमें पानी में करानी है शेर की और चूहे की लड़ाई, टाइगर की और चूहे की लड़ाई, और टाइगर को चूहा मार देता है और टाइगर के बच्चों को फिर चूहा पालने लगता है, ऐसा भी अगर कोई सीन करना हो तो डायरेक्टर के पास शायद कोई पता ना हो कि भैया ये सीन कैसे क्रिएट होगा, सुब्बू आगे बता देगा कि भैया ऐसे करो इसको। और अगर डायरेक्टर को पसंद नहीं आएगा कि नहीं ऐसा पसंद नहीं आ रहा है, तो सुब्बू फोर्टीन और वेज बता देगा उस वाले जो है सीन को पूरा का पूरा डायरेक्ट करने के लिए। तो सुब्बू काफ़ी ही ज़्यादा आप समझो टेलर मेड थे फिल्म्स के लिए, कोई सीन एक्ट करना हो बढ़िया। वो एक एक्टर भी थे बट उन्होंने कभी मेन लीड में काम नहीं करा। सुब्बू ने फोटो देख सकते हो आप, मेन लीड में काम नहीं करा, सेकंड लीड में ही काम करते थे। बट वो कहते हैं जैसा भी इनका काम था ना, लीड एक्टर से भी भयंकर काम था, इतना बढ़िया काम करते थे ये। सुब्बू बहुत अच्छे पोएट भी थे, याद रखना। इनकी पोएट्री, इनके पास ऐसी स्किल्स थी कि बड़ी हैवी लैंग्वेज की पोएट्री ये लिख सकते थे, बट ये बहुत सरल लैंग्वेज की पोएट्री लिखते थे, सिंपल लैंग्वेज की, सो that normal लोग उनकी भाषा को समझ पाए। कोई पोएम पढ़ी है समझ में नहीं आती, पढ़ने ही नहीं पड़ती क्या लिखा है, है ना, और कोई पोएम पढ़ी होगी पढ़ते ही समझ में आ जाती है। तो सुब्बू उस टाइप के पोएट थे जो चाहते थे हर किसी को उनकी पोएट्री समझ में आ जाए। अब वो बताते हैं सुब्बू ना दिल के बहुत अच्छे इंसान थे।
वो बहुत ज़्यादा सब लोगों को चैरिटी में बिलीव करते थे, सबकी बहुत ज़्यादा मदद करते थे। उनके घर में बहुत सारे लोग आके रहते थे, वो सबको खाना खिलाते थे, तो दिल के बहुत अच्छे इंसान थे सुबू। अब सुबू से रिलेटेड एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि वो एक नॉवलिस्ट भी थे। उन्होंने एक नॉवल लिखी थी जिसका नाम क्या है, थिलाना मोहन नंबला, ठीक है। उसमें उन्होंने बहुत सारे कैरेक्टर्स बनाए थे, ये आप चेक कर सकते हो, इस पर वन मार्कर आ सकता है। ये एक मास्टरपीस है सुबू की लाइफ का। तो सुबू जब इतने अच्छे इंसान है, इतने अच्छे लोगों की मदद करते हैं, अपने घर में इतने लोगों को रुकाते हैं, उन्हें खाना खिलाते हैं, कभी उनसे पैसे नहीं मांगते, इतने अच्छे डायरेक्टर भी है, एक्टर भी है, पोएट भी है, फिर क्यों ऑफिस बॉय चिढ़ता है उनसे? तो भाई ऑथर कहते हैं शायद इसलिए चिढ़ता है कि वो इतने सक्सेसफुल हैं, या फिर इसलिए चिढ़ता है क्योंकि सुबू जो है बॉस के साथ बहुत ज़्यादा रहते हैं, बॉस की बटरिंग बहुत करते हैं, इसलिए शायद लोग और ऑफिस बॉय जो है सुबू से चिढ़ता है। अब जो है वो आगे चलते हैं हमारे चैप्टर के दूसरे कैरेक्टर, वो कहते हैं सुब्बू ना कहाँ पे आता है, स्टोरी डिपार्टमेंट में काम करते हैं। वैसे तो नंबर टू पे हैं, वैसे तो नंबर टू के बॉस है सुब्बू, बट अगर जेमिनाई में देखोगे तो वो स्टोरी डिपार्टमेंट में आते हैं और स्टोरी डिपार्टमेंट में उनके साथ एक लीगल एडवाइजर है, लॉयर है। बट पूरे के पूरे जेमिनाई स्टूडियो में उस लीगल एडवाइजर को बोला जाता है इलीगल एडवाइजर। क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसने कुछ करा ही ऐसा था। एक बारी की बात है, उनके जेमिनाई स्टूडियो में एक एक्ट्रेस थी, वो अभी अभी नई नई एक्ट्रेस बनी थी, वो गाँव से थी, वो इतनी सोफिस्टिकेटेड नहीं थी, अभी नई नई एक्ट्रेस बनी थी, वो खुद को ढाल रही थी उस सब चीज़ों के अंदर। तो एक दिन कुछ हुआ तो उसे गुस्सा आया और वो चीख चिल्लाट कर रही है, चिल्ला रही है सब लोगों के ऊपर जेमिनाई स्टूडियो में। तो वो जो लॉयर था उसने क्या करा, उसकी जो है उसको रिकॉर्ड कर लिया पूरा का पूरा, और जैसे ही वो चुप हुई तो वो रिकॉर्डिंग उनने ऑन कर दी लॉयर ने। अब जैसे ही वो एक्ट्रेस ने सुनी, भाई मैं ऐसा चीख चिल्लाहट कर रही थी, वो शर्मा गई और इतनी डिप्रेस हो गई कि उसने काम ही छोड़ दिया, वो अपने एक्टिंग की फील्ड ही छोड़ दी। तो वो कहते हैं भाई इसकी एक इस हरकत की वजह से एक इतनी अच्छी लड़की जो अच्छी एक्ट्रेस बन सकती थी वो भाग जाती है। अब ये जो लॉयर था ये स्टोरी डिपार्टमेंट में आता था। स्टोरी डिपार्टमेंट के बाकी सभी लोग कुर्ता खुद धोती पहनते थे, गांधी जी स्टाइल के कपड़े पहनते थे, कुर्ता और जो खादी की धोती होती है, बट ये सूट बूट में रहता था, बिल्कुल अलग अलग रहता था ये बाकी लोगों से। इसने भी एक बार लॉयर ने एक बार एक फिल्म जो है बनाई थी, उसमें बहुत खर्चा आया, वो फिल्म भी फ्लॉप हो जाती है। कुछ समय बाद ये जो स्टोरी डिपार्टमेंट था ये भी चल नहीं रहा होता है, तो जो इनके बॉस है एस एस वासन, ये स्टोरी डिपार्टमेंट को बंद कर देते हैं और इस वजह से ये लॉयर की भी जॉब छूट जाती है। तो वो कहते हैं ऐसा पहली बार हुआ कि पोएट्स और राइटर, स्टोरी डिपार्टमेंट में कौन होगा गाइस, पोएट राइटर ही तो होंगे। तो कहते हैं पहली बार ऐसा हुआ पोएट्स राइटर की वजह से किसी लॉयर की जॉब चली गई थी। अब आगे वो लॉयर का समझ में आ गया, बस इतना ही है लॉयर का बात, ठीक है। तो मैंने तुम्हें समराइज करके सारी बातें बता दी। अब वो बताते हैं भैया हमारा जो जेमिनाई स्टूडियो था यहाँ पे बहुत बड़े बड़े पोएट्स आते थे, हॉन्ट था ये, जैसे तुम्हारे स्कूल के पास में एक जगह होगी जो तुम्हारा हॉन्ट होगा, ठीक है। जैसे मेरे स्कूल के पास में एक ट्रायंगल था, वहाँ सारे बच्चे छुट्टी में जाते थे, वहाँ आइसक्रीम वाले भैया होते थे और बहुत सारी अलग अलग खाने की चीज़ें मिलती थी, सारे वहाँ जाके खाते थे ट्रायंगल पे। ऐसे ही जो ये जेमिनाई स्टूडियो था ना, ये वहाँ पे पोएट्स का हॉन्ट बना हुआ था। इनका जो मेस था वो डिलिशियस फूड देता था और साथ में कॉफ़ी बहुत अच्छी मिलती थी। तो बड़े बड़े पोएट्स, जैसे कि उनका नाम आप याद रखना, लिख दिया है S D S Yogi R, Sangu Subramaniam, Krishna Shastri, Halindranath Chattopadhyay, बहुत बड़े बड़े पोएट्स वहाँ के बैठते थे, मेस में चाय पीते थे और वहाँ पे बातचीत करते थे। वो कहते थे उस ज़माने में वहाँ आना और भी ज़्यादा जो है पोएट्स पसंद करते थे, क्योंकि उस समय जो है जो कांग्रेस पार्टी है उसका ऐसा रूल चल रहा था कि लोगों का एसोसिएशंस बनाना अलाउड नहीं था कि ऐसे लोग मिले, ग्रुपिंग करे, बातें करे, भीड़ इकट्ठी करे, तो वो वहाँ मेस में बैठ के बहुत अच्छे तरीके से वो मिल सकते थे, आउटिंग हो जाती थी। और वो कहते हैं कि जितने भी हमारे जेमिनी स्टूडियो का स्टाफ था ना, ज़्यादातर लोग पोएट्स थे वहाँ यहाँ पे, तो लोग काफ़ी ना क्रिएटिव टाइप के थे, अब ज़्यादा टेंशन वेंशन नहीं लेते थे, फ्री रहते थे। बट वो ऑफिस बॉय को छोड़कर बाकी सब लोग कैसे थे, पोएट्री साइड वाले थे ना, लिख लेखक थे, राइटर थे। तो लेखक राइटर खुश तब रहेंगे और जब पीसफुली रहेंगे तभी वो जो है चीज़ों को लिख सकते हैं। क्रिएटिव इंसान कब होगा, जब वो टेंशन वेंशन लेगा, फ्रीली रहेंगे। तो कहते हैं सब लोग बहुत ईजी गोइंग फ्रीली टाइप के थे उस ऑफिस बॉय को छोड़कर, क्योंकि आपने देखा ऑफिस बॉय तो बैठे बैठे बहुत चिढ़ता रहता था सुबह से। ये बहुत गलत चीज़ है कि आप अपनी लाइफ में किसी से चिढ़ रहे हो, किसी को देख के। Even I told you that कभी किसी से कंपेरिजन मत करो, किसी को मत देखो, अपनी मेहनत करो और खुद को आगे बढ़ाओ, ठीक है। तो अब वो बताते हैं कि भैया ये जितने भी जो थे हमारे यहाँ पे पोएट्स आते थे, जेमिनी स्टूडियो का जितना भी स्टाफ था वो गांधी जी को बहुत मानते थे। पॉलिटिक्स से ज़्यादा नाता नहीं था जेमिनी स्टूडियो के लोगों का, पर गांधी जी को मानते थे बहुत अच्छे से, उनके प्रिंसिपल्स को भी फॉलो करते थे। गांधी के जो है फॉलोअर्स थे जेमिनी स्टूडियो के सभी लोग, मोस्ट ऑफ द लोग। अब यहाँ पे वो हमें कुछ बताते हैं पॉलिटिक्स के बारे में। अब यहाँ पे मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ क्योंकि पॉलिटिकल साइंस तो मैं ही समझाने वाली हूँ ना तुम्हें। तो देखो गाइज, यहाँ पे मैं आपको कम्युनिज्म का मतलब बताती हूँ जिसके ऊपर हमारे आगे का चैप्टर चलेगा। कम्युनिज्म एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होती है जिसके ऊपर एक कंट्री चलती है। पता है आपको, एक कंट्री इस चीज़ के ऊपर निर्भर करती है। जैसे जो है अमेरिका है, वहाँ पे चलता है कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म मतलब कि प्राइवेट ओनरशिप अलाउड है, जिसके पास पैसा अपना घर खरीदे, पैसा है स्कूल बनाए, पैसा है बिल्डिंग बनाए, पैसा है इंडस्ट्री खड़ी करे, अपनी मर्जी अपने पैसों से जो मर्जी कर सकते हो। बट ये कम्युनिज्म एक दूसरे टाइप की आइडियोलॉजी होती है। इसमें क्या होता है, सब कुछ कम्युनिटी शेयर करती है। जैसे कि अगर कोई फार्म है तो फार्म पे सब लोग मिलके काम करेंगे, ऐसा नहीं होगा वो फार्म किसी एक फार्मर का होगा। हमारे यहाँ क्या है, फार्मर अपना फार्मर जो है फार्म खुद खरीद सकते हैं, प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड है। कम्युनिज्म में प्राइवेट प्रॉपर्टी अलाउड नहीं होती है, जो भी चीज़ होगी लोग मिलकर खरीदेंगे। जैसे फार्मर 10-20 फार्मर एक खेत पे काम कर रहे हैं, जो कुछ भी उसमें से फसल निकलेगी सब आपस में बांट लेंगे। बांटेंगे कैसे वो गवर्नमेंट बताती है। ये सिस्टम जो है बहुत बड़े बड़े देश जो है उनमें चला करता था पहले ज़माने में, हमारे यहाँ यूएसएसआर में चलता था मेनली। तो भैया ये वाले सिस्टम जो है इसके लिए काफ़ी सारी थॉट बनी हुई थी। कम्युनिज्म, जो लोग कम्युनिज्म में बिलीव करते थे, इसके लिए काफ़ी बातें चलती थी यहाँ जेमिनी स्टूडियो में और पूरे साउथ में। ऐसा सोचा जाता था कि जो इंसान कम्युनिज्म को फॉलो करता है, जो कम्युनिज्म में बिलीव रखता है, वो एक गॉडलेस मैन है। गॉडलेस मतलब किसी धर्म में विश्वास नहीं रखता, रिलीजन में विश्वास नहीं रखता, और उसको ना ही अपने बच्चों से प्यार है, ना ही अपने माता पिता से प्यार है। अगर उसे कहा जाए उनको मार दो तो वो उन्हें मार भी देगा। ऐसी धारणाएं बनी हुई थी कम्युनिस्ट के खिलाफ कि कम्युनिस्ट लोग ऐसे होते हैं जो लोग बच्चों से और फैमिली से बिल्कुल प्यार नहीं करते हैं।
बच्चों से और किसी।
ये सोच बनी हुई थी उनके यहाँ पे, ठीक है। सोच है, सोच तो कैसी भी हो सकती है। तो अब आगे बढ़ते हैं, बस कम्युनिज्म के बारे में आपको इतना ही जानना था। अब क्या कहते हैं, वो कहते हैं एक बार क्या होता है, moral rearmament army, Frank Buchman की मॉरल रीआर्मेंट आर्मी, ये एक टाइप के आपको एक एसोसिएशन थी।
ये 1952 में इंडिया आना चाहती है तो इनको ये जो एस एस वासन जी है जेमिनाई स्टूडियो में बुला लेते हैं, ठीक है। जेमिनाई स्टूडियो में कहते हैं आप यहाँ पे आके रहो, ये लोग प्ले करते हैं, ठीक है, प्ले शोज वगैरह करता है ये M R A, moral rearmament army. इनको कई लोग इंटरनेशनल सर्कस भी कहते हैं, बट हमारे ऑथर में बताते हैं, अशोका में कहते हैं इन्हें कोई सर्कस वर्कस करना नहीं आता, ना ही उन्हें कोई करतब करने आते हैं, और जानवरों से इनको जो है कोई करतब करवाने नहीं आते, ना ही इनके पास जो है कुछ ट्रेनिंग व्रेनिंग है। ये जानवरों से सिर्फ ना डिनर करते हुए मिलते हैं, ये नॉन वेजिटेरियन लोग हैं। तो यानी कि ये जो एम आर ए है, मॉरल रिआर्मेंट आर्मी, इसको जो है ये आ जाते हैं जेमिनाई स्टूडियो में और काफ़ी दिनों तक यहाँ पे रुकते हैं। क्या करते हैं यहाँ पे आके, खाली थोड़ी बैठते हैं, प्लेस करते हैं यहाँ पे आके। यहाँ पे बहुत सारे अंग्रेज लोग आते हैं मॉरल आर्मी, आर्मी से, और ये दो टाइप के प्लेस करते हैं। जेमिनाई स्टूडियो के लोग भी उन प्लेस को देखते हैं और ऑन रिपीट देखते हैं वो लोग तो, क्योंकि प्रोडक्शन हाउस उनका यूज़ हो रहा होता है ना, और पूरे पूरे साउथ में अलग अलग जगहों पे ये प्लेस करवाते हैं अपने। दो प्लेस इनके बहुत फेमस होते हैं, एक है फॉरगॉटन फैक्टर, दूसरा है जोथम वैली। याद रख लो, एग्जाम में आएगा क्वेश्चन में। इनके कहते हैं इनके प्लेस के मॉरल वगैरह तो सिंपल सा ही होता था, ऐसे तो हम, हम भी अपने प्लेस से मॉरल देते थे, बट इनके जो इक्विपमेंट्स यूज़ होते थे वो फर्स्ट क्लास होते थे, ए वन बिल्कुल समझ सकते हो आप। बहुत ही जैसे ये डेवलप्ड नेशन से आए थे तो बढ़िया इनके टाइप के इक्विपमेंट्स होते थे। एक इनका सीन जो है बाद में इंडिया में कॉपी करे जाने लगा, अच्छा लगा, अच्छी चीज़ों को तो कॉपी करना अच्छी बात है। क्या कि ये लोग ना गुड मॉर्निंग अगर दिखानी होती थी और अगर सनसेट दिखाना होता था प्ले में, तो क्या करते थे, एक चद्दर लगा देते थे वाइट कलर की, वाइट बैकग्राउंड, और साइड में फ्लूट बजाते थे, तो वो गुड मॉर्निंग और सनसेट का सीन दिखाता था। तो ये चीज़ बाद में वो कहते हैं जेमिनाई स्टूडियो ने भी और बाकी जो प्ले वगैरह थे वहाँ पे फॉलो करनी स्टार्ट कर दी। तो यही चीज़ आपको याद रखनी है कि ये जो जोथम वैली और फॉरगॉटन फैक्टर करनी, ये मॉरल रिआर्मेंट आर्मी आती है। अब हमारे ऑथर को ये चली जाती है मॉरल रिआर्मेंट आर्मी कुछ समय बाद, कहते हैं हमें तो बड़ा मज़ा आया इन लोगों के साथ, हम बैठ चीट के बातें करते थे, नए लोगों को जाना हमने। अब जब ये लोग चले जाते हैं उसके बाद हमारे ऑथर को पता चलता है कि ये मॉरल रीआर्मेंट आर्मी वाले जो थे, एम आर ए वाले, ये कम्युनिज्म के खिलाफ थे। वही कम्युनिज्म जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जिसमें प्राइवेट ओनरशिप नहीं होती है और जो है सारे इस तरीके से ये यूएसएसआर में चलता था ये सिस्टम। यूएसएसआर अगर आपको नहीं पता है, रशिया और बाकी और कंट्रीज़ को मिला के एक बहुत बड़ा देश हुआ करता था यूएसएसआर। फिर वो टूट गया, रशिया अलग हो गया और बाकी सब अलग हो गए। एक सुपर पावर होती थी, एक यूएसए था सुपर पावर, एक ये था यूएसएसआर। तो अभी मैं ज़्यादा नहीं बता रही हूँ, I don't want मेरा पॉलिटिकल का कीड़ा बाहर है, तो इतना ही आप समझ जाओ। तो यूएसएसआर में चलता था ये कौन सा कम्युनिज्म। तो ये जो एमआरए था उनको बाद में पता चलता है कि ये जो एमआरए है ये कम्युनिज्म के खिलाफ मैसेजेस देते थे अपने प्ले में, और ये कम्युनिज्म के खिलाफ एक मूवमेंट था। तो उनको नहीं पता था कि पहले जब ये लोग आए थे तो ये इस मोटिव से आए थे कि ये साउथ में और इंडिया में भी कम्युनिज्म के खिलाफ मैसेज देंगे। वो कहते हैं हमें, मुझे तो बाद में पता चला कि अच्छा इनका अंडरनीथ मोटिव ये था, ये अपने प्ले के से ये दिखा रहे थे कि हाँ कम्युनिज्म के काउंटर मूवमेंट में इनका ये पूरा सिस्टम चल रहा था। वो कहते हैं चलो जो भी था, कम्युनिज्म के खिलाफ प्ले करने आए थे या जो भी करने आए थे।
ठीक है, मिहार को तो बहुत अच्छा लगा इन लोगों के साथ टाइम स्पेंड करके, हमें बहुत अच्छा लगा जब हमने अलग अलग शक्लों के लोगों के मुँह पे जो है पैनकेक पुतते हुए देखा, क्योंकि अंग्रेज़ थे ना ये, तो कहते हैं हमारे को तो काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड हुआ एम आर ए वालों के साथ। ठीक है, तो चलो अब आगे चलते हैं। वो कहते हैं कुछ समय बाद हमारे यहाँ फिर से फ़ोन आता है और हमें पता चलता है हमारे यहाँ एक और गेस्ट आएंगे। कौन गेस्ट आने वाले होते हैं? वो कहते हैं कोई इंग्लैंड से पोएट आएंगे। तो ये लोग सोचते हैं कौन सा पोएट आ रहा है, पी बी शैली आ रहे हैं, कीट्स आ रहे हैं, बड़े बड़े पोएटों के नाम सोचते हैं, किसी को समझ में नहीं आता कौन सा पोएट आ रहा है। फिर इनको पता चलता है वो किसी अखबार में एडिटर है, तो इन्हें लगता है अच्छा एडिटर है, हाँ हमारे जो इनके जो बॉस है ना एस एस वासन, वो भी एक अखबार के एडिटर थे वहीं साउथ में, आनंद विकटन। तो उन्हें लगता है अच्छा उनके फ्रेंड होंगे, ये भी एडिटर वो भी एडिटर। फिर ये लोग पता लगाते हैं कौन से अखबार के एडिटर हैं, तो इन्हें पता चलता है कोई बहुत बड़े अखबार के एडिटर नहीं है, पता नहीं कौन आ रहे हैं। ये लोग वेट करते हैं आने का, एक दिन आता है वो पोएट आ जाते हैं। वो पोएट आते हैं सूट बूट पहन के अपनी स्पीच देने के लिए आते हैं। वो स्पीच देते हैं पोएट, जो सामने बैठी हुई जनता होती है उन्हें कुछ समझ में नहीं आता पोएट ने क्या बोला। पोएट भी सोचते हैं क्या करूं मैं, क्या बताऊं इन्हें, बट वो इंग्लिश में प्रॉपर इंग्लैंड वाली इंग्लिश में अपनी स्पीच देके वो पोएट चले जाते हैं। अब हमारे ऑथर काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं कि भाई ये पोएट क्यों आया था हमारे यहाँ पे, इन्होंने क्यों स्पीच दी इन जनता को जिन्हें उनकी लैंग्वेज भी समझ में नहीं आ रही है। ऑथर काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं। उस पोएट का नाम क्या था? स्टीफन स्पेंडर। आपको पता है आपकी बुक में एक पोएम भी है इनकी, एन एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम, जो इस साल 2023 बैच में आप लोगों के यहाँ से डिलीटेड है, 2022-23 बैच से, स्टीफन स्पेंडर की। तो यही पोएट आए थे यहाँ पे स्पीच देने के लिए, बट हमारे ऑथर को ये समझ में नहीं आता है कि ये क्यों आए हैं यहाँ पे स्पीच देने, क्या बोल के गए हैं ये, इन्होंने ये वाली ऑडियंस क्यों चूज़ करी जेमिनी स्टूडियो और हमारे इलाके की। फिर वो कहते हैं कुछ दिन बीत गए, मैं बैठा हुआ था, मैं अखबार पढ़ रहा था, मैंने देखा कि अखबार में एक कॉन्टेस्ट था और जैसे कि मैं राइटर था तो हम राइटर लोग जो है काफ़ी ज़्यादा ना पेशेंट टाइप के लोग होते हैं। हम लोग जब कभी भी कोई ऐसी कॉन्टेस्ट वगैरह देखते हैं तो हम पूरी की पूरी स्क्रिप्ट लिखते हैं, और अगर कल को हमें रिजेक्शन मिल जाए, जैसे हमने कोई चीज़ रेडी करी है, कोई आर्टिकल वगैरह हमने रेडी करा है, कोई मास्टरपीस हमने रेडी करा है, हमने पूरी स्क्रिप्ट लिखी है उसकी और हम भेज दें किसी पब्लिशर को, अगर वो मना कर दे तो हमारा दिल विल नहीं टूटता है, बस हम अगली स्क्रिप्ट दोबारा लिखनी शुरू कर देते हैं। तो वो यहाँ पे ये बता रहे हैं राइटर लोग बहुत पेशेंट होते हैं, उन्हें रिजेक्शन मिलता है बट वो उसको एक्सेप्ट करते हैं। वो कहते हैं तो मैंने एक बार अखबार पढ़ा, उसमें कॉन्टेस्ट आ रहा था शॉर्ट स्टोरीज़ के लिए, कोई अखबार में कॉन्टेस्ट था, वो किसी द एनकाउंटर मैगजीन ने कराया था।
स्टोरी के लिए।
तो उन्होंने सोचा मैं भी भेज देता हूँ भैया एनकाउंटर मैगजीन के लिए, बट वो कह रहे हैं मैंने कहा भाई पहले पैसे खर्च करूँ, लिखूंगा, पोस्ट वोस्ट करूँगा, उसे पहले चेक करा तो ये एनकाउंटर मैगजीन है कौन सी। वो कहते हैं मैं गया पब्लिक लाइब्रेरी में ब्रिटिशर वाली, वहाँ जाके मैंने देखा बहुत सारी मैगजीन पड़ी हुई थी एनकाउंटर की, मैंने चेक करा और जैसे उन्होंने वो मैगजीन उठाई तो वो पोएट का नाम जो उसके मैगजीन के जो, जो लिख रहे थे उनका नाम देख के वो काफ़ी हैरान हो जाते हैं, एडिटर का नाम देख के। वो कौन थे? स्टीफन स्पेंडर, वो ही पोएट जो कुछ दिनों पहले जेमिनी आए थे। वो कह रहे हो वो उनका नाम देख के तो मेरा दिल बड़ा खुश हो गया, जैसे मुझे बिछड़ा हुआ भाई मिल गया, मेरे दिमाग में घंटियाँ वंटियाँ बजने लग गई, जैसे वो फिल्मी सीनों में दिखाया जाता है ना कि ऐसा घंटी बजने लगती है। वो कहते हैं मुझे ऐसा लगा मेरे को मेरा बिछड़ा हुआ भाई मिल गया स्टीफन स्पेंडर का नाम से, बिकॉज ही वॉज फीलिंग अरे मैं तो इसे जानता हूँ। ऐसा होता है ना, आपको कोई जान पहचान का इंसान मिल जाए तो आपको भी बड़ा अच्छा लगता है, तो उन्हें बड़ा अच्छा लगता है। कहते हैं मैंने पोस्ट कर दिया अपना शॉर्ट स्टोरी के लिए, बस। अब फिर वो ये नहीं बताते हैं वो जीतते हैं या नहीं जीतते हैं। अब वो बताते हैं अब मैं काफ़ी साल बीत जाते हैं, मैं जेमिनी स्टूडियो में काम करना भी बंद कर देता हूँ, उसके बाद एक दिन ऐसे ही मैं सड़क पे से चल के जा रहा होता हूँ और अब मेरे पास ज़्यादा ना पैसे नहीं थे, तो कोई भी चीज़ सेल वेल पे लग रही होती थी तो मैं ख़रीद लेता था। तो वैसे सड़क के किनारे चल के जा रहे थे, उन्हें दिखता है कि एक बुक सेल पे मिल रही होती है। कौन सी बुक थी वो, यहाँ फोटो देख सकते हो आप इसकी। ये बुक मिल रही थी द गॉड दैट फेल्ड, और ये जो है किसी ओकेजन की वजह से ये डिस्काउंट पे मिल रही थी स्टूडेंट्स को।
स्पेशल ओकेजन
कौन सा ओकेजन था वो, पचासवीं एनिवर्सरी थी रशियन रेवोल्यूशन की, तो भैया उसकी वजह से ये बुक डिस्काउंट पे मिल रही थी। वो कहते हैं मैंने भी खरीद ली ये बुक। अब इस बुक में क्या था गाइस, मैं आपको बताती हूँ। इस बुक में छः पोएट्स ने, छः ऑथर ने आप कह सकते हो, कौन कौन थे नाम देख सकते हो आप, आर्थर, ये पूरा नाम पढ़ लो आप, इनका आपकी बुक में गिवन है। उनमें से एक ऑथर का नाम आप पढ़ोगे तो यहाँ आपको दिख जाएगा स्टीफन स्पेंडर। ये वही स्टीफन स्पेंडर है जो जेमिनाई आए थे और हमारे ऑथर को कभी समझ में नहीं आया उनके विजिट का रीज़न क्यों आए भैया ये यहाँ पे, उन्हें कभी समझ नहीं आया था। उन्हें एनकाउंटर मैगजीन में भी उनके बारे में जानने को मिला, बट उन्हें कभी ये नहीं समझ में आया था कि ये जेमिनाई क्यों आए थे। आज पता लग जाता है उन्हें जब वो इस बुक पे उनका नाम देखते हैं। देखो इस बुक में क्या लिखा गया था, इस बुक में उन ऑथर्स ने अपनी कहानी बताई थी जो कम्युनिज्म को फॉलो किए, बट फिर उन्हें वो पसंद नहीं आया तो वो उससे वापस मुड़ के आए। तो बुक का नाम क्या है, द गॉड दैट फेल्ड, यानी कि तुमने जिस चीज़ पे भरोसा रखा और फिर वो चीज़ फेल हो गई, इस टाइप से। तो वो कहते हैं उस दिन मुझे समझ में आया कि स्टीफन स्पेंडर क्यों आए थे। जैसे मॉरल रिआर्मेंट आर्मी भी एक तरीके से इनडायरेक्ट मैसेज दे रही थी कम्युनिज्म के काउंटर में अपने प्लेज में, वैसे ही ये स्टीफन स्पेंडर भी शायद कम्युनिज्म से रिलेटेड ही कुछ स्पीच देने आए थे वहाँ मद्रास में उनके जेमिनाई स्टूडियो में। आज उन्हें ये पता चलता है। कहते हैं मेरे दिमाग में ना सिर्फ बत्ती सी जली जैसे ही मैंने ये the God that failed a confession वाली बुक पे स्टीफन स्पेंडर का नाम पढ़ा, क्योंकि अब वो समझ चुके थे कि स्टीफन स्पेंडर भी कम्युनिज्म से रिलेटेड बात करने के लिए ही उनके स्टूडियो में आए थे। क्योंकि ये जो बुक है द गॉड दैट फेल्ड, इसमें ये सारे के सारे छः के छः का नाम पढ़ लो आप गाइस, आर्थर और ये रिचर्ड राइट, ये लुइस फिशर, सबके नाम है। एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना इनके नाम। तो ये छः के छः ने अपनी पूरी जर्नी बताई थी कि कैसे ये लोगों ने कम्युनिज्म को फॉलो करा और कैसे ये उससे वापस मुड़ के आए, द गॉड दैट फेल्ड. तो उस दिन उन्हें जो एक मिस्ट्री उनके दिमाग में चली ना उनकी लाइफ में, जो देखो वो स्टीफन स्पेंडर कब आए होंगे, कब उन्होंने उस जॉब को अपना छोड़ा होगा, कब बहुत समय बाद जब वो कह रहे हैं मैं बिल्कुल खाली था घूम रहा था, तो उस दिन जाके उनकी मिस्ट्री सॉल्व होती है कि स्टीफन स्पेंडर कम्युनिज्म से रिलेटेड बात करने आए थे। जैसे मॉरल रिआर्मी का भी छुपा हुआ रीज़न यही था। यहाँ पे बस आपका ये चैप्टर एंड हो जाता है। तो चलो चैप्टर कंप्लीट, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अब इसके ये जो प्रॉपर नोट्स अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हो, और कम्युनिटी पे जाओ, मैंने पोस्ट कर दिए हैं, कम्युनिटी का लिंक भी डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। So go and study, bye bye, मिलते हैं next video.
Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो ऑल द क्लास 12 स्टूडेंट्स, आज पढ़ते हैं क्लास 12 इंग्लिश फ्लेमिंगो बुक का चैप्टर द इंटरव्यू। ये चैप्टर बहुत ही आसान सा चैप्टर है एंड, uh, बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा गया है, बिल्कुल आराम से समझ में आ जाएगा आपको ये चैप्टर। इस चैप्टर में से एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, क्योंकि ये एक इंटरव्यू के बारे में बस बताया गया और एक इंटरव्यू हमें पढ़ने को दिया गया है। तो जो क्वेश्चन आएंगे उसकी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, आप देख सकते हो। इसके बेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नोट्स मिल जाएंगे आपको कम्युनिटी पे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। चैप्टर के राइटर है क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर और ये इनकी जो बुक है
जिसका नाम है पेंगुइन बुक ऑफ इंटरव्यूज, उसमें से लिया गया है एक एक्सर्प्ट। अभी तक तो I think so आपको पता चल ही चुका होगा एक्सर्प्ट क्या होता है। जब भी किसी राइटर की किसी फॉलोइंग बुक में से कुछ एक्सट्रैक्ट्स को लेकर आपका चैप्टर बना दिया जाता है, उसे हम एक्सर्प्ट कह देते हैं। तो ये क्रिस्टोफर सिल्वेस्टर की पेंगुइन बुक ऑफ इंटरव्यूज जो बुक है उसमें से ये जो है वो लिया गया है आपका चैप्टर, और चैप्टर का नाम क्या है, द इंटरव्यू। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं हम अपने चैप्टर को, द इंटरव्यू। अब इंटरव्यू गाइस आपने अपनी लाइफ में कभी ना कभी अपने किसी फेवरेट सेलिब्रिटी का या हो सकता है किसी पॉलिटिशियन का इंटरव्यू ज़रूर पढ़ा होगा या देखा होगा। आजकल यूट्यूब पे बहुत इंटरव्यूज आते हैं। तो इंटरव्यू जो है आज के ज़माने से नहीं, ऐसा मत सोचो कि आज ही इंटरव्यू होना स्टार्ट हुआ है, नहीं, लगभग 130 से भी ज़्यादा साल होने वाले हैं हमारी सोसाइटी में इंटरव्यू के होते हुए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इंटरव्यू पढ़े हैं। मतलब ऐसा कहा जाता है कि जितने लोगों को पढ़ना लिखना आता है ना, उन्होंने ज़रूर अपनी लाइफ में एक ना एक इंटरव्यू तो पढ़ा होगा या देखा होगा। और रही बात अगर हम सेलिब्रिटीज़ की बात करें तो जितने भी सेलिब्रिटीज़ हैं या जो लोग फेमस हो जाते हैं या कुछ लोग जो ने कुछ अच्छा काम करा है वो भी फेमस हुए हैं, तो हमेशा जो फेमस पीपल है उनका भी इंटरव्यू हुआ है, ठीक है। तो इस चीज़ के दो होते हैं, इंटरव्यू खाली एक तरफ से नहीं होता है। इंटरव्यू जो है एक आप हो जो पढ़ रहे हैं और एक उसकी एस्पेक्ट होती है इंटरव्यू में जिसने इंटरव्यू दिया है। तो इंटरव्यू से रिलेटेड बहुत सारे ओपिनियंस है सोसाइटी में कि इंटरव्यू अच्छा है, बुरा है, कैसा है, कैसा नहीं है। तो कुछ लोग जो इंटरव्यू को बहुत सपोर्ट करते हैं वो कहते हैं भाई ये तो एक कला है, ये एक कला की तरह है, जैसे एक आर्ट फॉर्म होती है, बहुत ही बढ़िया चीज़ है इंटरव्यू, इंटरव्यू से बहुत नॉलेज मिलती है, ये एक कला है। बट जो लोग इंटरव्यू को सपोर्ट नहीं करते हैं वो कहते हैं कि जो इंटरव्यू है वो एक आदमी की लाइफ के अंदर ज़बरदस्ती की दखल अंदाजी होती है, इंट्रूड करना, किसी इंट्रूजन, अगर कोई ज़बरदस्ती आपकी लाइफ में दखल अंदाजी करे तो आप उसे ऐसे कह सकते हो स्टॉप इंट्रूडिंग, ठीक है। तो कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि सामने वाले की पर्सनल लाइफ में, क्योंकि कई बार इंटरव्यूज़ में जो है पर्सनल क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो कुछ लोगों का मानना है इंटरव्यू अच्छा है। जो लोग कहते हैं इंटरव्यू अच्छा नहीं है, देखो वो ये कहते हैं ये अनवांटेड इंट्रूजन है किसी की लाइफ में, दखल अंदाजी है। और कई बार ये इंटरव्यू जिस इंसान का इंटरव्यू लिया जा रहा होता है, जैसे सेलिब्रिटी हो गया, फेमस पर्सन हो गया, पॉलिटिशियन हो गया, स्पोर्ट्स पर्सन हो गया, कोई भी हो गया, ऐसा हो जाता है कि कई बार इंटरव्यू उनकी पर्सनैलिटी को डिमिनिश कर देता है। अब डिमिनिश कैसे कर देता है, सपोज करो कोई आपने इंटरव्यू देखा किसी एक जने का, ठीक है, अब इंटरव्यूअर ने कुछ उनसे क्वेश्चन पूछे, उन्होंने उस समय पे कोई जवाब दिया, आपके मन में उनकी सोच वैसी बन गई, हो सकता है उन्होंने एकदम से वो जवाब दे दिया और अंडरनीथ वो वैसे इंसान ना हो, ठीक है। क्योंकि कई बार जब भी हम इंटरव्यू देखते हैं ना एक इंसान का, भाई उसने जो क्वेश्चन पूछे उन्होंने तो उस बात का आंसर, ज़रूरी थोड़ी है वो सच्ची में वैसा इंसान होगा। तो कई बार इंटरव्यूज से ना हमारी एक पर्सन को लेकर ना अपने माइंड में एक इमेज बन जाती है, और इमेज बनना किसी के लिए भी सही बात नहीं होती है। जब हम किसी से सच में मिलेंगे तब हम जान पाएंगे वो कैसा है। तो कुछ लोग इसको पसंद नहीं करते इंटरव्यू को, कुछ लोग बहुत पसंद करते, कहते हैं ये कला है। अब हमारी इस बुक में हमें उन लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू सबसे ज़्यादा बता रखा है जिनको इंटरव्यूज पसंद नहीं है।
अलग अलग बहुत फेमस फेमस राइटर्स का बताया गया है। कुछ ने तो इतना एक्सट्रीम बोला इंटरव्यूज़ के बारे में और कुछ ने इंटरव्यूज़ को गलत बोल के खुद ही इंटरव्यू लिए भी हैं और दिए भी हैं, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं हम। सबसे पहले हमें वी एस नायपॉल का एग्जाम्पल दिया है। उन्होंने क्या बोला, उनको लगता है some people are wounded by interviews and lose a part of themselves. इस पे से इस चैप्टर में से ना एक्सट्रैक्ट भी इस क्वेश्चन आ सकते हैं, तो मैंने करवा दिया आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो गिवन, आप देख लेना। तो ये जो लाइंस है ना, इन पे क्वेश्चन बन के आ सकते हैं। तो वी एस नायपॉल जी ने क्या बोला, उनको वो कहते हैं कि कुछ लोग ना इंटरव्यू से हर्ट हो जाते हैं और अपना एक पार्ट खो देते हैं। यानी कि आप सोचो किसी सेलिब्रिटी का, किसी फेमस इंसान का कोई इंटरव्यू हुआ और कुछ ऐसी बात हो गई उस इंटरव्यू के दौरान जो उनके मुंह से निकल गई और उनकी धारणा बन गई, उनके लिए कुछ ऐसी इमेज बन गई, तो सोचो उनकी लाइफ पे उस चीज़ का कितना इफेक्ट पड़ेगा। वो ज़िंदगी भर उस चीज़ को, उस दिन को याद करेंगे कि क्यों मैंने वो इंटरव्यू दिया। वो पूरी ज़िंदगी उस चीज़ के लिए परेशान रहेंगे और दुखी रहेंगे कि क्यों भैया वो गलती से मैंने एक बात कह दी और मेरी तो भैया इतनी प्रॉब्लम हो गई है। तो ये चीज़ उन्होंने किस लैंग्वेज में बताई, that some people are wounded by interview. कई बार ऐसा हो जाता है इंटरव्यू के दौरान ऐसा कुछ हो जाए, वो कुछ जवाब दे दे, कुछ हो जाए, लोगों की ऐसी इमेज बनने, नेगेटिव लोग उनके बारे में सोचने लगे, चाहे वो सच्ची में ऐसे इंसान ना हो, तो कई बार लोगों की इमेज हर्ट हो जाती है इंटरव्यू से। ये वी एस नायपॉल का कहना था। दूसरा हमें बता रखा है लुइस कैरल के बारे में, जो एलिस इन द वंडरलैंड के राइटर हैं। वो तो इंटरव्यू से बहुत ज़्यादा डरते थे, ठीक है। वो कहते थे इंटरव्यू को a just horror of in the interviewer, मतलब कि उनके आसपास में कोई रिपोर्टर इंटरव्यूअर पहुंचता था तो उन्हें डर लग जाता था। वो बिल्कुल भी इंटरव्यू देने में इंटरेस्टेड नहीं थे। इनफैक्ट उन्हें तो वो लोग भी पसंद नहीं थे जो उनसे उनका ऑटोग्राफ मांगने आते थे, वो सबको इग्नोर करते थे। अब आप कहोगे कि this is not good also कि कोई ऑटोग्राफ मांगने आ रहा है या कुछ हो रहा है तो यू आर इग्नोरिंग, ठीक है। बट वो अपने रीडर्स से अपना प्यार बना के कैसे रखते थे, उन, उनके साथ अपना ट्रस्ट कैसे बिल्ड करते थे कि वो जब हर थोड़े समय बाद एक नया मास्टरपीस लिखते थे और वो फेमस हो जाता था और लोग उनसे कनेक्टेड रहते थे। तो वो पापराजी को और वो ऑटोग्राफ्स को और वो अपने एक्वेंटेंसेस से भी, अपने जान पहचान के लोगों से भी कम मिलते थे, सो that कोई उनका इंटरव्यू करने ना आ जाए, वो स्केर्ड। बट वो अपने काम के थ्रू लोगों से बहुत कनेक्टेड रहते, किसी से इंटरव्यू नहीं करते थे, अपना काम में मन लगाते थे, लोग उनका जो है वर्क पढ़ते थे और वो बेस्ट होता था, लोग वो अच्छी चीज़ें पसंद होती है, समझ गए। तीसरा हमें बता रखा है रुडयार्ड किपलिंग के बारे में, जो जंगल बुक के राइटर हैं। अब देखो इनकी वाइफ ने अपनी डायरी में लिख रखा था इंटरव्यू से रिलेटेड कुछ। इनकी वाइफ है कैरोलाइन, उन्होंने 14 अक्टूबर 1892 को एक डायरी में अपना मेंशन कर रखी थी डेट। उन्होंने कहा हमारा दो रिपोर्टर्स ने दिन बहुत ख़राब कर दिया तो जो बॉस्टन से आए थे, और मैंने अपने हस्बैंड को कहते हुए सुना, वो रिपोर्टर्स को क्या बोल रहे थे दैट इंटरव्यू लेना एक इमोरल क्राइम की तरह है। जैसे आप किसी को आके पूछो सर आपका इंटरव्यू चाहिए, ये एक उतना ही बड़ा क्राइम है जैसे आप किसी को पीट पीट के आ जाओ ना, घूसे लाते मार के आ जाओ और वो बेचारा पड़ा हुआ है कोने में, उतना ही बड़ा असॉल्ट। असॉल्ट मतलब किसी को आपने क्रिमिनल एक्टिविटी कर दी, मार वार दिया किसी को। तो रुडयार्ड किपलिंग का ये मानना था कि इंटरव्यू उतना ही बड़ा असॉल्ट है जैसे किसी को आपने मार पीट दिया है, तो वैसे ही पनिशमेंट इंटरव्यू के लिए भी मिलनी चाहिए, ये तक उन्होंने बोला था। बट एक्चुअली में हुआ क्या, कुछ समय बाद देखा गया दैट, uh, उन्होंने खुद ही मार्क ट्वेन का इंटरव्यू लिया था। तो ये चीज़ तो हिपोक्रेसी हो गई ना कि उन्होंने बोला इंटरव्यू लेना एक कम क्राइम की तरह एंड ऑल that, और वो ये भी कहते थे कि कोई भी रिस्पेक्टेड आदमी किसी का इंटरव्यू नहीं लेगा, रिडयर्ड किपलिंग। बट देखो बुक में लिखा गया है, ये सब मैं बुक में से ही पढ़ के बता रही हूँ। But after some time almost बहुत सालों बाद इन्होंने मार्क ट्वेन का इंटरव्यू खुद लिया था, जबकि ये क्या कहते तो क्राइम है, that means खुद ही क्राइम कर दिया इन्होंने। समझ गए, सिंपल, कुछ मुश्किल नहीं है। देखो इस चैप्टर में मैं पढ़ के ही तो बता रही हूँ। नेक्स्ट आता है एच जी वेल्स का, बहुत फेमस नॉवलिस्ट है, मेरे पास तो इनकी नॉवेल्स का सारा कलेक्शन है, ठीक है। तो ये कौन कौन सी इनकी फेमस नॉवल है, वो War of the Worlds, Time Machine, Invisible Man. तो भाई इन्होंने क्या कहा था इंटरव्यूज़ के लिए, इन्हें भी अच्छा नहीं लगता था इंटरव्यूज़। 18 आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने इंटरव्यूज़ को बोला था ऑर्डील्स। ऑर्डील्स मतलब क्या होता है, बहुत बुरा सा एक्सपीरियंस। तो इनको लगता था इंटरव्यू एक ऑर्डील है, यानी कि जिस समय एक इंसान का इंटरव्यू चल रहा होता है तो उसे अच्छा नहीं लगता है, वो एक बहुत बैड एक्सपीरियंस वो उसके लिए हो सकता है। ये इंटरव्यू के हक में नहीं थे। बट गाइस इन्होंने भी बहुत सारे जो है लोगों का इंटरव्यू लिया था, कहने के बाद भी कि इंटरव्यू अच्छी चीज़ नहीं है। और किसका लिया था, एक एग्जाम्पल बता रखा है, जोसेफ स्टालिन का इंटरव्यू इन्होंने खुद लिया था, ठीक है। अब अगला पढ़ते हैं, अगला हमारे को बता रखा है सॉल बेलो के बारे में। सॉल बेलो भी एक राइटर हैं, इन्होंने क्या कहा इंटरव्यूज को, thumb print on the wind pipe. Thumb print on the wind pipe मतलब विंड पाइप जिससे हम सांस की नली जो होती है हमारी, वो कहते हैं कि अगर इंटरव्यू ले, इस चीज़ का मतलब क्या हुआ, थंब प्रिंट कोई क्या दबा रहा है सांस की नली को, नहीं, एक्चुअली में वो ऐसा कहना चाह रहे हैं कि इंटरव्यू लेते समय जब कोई वो इंटरव्यू दे रहे होते हैं, उन्होंने बहुत सारे इंटरव्यू दिए हैं, मना नहीं करा, उन्होंने दिए हैं। वो कहते हैं जब भी मैं किसी को इंटरव्यू दे रहा होता हूँ तो मुझे ना ऐसा सफोकेटेड फील होता है, मेरे को सांस नहीं आ रही होती है, क्योंकि उस समय उनके ऊपर बहुत प्रेशर होता होगा कि हाँ ये जवाब देना है, ये जवाब देना है, तो इसलिए उनको भी इंटरव्यू पसंद नहीं है। बट फिर भी इन्होंने काफ़ी इंटरव्यूज़ दिए हैं। तो ये बात रही वो उन लोगों की जो इंटरव्यू के हक में नहीं है। बट डिस्पाइट द ड्रॉबैक्स, चलो ठीक है, हर चीज़ का पॉजिटिव नेगेटिव होता है, डिस्पाइट द ड्रॉबैक्स अगर हम आज के ज़माने की बात करें तो जिन लोगों को हम मानते हैं, जैसे कोई सेलिब्रिटी होगा, कोई स्पोर्ट्स पर्सन हो गया, कोई फेमस पीपल है, कोई पॉलिटिशियन है, जिन लोगों से हम कनेक्टेड रहना चाहते हैं, जिन लोगों के बारे में हम जानकारी हासिल करना चाहते हैं, तो ये सबसे बड़ा माध्यम है हमारे पास उनके बारे में जानने के लिए, that is interview. आपके कोई फेवरेट सेलिब्रिटी हैं, कोई सिंगर है, कोई आइडल है आपके, आपके बायस है, तो आपको उनके बारे में जानना है तो आप क्या करते हो, आप उनका इंटरव्यू देखना चाहते हो। तो ये तो आज के कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में इंटरव्यू तो सबसे मेजर माध्यम है किसी के बारे में जानने के लिए, स्पेशली उन लोगों से जिनको आप प्यार करते हो और कनेक्टेड रहना चाहते हो या जिनसे आप कुछ सीखना चाहते हो। अब डेनिस ब्रायन के बारे में बताया गया, जिन्होंने कुछ पॉजिटिव वे में बोला है इंटरव्यू के बारे में, ये खुद एक जर्नलिस्ट है।
हमें
डेनिस ब्रायन के बारे में भी बताया गया, ये खुद एक जर्नलिस्ट हैं और इन्होंने इंटरव्यू को ये बात उन्होंने ही समझाई है कि भाई इंटरव्यू ड्रॉबैक्स तो है इंटरव्यू के, बट आज के ज़माने में इंटरव्यू कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में जितनी भी नॉलेज अगर आपको उन लोगों के लिए चाहिए जिनसे आप कनेक्टेड रहना चाहते हो, तो इंटरव्यू सबसे बढ़िया हमारे पास एक कम्युनिकेशन करने का उनके थ्रू एक मीडियम है। और साथ में जब इंटरव्यू चल रहा होता है तो जो इंटरव्यूअर होता है उसके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है। यानी कि सपोज करो सामने एक सेलिब्रिटी है, स्पोर्ट्स पर्सन है, फेमस पर्सन है, पॉलिटिशियन है, और ये मैं हो गई इंटरव्यूअर, जो इंटरव्यू ले रहा है, तो उसके पास उस समय पे बहुत ज़्यादा अनप्रेसिडेंटेड पावर, बहुत पावर होती है। क्यों होती है पावर? क्योंकि उसके पास लाखों लोगों की आवाज़ होती है उस समय। वो लाखों लोग जो क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, करोड़ों लोग जो क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, जो डायरेक्टली अपने favourite star, celebrity, idol, politician या जिनसे वो कुछ प्रेरणा लेते हैं, उनसे डायरेक्टली जाके नहीं पूछ सकते, वो इंटरव्यूअर के माध्यम से पूछ रहे होते हैं। तो उस समय पे इंटरव्यूअर बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। तो जैसे कि हर चीज़ का प्रॉस कॉन्स होते हैं, वैसे इंटरव्यू के लिए भी है। कुछ लोग उसके हक में है, कुछ नहीं है। कंप्लीट पार्ट वन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। सिंपल, कुछ मुश्किल लगा आपको? कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें। कुछ को पसंद नहीं है, उन पांचों के नाम याद कर लो, लिख के बताओ मुझे। वी एस नायपॉल हो गए, रुडियर्ड किपलिंग हो गए, एलिस इन द वंडरलैंड के राइटर नाम बताओ उनका, एच जी वेल्स हो गए, सॉल बेलो हो गए, ठीक है। अब लिख दो इन पांचों के नाम, इन्हें पसंद नहीं था इंटरव्यू, जिन्होंने सपोर्ट में कहा उनका नाम याद कर लो, खत्म, कुछ भी नहीं है। चलो पढ़ते हैं अब हम अपना इसका पार्ट टू। पार्ट टू में अब हमें अब इंटरव्यू के बारे में इतना बता ही दिया, तो अब हम एक रियल इंटरव्यू पढ़ेंगे। वो द हिंदू अखबार में छपा गया था, ठीक है। इसमें इंटरव्यूअर कौन थे?
थे?
मुकुंद पद्मानंद, ठीक है। इन्होंने इंटरव्यू लिया था उम्बर्टो एको का, जो एक बहुत ही आप कह सकते हो फेमस प्रोफेसर भी हैं, काफ़ी सारा अकेडमिक फील्ड में इन्होंने वर्क करा है। ये सेमियोटिक्स पे वर्क करते हैं, यानी कि साइंस से रिलेटेड इनका काम करते हैं। ये बहुत सारे इन्होंने नॉन फिक्शन वर्क लिखा है, स्कॉलरी वर्क होता है ना, पढ़ाई लिखाई वाली किताबें बहुत लिखी है इन्होंने। He is a very known professor also, but इन्हें अपनी लाइफ का एक्सट्रीम फेमस कैसे हुए, ये एक्सट्रीम वाला जो इन्हें फेम मिला वो कब मिला? जब इन्होंने एक नॉवल लिखी जिसका नाम था the name of the rose by Umberto Eco. ये नॉवल इनकी इतनी फेमस हो जाती है, बेस्ट सेलर बन जाती है, पता नहीं कितनी मिलियंस ऑफ कॉपीज इसकी बिकती हैं। तो उसके बाद ये उम्बर्टो एको जी से हमारे हिंदू अखबार के जो, जो इंटरव्यूअर है मुकुंद पद्मानंद इंटरव्यू लेने जाते हैं। तो चलो अब हम इनका इंटरव्यू पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, इनका इंटरव्यू यहाँ पे हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले मुकुंद पद्मानंद क्या क्वेश्चन पूछते हैं मुकुंद जी? मुकुंद जी उम्बर्टो एको से पूछते हैं कि आप इतनी मल्टीटास्किंग कैसे कर पाते हो, कि आप एक अच्छे, इतने अच्छे टीचर हो, आप स्कॉलरी वर्क भी लिखते हो, आप नॉवेल्स भी लिख रहे हो, तो आप इतनी मल्टीटास्किंग कैसे कर पाते हो? तो वो कहते हैं नहीं नहीं, ऐसा लोगों को लगता है कि मैं मल्टीटास्किंग करता हूँ, मैं कोई मल्टीटास्किंग नहीं करता, मैं तो सेम थिंग को ही रिपीट करता रहता हूँ। तो वो जब सेम थिंग बोलते हैं मैं तो सेम थिंग को रिपीट करता रहता हूँ, तो ये पूछते हैं मुकुंद जी कि क्या सेम थिंग आप रिपीट करते हो? तो ये बताते हैं फिर ये जो हमारे उम्बर्टो एको है वो कहते हैं मेरे फिलोसॉफिकल इंटरेस्ट है, यानी कि मैं किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे बहुत सोचता हूँ, उसके सही क्या है गलत क्या है, उसके एथिक्स के बारे में सोचता हूँ और उससे रिलेटेड लिखता हूँ। चाहे मेरी पढ़ाई वाली किताबें हों उसमें भी मैं ये सब चीज़ें लिखता हूँ, चाहे बच्चों की किताब कभी मैंने लिखी, चाहे मैंने कोई नॉवल लिखी है, मैं हर एक में फिलोसॉफिकल बातें करता हूँ। तो मेरे को सब सेम ही लग रहा होता है क्योंकि मेरा इंटरेस्ट फिलोसफी में है, तो किसी दिन मैं बैठ के स्कॉलरी बुक लिख देता हूँ, मेरा इंटरेस्ट फिलोसफी में, किसी दिन मैं बैठ के बच्चों की किताब लिख देता हूँ, मेरा इंटरेस्ट फिलोसफी में, किसी दिन मैं बैठ के नॉवल लिख दूंगा। तो मेरे लिए मैं तो सेम ही काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो लोगों को लगेगा वो डिफरेंट है, मेरे लिए वो सब सेम ही रहता है, ठीक है।
डन।
अब मुकुंद जी पूछते हैं बट हाँ सब लोग ये काम नहीं कर सकते, ठीक है, सब लोगों में इतना टैलेंट नहीं होता कि वो भैया नॉवल भी लिख लेंगे, वो बच्चों की नॉवल भी लिख लेंगे, और वो स्कॉलरी जो उनका टीचर एज अ टीचर जो साइंस पे वो काम कर रहे थे, साइंस सेमियोटिक्स पे काम करते थे, वो, वो उसमें भी बहुत आगे थे। तो वो कहते हैं इतना मल्टीटास्किंग।
इस उम्र में भी आके वो इतने ज़्यादा जो है काम करते थे। वो कहते हैं ये सब लोग नहीं कर पाते इतना एक्टिव होके। हम तो भैया हम भी सोचते हैं ना कि भाई अरे कैसे पढ़ाई करें, क्या करें, टाइम मैनेज नहीं होता है। तो अब आप देखना उम्बर्टो एको जी टाइम मैनेज अपना कैसे करते थे। तो ये बोर्ड एग्जाम स्टूडेंट्स के लिए तो एक बहुत बड़ा, मुझे तो लगता है ये चैप्टर ना थोड़ा जल्दी डालना चाहिए था, ये काफ़ी आखिरी का चैप्टर है, शुरुआत में डालना चाहिए था आपकी बुक में ये चैप्टर, सो that आप जल्दी पढ़ लेते इस चैप्टर को और आपको पता चलता है इस टेक्निक के बारे में। ओके, तो मुकुंद जी का क्वेश्चन क्या होता है कि सर जी आप इतना कुछ कैसे कर पाते हो कि आप अपना कॉलेज प्रोफेसर का काम भी कर रहे हो, वहाँ भी जाके पढ़ाते हो, नॉवल भी लिखते हो, how do you do all this, ठीक है, कैसे आप कर पाते हो इतना सबको, टाइम कैसे मैनेज करते हो। तो ये बताते हैं मुकुंद जी को अपना उम्बर्टो एको जी अपना आप सीक्रेट। वो कहते हैं मेरा एक सीक्रेट है, वो सीक्रेट ये है कि जो मेरी लाइफ में जितनी भी एम्प्टी स्पेस होती है, अब लाइफ में एम्प्टी स्पेस मतलब जैसे कि मैंने आपको कहा है कि आपको, आप स्कूल जाते हो, आप बस से, अब वैन आती है आपके घर के बाहर, ठीक है, अब आपकी वैन के आने में 20-25 मिनट और आप रेडी हो गए हो, आप आराम से बैठे हो, और वो 20-25 मिनट में आपने सोचा चलो भैया एक इंग्लिश का चैप्टर पढ़ लेता हूँ, Simran Sahni दीदी का यूट्यूब चैनल खोलता हूँ और दो चैप्टर पढ़ लेता हूँ, 15-15 मिनट में दो चैप्टर टाइगर किंग और रैट ट्रैप दोनों कंप्लीट हो जाएंगे, और आपने इस टाइम को यूटिलाइज कर लिया। तो समझो आपने उम्बर्टो एको वाला काम करा है, समझोगे अभी बताती हूँ। तो उम्बर्टो एको क्या करते थे, जो भी उनको, जैसे 20 मिनट का मैंने कहा क्या वैन के आने का टाइम है, 40 मिनट का टाइम है, तो आपने उसमें दो वीडियोस देख ली और आपने उसे कुछ प्रोडक्टिव काम करा, उसमें आपने टाइम वेस्ट नहीं करा। तो उम्बर्टो एको अपनी लाइफ में ऐसे ही करते थे, वो कहते थे मेरी लाइफ में बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस है, सबकी लाइफ में बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस होती है, उसे कहते हैं इंटरस्टाइसेस। याद रखना इस वर्ड को, इंटरस्टाइसेस। वो कहते हैं मैं इन्हीं इंटरस्टाइसेस में वर्क करता हूँ। जैसे कि अभी आप आ रहे थे ऊपर मेरे घर पे फ्लैट पे, आपको ऊपर आना था लिफ्ट से, अभी आपको इतनी देर लगती है ऊपर आने में, तो जितनी देर आप गाड़ी, आप बाहर आए, पार्क करी आपने गाड़ी, आप ऊपर आ रहे थे, तो उतनी देर मैंने आपका खाली बैठ के वेट नहीं करा, मैंने इतनी देर में अपना एक आर्टिकल लिख लिया। तो यही तो हुआ, जैसे मैंने आपको कहा कि आप जब वैन का वेट कर रहे थे तो इतनी देर में आपने क्या करा, दो वीडियोस पढ़ ली चैप्टर की, तो आपने खाली टाइम को यूटिलाइज कर लिया। तो उम्बर्टो एको ऐसे ही करते थे। उम्बर्टो एको ने क्या एग्जाम्पल दिया कि जब आप मेरे अपार्टमेंट में आते थे इतने में मैंने एक आर्टिकल लिख लिया। तो ये उनका एक सीक्रेट था इतना मल्टीटास्किंग करने का, दैट वो अपनी किसी भी टाइम को वेस्ट नहीं करते थे। तो गाइस इस चीज़ से एक लेसन लीजिए, आप भी अपना टाइम वेस्ट कभी मत कीजिए, ठीक है। ओके, अब उम्बर्टो एको का ये जवाब सुन के मुकुंद जी बड़े हैरान होते हैं कि भैया इतनी देर में ये आर्टिकल लिख चुके हैं। तो वो कहते हैं सर ऐसा हर कोई तो चलो नहीं कर सकता। अब वो अगली बात पूछते हैं। अब वो अगली बात क्या पूछते हैं, वो अगली बात ये पूछते हैं कि सर आपकी जो नॉन फिक्शन बुक है, नॉन फिक्शन बुक मतलब जिसमें वो पढ़ाते हैं, ठीक है, जो उनकी स्कॉलरी बुक्स हो गई समझ लो आप, तो वो कहते हैं उन बुक्स में भी आपका एक अलग सा ही स्टाइल है, आप बहुत फ्रेंडली वे में लिखते हो। अगर मैं एनसीईआरटी में सिंपल लैंग्वेज बताऊँ तो मुकुंद जी ये पूछते हैं कि सर आपका जो स्टाइल है ना बुक का भी, जैसे हमारी एनसीईआरटी बुक हो गई या जो भी स्कॉलरी बुक होती है ना, फिक्शन वाली नहीं, एक तो फिक्शन होती है जिसमें रोमांस स्टोरीज वगैरह चल रही होती है या डिटेक्टिव स्टोरी है, मिस्ट्री स्टोरी है, वो फिक्शन बुक्स। कह रहे फिक्शन बुक्स में जो आपकी नॉन फिक्शन बुक्स भी है उसमें भी आपका जो स्टाइल है वो काफ़ी अलग सा है, मतलब कि उसको पढ़ के बोर नहीं होता इंसान, बहुत फ्रेंडली सा है। ऐसा कैसे है आपका स्टाइल? क्या आप नेचुरली ऐसा लिखते हो कि भैया आप अपनी पढ़ाई लिखाई की किताबें भी इतनी इंटरेस्टिंग वे में लिखते हो, या आपने कुछ अडॉप्ट करा है ये स्टाइल, आपको जो है इंटेंशनली ऐसा लिखते हो। तो ये बात का उम्बर्टो एको बड़ा अलग सा अपनी लाइफ की एक एग्जाम्पल से बताते हैं, कहते हैं देखो क्या हुआ था जब मेरा क्या चल रही थी, जब उनकी जो समझ लो आपकी उनकी पीजी वीजी चल रही होगी पोस्ट ग्रेजुएशन, तो उसमें ना डॉक्टोरल डेजर्शन देने होते हैं, ठीक है, डॉक्टोरल डेजर्शन एक तरीके की रिपोर्ट बना के देनी होती है। जब आप भी कॉलेज में जाओगे आप भी बनाओगे, पर्टिकुलर टॉपिक पे रिपोर्ट्स बना के देनी होती है। तो वो कहते हैं जब मेरे को डॉक्टोरल डिजर्शन देना था तो मेरा वो डॉक्टोरल डिजर्शन जो मैंने सबमिट करा था मेरे टीचर को सबसे ज़्यादा पसंद आया था और उन्होंने उसको बहुत ज़्यादा मार्क्स दिए थे और पब्लिश भी करा था। क्यों करा था उनके टीचर उन्हें बताते हैं, क्योंकि उन्होंने जो अपना प्रोजेक्ट दिया तो यूजुअली बच्चे प्रोजेक्ट में क्या करते थे, पहले कोई भी सब्जेक्ट लिखते थे, उसके ऊपर फॉल्स हाइपोथेसिस करते थे, फिर उसको सही करते थे और कंक्लूजन करते थे। बट उन्होंने क्या करा, उनका जो प्रोजेक्ट था उन्होंने उसमें स्टोरी टेलिंग वे में बताया कि मैंने ऐसे अपने प्रोजेक्ट को कंडक्ट करा है और जो प्रोजेक्ट करते हुए गलतियाँ आई थी और जो सही चीज़ें उन्होंने कही थी, ट्रायल्स और एरर्स, वो भी उन्होंने मेंशन करे। तो जैसे आपका कोई प्रोजेक्ट मिला आपको कि आप वाटर पॉल्यूशन पे बनाओ पूरा का पूरा एक केस स्टडी करके, तो आपने बिल्कुल पूरा देख दुख के कोई से बातें लिख दी है, फॉल्स हाइपोथेसिस और सॉल्यूशन दे दिए, ये ऐसे होता है ऐसे सॉल्यूशन दे दिया। और एक बच्चे ने क्या करा, एक बच्चे ने पूरा का पूरा कहा कि मैं इस शहर में गया, वहाँ पे वाटर पॉल्यूटेड था, मैंने देखा, फिर वहाँ पे इस तरीके से ऐसे जो है हम लोग मेजर्स अडॉप्ट कर सकते हैं, ऐसे एक ने करा स्टोरी टेलिंग स्टाइल में, तो किसका ज़्यादा बढ़िया लगेगा, स्टोरी टेलिंग वाले का ना। तो उम्बर्टो एको के साथ भी यही हुआ। वो कहते हैं कि बाकी बच्चों ने तो उसी वाले ढर्रे से करा कि भैया जो सिंपल रूल होता है सब्जेक्ट हाइपोथेसिस कंक्लूजन दे देने वाला, बट मेरा स्टाइल अलग था। मैंने अपनी गलतियां भी बताई कि प्रोजेक्ट करते हुए मेरी क्या क्या गलतियाँ हुई, कितनी बार मैंने ट्राई करा, क्या मेरा स्टाइल था, मैंने सब स्टोरी फॉर्मेट में बताया और मेरे टीचर को पसंद आया और उन्होंने मुझे नंबर दिया उस पर। तो उस दिन मैं समझ गया कि पढ़ाई को भी ऐसे डिफिकल्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, अगर हम पढ़ाई को भी इंटरेस्टिंग वे में करेंगे तो बढ़िया होगा। उसके बाद से उनकी चाहे स्कॉलरी बुक थी कि वो अपनी सेमियोटिक्स की बुक हो गई, जो भी बुक हो गई, उसमें भी उन्होंने वो स्टाइल अडॉप्ट करा, दूसरी बुक्स में भी सिंपल, समझ गए। मैं भी तो आपको ये कहती हूँ कि पढ़ाई करो फ्रेंडली वे में। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब मुकुंद जी का अगला क्वेश्चन आता है। अब वो पूछते हैं सर आपकी नॉवल इतनी फेमस हुई है the name of the rose, but आपकी नॉवल कोई आसान सी नॉवल नहीं थी, कोई सिंपल सी डिटेक्टिव स्टोरी जो किसी को भी पढ़ के समझ में आता है, नहीं, उसमें थोड़ी जो है मेटाफिजिक्स की भी बात है, उसमें थियोलॉजी भी है, उसमें मेडिवल हिस्ट्री भी, आप खुद सोचो डिटेक्टिव नॉवल उसमें हिस्ट्री भी चल रही है। तो मुकुंद जी पूछते हैं कि बहुत सारे लोगों को तो आपको लगा होगा कि नहीं पढ़ेंगे आपकी नॉवल, बट आपकी नॉवल तो बहुत चली है, बेस्ट सेलर बनी है, तो क्या आपको कन्फ्यूजन हुआ था, क्या आप हैरान हुए थे ये जानकर कि आपकी नॉवल इतनी चली है? तो ये बताते हैं फिर उम्बर्टो एको, कहते हैं नहीं मेरे को तो कोई हैरानी नहीं हुई थी जब मेरी नॉवल चलती, क्योंकि जर्नलिस्ट को ऐसा लगता है कि लोगों को ट्रैश पढ़ना पसंद है, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि लोगों को ट्रैश पढ़ना पसंद है, बट मैं ऐसा नहीं मानता हूँ। यहाँ ट्रैश से उनका मतलब है कि काफ़ी लोग ऐसा सोचते हैं कि अगर कोई नॉवल है ना तो कोई मुश्किल नॉवल होगी तो रीडर्स नहीं पढ़ेंगे, रीडर्स को बस आसान सी चीज़ पसंद है जिसे पढ़ के बस हंसी आती रहे कि भैया रोमांस चल रहा है और ड्रामा हो रहा है, लड़का लड़की मिले शादी एंड ऑल that, लोगों को वही पसंद है।
बट उम्बर्टो एको कहते हैं मैं ऐसा नहीं सोचता हूँ, मुझे पता है कि ऑडियंस जो है उनका इंटरेस्ट कहीं भी जा सकता है। अगर एक नॉवल वो पढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं है उन्हें ईजी चीज़ें ही पसंद आएंगी, वो डिफिकल्ट चीज़ भी पढ़ के उसमें इंटरेस्ट बिल्डअप कर सकते हैं। वो खुद का एग्जाम्पल देते हैं, वो कहते हैं वैसे तो मैं पूरा दिन अपना काम करता हूँ, बट रात को मैं भी नौ बजे जो टीवी पे शोज़ आते हैं, सास बहू वाले नहीं, ये दो शोज़ उन्होंने बताए हैं, मायामी वॉइस और इमरजेंसी रूम, ये डिटेक्टिव वाले शोज़ हैं। तो वो कहते हैं मैं भी ये देख लेता हूँ, नॉर्मल लोग भी देखते हैं, वैसे मुझे देख के तो शायद कोई सोचेगा मैं टीवी भी नहीं देखता हूँ, बट नहीं। तो जैसे मैं सिंप मैं ये सब देखता हूँ, वैसे ही वो लोग जो, अ, जो है जो नहीं पढ़ते होंगे यूजुअली मैं हार्ड वाली नॉवल जिसमें थोड़ी डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज़ करी गई है, उन्होंने आपकी बात पढ़ ली, मुझे तो कोई हैरानी नहीं हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन जी का नेक्स्ट क्वेश्चन आता है।
वो पूछते
नेक्स्ट क्वेश्चन वो पूछते हैं फिर से कि क्या आपकी नॉवल इस वजह से तो इतनी फेमस नहीं हुई क्योंकि उसमें मेडिवल हिस्ट्री की बात करी है। तो अब बताते हैं अम्बर्टो एको, वो कहते हैं मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ, बिल्कुल एक चाइनीज़ बाबा की तरह कहानी सुनाऊंगा मैं। देखो मेरी जब ये नॉवल मैंने पब्लिशर को दिखाई, अमेरिकन पब्लिशर को, तो उसे बहुत पसंद आई थी मेरी नॉवल।
अमेरिकी थी।
उसने मुझे कहा कि, अ, आपकी नॉवल बहुत अच्छी है, बट शायद इसकी अमेरिका में बस तीन हज़ार कॉपीज़ ही बिकेंगी क्योंकि लोग इतनी डिफिकल्ट नॉवल को पसंद नहीं करेंगे। उन्होंने मुझे बस तीन हज़ार कॉपीज़ का एडवांस दिया, मैंने एक्सेप्ट कर लिया। बट कहते मेरी नॉवल तो इतनी ज़्यादा चल गई कि थ्री मिलियन तो कॉपीज़ तक इसकी बिकी है। तो वो कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि मेडिवल हिस्ट्री की वजह से चलिए, मेरी नॉवल से पहले भी मेडिवल हिस्ट्री में बहुत बुक्स लिखी गई हैं, आगे भी लिखी जाएंगी। एंड फाइनली वो इंटरव्यू को एंड करते हैं ये कह के कि एक नॉवल कितनी फेमस होगी कितनी फेमस नहीं होगी, ये इस चीज़ पर डिपेंड नहीं करता कि वो कैसे लिखी है क्या लिखी है। वो कहते हैं ये एक मिस्ट्री है जिसका आंसर मुझे भी नहीं पता, और यहाँ पे इंटरव्यू एंड हो जाता है। तो बेसिकली उन्हें भी गाइज नहीं पता कि उनकी नॉवल इतनी फेमस क्यों हुई। वो कहते हैं एक मिस्ट्री है, रीडर्स का इंटरेस्ट की बात है, थोड़ी डिफिकल्ट नॉवल थी फिर भी देखो लोगों ने पढ़ी। तो वो कहते हैं इट इज़ अ मिस्ट्री। ऐसी उनको भी लगा था, उनकी जो पब्लिशर थी वो गई थी तीन हज़ार नहीं बिकेगी, कहा थ्री मिलियन प्लस बिक गई। तो ये चीज़ वो कहते हैं कि एक बुक का चलना या ना चलना, इतना फेमस होना, इट्स अ मिस्ट्री। और यहाँ से जो है ये इंटरव्यू एंड होता है। तो ये इंटरव्यू से हमने सबसे ज़्यादा क्या सीखा, उम्बर्टो एको जी का स्टाइल देखो आप गाइस। उन्होंने अपनी कॉलेज लाइफ से, जब वो बाईस साल के करीब थे ना, तब से ही उन्होंने ये वाला स्टोरी टेलिंग का स्टाइल सीख लिया था। चाहे उन्होंने अपनी पढ़ाई वाली बुक्स लिखी, चाहे उन्होंने कोई फिक्शनल बुक लिखी जिसमें नॉवल थी, detective novel, anything like that, उन्होंने उसी में भी उस चीज़ को कंटिन्यू करा। और अभी देखा तुमने, उन्होंने अपनी नॉवल में मेटाफिजिक्स, मेडिवल हिस्ट्री डाल रखी थी, मतलब उसमें पढ़ाई करवा रखी थी। तो वो मिक्स एंड मैच करते रहते थे। तभी तो उन्होंने क्या बोला कि I am always doing the same thing. पढ़ाई में स्टोरी टेलिंग करते थे और स्टोरी टेलिंग में पढ़ाई करवा देते थे। तो दिए ऐसे थे हमारे उम्बर्टो एको, और ये उनका इंटरव्यू होता है। हमें सीख लेनी चाहिए इनके इंटरेस्टाइसेस वाले कि भैया जब खाली टाइम उसे यूटिलाइज करो। मैं चलती हूँ, बाय, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। आप देखो जाके नोट्स इस चैप्टर के important question.
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्व इंग्लिश फ्लेमिंगो बुक का आखिरी चैप्टर गोइंग प्लेसेस। ये चैप्टर जो है गाइस, ये हमें डे ड्रीमिंग से रिलेटेड बात बताने वाला है। कई बार ऐसा हो जाता है कि टीनेजर्स बहुत ज़्यादा डे ड्रीमिंग करने लगते हैं अपने फ्यूचर को लेकर, और कई बार जब जो है टीनेजर्स को थोड़ा अट्रैक्शन होता है ना, चाहे वो किसी, अ, अपने फेवरेट पब्लिक फिगर को लेकर ही क्यों ना हो, जैसे कोई फेमस सिंगर हो गए, फुटबॉलर हो गए, तो वो कई बार किसी किसी चीज़ों से रिलेटेड ना डे ड्रीमिंग करते रहते हैं कि हाँ समथिंग लाइक that, अपने दिमाग में बहुत सारी खिचड़ी बनाते हैं। तो इस चैप्टर में एक बच्ची है
जिसका नाम है सोफी। अब उसकी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट होने वाली है, पर ये भी ना बहुत ज़्यादा डे ड्रीमिंग करती है, ठीक है। अब ये डे ड्रीमिंग क्या करती है, इसको एक फुटबॉलर है डैनी केसी, वो बहुत पसंद है। ये अपने दिमाग में बहुत सोचती रहती है और एक दिन इसने अपने दिमाग में एक मनगढ़ंत कहानी बना ली और अपने भाई को भी बता दी क्या कि मैं उनसे मिली थी आर्केड पे, मेरे घर के पास में एक दुकान पे, मैं वो फुटबॉलर से मिली थी फेमस वाले। और ये इतना ज़्यादा एक्सट्रीम अपनी डे ड्रीमिंग करती है कि वो उसको खुद भी सच समझने लगती है। तो यहाँ पे चलो जानते हैं सोफी की डे ड्रीमिंग वाली कहानियाँ। मेन कैरेक्टर्स अगर मैं आपको बताऊँ इस वाले चैप्टर के, तो पहली तो सोफी हो गई जो डे ड्रीमिंग करती रहती है, दूसरी एक सोफी की फ्रेंड है जैनजी, तीसरा सोफी का बड़ा भाई जो है जियोफ, देन उसके मम्मी पापा, उसका छोटा भाई डेरेक, और वो जो फुटबॉलर है वो भी मेन कैरेक्टर में ही आ जाते हैं डैनी कैसी, जिनके बारे में वो इमेजिनेशन करती है। कैरेक्टर पता चल गया, चलो जानते हैं कहानी सोफी की। तो भाई सोफी थी और उसकी फ्रेंड जैनसी थी, दोनों स्कूल से वापस आ रही थी, ट्वेल्थ क्लास खत्म होने वाली थी उनकी। तो सोफी आते आते दोनों ऐसे हाथ पकड़ के दोनों दोस्तें आ रही होती है, मजे से घर पे बातें करते हुए आ रही होती है स्कूल से घर। तो सोफी कहते हैं बहन मैं ना अपना बुटीक खोलूंगी बढ़िया सा। तो जैनसी कहती है बहन उसमें बहुत पैसे लगते हैं, मतलब जैनसी काफ़ी रियलिस्टिक है, सोफी एम्बिशियस है, डे ड्रीमर है। तो सोफी कहती है अरे मैं मैनेज कर लूँगी, मैं ना बुटीक नहीं खोलूँगी, पहले मैं ना किसी फर्म में पहले मैनेजर बन जाऊँगी, वहाँ से पैसा कमा लूँगी, फिर अपना बुटीक खोल लूँगी। तो जैनसी कहती है ऐसे कैसे तेरे को कोई मैनेजर की जॉब दे देगा, तुम्हें कुछ तुम्हारी क्वालिफिकेशन होगी तभी तो देगा। तो सोफी कहती है फिर आम, वो ना मतलब हर बात को टालती रहती है कि नहीं, उसे लगता है दैट एवरीथिंग इज़ पॉसिबल. तो जैनजी जो है, बट उसको तो पता है कि एवरीथिंग इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि वो दोनों को भी पता था जैनजी को कि भाई जैसे ट्वेल्थ पास आउट होंगे हमने तो बिस्किट फैक्ट्री में जाके काम करना है। बट सोफी हमेशा डे ड्रीमिंग करती रहती थी। तो जैनजी जैसी कहती है ना कि तुम्हें कोई जॉब नहीं देगा मैनेजर, तुम कैसे बन जाओगी मैनेजर सडनली, कैसे फिर बुटीक खोलोगी, तो वो कहती है कि मैं मैरी क्वेंट जैसी बनूंगी। मैरी क्वेंट एक बहुत ही फेमस फैशन डिज़ाइनर है और ये नेचुरल वे में जो है फैशन डिज़ाइनर बनी थी, इन्होंने अपना बुटीक ओपन करा and then she became very famous, something like that. तो वो कहती है मैं मैरी क्वेंट जैसी बनूंगी, मैं भी ऐसा ही अपना कुछ लॉन्च करूंगी। तो सोफी प्रॉपर ड्रीमिंग करती है, एम्बिशियस बहुत है। तो जैनजी उसे कहती है कि बहन अपने ज़रा सपने अपने कम कर दे, अभी क्लास ट्वेल्थ हमारी ख़त्म होने वाली है और अभी थोड़ी सीरियस हो जाओ, तुम्हें पता है हमने वहाँ शॉप पे जाके काम करना है, वो हमें इतने पैसे देंगे नहीं और तुम्हारे फादर भी तुम्हें इन चीज़ों के लिए अलाउ नहीं करेंगे। तो सोफी हमेशा रियलिटी दिखाती, सोफी को रियलिटी कौन दिखाती है, जैनजी। अब ये बातें करते करते घर आने वाला होता है, तो इतने में सोफी कहती है अच्छा ठीक है मैं एक काम करूँगी, मैं ना एक्ट्रेस बन जाऊँगी और साइड बिजनेस में चला लूँगी बुटीक को, करूँगी जो कुछ भी ना, वो काफ़ी सोफिस्टिकेटेड, मतलब कि पैसे तो एक्ट्रेस बन जाऊँगी, साइड बिजनेस मेरा बुटीक का चलता रहेगा। तो जैनजी सुनती रहती है उसकी बातें और जैनजी सोचती है कि क्या होगा इसका। ऐसे बातें करते करते उनका घर आ जाता है, सोफी के घर की गली आ जाती है और सोफी यही बात बोल रही होती है कि भाई मैं तो अपना बुटीक खोलूंगी एंड ऑल दैट. इतने में ही उसके पापा वहाँ पे खाना खा रहे होते हैं, शेपर्ड पाई खा रहे होते हैं, वो उसकी ये बात सुन लेते हैं कि मैं बुटीक खोलूंगी जब मेरे पास पैसे आएंगे। तो उसके पापा कहते हैं बेटा तुम्हारे पास जिस दिन पैसे आए ना प्लीज़ हमारे लिए एक अच्छा सा घर बना लेना जिसमें हम रह लें।
तो उसके फादर उसको ऐसे टोन सी मार देते हैं, क्योंकि उन्हें भी पता है उनकी बेटी बहुत ख्याल देखती है। और वो छोटा सा उसका जो भाई होता है वो अपने पापा के साथ में होता है, कहता है पापा इसको लगता है ना पैसे पेड़ पे उगते हैं, और वो उनके घर में ऐसा ऐसा सिनेरियो होता है। अब सोफी काफ़ी एक मिडिल क्लास फैमिली की बच्ची है, वो जैसे ही अपने घर में एंटर करती है वो देखती है काफ़ी पूरा घर में अब अंधेरा हो रहा होता है, वो पूरा फैला हुआ होता है घर, बहुत मेसी हो रखा होता है। उसकी मदर जो है घर में बहुत सारी डिशेस बर्तन पड़े हैं उनको धो रही हैं, साफ़ कर रही हैं उन बर्तनों को, और पूरे घर में जो है जो घर में खाना बन रहा है उसके स्मोक से ना पूरा घर में धुआं धुआं सा हो गया है। उसे काफ़ी सफोकेटेड फील होता है अपने घर के अंदर ही। वो अपनी मदर को देखती हैं, वो काम कर रही थी, बर्तन धो रही थी, उन्होंने जो एप्रन बांधा हुआ था वो सही से ना ऐसे यूँ नॉट उसकी सही से नहीं बंधी हुई थी, वैसे झुक के काम कर रही थी। और वो भी ना ऐसे साए मतलब एक गहरी सांस लेती है सोफी की बातें सुन के जब वो कहती है मैं घर खरीदूंगी एंड ऑल that. तो एक तरीके से ये दिखा रहा है कि उसकी मदर बहुत ज़्यादा बर्डन है वर्क से, बहुत घर के काम उनके ऊपर बहुत ड्यूटी है, तो वो ओवर बर्डन है। और घर का माहौल कैसा है, they are from a middle class family, but Sophie के सपने बड़े अलग टाइप के हैं। तो सोफी को अपने घर का माहौल काफ़ी सफोकेटेड लगता है, तो वो अपने आप को सबसे दूर ले जाने के लिए अपने भाई के कमरे में जाती है। किसके कमरे में? जियोफ के कमरे में, ठीक है। अब उसका जो भाई जियोफ है वो एक मैकेनिक के अंडर में काम सीख रहा है, किसी और काफ़ी दूर वो रोज़ काम सीखने जाता है और वापस आता है। वो जैसे जियोफ के पास जाती है तो वो कुछ एक मैकेनिक मतलब कोई एक पार्ट होता है मोटरसाइकिल को, उससे कुछ ही वॉज प्रिपेयरिंग समथिंग, किसी चीज़ को मेंड कर रहा था वो। तो सोफी उसको जाके देखती है। अब सोफी को पता है क्या लगता है कि मेरा भाई रोज़ जब वहाँ जाता है ना अलग सिटी और दूर जा रहा है अपना काम करने के लिए वहाँ पे, तो उसको लगता है कि मेरे भाई का कोई एक अलग ही वर्ल्ड है अपने दिमाग में, रोज़ वहाँ जाता है वो नए नए लोगों से मिलता होगा, उसे बहुत जेलसी होती है इस बात पे अपने भाई से। वो सोचती है कि काश मेरा भाई मुझे भी ले जाए वहाँ पे, क्योंकि वो अपने वहीं रहती है, स्कूल से घर, घर से स्कूल, उसका बाहर आना जाना इतना नहीं होगा। तो वो ये चाहती है कि उसका भाई उसे अपने साथ लेके जाए जहाँ वो जा रही है, ठीक जाता है। उसे लगता है कि उसके भाई के अलग अलग दोस्त होंगे, तो वो चाहती है कि वो भी मुझे अपने साथ लेके जाए। भाई उसका बोलता बोलता है नहीं ज़्यादा, ज़बरदस्ती उसके मुंह से शब्द निकलवाने पड़ते हैं, वो इंट्रोवर्ट टाइप का है। बट सोफी, सोफी को तो बहुत बोलना आता है, बहुत बातें करती है वो। तो उसको मतलब वो अंडरनीथ ऐसा चाहती है कि वो और उसका भाई काफ़ी अच्छे फ्रेंड बन जाए एंड वो लोग भी ऐसे किसी दिन बाइक पे घूमते हुए जाएं और उसने भाई ने लेदर जैकेट पहनी, उसने बढ़िया सी ड्रेस पहनी हो और लोग उनका welcome करे और उनके नए नए फ्रेंड्स बने। सोफी ऐसी ऐसी बातें अपने दिमाग में सोचती है, प्रॉपर डे ड्रीमर, ठीक है। अब सोफी सडनली उसका भाई वो काम कर रहा होता है, उसको सडनली बोलती है, कहती है तुम्हें पता है मैं डैनी कैसी से मिली। और उसका भाई हैरान हो जाता है। अभी तक वो सोफी पे ध्यान नहीं दे रहा था, अब ध्यान देता है डैनी कैसी का, क्योंकि वो भी बहुत बड़ा फ़ैन था फुटबॉलर का। तो वो कहता है अच्छा हाँ। वो कहती है हाँ सच्ची में मिली हूँ मैं डैनी कैसी से, आर्केड पे मिली हूँ। आर्केड होता है एक जगह जहाँ पे बहुत सारी दुकानें होती है। वो कहती है मैं ना आर्केड पे अभी अभी डैनी कैसी से मिल के आई हूँ। तो उसका भाई बहुत हैरान हो जाता है, वो कहता है तुमने पापा को बताया? तो वो ऐसा गुस्से वाली शक्ल बनाती है और ऐसे दिखाती है कि मैं अपने सारे सीक्रेट सबसे पहले तुम्हें बताती हूँ, नहीं बताया मैंने पापा को।
ओके,
तो वो अपने भाई को बता देती है मैं मिली डैनी कैसी से। वो एकदम से यकीन नहीं करता है, कह रही है अरे मैं मिली हूँ, मैं रॉयसी की विंडो पे मिली हूँ, कोई दुकान होगी उनके यहाँ पे रॉयसीज विंडो, कहती मैं वहाँ मिली थी उसे। वो कहता अच्छा कैसा दिख रहा था डैनी कैसी? वो कह रही वैसे ही दिख रहा था जैसे दिखता है, कुछ अलग थोड़े, क्योंकि ऑब्वियसली उसके भाई ने भी देख ही रखा होगा डैनी कैसी को। वो कहते हैं नहीं पास से सच्ची में कैसा दिख रहा था। वो कहती उसकी ग्रीन ग्रीन सी आइज थी, उतना टॉल नहीं है जितना हमारे को लगता है, और ऐसे दिख रहा था ऐसे। फिर वो सोचती है बोलूँ उसके दांत कैसे, कहती नहीं नहीं दांतों को छोड़ देती हूँ, नहीं बोलती दांतों के बारे में। फिर उसका भाई सुन ही रहा होता है उसकी ये बात, तो इतने में उसके पापा आ जाते हैं। पापा भी खाना खा रहे थे, वो फेस वॉश वगैरह करके आ जाते हैं और पापा भैया उसके टीवी देखने बैठते हैं। वो जूता पड़ा होता है टीवी पर उठा के उसे फेंकते हैं, टीवी पर बैठते हैं, रिमोट लेके टीवी चलाते हैं, ठीक है। अब इतने में ही जियोफ अपने पापा को बताता है, पापा आपको पता है सोफी ना डैनी कैसी से मिली है। तो फिर उसके फादर ऐसे देखते हैं सोफी को, उन्हें पता होता है ये ऐसे बातें बनाती रहती है अपने पास से। तो सोफी एकदम से पहले डर जाती है कि ये पागल ने पापा को भी बता दिया। बट फिर फिर भी जो भी है उसके पापा और अब जो है सोफी के भाई जियोफ की बातें चल रही होती है। तो उसके पापा जैसे ही सुनते हैं कि सोफी डैनी कैसी से मिली है, तो वो कहते हैं हाँ मैं भी एक बार एक आदमी को मिला था, वो टॉम फिनी से मिला था। टॉम फिनी भी एक बहुत ही फेमस फुटबॉलर थे उनके आगे, ठीक है। तो मतलब वो ऐसा कहना चाहते हैं कि हाँ ठीक है क्या हो गया डैनी कैसी से मिली है, तो मैं तो एक आदमी को जानता हूँ, तो टॉम फिनी से मिला है, वो काफ़ी एक मतलब बहुत बड़े प्लेयर थे। तो वो जो है उनका भाई, जो सोफी का भाई है जियोफ, वो बहुत बड़ा फ़ैन था डैनी केसी का। वो कहता है अरे पापा मुझे पता है आप मिले हो उनसे, और वो कहता है कि डैनी कैसी भी बहुत बढ़िया है, एक दिन डैनी कैसी भी उनके जितना ही बढ़िया हो जाएगा, डैनी कैसी भी मतलब काफ़ी अच्छा प्लेयर है, वो उसका बहुत आर्डेंट फ़ैन था। तो उसके फादर कहते हैं हाँ वो भी उनके जैसा अच्छा बन सकता है, बट वो अभी ना यंग है, तो यंग जनरेशन में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन होते हैं, अगर वो संभल के चलेगा डैनी कैसी तो वो भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़िया फुटबॉलर बन जाएगा। तो उसका भाई कहता है डैनी कैसी के सपोर्ट में, नहीं पापा वो बहुत बढ़िया बनेगा, उसमें बहुत स्किल्स है एंड ऑल that, वो यंग का है, मेरे से भी बड़ा है वो। तो ऐसे उन लोगों का डिस्कशन चल रहा होता है। अब इतने में ही सोफी बीच में बोल पड़ती है, डैनी कैसी ने कहा है कि वो आर्केड में एक दुकान खरीदने वाला है। और उसके पापा उसको ऐसे देखते हैं, कहते हैं सोफी ये ना घटिया बातें करनी बंद कर दो अपनी, एक दिन फंस जाओगे तुम इस बातों की वजह से। वो कहते हैं नहीं मुझे बोला था, मैंने जी ऑफ को बताया है, वो मुझे मिला था। तो उसके फादर कहते हैं जी ऑफ ने तुम्हारी बात का कोई यकीन नहीं करा, करा है तुमने जी ऑफ? तो भैया उसके फादर उसे सीधा बोल देते कि तुमने जो बताया तुम्हारा भाई भी यकीन नहीं करा है। अब जब डिनर हो जाता है, सोफी जाती है अपने भाई के रूम में। उसका भाई के रूम में येलो कलर का एक लैम्प जल रहा था। उसके भाई के रूम में भी बहुत सारे जो है फुटबॉलर की जो पोस्टर्स थे, डैनी कैसी का वो फ़ैन था, उनकी भी फोटोज़ लगी हुई थी, तीन चार पोस्टर्स थे। तो वो दिखाई दे रहा है कि उसका भाई भी फ़ैन है डैनी कैसी का। तो वो जाती है, कहती है मैं तुम्हें एक बात बताऊँ जी ऑफ, पापा को मत बताना, पापा मेरा मर्डर कर देंगे। तो वो कहते हैं क्या है सोफी, उसको समझ आ गया था वो क्या बात करने वाली है। वो कहते हैं क्या है सोफी, तुम अभी बच्ची हो, स्कूल जाती हो, डैनी कैसी के साथ तो पता नहीं कितनी लड़कियाँ घूमती होंगी। वो कहती है नहीं नहीं उसके साथ कोई लड़कियाँ नहीं घूमती है। कह रहा हाँ तुझे कैसे पता लड़कियाँ नहीं है? कहती है उसने मुझे बताया। तो वो कहता है अच्छा कोई कोई लड़का क्या किसी को ये बताएगा दैट, ऐसी बातें थोड़ी बताते। कहती नहीं ना, उस मुझे पता है वो ऐसा इंसान नहीं है, मैं उससे मिली थी। फिर वो अपनी जो है जिस तरीके से वो मिलती है ना उससे डैनी कैसी असलियत में नहीं मिली है, खुद मन भनन मन घड़न बना के अपने भाई को बताती है। कहती है मैं मिली थी, वो रॉयसी की विंडो पे थे, मैंने जाके उनसे पूछा are you you Danny Casey, तो वो एकदम से मुझे देख के हैरान हो जाते हैं, वही वाला हैरानी वाला फिर जैसा वो किसी इंटरव्यू में बनाता है। तो उसने कहा हाँ, मैंने उससे ऑटोग्राफ मांगा तो उसके पास पेन नहीं था, ना ही मेरे पास पेन था, तो मुझे बुरा लगा कि मैं डायरेक्ट और तुम्हारे लिए ऑटोग्राफ नहीं ला सकती हूँ। तो फिर मुझे डैनी कैसी ने कहा है कि अगले हफ्ते वो यहीं पर मुझे मिलेगा और मुझे ऑटोग्राफ देगा, तो मैं जाऊँगी वहाँ पर। तो उसका भाई कहता है हाँ बड़ा आ गया डैनी कैसी देर से मिलने। तो उसके भाई को कोई यकीन नहीं होता है कि वो जो है उसकी डेट फिक्स हो गई है डैनी कैसी के साथ में, जो सोफी बता रही है ना कि अगले हफ्ते वो मुझे और मुझे ऑटोग्राफ मिल रहा है, उसके भाई को कोई यकीन नहीं होता, वो अपनी जैकेट पहनता है और बाहर चला जाता है।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट सैटरडे। नेक्स्ट सैटरडे को उनकी फैमिली का एक पूरा कस्टम है, वो लोग फुटबॉल मैच देखने जाते हैं। वीकली पिलग्रिमेज होती है उनकी, वो वीकली पिलग्रिमेज मतलब कि वहाँ उनका रूटीन है, हर हफ्ते वो जाते ही जाते हैं। वो जाते हैं फुटबॉल मैच देखने, वहाँ डैनी कैसी भी ऑब्वियसली होगा, वो उनकी आयरलैंड की टीम का ही प्लेयर है। भाई उनका जाके बैठ जाता है ऊपर वाले स्टैंड जो होते हैं ना बैठने वाले, वो जियोफ अपने दोस्तों के साथ बैठ जाता है। डेरेक, सोफी और उसके पापा वहीं मम्मी घर पे ही थी। वो मैच को देखते हैं, वो मैच जीत जाते हैं पूरा का पूरा। वो जीतते किसकी वजह से है उनकी टीम? ऑब्वियसली डैनी कैसी की तरफ से दिखती है। जब भी वो मैच देख रही होती है तो वो डैनी कैसी को बहुत ध्यान से देखती है, कैसे वो गोल करता हुआ आ रहा है एंड ऑल that. तो वो काफ़ी बहुत ध्यान से उनको देखती है डैनी कैसी को, और तब भी उसको काफ़ी अच्छा लग रहा होता है उसे देख के। तो डैनी कैसी की वजह से उनकी टीम मैच जीत जाती है।
तो उसको ना अंदर से
बहुत प्राउड फील हो रहा था कि भाई मेरे डैनी कैसी की वजह से टीम जीत गई है, she was feeling very proud. अब मैच खत्म हो जाता है, वो लोग घर आ रहे होते हैं, रास्ते में उसके पापा तो पब में रुक जाते हैं सेलिब्रेट करने के लिए, और डेरेक को लेकर वो घर आ जाती है। घर आके डेरेक भी बताता है कि अपनी मम्मी को हम मैच जीत गए हैं। और इतने में ही क्या होता है, सोफी को उसकी फ्रेंड जैनजी मिल जाती है। जैनजी बड़ी याद आ रही थी ना वही चैप्टर, इतनी देर पहले जैनजी की बात हुई थी, अभी तक बात हुई। अब जैनजी मिल जाती है सोफी को। सोफी को जैनजी पूछती है भाई मैं तेरी बेस्ट फ्रेंड हूँ, ये क्या सीन चल रहा है डैनी कैसी का, मुझे तो पता नहीं है। और सोफी डर जाती है, कहती है अरे मेरे भाई ने ये क्या करा, ये तो जी ऑफ थिंग थी, ये जैजी थिंग थोड़ी थी, मतलब ये बात तो मैंने जी ऑफ को बताने के लिए बनाई थी, जैनजी को थोड़ी बतानी थी ये बात। एक बात इस जैनजी को बताओ, ये पूरे मोहल्ले में गा देगी इस बात को। तो उसे डर लग रहा था कहीं जैनजी उसकी ये बात सबको ना बता दे। तो वो
जैनजी कहती है मेरे भाई फ्रैंक को तेरे भाई जियोफ ने बताया है कि तू डैनी कैसी से मिली। अब सोफी बहुत ज़्यादा डर जाती है क्योंकि सोफी को ये नहीं पता होता कि जैनजी को कितनी बात पता है। क्या सिर्फ जैनजी को इतनी बात पता है कि वो डैनी कैसी से मिली थी, या उसे ये भी पता है कि अगले हफ्ते उनकी डेट है, वो ऑटोग्राफ देने के लिए उसे मिलेगा। वो इस बात के लिए डर रही होती है। तो वो एकदम से जैनसी को बोलती है अरे नहीं वो ना मेरे पापा मुझे बहुत डांटेंगे, हमारे घर में बहुत लड़ाई वड़ाई हो जाएगी अगर ये बात इधर उधर हो गई तो। तो वो कहती है नहीं नहीं मुझे तो लगा तुम्हारे पापा बहुत खुश होंगे। तो जब वो खुश होने वाली बात बोलती है तो सोफी समझ जाती है कि अच्छा इसे इतना ही पता है मैं मिली हूँ डैनी कैसी से। तो फिर वो आगे बताती है उसको कि हाँ मैं मिली थी, मैंने ऑटोग्राफ मांगा उनसे तो उनके पास पेन नहीं था, बस हाँ इतनी हमारी बात हुई थी और मुझे ज़्यादा इस बारे में बात नहीं करनी, I don't want मेरे घर पे लोग आ जाओ और फिर मेरे पापा मुझे डांटेंगे एंड ऑल that. तो फिर जैनजी उसे कहती है अरे चुप हो जाओ चुप हो जाओ सोफी, मैं तुम्हारी बात किसी को नहीं बताऊंगी, don't worry I am your friend, trust me, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। तो यहाँ पे सोफी इंश्योर कर लेती है कि भाई उसके भाई जियोफ ने उसे मतलब पूरा ऐसा धोखा नहीं दिया है कि डेट वाली बात भी बता दी है उस, उसने उसके दोस्त को, नहीं, उसने बस इतना बताया होगा, उसने भी टशन मारती हुई हाँ मेरी बहन मिली है डैनी कैसी से, यहीं तक उसने बताया था, उसने ऑटोग्राफ डेट वाली बात नहीं बताई थी। तो जैनजी मान, जैनजी कहती है नहीं मैं तेरी फ्रेंड हूँ, मैं क्यों दूसरे लोगों को बताऊंगी ये वाली बात, ठीक है। सोफी बार बार कहती है प्लीज़ किसी और को मत बताना, मेरे घर पर लड़ाई होगी, मेरे फादर डांटेंगे मुझको, मेरे फादर मेरा मर्डर कर देंगे। वो कहती है don't worry मैं किसी को नहीं बताऊँ, ठीक है।
जैनजी से ये वाली बात के बाद अंधेरा होने लगता है और सोफी जा रही जाती है पैदल चलते चलते कैनाल के पास में। उसकी सिटी में कोई कैनाल होगा, रिवर का कैनाल, उसके वो उसके साइड से निकल के जाती है। वो जो एरिया था वहाँ पे कोई शोर शराबा नहीं था, आवाज़ नहीं थी, जैसे ऐसा एरिया था कि वहाँ जाके आप एक अच्छी सी वॉक कर सकते हो, बिल्कुल सिटी का शोर नहीं आ रहा था वहाँ पे, एक शांति सी थी अच्छी सी। वो वहाँ पे एक ट्री होता है एल्म का, उसके नीचे बेंच होता है, उसके जाके बैठ जाती है। वो सोचती है कि ये लवर्स के मिलने के लिए काफ़ी अच्छी जगह है, सोफी वहाँ जाके उस बेंच पे बैठ जाती है और इमेजिन करती है कि हाँ वहाँ सामने से जो वो पेड़ है उसके पास से डैनी कैसी चल के आ रहा है। इमेजिनेशन अपनी स्टार्ट कर देती है वो। पर धीरे धीरे वहाँ बैठे बैठे उसे रियलाइज़ हो जाता है कि ये सब उसकी मनगढ़ंत कहानी है, डैनी कैसे कभी भी उससे मिलने नहीं आने वाला है और उसे मनी मन ना गाइस बहुत बुरा फील हो रहा होता है। अभी आपको ये बात जब आप चैप्टर में पढ़ते हो, मैंने पहले भी ये चैप्टर पढ़ा था, ये बात काफ़ी सेंसलेस लगती है, बट ये चीज़ गाइस काफ़ी बार हम एडोलेसेंट या काफ़ी बार लोग करते हैं कि ऐसी चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो पॉसिबल नहीं है और फिर हम सोचते हैं कि वो नहीं होंगी तो हमारे को मन ही मन बुरा लगता है। तो वही चीज़ जो है सोफी इस समय फील कर रही है, वो चाह रही है डैनी कैसी उससे मिलने आए और वो वहाँ बैठ गई है जाके ऐसा इमेजिन करिए कि हाँ वो मिलने आएगा, बट जब वो नहीं आएगा ये बात के बारे में जब वो रियलिटी को फेस करती है तो उसे बहुत बुरा लगता है। उसको कहती है मुझे पैंग्स ऑफ पेन हो रहा है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, और बार बार सोचती रहती है। फिर वो सोचती है कि जब मैं अब घर जाऊँगी तो अपने भाई को बताऊंगी, जब नहीं आया डैनी कैसे मिलने तो वो ऐसे घर रूम से ऐसे दरवाज़ा बंद करके चला जाएगा कि हाँ मुझे तो पता ही था, और मेरे फादर मुझे क्या कहेंगे जब उन्हें पता चलेगा कि हाँ नहीं आएगा। फिर दोबारा से रियलिटी के सोचती है ऐसे कि क्या होगा घर पे, फिर दोबारा उसी में चल जाती है, कह रही है तो क्या हुआ, मैं तो मिली थी ना डैनी कैसी से, मैं तो मिली थी ना, लोगों का तो काम है कहना, कहने दो लोगों को। तो शी, आप सोचो वो कितनी ज़्यादा परेशान है, वो एकदम रियलिटी में आती है, रियलिटी उसे अच्छी नहीं लगती तो फिर से डे ड्रीमिंग में चली जाती है। तो ये चैप्टर हमें ये सीख देता है कि येस एट टाइम्स रियलिटी को एक्सेप्ट करना मुश्किल होता है, तो हम लोगों को उसे एक्सेप्ट करना चाहिए रादर देन सोफी ऐसे डे ड्रीमिंग कर रही है, उसे मेहनत करनी चाहिए, अच्छे ग्रेड्स लाने चाहिए, जो भी काम है उसमें मेहनत करके उसे जो भी उसके ड्रीम्स है उसे उसे ये सोचना चाहिए कैसे अच्छी बुटीक खोलूंगी बनूंगी, रादर देन वो ये सब बातें सोच रही है। ठीक है, अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू देखें, अगर उसे सच्ची में सक्सेसफुल होना है तो, तो ये चीज़ हमारे को सीख देता है ये चैप्टर। ये चैप्टर का थीम सीख समझना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है कि क्या बात है इस चैप्टर को पढ़ने की। तो बात ये है कि सोफी समझ नहीं पा रही है, वहाँ चेयर पे बैठी है, बेंच पे बैठी है, सोच रही है वो आ रहा है, बुरा लगता है नहीं आ रहा है, तो रियलिटी दिखती है तो फिर से दोबारा डे ड्रीमिंग में चली जाती है। अब जब उसे बुरा लग रहा होता है आएगा नहीं आएगा डैनी कैसी, फाइनली वो उठ जाती है उस बेंच से, अपने घर जाना सोफी शुरू कर देती है। जब वो घर जा रही होती है तो वो पब के बाहर, जो वो पब होता है ना जहाँ पे सारे लोग मिलते हैं, उसके बाहर देखती है उसके फादर की बाईसाइकिल होती है, तो she felt relieved कि चलो घर जाके मेरे पापा तो नहीं होंगे जब मैं उन्हें बताऊंगी कोई नहीं आया डैनी कैसे मिलने, मेरा बस भाई होगा, तो उसे थोड़ा सा रिलीफ होता है, ठीक है मेरे को इतना एम्बेरस फील नहीं होगा। अब जब वो घर जा रही होती तो रास्ते में वही वाली जगह आ जाती है जहाँ पे उसने वो फेक इंसिडेंट बनाया था कि वो डैनी से मिली है। आर्केड आ जाता है, रोइसी की विंडो आ जाती है। तो जब वो वहाँ पे खड़ी होती है तो वो फिर से वो पूरा सीन इमेजिन करती है, कहती है क्या दिन था वो जिस दिन मैं डैनी से मिली, मैंने उसे देखा, उसकी आंखें मुझे देख रही थी, उसकी आंखें में चमक थी, मैंने उसे बोला आरंट you Danny कैसी, उसने मुझे देखा, उसके दांतों के बीच का गैप इतना ब्यूटीफुल था और उसकी आंखों में चमक थी, वो इतना टॉल था, he was looking so beautiful. जब मैंने उधर देखा तो वो मुझे देख रहा था and it was so beautiful at that time. फिर सोचती है मैंने उसे ऑटोग्राफ के लिए जो है कहा तो हमारे पास पेन नहीं था और मैंने उसे कहा मेरे भाइयों को बहुत बुरा लगेगा इसलिए, तो वो पूरा वो वाला इंसिडेंट ही एक्चुअली में वहाँ रोइसे की विंडो पे जाके इमेजिन करती है।
कि हाँ मैं ऐसे मिली थी, हाँ मैं ऐसे मिली थी। तो अब फिर से वो अपनी डे ड्रीमिंग में चली गई है। अब वो डे ड्रीमिंग में डे ड्रीमिंग करिए कि वहाँ जाके सोच रही है कि हाँ मैं उस दिन उससे मैं यहाँ पे मिली थी एंड ऑल that, जो कभी भी मिली नहीं है। जो रियलिटी में कभी अगर सोफी डैनी कैसी को देखती है तो वो सिर्फ सैटरडेज को देखती है जब वो फुटबॉल मैच होता है और वो बेहतरीन गोल मार रहा होता है डैनी कैसी एक के बाद एक और जिताता है अपनी टीम को। रियलिटी में तो सोफी उसे वहीं पे देखती है, बट अपनी डे ड्रीमिंग में अपने दिमाग में बहुत बार देखती है। तो यहाँ पे ये चैप्टर एंड हो जाता है। अब ये चैप्टर के जो है आप, I hope अब आपको समझ में आ गया होगा इस चैप्टर का सेंस बनाने का, कि काफ़ी बार मैंने इसके जो लास्ट वीडियो बनाई थी बहुत डिटेल्ड बनाई थी वो मैंने, बट ये चैप्टर ऐसा है कि भैया इसको अगर आप इस वे में भी कवर कर रहे हो सारा कंप्लीटेड है। अब इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, चाहे वो एमसीक्यू एक्सट्रैक्ट हो BOARD EXAM 2023 के लिए, या फिर आपके हो लॉन्ग क्वेश्चन जिसपे इस चैप्टर में से आ सकता है, या आपको शॉर्ट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन गाइज मैंने बना दिया। ट्वेल्थ इंग्लिश रिविजन बैच आप चेक कर सकते हो। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको इस चैप्टर की पता है, बस आपको अब और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इतना सुन लिया आपने बहुत है, आपको क्वेश्चन आंसर प्रिपेयर कर लो, आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। फ्लेमिंगो बुक की सारी वीडियोस का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ठीक है। एक एक चैप्टर मैंने ऐसे ही पढ़ा दिया है कि मोस्ट, भाई BOARD EXAM है तो हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें पता होनी चाहिए। ये चैप्टर का अब आपको एक एक कोर पता है, आप अपना अगर इस वीडियो से चैप्टर पढ़ रहे हो, चैप्टर कंप्लीट है, बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो, आपका काम हो गया। ऐसे ही हर वीडियो बना दिया मैंने, last lesson, lost spring, deep water, सारे चैप्टर, पोएट्स पैनकेक 20 मिनट में 15 मिनट में मैंने पढ़ा दिया, इंटरव्यू भी। अब आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप जल्दी जाके उन वीडियोस को देखो, कवर करो उससे चैप्टर को, चैप्टर पूरा समझ में आ जाएगा। जो इंपॉर्टेंट बात जिस पे से क्वेश्चन बन के आ सकते हैं वो सब मैं पढ़ा चुकी हूँ ए टू जेड। ऐसा नहीं है इसके बीच में इस पूरे वीडियो में मैंने चैप्टर में कुछ लीव करा नहीं, एक एक बात हमारी कवर हो चुकी है, हर वीडियो में सारी बात कवर करके चैप्टर बन चुका है। जाके आप पढ़िए और फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो और बढ़िया प्रिपरेशन हो जाएगी। फिर मिलेंगे हम आपके BOARD EXAM का जब रिजल्ट आ जाएगा ना इंग्लिश में 100 और 100 उसकी पार्टी वीडियो में, ठीक है। तो चलो मैं चलती हूँ, बाय बाय, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का पहला चैप्टर द थर्ड लेवल। ये जो चैप्टर है इसके राइटर है जैक फिनी एंड गाइज ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, इसमें टाइम ट्रैवल भी है, सस्पेंस भी है, तो one of the most interesting chapter है ये आपकी बुक का। अब इस चैप्टर के थ्री मेन करेक्टर्स है, एक है चार्ली ऑफिस जाता है, ऑफिस से घर आता है, उसकी वाइफ है लूजिया और एक है उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड जिसका नाम है सैम। अभी देखो एक बार क्या होता है, चार्ली जो है, अ, न्यूयॉर्क में रहता है और ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन न्यूयॉर्क का एक बहुत बिजी स्टेशन है, इट्स वेरी फेमस स्टेशन, बहुत बड़ा है गाइज ये। तो चार्ली जब अपने ऑफिस से घर जा रहा होता है कई बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से ट्रेन लेता है, ठीक है। अभी एक दिन ऐसी होता है कि ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन गया होता है, वहाँ पे है सिर्फ दो लेवल, यानी कि एक लेवल है वहाँ पे ट्रेन है, दूसरा लेवल है वहाँ पे ट्रेन है। बट चार्ली के साथ क्या होता है, गलती से ये एक दिन क्या हो जाता है, ये एक थर्ड लेवल पे पहुंच जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की, जो एक्चुअली में है नहीं, पता नहीं ये कैसे पहुंच जाता है। तो आज हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि कैसे चार्ली जो है थर्ड लेवल पे पहुंचता है और जब ये बात वो अपने दोस्तों को, अपनी फैमिली को बताता है तो उनका क्या रिएक्शन होता है एंड
बाकी सब तो आपको चैप्टर में ही पता चलेगा। तो चलो शुरू करते हैं हम अपने इस चैप्टर को। तो जैसे ही चैप्टर शुरू होता है, नरेटर या चार्ली खुद अपनी पूरी कहानी हमारे को बता रहा है। चार्ली बताता है कि भाई दुनिया के मेरे जो जहाँ मैं रहता हूँ यूएसए, यूएसए का हर एक प्रेसिडेंट ना कसम खा के यही बोलेगा कि जो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है उसके दो ही लेवल है, फर्स्ट लेवल और सेकंड लेवल। बट मैं उनकी ये बात को नहीं मानता हूँ क्योंकि मैं थर्ड लेवल पे गया हूँ और मैंने थर्ड लेवल को देखा है। वैसे तो देखो दो ही स्टेशन है इस ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के, बट चार्ली थर्ड लेवल पे गया है और चार्ली ने थर्ड लेवल देखा है। अब आपको लग रहा होगा क्या हो गया इस चार्ली को, कोई पागल वागल तो नहीं हो गया ये, जब दो ही हैं तो तीसरे पे ये कैसे चला गया है। तो चार्ली कहता है हाँ मेरे को भी ऐसे ही लगा था स्टार्टिंग में कि मैं पागल हो गया हूँ, तो मैं अपने अपना जो है ऑब्वियस स्टेप ले चुका हूँ। ऑब्वियस स्टेप मतलब हाँ मैंने साइकेट्रिस्ट के पास जाके अपना चेकअप कराया, मेरा दोस्त ही है वो साइकेट्रिस्ट, और उसने मुझे बताया इसका रीज़न कि ऐसे कैसे मैं एक थर्ड लेवल पे पहुंच गया। तो देख सकते हो आप ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन की फोटो है, दो ही लेवल है यहाँ पे। चार्ली पता नहीं कहाँ से थर्ड लेवल पे पहुंच गया पुराने ज़माने में कहीं पे। तो जब वो अपने साइकेट्रिस्ट से जाके ये बात पूछता है कि ऐसे कैसे मैं थर्ड लेवल पे पहुंचा हूँ, तो उसका साइकेट्रिस्ट बताता है कि तुम ना एक अपनी आजकल की लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं हो, और ये जैसे तुम थर्ड लेवल पे पहुंच गए हो ये क्या है, ये एक वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट है, यानी कि तुम एक खुली आंखों से सपना देख रहे हो, और तुम ये खुली आंखों से सपना इसलिए देख रहे हो क्योंकि तुम अपनी लाइफ में खुश नहीं हो, तुम दुखी हो। तो चार्ली कहता है जब मेरी वाइफ ने ये बात सुनी कि मैं अपनी लाइफ से खुश नहीं हूँ, मैं दुखी हूँ, तो एक बारी को तो मेरी वाइफ गुस्सा हो गई मेरे से कि ये ऐसे क्यों बोल रहा है कि हम तो इतने हैप्पी मैरिड कपल हैं। बट फिर उसका दोस्त उसे समझाता है कि आजकल का जो ज़माना है ना, अभी तो चार्ली का हमारे से भी पुराने वाले ज़माने का है, तो वो कहता है, उसका चार्ली का दोस्त बताता है, साइकेट्रिस्ट बताता है कि भाई आजकल का जो ज़माना है, ये जो मॉडर्न वर्ल्ड है, इसमें बहुत फियर है, वॉर है, वरीज है, लोग टेंशन में लगे रहते हैं, भागदौड़, ऑफिस जाना है, ऑफिस से आना है, पैसा कमाना है, प्रमोशन चाहिए, ये वो, इस भागदौड़ में तुम लगे हुए हो और इस वजह से तुम बहुत ज़्यादा बर्डन कर लिया तुमने अपने आप दिमाग को, तो इसलिए तुम्हारे दिमाग ने एक अपना रिलीफ सोचा है, ये रियलिटी से दूर भागने के लिए तुमने खुली आंखों से सपना देखा है थर्ड लेवल पे जाने का, ऐसा एक्चुअली में कुछ है नहीं। चार्ली कहता है हाँ मैंने उसकी बात सुन तो ली थी बट मुझे उसकी बात पे कोई यकीन नहीं हुआ था। दूसरा उसका दोस्त ये भी बताता है कि चार्ली रियलिटी से भागता है। आपने देखा है ना मॉडर्न वर्ल्ड कैसा हो गया, कभी हम भी बहुत ज़्यादा प्रेशराइज हो जाते हैं, तो साइकेट्रिस्ट यही बोलते हैं कि चार्ली तुम बहुत प्रेशराइज हो चुकी हो लाइफ की, ये सब चीज़ों को तुम झेल नहीं पा रहे हो, इसलिए तुमने ऐसा सपना देखा कि तुम थर्ड लेवल पे पहुंच गए हो। और दूसरा वो बताता है कि जो तुम स्टैम्प कलेक्ट करते हो, अब जो चार्ली है उसका एक और हॉबी है, वो स्टैम्प्स को कलेक्ट करता है। स्टैम्प पता है ना आपको, जो एनवेलप पे लग के आते हैं पोस्ट वाले, वो उनको कलेक्ट करता है। तो उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड बताता है कि ये जो भी तुम्हारी हॉबी है स्टैम्प को कलेक्ट करने की, ये भी एक टेम्परेरी रिफ्यूज है रियलिटी से, ये भी तुम क्या है कि रोज़ की ज़िंदगी से तुम्हें दूर होना है तो तुम वो स्टैम्प कलेक्शन करना स्टार्ट कर देते हो, तुम आजकल अपनी लाइफ से खुश नहीं हो, वो भी तुम इसलिए ही कर रहे हो। तो चार्ली हमें बताता है देखो मेरे सारे फ्रेंड ने, साइकेट्रिस्ट ने और बाकी सबने यही कहा कि थर्ड लेवल भी नहीं है और ये जो तू स्टैम्प वैम्प भी कलेक्ट करता है ना इसलिए कर रहा है क्योंकि तू परेशान है अपनी ज़िंदगी से। बट चार्ली हमें बताता है, कहता है मैं इनकी बातों पर ना बिल्कुल भरोसा नहीं करता हूँ। देखो भाई बात ऐसी है कि मेरे दादाजी भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे और वो तो पुराने ज़माने के थे, उनके समय में तो कोई वॉर वोर भी नहीं हुए थे, वो अपने घर पे मज़े में आराम से रहते थे, उन्हें कोई टेंशन ही नहीं थी अपनी ज़िंदगी में।
वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे तो कहता है वो तो कोई भाग नहीं रहे थे ना, उनको भी शौक था। तो उसको अपनी साइकेट्रिस्ट की ये बात सही नहीं लगती है कि स्टैम्प कलेक्शन उसका परेशान है, वो इसलिए करा है। दूसरा वो बताता कहते हैं प्रेसिडेंट रूजवेल्ट हैं, जिन्होंने वर्ल्ड वॉर वन में अमेरिका को विक्ट्री दिलाई थी, वो कहता है वो भी करते थे स्टैम्प कलेक्शन। अब भैया वो इंसान परेशान थोड़ी था अपनी लाइफ से, वो तो इतने लॉजिकल इंसान थे तो वो भी करते थे। तो चार्ली को ये बात सही नहीं लगती कि स्टैम्प कलेक्शन परेशानी में वो कर रहा है। तो चार्ली कहता है जो भी है उनको उनका तो यही सोचना था। और मैं एक बार थर्ड लेवल पे गया था, तो चलो मैं तुम्हें बताता हूँ मैं थर्ड लेवल पे पहुंचा कैसे था। अब हमारे को डिस्क्लोज होगा कि चार्ली थर्ड लेवल पे कैसे पहुंचा था। तो चार्ली बताता है कि एक दिन की बात है, समर की बात है, मेरे को ऑफिस से देर हो गई थी आने में, तो मैंने सोचा मैं भाग भाग के जा रहा था, मुझे जल्दी घर जाना था, लूजिया से मिलना था, अपनी वाइफ से मिलना था, ऐसे घर जाके कहता है मेरे को, मैंने सोचा कि बस से जाने में तो देर लग जाएगी, तो मैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन का सबवे ले लेता हूँ। सबवेज देखिए ना अपने नीचे बिल्कुल हूँ अंदर होते हैं सबवे के अंदर जाके। तो कहता है मैंने वो बर्गर वाला मत सोचना, सबवे होते हैं कि आपका रास्ता जो है वहाँ ट्रैफिक व्रैफिक नहीं होता, तो आप आराम से जा सकते हो। तो कह रहा मैंने सोचा मैं सबवे से चला जाऊँगा, तो मैंने ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में कहाँ से एंटर करा, मैंने वैंडरबिल्ट एवेन्यू से एंटर करा। और आप यहाँ देखो मुझे एक फ़ोटो भी मिल गई है ऐसे वैंडरबिल्ट एवेन्यू लिखी हुई ही। देखो इतना सुंदर है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, बहुत हिस्टोरिकल है ये। ऐसे यहाँ पे अलग अलग से रास्ते बने हुए हैं डोर वाले ऐसे। तो कहता है मैं यहाँ से एंटर कर गया, पहले फर्स्ट लेवल I, first level से ट्रेन चलती है नॉर्मल ट्वेंटी सेंचुरी की, फिर सेकंड लेवल से सब अर्बन इलाकों की ट्रेन चलती है। सब अर्बन मतलब एक तो न्यूयॉर्क सिटी होगी ना, तो उसके जो पास वाले इलाके हैं उसकी सेकंड लेवल से ट्रेन चलती है। चार्ली को कहाँ जाना था, चार्ली को सबवे पे जाना था। तो चार्ली कहता है मैंने फर्स्ट लेवल सेकंड लेवल देखा और मैं मुड़ा एक डोरवे की तरफ, एक आर्क्ड डोरवे था। आर्क मतलब क्या होता है, देखो ये होता है आर्क, आर्क बना हुआ है ना ऐसे सेमी सर्कल टाइप का। कहता है एक ऐसा पैसेज सा था, मैं वहाँ पे मूव करा और मैं वहाँ अंदर चलने लग गया। अब चार्ली हमें बताता है कि वो ना बहुत बार घूमता रहता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में। कई बार वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन ना, आप यहाँ फोटोज़ में देखो कि कितना ह्यूज है ये स्टेशन, अलग अलग रास्ते इसमें बहुत सारे हैं। तो चार्ली कहता है मैं बहुत बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे ना खो भी जाता हूँ। एक बार क्या हुआ, उसने कोई एक ऐसा रास्ता पकड़ लिया, जैसे तुम्हें गलियाँ, तुम किसी अलग गली में चले जाओ और कहीं और निकल जाते हो ना, वैसी। तो चार्ली कहते हैं एक बार मैंने एक रास्ता पकड़ा, मैं वहाँ पे चल के जाता रहा जाता रहा और देखा मैं कहाँ निकला, रूजवेल्ट होटल की लॉबी में निकला, यानी कि एक होटल की लॉबी में पहुँच जाता है। कह रहा एक बार मैंने कोई एक रास्ता पकड़ लिया वहाँ से, वहाँ से मैं इतनी दूर फोर्टी सिक्स स्ट्रीट पे जाके बाहर निकला, तीन ब्लॉक्स अभी थी वो। तो उसको ऐसा लगता था कि जो ये पूरा का पूरा ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है ये एक पेड़ की तरह बढ़ता जा रहा है। अब देखो तुम चार्ली की इमेजिनेशनों में क्या चल रहा है, उसे लग रहा है जो पूरा का पूरा ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन है वो कैसा हो चुका है, कभी कोई रास्ता कहीं निकल रहा है, कभी कोई रास्ता कहीं निकल रहा है। तो उसको लगता है ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन क्या कर रहा है, जैसे एक पेड़ अपनी जड़ों को, कोई पूरे पुराने पेड़ होते हैं ना गाइस, वो अपनी जड़ों को बहुत फैलाते रहते हैं। तो चार्ली कहते हैं मुझे ऐसा लगता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन अपने कॉरिडोर्स, ये कॉरिडोर जैसा जा रहा है ना, उसको लग रहा है कि ये कॉरिडोर्स अपना बढ़ाया जा रहा है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन। अपने मन में सोचता है शायद कोई एक दिन ऐसा आएगा कि एक कॉरिडोर वहाँ खुल जाएगा, कहाँ पे, जो टाइम स्क्वायर है ना, टाइम स्क्वायर फोटो में देखा होगा वहाँ एलईडी स्क्रीन्स लगी होती है और एड्स चल रहे होते हैं। तो चार्ली कहता है पता चलेगा एक दिन एक कॉरिडोर वहाँ खुल जाएगा, एक कॉरिडोर सेंट्रल पार्क में खुल जाएगा। तो उसकी इमेजिनेशन ऐसी है कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन अपने आप अपने कॉरिडोर बढ़ाए जा रहा। अब तुम सोचोगे क्या पागल आदमी है ये, तो कहता है हाँ मैंने को भी लग रहा था कि मेरी पागलों वाली सोच है, तो मैंने कभी अपने साइकेट्रिस्ट को इस चीज़ के बारे में नहीं बताया। अब वो वापस आता है पॉइंट पे और बताते हैं हमारे को कि वो थर्ड लेवल पे कैसे पहुंचा। कह रहा मैं इस कॉरिडोर में चल रहा था तो एक लेफ्ट की तरफ को मैं मुड़ा, और जब मैं लेफ्ट की तरफ को मुड़ा तो इतना लंबा गलियारा आ गया, इतना लंबा पैसेज आ गया और मैं वहाँ चलने लगा। कह रहा मुझे लग रहा था कि मैं किसी गलत रास्ते पे हूँ, ये सबवे की तरफ नहीं जा रहा है, बट फिर भी कह रहा मैं चलता रहा, कोई भी नहीं था। कह रहा उस पैसेज में मेरे को मेरे फुटस्टेप्स की आवाज़ आ रही थी चलने की, काफ़ी देर हो गई, मैं चलता रहा चलता रहा चलता रहा। तो फिर क्या होता है, कहता है मुझे आवाज़ें आने लगती है, ट्रेन की आवाज़ आती है और कुछ लोगों के बात करने की आवाज़ आती है, तो उसे लगता है चलो ठीक है मैं सही जगह पे ही पहुँचूंगा। जैसे ही वो पैसेज एंड होता है तो वो कहता है दो सीढ़ियाँ मैं उतरता हूँ, तो चार्ली ना दो सीढ़ियाँ उतरता है और एक लेवल आ जाता है, यानी कि वहीं जहाँ पे ट्रेन व्रेन होती है वो जगह आ जाती है।
और एक
कहता है पहले मेरे को एक बारी लगा कि ये सेकेंड लेवल है, बट चार्ली गाइस वहाँ ध्यान से देखता है, वो जगह बहुत डिफरेंट थी। वहाँ पे जो विंडो थी ना टिकट लेने वाली वो बहुत कम थी, जैसे उसके फर्स्ट लेवल पे तो बहुत सारी होती होंगी, बहुत बड़ा है गाइस एक ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, तो कह रहा टिकट विंडो बहुत कम थी, जो ट्रेन के डोर्स थे वो भी बहुत कम थे, तो वो कंफ्यूज होता है। फिर वो कहते हैं मैंने सोचा मैं इन्फॉर्मेशन बूथ को देखता हूँ जाके, तो वो इन्फॉर्मेशन बूथ को जब देखते हैं कहते हैं वो बड़ा पुराना सा था, लकड़ी का बना हुआ था, और उसके अंदर जो आदमी बैठा था उसने ग्रीन कलर का चश्मा लगा रखा था और उसके जो स्लीव्स थी उसमें प्रोटेक्टर्स पहन रखे थे, यानी कि वो पुराने ज़माने का ड्रेसअप हो रखा था, और वो जो इन्फॉर्मेशन वाला बूथ था वो भी पुराने ज़माने का। तो भैया टाइम ट्रैवल हो चुका है यहाँ पे अभी। तो भाई चार्ली बड़ा हैरान, भाई ये क्या चक्कर है, कहाँ पहुँच गया मैं। फिर वो देखता है कि वहाँ पे ना लाइट जल रही थी, जो लाइट्स लगी होती है ना, कह रहा लाइट ऐसे फ्लिकर कर रही थी जैसे कैंडल फ्लिकर करती है ना। कह रहा मैंने ध्यान से देखा ये मेरी आंखें ऐसी हो रही है, लाइट फ्लिकर कर रही है। तो वो देखता है कि वो गैस लाइट थी। गाइस आजकल इलेक्ट्रिकल लाइट होती है ना, बिजली से चलती है, वो गैस से जलने वाली लाइटें थी। चार्ली और हैरान, कहता है वहाँ कोने में ना ब्रास के स्पिटॉन्स पड़े हुए थे। स्पिटॉन मतलब कि लोग पान और तंबाकू खाते हैं ना, तो उसको स्पिट करने के लिए ब्रास के वो ऐसे वो बड़े से वेसल्स पड़े हुए थे कि जिसमें आप उसको स्पिट कर सकते हो, भाई ड्राइंग मत करो दीवारों के ऊपर, उसमें स्पिट कर दो, तो वो रखे हुए थे। और कहते हैं एक आदमी मेरे बराबर में से निकल के गया, उसने सोने की घड़ी निकाली अपनी जेब में से। भाई सोने की घड़ी तो, तो पुराने ज़माने में ही लोग करते होंगे, ठीक है। और फिर वो कहते हैं मैंने एक आध आदमी को देखा, उसने भी पुराने ज़माने के कपड़े पहन रखे थे, ऐसा कोट पहन रखा था। कैसा कोट था उसका, कह रहा डर्बी कोट पहन रखा था डबल बटन वाला, और उसने जो हैट पहन रखी थी वो भी पुराने ज़माने वाली थी। और सब लोग वहाँ एटीन नाइन्टीज़ के स्टाइल में तैयार होकर रखे थे। एक लड़की आती है, कह रहा वो भी पुराने ज़माने के स्टाइल में तैयार थी, उसने मटन स्लीव्स वाले कपड़े पहन रखे थे। यहाँ फोटो में देख सकते हो क्या होती है मटन स्लीव्स। तो उसके जैसे अगर आप उस पुराने ज़माने के लोगों को देखोगे ना तो आप पहचान जाओगे गाइस कि पुराने ज़माने का फैशन है। वैसे ही चार्ली पहचान जाता है भाई ये पुराने ज़माने के लोग हैं। वो वहाँ पे जितने भी सब लड़के थे ना, आदमी जो थे, उनकी इतनी बड़ी बड़ी साइड विस्कर्स थे, यहाँ पे विस्कर रखते थे पुराने ज़माने में, ऐसे बियर्ड थी उनकी, ऐसी दाढ़ी थी। तो कहता है भाई कुछ तो गड़बड़ है, चार्ली देखता है। फिर वो कहता है जैसे ही मैंने पीछे ट्रेन को देखा तो मुझे यकीन हो गया कि हाँ मैं कहीं और पहुँच चुका हूँ, ये कुछ और ज़माना है। ट्रेन कौन सी थी वहाँ पे, वो कहते हैं करियन एंड आइव्स लोकोमोटिव। आप यहाँ फोटो में देखो, ये ट्रेन ऐसी होती है, फनल शेप ट्रेन होती है, कोयले से चलती है ये ट्रेन। वो जैसे थॉमस आता था ना बचपन में कार्टून हमारा, वैसे वो कहता है ये वाली ट्रेन को देखकर मुझे लगा कि भाई ये तो ट्रेन हमारे ज़माने वाली नहीं है। तो चार्ली ना गाइज वहाँ का पूरा एटमॉस्फेयर देख के कि पुराने ज़माने की ट्रेन है, लोगों ने कपड़े पुराने ज़माने के पहने हैं, उसको यकीन हो चुका था कि अब मैंने कुछ टाइम ट्रैवल कर लिया है। अब एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ जो मैंने स्टार्टिंग में नहीं बताई थी फॉर अ रीज़न। अब चार्ली ने कैसे कपड़े पहने थे आप ये देखो। चार्ली ने क्या पहन रखा था, कह रहा मैंने पहन रखा था एक टैन गार्बेटाइन सूट। गार्बेटाइन एक टाइप का कपड़ा होता है, उसने उसका सूट पहन रखा था टैन कलर का, ब्राउनिश से कलर का, और एक स्ट्रॉ हैट पहनी हुई थी उसने, उसके ऊपर एक हेडबैंड लगा हुआ था। कह रहा मैं भी मेरे जैसे ना, मतलब मेरे ज़माने में मेरे स्टाइल के ही कपड़े सब लोगों ने पहन रखे थे। और वो बताता कह रहा मेरे का कोई मतलब नहीं था कि मेरे को थर्ड लेवल पे पहुंचना है, मेरे को एस्केप करना है, मेरे को बस घर जाना था अपनी वाइफ के पास। उसे समझ में ही नहीं आता है कि वो कैसे इस थर्ड लेवल पे पहुंचता है। वो आप सब अभी पढ़ चुके हो कि कैसे पहुंचा वो। वो एक डोरवे से वहाँ से लेफ्ट की तरफ मुड़ गया और वो वहाँ पे पहुँच गया है। अब वहाँ पे लोगों ने कैसे कपड़े पहन रखे हैं ये आपको मैंने बताया कि वहाँ पे जो सब लोग थे उन्होंने डबल बटन वाले कपड़े पहन रखे हैं, उन्होंने स्ट्रॉ हैट पहन नहीं पहन रखी थी, उन्होंने डर्बी हैट पहनी हुई थी। तो हैट में भी डिफरेंसेस थे। तो जैसे जैसे ज़माना बदलता है, फैशन सेंस बदलती रहती है ना, तो वो देखकर चाइन जो हमारा चार्ली है उसको यकीन हो जाता है कि भाई मैंने टाइम ट्रैवल करा है। तो ये कपड़ों का डिफरेंस आप याद रखना कि चार्ली ने क्या पहन रखा था, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, और जो लोग थर्ड लेवल पे थे ना उन्होंने क्या कपड़े पहन रखे थे। तो चार्ली को अब समझ में आ रहा था कि मैंने टाइम ट्रैवल कर लिया है। और फिर चार्ली फिर भी अपने आप को ना यकीन दिलाने के लिए क्या करता है, अब अगर आप कभी पुराने ज़माने में पहुंचना तो जाके न्यूज़पेपर को चेक करना चाहिए। तो गाइस चार्ली भी वही करता है, कह रहा वहाँ पे कोने में एक लड़का था, उसके पास बहुत सारे न्यूज़पेपर्स के बंडल थे, तो मैंने वहाँ जाके वहाँ उस न्यूज़पेपर को झाँका, उसका नाम क्या था, द वर्ल्ड. वो कहता है द वर्ल्ड न्यूज़पेपर है चार्ली के ज़माने में, वो ट्वेंटी सेंचुरी है चार्ली। कह रहा है ये तो पता नहीं कब से छपना बंद हो चुका है ये अखबार, और वो वाले अखबार को देखकर तो मुझे यकीन हो गया कि भाई मैंने टाइम ट्रैवल कर लिया है। वो अखबार पे कौन सी खबर छपी हुई थी वो भी आपको याद रखनी है। वो अखबार था द वर्ल्ड, लिखते रहो साइड साइड में, ठीक है। कौन सा वाला अखबार था वो, उसका नाम था उस वाले उसका द वर्ल्ड, और उसके ऊपर प्रेसिडेंट क्लीवलैंड की एक खबर जो है वो लिखी हुई थी। वो कह रहा उसमें ना जो है मैंने चेक करा उसको तो वो 11 जून 1894 का था। तो भाई वो कहाँ पहुँच गया था, चार्ली है नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी का, और पहुँच गया कहाँ वो नाइनटीन सेंचुरी में, यानी कि 1894 में। और अखबार पे डेट डली हुई थी 11 जून, और जो न्यूज़ थी उसमें वो किसकी थी, प्रेसिडेंट क्लीवलैंड की। तो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं कि कौन से वाले प्रेसिडेंट की न्यूज़ छपी हुई थी द वर्ल्ड में, तो प्रेसिडेंट क्लीवलैंड की थी, डेट क्या थी 11 जून 1894। तो जो अब जो चार्ली को शक हो रहा था ना मैंने टाइम ट्रैवल कर लिया है, उसका शक गाइस यकीन में बदल जाता है कि मैं पहुंच चुका हूँ 1894 में। बट देखो अब चार्ली डरा नहीं उस समय पे, चार्ली के दिमाग में काफ़ी खतरनाक सा आइडिया आता है। चार्ली कहता है वैसे भी आपने को पता चल ही चुका है कि वो अपनी लाइफ से खुश नहीं है, रोज़ भाग दौड़ वाली ज़िंदगी से। तो चार्ली कहता है मैंने सोचा कि मैं जाके ना यूएसए के किसी भी कोने की किसी भी स्टेट की दो टिकट्स खरीद लेता हूँ अपनी और अपनी वाइफ के लिए, और दोबारा यहाँ ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पे आऊँगा और मैं वहाँ पुराने ज़माने में 1894 में रहने लगूंगा। वो कहते हैं 1894 में वर्ल्ड वॉर से बहुत पहले की बात है ये।
ना ही वर्ल्ड वॉर टू हुआ था, ना ही वर्ल्ड वॉर वन हुआ था। तो वो डिसाइड करता है कि वो गैलिसबर्ग इलिनॉइस की टिकट खरीद लेगा। देखो ये जो टाउन है गैलिसबर्ग इलिनॉइस, वो चार्ली को बहुत ज़्यादा पसंद है। वो कहता है वो इतना बड़ा टाउन है, वहाँ पे जो लोग हैं बहुत खुश रहते हैं, वहाँ बहुत अच्छा ग्रीनरी है, लोगों के बड़े बड़े फार्म है, बड़े बड़े बंगलों जैसे घर हैं और वो केयर फ्री ज़िंदगी जीते हैं। एटीन नाइन्टीज़ की बात है ये। तो वो कहता है मैंने सोचा कि अब मैं जब यहाँ पहुँच गया हूँ तो मैं गेलिसबर्ग की टिकट ले लेता हूँ, क्योंकि वहाँ पे जो लोग हैं ना अपनी लाइफ को बहुत फन और एंजॉय करते हैं, जो चार्ली करना चाहता है। और भी बताता है वो हमें गेलिसबर्ग के लोगों के बारे में, कहता है वहाँ पे क्या होता है शाम को गेलिसबर्ग में ना, गेलिसबर्ग में लोग शाम को अपने घरों के बाहर बैठते हैं, जो मेन होते हैं वो आराम से सिगरेट विगरेट फूक रहे होते हैं और साथ में उनकी वाइफ बैठ के जो है पंखे बना रही होती है, पाम की लीव्स के गाने शाने गा रहे होते हैं और मज़े कर रहे होते हैं, वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होते हैं। ऐसे नहीं ऑफिस भाग रहे हैं, ऑफिस से आ रहे हैं। तो उसको लगता है कि भाई अब जब मैं यहाँ टाइम ट्रैवल करके आ गया हूँ तो दो टिकट ले लेता हूँ, कुछ दिनों बाद आऊँगा अपनी वाइफ के साथ, एटीन नाइन्टीज़ में ही जाके सेटल हो जाऊँगा। तो देख लो इतना दुखी है वो अपनी लाइफ से कि वो पुराने ज़माने में जाके सेटल होने को तैयार है। तो और गेलिसबर्ग इलिनॉइस में बचपन में उसके दादाजी रहा करते थे, तो इसलिए उसका मन करता है कि मैं वहाँ की टिकट ले लेता हूँ। तो इस इमेजिनेशन आप सोचो कि भैया वो थर्ड लेवल पे पहुँचा और वो उस समय इतना एक्टिव है उसका माइंड कि उसने सोच लिया चलो मैं टिकट लेता हूँ। तो वो जाता है टिकट बूथ पे, वहाँ जाके जो आदमी बैठा होता है उससे कहता है मुझे दो टिकट दे दो गेलिसबर्ग इलिनॉइस की। कह रहा मैंने दो कोचेज मांगे और वो कह रहा वो मेरा किराया देख रहा था कितना लगेगा। इतने में वो जो टिकट देने वाला जो आदमी होता है वो चार्ली को देखता है और चार्ली के कपड़ों को देख के ऐसी शक्ल बनाता है, क्योंकि चार्ली ने तो नए ज़माने के कपड़े पहने होते। कह रहा मेरा जो हेडबैंड था ना और मेरी जो हैट थी वो उसको देखता है और फिर उसने मुझे बताया कितने पैसे थे। कह रहा मैंने उसको पैसे निकाल के दे दिए। ओके गाइस, तो चार्ली ना उस आदमी को पैसे देता है और जैसे ही आदमी वो पैसे देखता है जो टिकट काउंटर पे बैठा होता है, वो पैसे देख के कहता है are you trying to skin me, मेरा पागल बनाना, मेरे पागल बनाने की जरूरत नहीं है, ये पैसे नहीं है। अब आप सोचो वो ऐसा क्यों कह रहा है कि ये पैसे नहीं है, क्योंकि गाइस चार्ली पुराने ज़माने में गया था, पुराने ज़माने में अलग नोट चल रहे थे, चार्ली के पास नए ज़माने के नोट थे। वो कहता है मैंने ड्रॉर में देखा, ड्रॉर में तो भैया एटीन नाइन्टीज़ के नोट पड़े हुए थे, इतने बड़े बड़े नोट। तो यहाँ पे आप देखो पुराने ज़माने में, अब हमारा भी दस रुपये का नोट आपने देखा पुराने ज़माने का कभी इतना बड़ा हुआ करता था, इतना बड़े पेपर पे होता था। तो वो कह रहा वो ओल्ड स्टाइल बिल्स वहाँ पे थे इतने बड़े बड़े, और अब मैं समझ गया था कि भैया ये तो नए ज़माने के नोट में थे, इससे तो मुझे टिकट मिलने नहीं वाली है। चार्ली कह रहा मैंने उससे अपने पैसे वापस लिए और मैं भगा वहाँ से, क्योंकि मुझे एटीन नाइन्टी फोर की जेल में नहीं जाना था। कह रहा जेल तो भैया उस ज़माने की भी अच्छी नहीं थी। तो चार्ली भाई इस तरीके से अपने थर्ड लेवल से वापस आ जाता है। बट उसने अब अपने मन में ठान ली थी कि उसको चाहिए दो टिकट गेलिसबर्ग इलिनॉइस जाने के लिए। तो वो कहता है अगले दिन जब मेरा ऑफिस का ब्रेक टाइम था, लंच ब्रेक था, तो मैं गया अपने अकाउंट से, मैंने तीन सौ डॉलर मेरी जमा पूंजी थी अपनी, इतना ही था मेरे पास तीन सौ डॉलर, मैंने वो तीन सौ डॉलर निकलवा लिए। समझ गए। चार्ली उस दिन थर्ड लेवल पे तो उसे टिकट नहीं मिली ना, वो भाग के आ गया उस दिन, क्योंकि उसके पास पुराने ज़माने के नोट नहीं थे। अगले दिन ऑफिस के लंच ब्रेक में उसने अपने सारे के सारे पैसे अपने अकाउंट से बाहर निकलवाए और कह रहा मैं गया एक ओल्ड शॉप पे जहाँ पे पुराने ज़माने के नोट मिलते थे। कह रहा मैंने अपने तीन सौ डॉलर दिए और मुझे पुराने ज़माने के दो सौ से भी कुछ कम डॉलर मिले। आप पुराने ज़माने के नोट अगर खरीदने जाओगे तो वो महंगे मिलेंगे।
कह रहा मैंने उन तीन सौ डॉलर से ना दो सौ से भी कम मेरे पास आए थे, मैंने वो ले लिए, बट मुझे ऐसी कोई टेंशन नहीं थी क्योंकि गेलिसबर्ग इलिनॉइस में उस ज़माने में बहुत महंगाई नहीं थी, तेरह सेंट्स में इतने सारे एग्स मिल जाते थे, तो दो सौ डॉलर में भी मेरा काम वहाँ हो जाता, दो सौ से भी कम मिले थे उसे पुराने ज़माने वाले नोट। कहता मेरा काम हो जाता, मैंने रखे पैसे जेब में। और उसके बाद अनफॉर्चुनेटली गाइस चार्ली को कभी वो थर्ड लेवल मिला ही नहीं। उसने पैसे तो बदलवा लिए अपने पुराने ज़माने के, अपने जेब में पैसे रख के वो रेडी हो गया कि जिस दिन मुझे थर्ड लेवल मिल गया अगर, तो मैं वहाँ से टिकट खरीद लूँगा और अपनी वाइफ के साथ पहुँच जाऊँगा इलिनॉइस गेलिसबर्ग। बट उसके बाद कभी उसे मिला, कह रहा मैंने इतना ढूंढा थर्ड लेवल को, इतना ढूंढा, मुझे नहीं मिला। कह रहा एक दिन ऐसा आया कि मेरी वाइफ ने मुझे मना कर दिया कि मैं इस थर्ड लेवल को ना ढूंढूं क्योंकि वो मेरे मेंटली बहुत इफेक्ट कर रहा था मेरे को, तो मैंने ढूंढना छोड़ दिया और मैंने फिर से अपना स्टैम्प कलेक्ट करना शुरू कर दिया। बट कहते हैं अब एक ऐसा समय आ चुका है कि अब मैं और मेरी वाइफ हर वीकेंड पे खुद जाते हैं थर्ड लेवल को ढूंढने, क्योंकि अब हमें यकीन हो चुका है कि थर्ड लेवल है। अब तो अब ऐसा क्या हुआ कि लूजिया और जो उसका वो हस्बैंड है चार्ली, दोनों के दोनों क्यों ढूंढ रहे हैं थर्ड लेवल को, अब आप ये समझो। अभी तक तो उसको सबने कहा था थर्ड लेवल नहीं है, थर्ड लेवल नहीं है, उसकी वाइफ मना कर रही थी उसको थर्ड लेवल मत ढूंढ, बट अब ऐसा क्या हुआ है कि जो वो खुद जाके उसके साथ थर्ड लेवल ढूंढ रही है, ये देखते हैं। तो वो कहता आता है कि भाई मेरा एक दोस्त है जिसका नाम है सैम, वो गायब हो गया, हमने उसे ढूंढा बट वो गायब हो गया है और सडनली किसी को पता नहीं है उसके बारे में। और अब चार्ली कहता है एक दिन क्या हुआ, मैंने अपना फर्स्ट डे कवर्स का कलेक्शन चेक करना स्टार्ट करा। फर्स्ट डे कवर क्या होता है आप ये समझो, जब भी कोई स्टैम्प कलेक्टर्स होते हैं ना, तो पहले दिन अगर कोई स्टैम्प लॉन्च होता है तो वो उस स्टैम्प को एक एनवेलप पे लगाते हैं, अंदर कुछ लिखते नहीं है, लेटर नहीं लिखते हैं, उस स्टैम्प को एनवेलप पे लगाते हैं और खुद के ही एड्रेस पे उसे सेंड कर देते हैं कि उनके पास वो स्टैम्प आ जाए। इसको कहते हैं फर्स्ट डे कवर्स। तो चार्ली कहता है मैं अपने पुराने जो है फर्स्ट डे कवर्स चेक कर रहा था, वो मेरे दादाजी का ही कलेक्शन है, उसी को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ, तो उसमें बहुत सारे फर्स्ट डे कवर्स थे। फिर बट उसमें मुझे एक फर्स्ट डे कवर दिखता है जो आज से पहले कभी मैंने नहीं देखा। जब उसका दादाजी का कलेक्शन है तो पहली बार तो नहीं देख रहा होगा उसको, वो उसको बहुत बार देखे हुए उसने अपने सारे के सारे वो वाले फर्स्ट डे कवर्स। कह रहा बट मैं फिर से जैसे आप अभी कभी आपके पास कोई कलेक्शन होगा तो दोबारा स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखती हो ना, तो चार्ली भी ऐसे ही दोबारा देख रहा होगा अपने सारे कलेक्शन को। तो आज उसे एक नया सा वहाँ पे एक फर्स्ट डे कवर दिखता है जो आज से पहले उसने कभी नहीं देखा था। कह रहा मैंने उस फर्स्ट डे कवर को उठाया, उस पर एक सिक्स सेंट्स का स्टैंप लगा हुआ था, डल ब्राउन कलर का, उस पर प्रेसिडेंट गैरी फील्ड की फोटो थी। कह रहा मैंने कहा ये तो पहली बार देखा है, आज से पहले तो इसको कभी देखा नहीं है, किसके एड्रेस पे आया हुआ था, वो उसके दादाजी के घर के एड्रेस पे आया हुआ था। तो कह रहा मैंने उसको ओपन करा और जब मैंने उसे ओपन करा वो खाली नहीं था, उसके अंदर एक लेटर था, वो लेटर की फ़ोटो आप यहाँ पे देख लो। और यहाँ भैया जो हमारा चार्ली था वो हक्का पक्का हो जाता उसे देख के। कह रहा उसको मैंने देखा वो किसकी तरफ से था, वो मेरा वही जो दोस्त सैम है ना उसकी तरफ से था वो लेटर, और वही मेरा दोस्त जो गायब हो चुका उसने वो मुझे भेज रखा था। उस लेटर में क्या लिखा था, वो सैम ने वो लेटर लिखा था, चार्ली और लूजिया के लिए वो उनको बताता है कि देखो चार्ली और लूजिया, मैं टाइम ट्रैवल करके थर्ड लेवल से ट्रेन लेके गेलिसबर्ग इलिनॉइस पहुँच चुका हूँ। यहाँ ज़िंदगी मेरी बहुत मस्त चल रही है, यहाँ के लोग बड़े सही हैं, शाम को बैठ के गाना गाते हैं, अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं, पार्टी करते हैं। अभी शाम को मुझे किसी ने बाहर बुलाया भी है लेमनेड पार्टी के लिए, मैं अपनी लाइफ को यहाँ बहुत एंजॉय कर रहा हूँ, तुम लोग भी थर्ड लेवल ढूंढो और जल्दी से थर्ड लेवल पे आ जाओ। अब यहाँ पे चलता है भैया टाइम ट्रैवल का सीन, इसको आपको समझना पड़ेगा, जैसे टाइम ट्रैवल वाली मूवी में समझना पड़ता है ना एंड में कि क्या कैसे हुआ, अब आप भी ये बात समझो। देखो जो उसका दोस्त सैम था वो पहुंच गया 1894 में थर्ड लेवल से ट्रेन लेके, ठीक है। अब उसने वहां से वो जो है लेटर लिख के भेजा चार्ली के दादाजी के एड्रेस पे, ठीक है। उसने तो अभी भेजा है बट वो चार्ली के दादाजी के कलेक्शन में रखा हुआ था। पहले तो चार्ली को नहीं दिखा होगा ना, क्यों नहीं दिखा होगा? क्योंकि सैम तो अभी अभी गया है, उसने अभी अभी लिखा और उसके कलेक्शन में वो आ गया। ये टाइम ट्रैवल मूवीज़ में जैसे भैया समझ में नहीं आता ना ये कैसे हुआ, तो बैठ के ज़रा इस चीज़ पे गौर करो। जब सैम वहाँ पहुँच गया तो 1890s में उसने वो लेटर लिखा 1894 में और चार्ली के दादा के एड्रेस पे भेज दिया। फिर चार्ली के दादा ने अपने कलेक्शन में रख लिया होगा, बट वो आज चार्ली को इसलिए क्यों दिखा क्योंकि अभी अभी कुछ समय पहले ही तो सैम गायब हुआ है, तो उसी समय में वो उसके कलेक्शन में आ गया है। तो कह रहा मैंने उस लेटर को जब से पढ़ा है उसके बाद से मैंने और लूजिया ने थर्ड लेवल को ढूंढना शुरू कर दिया है। अब कह रहा फिर भी मैंने एक बार ना कंफर्म करने के लिए कि हाँ मेरा दोस्त ही था वो गायब हो गया है, मैंने कंफर्म करने के लिए पता लगाया वहीं पे जो पुराने ज़माने के नोट जिस दुकान पे बिकते हैं ना, कह रहा मैं कॉइन स्टोर पे गया, वहाँ जाके मेरे को पता चला कि सैम ने कुछ समय पहले जब वो गायब हुआ था ना, उसी से कुछ समय पहले गाइस उसने क्या करा था, उसने 800 डॉलर के जो है पुराने ज़माने के नोट लिए थे। जैसे चार्ली ने 300 डॉलर निकलवाए थे ना, इस सैम ने 800 डॉलर निकलवाए थे और उसी पैसों से जाके वो गेलिसबर्ग में सेट हो गया था और उसने अपना एक बिजनेस भी शुरू कर लिया था। किसका बिजनेस शुरू करा था उसने गाइस? उसने हे और ग्रेन का, जो अनाज और चारा होता है ना, उसका बिजनेस शुरू करा था। और नया बिजनेस उसने वहाँ जाके इसलिए शुरू करा था क्योंकि वो साइकेट्रिस्ट था, पुराने ज़माने में उसका साइकेट्रिस्ट वाला बिजनेस तो चलता नहीं ना, वहाँ लोग डिप्रेशन में नहीं होते थे, तो इसलिए उसने अपना नया बिजनेस शुरू कर लिया था। और यहाँ हमारे चार्ली को पता लग जाता है कि हाँ थर्ड लेवल है, मेरे दोस्त को ट्रेन मिल गई, वो चला गया है। और अब वो और उसकी वाइफ भी हर वीकेंड को थर्ड लेवल को ढूंढते रहते, ढूंढते रहते, ढूंढते रहते हैं। अभी भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है कि भाई फर्स्ट डे कवर कैसे चार्ली के कलेक्शन में पहुंचा, तो वो जैसे टाइम ट्रैवल वाली मूवीज़ को समझते हो उसको समझो कि भाई उसने लिख दिया उसके दादे के एड्रेस पे, उसके दादे के कलेक्शन में वो अभी आया होगा और उसने अब वो उसको देख लिया था। पहले भी तो चार्ली देखता होगा, पहले तो उसे कभी नहीं दिखा क्योंकि पहले सैम वहाँ नहीं गया था। अब जब सैम वहाँ गया, उसने लेटर लिखा तो चार्ली के कलेक्शन में ये आ गया था। और यहाँ पे ये पिक्चर एंड, यहाँ पे ये चैप्टर एंड। अब जो है with this I am ending this video. But पता है आपको ऐसा भी हो सकता है कि चार्ली का कोई दोस्त हो ही ना सैम, और ये सब चार्ली ने खुद से ही करा कि एक फ़र्स्ट डे कवर खरीद के ये सब हरकतें उसने करी हो, क्योंकि वो इतना मेंटली डिस्टर्ब्ड था कि उसने ये सब चीज़ें खुद करी हो। कई बार ऐसा होता है कि जो लोग मेंटली बहुत परेशान होते हैं वो ऐसे उनको अपने आप में दो दो पर्सनैलिटीज़ इमेजिन कर लेते हैं और ऐसा कुछ करते हैं। तो ये तो आप अपने आप सोच सकते हो, मैं तो मानती हूँ कि टाइम ट्रैवल ही है। आप ये भी मान सकते हो कि हाँ ऐसा कुछ होगा, एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन बन के आते हैं। तो वो सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए आप मेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो जाके चेक कर सकते हो। वहाँ पे मैंने इस चैप्टर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा दिए। एक बार चैप्टर को रिवाइज कर लेते हैं। चार्ली है इकतीस साल का एक आदमी, रोज़ ऑफिस जाता है, घर आता है, अपनी लाइफ से इतना खुश नहीं है, वो बर्डन उसको फील होता है, ऐसा उसका साइकियाट्रिस्ट फ्रेंड कहता है, इसलिए वो थर्ड लेवल पे जाता है और वो स्टैम्प कलेक्ट करता है। जिस दिन वो थर्ड लेवल पे जाता है वो गेलिसबर्ग इलिनॉइस की दो टिकट्स खरीदना चाहता है, बट उसके बाद पुराने ज़माने के नोट नहीं थे तो उस दिन नहीं खरीद पाता। उसके बाद जब वो पुराने ज़माने के नोट खरीद लेता है तो आज के उसके बाद कभी भी उसे थर्ड लेवल नहीं मिलता है। बट फाइनली एक दिन जब उसका दोस्त जो है वो थर्ड लेवल पे पहुंच जाता है तो उसके बाद से वो फिर से ट्राई करना स्टार्ट कर देता है कि मैं भी थर्ड लेवल जाऊँ। यहाँ पे आपका chapter end with this, bye bye, take care, best of luck. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का चैप्टर द टाइगर किंग। ये जो चैप्टर है ना गाइस, इसमें एक रिवेंज स्टोरी हम पढ़ने वाले हैं। होता क्या है इस चैप्टर में, एक किंग है, एक राजा है, कहाँ के, प्रतिबंधापुरम के हैं। इनकी लाइफ में सबसे पहला मिरेकल होता है, एक बहुत ही अलग सी बात होती है। क्या होती है कि जब ये दस दिन के होते हैं ये बोल पड़ते हैं, ठीक है। दस दिन के जब ये होते हैं तो इनको पता चल जाता है कि इनकी मृत्यु होगी टाइगर की वजह से, तो ये बोल पड़ते हैं उसी दिन पे और ये डिक्लेयर कर देते हैं कि ये भैया टाइगर से नहीं डरेंगे, टाइगर्स को इनसे डरना पड़ेगा। तो आज हम इनकी कहानी जानेंगे टाइगर किंग की, जो सिर्फ दस दिन के थे तो उन्होंने बोलना शुरू कर दिया था और ये जो है कहते हैं कि मैं टाइगरों से नहीं डरूंगा, इनफैक्ट टाइगर मेरे से डरने वाले हैं। तो चलो शुरू करते हैं हम इस टाइगर किंग की कहानी, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये जो टाइगर किंग है कहाँ के थे, प्रतिबंधापुरम नाम के एक जगह के किंगडम के ये किंग थे। इनको बहुत सारे नामों से जाना जाता था, सर जिलानी जंग बहादुर, सबसे ज़्यादा हम इस चैप्टर में इन्हें यही बोलेंगे। बाकी और भी बहुत सारे नाम थे जो आप यहाँ पढ़ सकते हो, महाराजा अधिराजा, विश्व भुवना, सम्राट और ये वो M A D A C T से बहुत नाम थे, बट इन शॉर्ट सब लोग इनको टाइगर किंग कह दिया करते थे। तो बहुत सारे नाम थे, ऐसे राजा लोग जो होते थे ना गाइस, उनको बहुत नामों से बुला दिया जाता था, हर कोई अगर उनसे कोई मिला है कोई उनको नया नाम रख देता था। तो ये वाला जो हमारा टाइगर किंग है ये प्रतिबंधापुरम के राजा, इनके बहुत सारे नाम हैं, बट हम इनको टाइगर किंग बोल देंगे इन शॉर्ट। और टाइगर किंग क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आपको पता है भैया कि इनकी टाइगर की वजह से डेथ होने वाली है और ये टाइगरों से बदला लेंगे अपना, तो इसलिए ये क्या रख देते हैं अपना नाम टाइगर किंग, ठीक है। अब ये जब टाइगर किंग थे, अब इन टाइगर किंग के बचपन में हम चलते हैं। जब ये टाइगर किंग पैदा हुए थे और सिर्फ दस दिन के थे तो एस्ट्रोलॉजर्स आते हैं। अब वो तो राजा का बेटा, तो एस्ट्रोलॉजर तो डेफिनेटली आएंगे भविष्यवाणी करने के लिए। तो वो एस्ट्रोलॉजर्स दो भविष्यवाणी करते हैं। पहली भविष्यवाणी वो ये करते हैं कि ये बहुत बड़ा राजा बनेगा, बहुत बड़ा चैंपियन बनेगा, ये भविष्यवाणी करते हैं। और दूसरी एस्ट्रोलॉजर भविष्यवाणी क्या करते हैं कि ये एक दिन मर जाएगा। अब ये क्या बात हुई, ये कोई भविष्यवाणी एक दिन मर जाएगा, ये तो ऑब्वियस है, हर कोई जो इंसान पैदा हुआ है वो मरेगा। तो जैसे ही एस्ट्रोलॉजर ये बोलता है कि ये मर जाएगा एक दिन, तो वो दस दिन का बच्चा जो हमारा टाइगर किंग है वो बोल पड़ता है। आप सोचो दस दिन का बच्चा कोई नहीं, तभी तो चमत्कार कहना है इस चीज़ को, मिरेकल।
तो ये दस दिन का जब टाइगर किंग था तो ये बोल पड़ता है, ये बोलता है कि आ, मुझे बताओ कि भाई मैं मरूंगा कैसे, मरना तो सबने है। एक छोटे से बेबी की आवाज़ आती है कि मैं मरूंगा कैसे, मुझे ये तो बताओ, मरना तो सब नहीं है। तो भाई एस्ट्रोलॉजर भी बड़े हैरान कि भाई क्या बच्चा ये दस दिन का बोल रहा है। सब लोग बहुत हैरान हो जाते हैं। तो ये पहला मिरेकल था इस टाइगर किंग की लाइफ में। वो पूछता है भाई ये बताओ मैं मरूंगा कैसे, मरना तो सब नहीं है। तो अब एस्ट्रोलॉजर बताते हैं कि मरेगा कैसे। एस्ट्रोलॉजर बताते हैं ये बुल के आर में पैदा हुए हैं, वो होती है ना एस्ट्रोलॉजी में पता लगाई जाती है चीज़ें, कहता है ये बुल के आर में पैदा हुआ है और बुल और टाइगर दुश्मन होते हैं, तो ये वाला जो बच्चा है ये दस दिन का जो अभी भी बोला है, इसकी मौत होगी टाइगर की वजह से। क्या आपको लगता है कि वो दस दिन का बच्चा डर जाएगा ये बात सुन के? नहीं भैया, हमारा ये जो टाइगर किंग दस दिन का बच्चा है ये डरता नहीं है। ये उस दस दिन की उम्र, जो दस दिन का ही था तभी अनाउंस कर देता है let the tigers beware कि भैया अब टाइगर में ऐसे डरेंगे, मैं नहीं डरता टाइगर से। बस उसके बाद इनकी लाइफ में कोई मिरेकल, कोई नया चमत्कार नहीं होता है। आराम से ये अपनी ज़िंदगी जीते हैं, बड़े होते हैं, दस दिन से लेकर जब तक ये बीस साल के होते हैं, ये पूरा इंग्लिश एटमॉस्फेयर में पलते बढ़ते हैं। ये हमें दिखाया जा रहा है एक तरीके से, ये चैप्टर में ना काफ़ी हिडन मीनिंग्स भी है। यहाँ पे दिखाया जा रहा है हमारे को कि उस समय ब्रिटिशर्स का ज़माना था और उस समय में ये जो इंडियन प्रिंसेस थे इनको कैसे जो है पाला जाता था, इनको इंग्लिश स्टाइल में पाला जाता था, हमारे कल्चर के हिसाब से नहीं पाला जाता था। बुक में सब गिवन है, आप यहाँ देख सकते हो दैट ये जो रॉयल चाइल्ड था, he grew very stronger and very taller, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाते हैं, बहुत टॉल हो जाते हैं और बचपन से ही इन्हें इंग्लिश इन्वायरमेंट में पाला जाता है। इनकी जो नैनी थी जो इनका देख रेख करती थी वो भी इंग्लिश थी, अंग्रेजन थी, इनको इंग्लिश पढ़ने लिखनी ही सिखाई जाती है। ये पिक्चरें भी इंग्लिश की देखते थे। तो हमारे कल्चर ने इनको इंग्लिश कल्चर में ज़्यादा पाला गया। इनफैक्ट ये तो दूध भी एक इंग्लिश काउ का पीते थे। अब इस एटमॉस्फेयर में इस टाइगर किंग को पाला जाता है। जब टाइगर किंग 20 साल के हो जाते हैं तो इनकी गद्दी इनको मिल जाती है। ये अपनी गद्दी पे जाके बैठ जाते हैं और जब बड़े हो गए हैं, टाइगर किंग बन चुके हैं, तो तब इनको याद आ जाती है वो बात, लोग भी आसपास में बात करने लगते हैं कि भैया ये हमारा राजा तो टाइगर की वजह से मर जाएगा। तो टाइगर किंग सोचते हैं कि भैया अपने दिमाग में कि सेल्फ डिफेंस में तो किसको भी मार सकते हो आप लोग, तो ये जाते हैं अपने यहाँ के जंगल में और एक टाइगर को मार देते हैं, ठीक है। तो टाइगर किंग जाते हैं जंगल में और टाइगर को मार देते हैं और टाइगर को जो है मारने के बाद उस एस्ट्रोलॉजर को बुलाते हैं जिसने भविष्यवाणी करी थी कि टाइगर की वजह से ही मरेगा, और उसे बहुत टशन में कहते हैं देखो तुम तो कह रहे थे मैं टाइगर की वजह से मरूंगा, मैंने तो एक ही टाइगर को मार दिया। तो फिर वो एस्ट्रोलॉजर कहता है कि सर देखो, राजा जी देखो, आप 99 टाइगर्स को ऐसे ही बड़े आराम से मार लोगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, बट आप 100 टाइगर से डर के रहना, बी वेयर रहना, क्योंकि ये 100 टाइगर आपको मार सकता है। तो राजा कहता है जी अच्छा ऐसे कैसे हो जाएगा अगर 100 टाइगर को मैं नहीं मार पाया तो? तो एस्ट्रोलॉजर बहुत डंके की चोट पे कहता है कि अगर आपने 100 टाइगर्स को मार दिया ना तो मैं अपने बाल मुड़वा लूँगा, अपनी सारी किताबें जो है जला दूंगा और एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊँगा अगर आपने 100 टाइगर को मार लिया। राजा कर लेता है चैलेंज एक्सेप्ट, कहता है मैं तो मारूंगा 100 टाइगर्स को, तुम जो मर्जी कर लो।
ठीक है, अब राजा जी का मिशन स्टार्ट हो जाता है कि अब वो सौ टाइगर मारेंगे। सबसे पहले तो जिस किंगडम में थे वो प्रतिबंधापुरम में, वहाँ बहुत सारे ना फॉरेस्ट थे, बहुत से टाइगर वहाँ पे थे। तो ये अपने यहाँ अपने किंगडम में अनाउंसमेंट कर देते हैं कि आज के बाद मेरे अलावा कोई टाइगर नहीं मारेगा। चाहे अगर टाइगर तुम्हारे सामने भी आ गया ना तो भी अगर तुमने पत्थर उठा के भी फेंक दिया ना टाइगर पे तो तुम्हें जेल होगी। तो सोच रहे हो ये कितने मतलब कि सेल्फिश राजा है। अगर एक इंसान के सामने टाइगर आ गया तो भी वो टाइगर को नहीं मार सकता है, क्योंकि जो है टाइगर को मारने की ड्यूटी अब किसकी है, सिर्फ और सिर्फ राजा जी की है। तो ये पूरा अनाउंसमेंट करवा देते हैं और ये टाइगर किलिंग अपने यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं। सत्तर टाइगर्स को ये कुछ ही समय में मार देते हैं, सेवेंटी टाइगर्स को दस साल में, दस साल लगते हैं ना, ये सेवेंटी टाइगर्स को ऑलमोस्ट मार देते हैं, किल कर देते हैं। और उनकी कैराकेसेस जो होती है ना, जो उनकी डेड बॉडी होती है, स्किन होती है, उनको अपने महल में सजाना भी शुरू कर देते हैं। तो it's a very bad thing, but चलो एक सीख मिलेगी आपको इस चैप्टर से। तो टाइगर किंग बहुत सारे टाइगर्स को मारते हैं। अब ये मत सोचना कि टाइगर मारना इसके लिए भी आसान था टाइगर किंग के लिए, नहीं। ये कई बार ऐसा होता था कि बुलेट मिस कर जाती थी, गोली मारी है गोली नहीं लगी टाइगर को और टाइगर इन पे झपट्टा मार के आता था। तो ये बेयर हैंड्स, हाथों से अपने जो है टाइगर से लड़ाई करते थे और तब भी जीत जाते थे। मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग था ये राजा हमारा, ठीक है। और एक बार यही टाइगर किलिंग के एम्बिशन की वजह से इनकी गद्दी भी इनसे छिनने वाली थी। क्या हुआ कि एक ब्रिटिश ऑफिसर, दुरई कहते हैं उन्हें, एक ब्रिटिश ऑफिसर ने इनके यहाँ पे अनाउंस जो है लेटर भेजा और कहा कि भाई हमें भी टाइगर मारना है, हम तुम्हारे आएंगे और हम तो जो है टाइगर मारेंगे। एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा कि इनकी गद्दी पे कैसा जो है डर बन गया था, he was about to lose his kingdom because of this. तो एक सुनो क्या हुआ था। तो ब्रिटिशर ने कहा कि भैया मेरे को टाइगर मारना है, मैं आ रहा प्रतिबंधपुरम, मेरे को एक टाइगर किलिंग करवा देना तुम। तो हम टाइगर किंग क्या कहता है, मना कर देता है, कहता है नहीं जी अब मैं नहीं इनको ऐसे अलाउ कर सकता हूँ, आज इन्हें अलाउ कर दिया, कल को रोज एक नया ब्रिटिश ऑफिसर आ जाएगा, वो कहेगा मैं टाइगर मारूंगा तो फिर मैं क्या मारूंगा। तो वो उसको बोल देता है जो ब्रिटिशर ऑफिसर के सेक्रेटरी को, टाइगर किंग का जो उनके जो साथ में होते हैं वो बोल, मंत्री जो होते हैं उनके, वो बोल देते हैं कि भाई हम लोग आप लोगों को कोई बोर हंट हो गया, मस्कीटो हंट हो गया, कोई भी एनिमल की हंट तुम्हें करना है वो करवा देंगे, मच्छर मार लो तुम, चूहा मार लो तुम, बोर मार लो, कुछ भी मार लो, भाई टाइगर नहीं मरवा सकते हमारे सर जी, टाइगर राजा जी ने मना करा है। तो उनका सेक्रेटरी बड़ा हम्बल था, वो कहता है अच्छा ठीक है काम करते हैं, टाइगर को तो टाइगर किंग ही मार ले, हमारे जो ब्रिटिश ऑफिसर है ना दुरई साहब, दुरई साहब को तो बस एक फ़ोटो खिंचवा देना, उसे तो टशन मारनी है, अपने ड्राइंग रूम में फ़ोटो लगानी है, उसे तो टशन मारनी है कि उसने मारा है। तो ये वो वहाँ से सेक्रेटरी बोलता है कि मार टाइगर को टाइगर किंग ही दे, सर जलानी जंग बहादुर, फोटो बस हमारा ब्रिटिश ऑफिसर खिंचवा लेगा। तो क्या आपको लगता है मानेंगे हमारे टाइगर किंग इस बात को? नहीं भैया, टाइगर किंग फोटो खिंचवाने तक के लिए भी नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कल को और आ जाएंगे मेरे पास ऐसी ही, मैं कैसे काम में लगा रहूँगा, नहीं, वो इस बात को भी मना करा देते हैं। और ये चीज़ उनके लिए बहुत खतरनाक साबित हो सकती थी क्योंकि उस ज़माने में ब्रिटिशर्स का रूल चल रहा था, अगर ब्रिटिशर्स की बुद्धि सनक जाती तो इनका किंगडम इनसे छीन सकते थे। तो ये सोचते हैं फिर ये और इनके मंत्री बैठ के सोचते हैं कि भाई वो दुरई को गुस्सा तो कर दिया, उसे मनाए कैसे। तो वो एक टेक्निक निकालते हैं। वो क्या करते हैं, पचास रिंग्स मंगाते हैं, बहुत सुंदर सुंदर डायमंड की अंगूठियाँ मंगाते हैं, कहाँ से, कलकत्ता के एक ब्रिटिश ज्वेलर से।
तो वो मंगाते हैं उसमें से पचास रिंग्स और सोचते हैं कि ये जो दुरई है ना, उसकी जो वाइफ है दुरई सेनी, उसको भिजवा देते हैं, उसको थोड़ा ऐसा खुश कर देते हैं कि जिससे कि ये हमारा राज्य ना छीने। तो वो पचास अंगूठियों का डब्बा दुरई सेनी के आप पहुंचवा देते हैं। इन्हें लगता है दो तीन वो चूज़ करके वापस भिजवा देगी बाकी की, बट दुरई सेनी ब्रिटिशर्स लालची भरे पड़े था लालच इनके अंदर। तो वो दुरई सेनी क्या करती है, पचास की पचास अंगूठियाँ रख लेती है और लेटर लिख के भेज देती है thank you. जैसे ही लेटर पढ़ते हैं टाइगर किंग को तीन लाख का जो है इसमें नुकसान हो जाता है। तीन लाख का इस आज के समय पे भी इतना ज़्यादा, आप सोचो कितने पुराने ज़माने की बात है, तीन लाख रुपए उनके लग जाते हैं वो पचास अंगूठियों के। बट वो दोनों गहरी सांस लेते हैं, मंत्री भी और टाइगर किंग भी, चलो ठीक है हमारा किंगडम तो बच गया। तो आप देख रहे हो कैसा किंगडम का राजा है, अपना ना ही किंगडम के कोई काम देख रहा है, ना ही ये देख रहा है कि किंगडम कैसे चल रहा है। तीन लाख रुपए बेफालतू में खर्च कर दिए, एक फोटो खिंचवाते तो क्या हो जाता, और टाइगर पे टाइगर मारे जा रहे हैं। तो ये दिखाई दे रहा है कि हाउ किंग, वैसे तो कह रहे हैं इतना बड़ा राजा है, सोच लो कैसे राजा थे ये। बट ठीक है चलो, ये उनका थ्रोन के ऊपर खतरा था। अब दस साल हो जाते हैं, दस साल में ये सेवेंटी टाइगर्स मार लेते हैं, याद रखना इस बात को। और उसके बाद इनके पूरे एरिया में प्रतिबंधापुरम में टाइगर का ना बिल्कुल ऐसा अकाल पड़ जाता है, कोई टाइगर ही नहीं मिलते हैं। ऐसा लगता था, ये इन लोगों को लगता था या तो टाइगर सुसाइड कर रहे हैं या फिर टाइगर ने बच्चे पैदा करना ही बंद कर दिया है, टाइगर तो अब है ही नहीं इनके किंगडम में, सूखा पड़ जाता है, टाइगर कहीं नहीं मिलता। तो एक दिन राजा को बड़ा एंजाइटी हो रही होती है, भाई मुझे तो मारने हैं, अभी तीस और मारने हैं। तो ये अपने मंत्री को अपने पास बुलाते हैं। उस समय ये अपनी गन वन को कुछ ठीक करे होते हैं और कहते हैं मुझे शादी करनी है। अब मंत्री इनका बड़ा बेवकूफ़ था, मंत्री को जैसे ही बोलते हैं मुझे शादी करनी, मंत्री कहते हैं सर मेरी तो ऑलरेडी दो बीवी है, मैं कहाँ से तुमसे शादी कर लूँ। तो ये हंस गया, मैं पागल हूँ, तो ऐसी शादी थोड़ी करनी है मेरे को। वो कहते हैं मेरे को ना टाइगर को मारना है, तुम्हें पता है ना तीस टाइगर मुझे मारने, मुझे टाइगर चाहिए। तो फिर मंत्री को ऐसा लगता है कि ये टाइग्रेस से शा-, शादी करने को कह रहे हैं। तो मंत्री कहते हैं सर आप गन से शादी कर लो, आपके जो पूर्वज है उन्होंने तलवारों से शादी करी है, टाइगर किंग बतेरा, हमें कोई टाइगर क्वीन की जरूरत नहीं, आप टाइग्रेस से शादी मत करो। तो वो कहता है अरे यार मुझे ना ही टाइगर से शादी करनी, ना ही मुझे गन से शादी करनी, ना ही मुझे तुमसे शादी करनी है। राजा जी बोलते हैं, कहते हैं मेरे लिए एक अच्छी सी लड़की ढूंढो और वो लड़की ढूंढना जिसके राज्य में जो है बहुत सारे टाइगर हो, सो that जब भी मैं ससुराल जाऊँ मैं वहाँ टाइगर मार के आ जाऊँगा। तो वैसे ही करता है, मंत्री एक लड़की ढूंढ लेते हैं, राजकुमारी ढूंढ लेते हैं जिनके किंगडम में बहुत सारी जो है टाइगर्स होते हैं, उनकी शादी हो जाती है। अब हर बार जब टाइगर किंग अपने ससुराल जाते थे तो पाँच छः टाइगर मार के आते थे। ऐसे करते करते 99 टाइगर्स कंप्लीट हो जाते हैं उनके, और 99 जो वही कैराकेसेस थी उनके महल में सजी पड़ी थी टाइगर्स की। अब बची थी सौवें टाइगर की बात। अब सौवा टाइगर मिलने को तैयार नहीं था, ना ही टाइगर किंग के किंगडम में, ना ही उनके ससुराल में, कहीं भी सौवा टाइगर नहीं मिल रहा था। वो बड़े परेशान एंशियस रहते थे, उनका दिमाग हिलता जा रहा था कि भाई टाइगर क्यों नहीं मिल रहा है। अब एक दिन क्या होता है, खबर आती है, ये जितने भी नोट्स हैं ना इनकी टेंशन मत लेना, मेरे कम्युनिटी पे सारे बेहतरीन नोट्स आपको मिल जाएंगे, इंस्टाग्राम पे भी डालती हूँ, कम्युनिटी पे भी डालती हूँ, मेरी बात सुनते रहो, नोट्स की कोई टेंशन मत लो, सारे कम्युनिटी पे लिंक मैं शेयर कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और कॉमेंट में भी। तो सौवें टाइगर की अब एनजाइटी हो रही थी, एक ही तो बचा था।
तो बड़ा परेशान टाइगर किंग। अब इतने में ही उन्हें एक उम्मीद की किरण मिलती है। उनको सुनने में आता है कि उनके आसपास के जो गाँव है किंगडम के, वहाँ पे से भेड़ बकरियाँ वगैरह ना गायब हो रही हैं। तो कई बार ऐसा ही होता है कि टाइगर आके खा लेता है, इसलिए वो गायब होनी शुरू होती है। तो टाइगर किंग बड़ा खुश हो जाता है। टाइगर किंग अनाउंस कर देता है कि भैया जिस आदमी ने मुझे एक टाइगर ला के दे दिया उसे मैं तीन साल के लिए टैक्स से बचा दूंगा, टैक्स वैक्स उसे कुछ नहीं देना पड़ेगा। और जो है वो बड़ा खुश। उनको पता चलता है टाइगर किंग को कि जब टाइगर आया तो वो क्या करते हैं, वो फॉरेस्ट में ही जाके अपना घर बना लेते हैं, फॉरेस्ट में जाके बैठ जाते हैं। कहते हैं अब तो मार के ही फॉरेस्ट से मैं बाहर आऊँगा। बहुत दिन हो जाते हैं वो फॉरेस्ट में बैठे रहते बैठे रहते कि टाइगर देखेगा मैं मारूंगा, टाइगर देखेगा मारूंगा, टाइगर उन्हें मिलता नहीं है। वो टाइगर किंग का आपा बढ़ता रहता है। वो सारी फ्रस्ट्रेशन अपने ऑफिसर्स में लगा लगाते हैं, कितने ही ऑफिसर्स को काम से निकाल देते हैं। और एक दिन टाइगर किंग को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो जंगल में बैठा है, टाइगर मिल नहीं रहा है, कि उसको बुलाते हैं मंत्री को, कहते हैं कि पूरे की पूरी जो मेरी आम जनता है ना, जो मेरी प्रजा है, उनके ऊपर मैं डबल टैक्स लगा दूंगा। तो मंत्री कहता है सर ऐसा मत करो, आप डबल टैक्स लगा रहे हो, कल को ना इंडियन नेशनल कांग्रेस आ जाएगी और हमारा किंगडम ही हमारे से छिन जाएगा। तो उस समय में इंडियन नेशनल कांग्रेस आपको पता है फ्रीडम स्ट्रगल इनिशिएट कर रही थी, तो जहाँ पे लोग खुश नहीं होते थे ऐसे, तो वो प्रोटेस्ट होके उनका किंगडम छिन सकता था उनसे इस बात पे अगर वो डबल टैक्स कर देते। तो मंत्री कहता है सर ऐसे टैक्स वैक्स मत बढ़ाओ। तो राजा उसको ही धमकी देते हैं मंत्री को, भाई तेरी नौकरी जाएगी, मुझे टाइगर ला के दे दे जल्दी से। तो मंत्री अब रात को सोचता है कि भाई क्या करूँ क्या करूँ, और मंत्री के दिमाग में एक आइडिया आता है कि मैं एक टाइगर ले आता हूँ पीपल पार्क ऑफ मद्रास से, यानी कि एक जू से मैं जो है टाइगर ले आता हूँ, ठीक है। तो मंत्री साहब ऐसे ही करते हैं कि वो एक ज़ू से टाइगर लाने की ना कोशिश करते हैं। वो जाते हैं ज़ू से टाइगर को अपनी गाड़ी में बिठा के ले आते हैं। पूरी रात उनके घर में ही वो टाइगर रहता है। और वो ये रही वाले नोट चला दिए मैंने। और वो जो है बाद में रात के समय पे जब सब लोग सो गए होते हैं, टाइगर को अपनी गाड़ी में बिठाते हैं अपनी बूढ़ी सी वाइफ के साथ। इमेजिन करो सिनेरियो, एक बुढ़ा बुढ़ा आदमी, एक बूढ़ी सी औरत है, टाइगर को बिठा रहे हैं अपनी गाड़ी में और बिठा के जंगल के बाहर ले जाते हैं। अब वो जंगल के बाहर तो चलो टाइगर को बिठा के ले गए हैं गाड़ी में, अब जैसे ही वो गाड़ी से उतरते हैं तो टाइगर प्रोटेस्ट शुरू कर देता है। टाइगर कहता है मैं तो नहीं उतरता गाड़ी से, जैसे तैसे करके वो बूढ़ा बूढ़ी धक्का मार के टाइगर को बाहर निकालते हैं। और ये बहुत फनी सिनेरियो वैसे अगर तुम सोचो दिमाग में तो वो <laughs> टाइगर को बाहर निकालते हैं। और अगले ही दिन टाइगर टाइगर किंग के सामने आ जाता है। वो जंगल में वेट कर रहे हैं टाइगर का, टाइगर उनके सामने आ जाता है। टाइगर किंग बहुत खुश, अपनी पिस्टल लोड करता है और टाइगर को मार देता है। टाइगर मर जाता है और सौ टाइगर्स हो गए किल। बड़ा खुश हमारा टाइगर किंग कहता है जश्न के साथ इसकी डेड बॉडी को लेकर आना, मैं एक टूम्ब इरेक्ट करवाऊंगा और इसको दफन करूंगा। बहुत खुश हो जाता है वो, बहुत प्राउड में होता है टाइगर किंग कि मैंने सौ टाइगर्स मार दिए हैं। तो अब जितने भी बाकी वर्कर्स थे उनके जो हंट्समैन थे वो जाके टाइगर की डेड बॉडी उठाने जाते हैं कि वो लेके जाएंगे उसे प्रोकेशन कहते हैं, ग्रैंड प्रोकेशन के साथ लाना, जलसे के साथ लाना है इसको हम महल तक, और मैं एक टूम बनवा के इसको गड़वाऊंगा। तो वो जैसे ही टाइगर के पास जाते हैं हंट्समैन की, वो उसकी बॉडी को उठाएंगे, वो देखते हैं कि टाइगर ऐसे उन्हें देख रहा होता है, यानी कि वो टाइगर मरा नहीं होता है, वो बस ना जो बंद गोली की बंदूक की आवाज़ आई थी उसको सुन के बेहोश हो गया होता है। बूढ़ा सा बेचारा सा टाइगर था वो, तो वो बेहोश हो गया होता है, गोली तो उसे लगी ही नहीं थी, वो बुलेट मिस हो चुकी थी। और टाइगर ऐसे देख रहा होता है क्या हुआ भाई, मैं कहाँ आ गया, अभी बेहोशी की हालत से उठता है। तो जो वो हंट्समैन थे वो सोचते हैं कि अगर हमने टाइगर किंग को ये बात बता दी ना कि तुमने नहीं मारा ये आखिरी टाइगर, तो ये भैया कल को अपना ही गुस्सा हमारे भी निकालेगा, हमें ही हमारी जॉब से निकाल देगा टाइगर किंग। तो वो क्या करते हैं, वो हंट्समैन खुद ही उस टाइगर को मार देते हैं और फिर उसकी बॉडी को ले जाते हैं वहाँ पे महल में। महल में बहुत ग्रैंड फेस्टिवल होता है, एक टूम भी इरेक्ट करा दिया जाता है और वहाँ पे उस टाइगर को जो है दफन कर दिया जाता है। और टाइगर किंग बड़े चौड़ में, बड़े खुशी में कि भाई मैंने तो अपना सौ टाइगर्स को मारने का जो है पूरा का पूरा एम उसे अचीव कर लिया। बट आपको मेरे को पता है कि वो सौवा टाइगर उन्होंने नहीं मारा, सौवा टाइगर किसने मारा था? वो तो उसके हंट्समैन ने मारा था, वो तो उनके वर्कर्स ने मारा था। तो जैसे एस्ट्रोलॉजर ने कहा था ना कि भाई सौवे टाइगर में आपको ध्यान बरतना है, तो उन्हें ध्यान बरतना चाहिए था, बट वो तो बहुत प्राउड ही थे, उन्होंने देखा नहीं भाई हाँ मरा है या नहीं मरा, वो तो चल दिए कि भैया ऐसे ले आना मेरे घर, विक्ट्री मेरी हो चुकी है, ले आना ऐसे जलसे में। तो सौवा टाइगर तो टाइगर किंग ने नहीं मारा। अब जब टाइगर किंग का एम्बिशन ये टाइगर्स मारने वाला खत्म हो चुका था, तो अब वो अपने राजपाट को दोबारा देखने लगते हैं। उनका बेटा भी हो चुका था क्राउन प्रिंस, तो वो अब अपने बेटे का एक दिन बर्थडे होता है, तो वो सोचते हैं मैं एक बर्थडे गिफ्ट के लिए अपने बेटे के लिए कुछ लेकर आता हूँ। वो अपने बाज़ार में जाते हैं, जो उनके महल के आसपास में बाज़ार होते हैं, और वहाँ एक दुकान पे जाते हैं, वहाँ एक वुड का छोटा सा टाइगर मिल रहा होता है। तो आप यहाँ देख सकते हो वुड का टाइगर, तो उन्हें वो अच्छा लगता है, वो कहते हैं ये मैं अपने बेटे को गिफ्ट कर दूंगा। तो वो वहाँ दुकानदार से पूछते कितने का है। अब दुकानदार सोचता है कि अगर सस्ता बताया तो भी ये मुझे मारेंगे कि तुम मुझे सस्ती चीज़ बेच रहे हो। एक्चुअली में वो टाइगर सिर्फ दो आने और एक क्वार्टर का था, यानी कि ढाई आने का था। बट वो डर के मारे वो जो शॉपकीपर था वो कहता है सर ये तो बहुत बढ़िया टाइगर है, ये तीन सौ रुपये का है। तो वो तो डर के मारे कह रहा था, बट ये टाइगर किंग इतने लालची थे, कहते हैं अच्छा तीन सौ रुपये का एक काम करो मुझे दे दो, और ये तुम्हारी तरफ से गिफ्ट हुआ जो है क्राउन प्रिंस को। तो इतने लालची हैं भाई, तुम्हारे पे तो तीन सौ रुपये की कमी नहीं है ना, तो दे दो तीन सौ रुपये उसको। नहीं, उसको बेचारे आदमी को तीन सौ रुपये भी नहीं देते हैं, कहते हैं कि भाई तुम्हारी तरफ से गिफ्ट हो गया मेरे बेटे के लिए। और वो टाइगर को ले जाके अपने बेटे को दे देते हैं, और एक दिन शाम को अपने बेटे के साथ उस टाइगर किंग, टाइगर से वो खेल रहे होते हैं। टाइगर किंग लकड़ी का टाइगर था। अब जैसे ही वो खेलते हैं लकड़ी की चीज़ों में आपने देखा ऐसे यूँ स्प्लिंटर्स निकले होते हैं, ऐसे कुछ तिनके से बाहर निकले होते हैं, तो एक तिनका टाइगर किंग के चुभ जाता है। अब वो उस समय ध्यान नहीं देते, चुभता है वो निकाल देते हैं बाहर, और तीन चार दिन के अंदर ही वो तिनका जो उनको लग गया था लेफ्ट हैंड में लगा था, उसकी वजह से इन्फेक्शन फैल जाता है उनके पूरे हाथ में।
जो तिनका उनके।
चार दिन के अंदर सेपरेटिंग सोर बन जाता है, यानी कि पूरे हाथ तक इन्फेक्शन फैल जाता है। और टाइगर किंग का होता है ऑपरेशन। बहुत बड़े बड़े तीन सर्जन्स को बुलाया जाता है मद्रास से, और टाइगर किंग का ऑपरेशन करा जाता है। काफ़ी लंबी देर उनका ऑपरेशन चलता है, और जैसे ही ऑपरेशन थिएटर से बाहर आते हैं तीनों सर्जन्स आके बोलते हैं operation is successful, Tiger King is dead. तो वो समझे, टाइगर किंग मर जाता है उसकी वजह से, वो जो उनको तिनका लगा था। और ये दिखा रहे हैं एक चीज़ की देखो सर्जन्स ने क्या बोला बाहर आके, ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया। वैसे तो उन्हें बोलना चाहिए था सक्सेसफुल नहीं हुआ, नहीं तो वो बोलते हैं operation is successful, Tiger King मर गया है, और जो है विद this जो सौवा टाइगर था उसने अपना बदला ले लिया। देखो गाइस, सौवा टाइगर यहाँ कौन हुआ, वो लकड़ी का टाइगर हुआ। एस्ट्रोलॉजर की भविष्यवाणी बिल्कुल सही हो जाती है। सौवे टाइगर ने अपना बदला ले लिया, 99 लिविंग टाइगर्स का एक 100 वुडन टाइगर ने बदला ले लिया, उसको वो स्प्लिंटर चुबा के जो हमारा टाइगर किंग है उनकी डेथ हो जाती है। और यहाँ पे देखो आपकी जो सर्जन्स थे, जितने भी लोग थे शायद उन्हें भी टाइगर किंग बिल्कुल पसंद नहीं होंगे जो भी वो सब कर रहे थे। तो इसलिए जब वो मरते हैं तो वो ऑपरेशन थिएटर से बाहर आके बोलते हैं ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया, टाइगर किंग मर गया है। बहुत सिंपल स्टोरी थी, बट इतने क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ से आ सकते हैं और इतनी आपको सोच सकते हो कि the people in the power, जो लोग पावर में होते हैं, दिखा रहे हैं कि अगर वो अपना पावर का मिसयूज़ करना चाहे तो एनिमल्स के लिए भी इतनी ज़्यादा गलत चीज़ हुई। और साथ में जो लोग उनकी प्रजा थी उन्होंने इतने सालों तक, 10 साल पहले और बहुत सालों तक उन्होंने अपनी प्रजा पे ध्यान नहीं दिया, 3 लाख रुपए बर्बाद कर दिए, बट उन्हें बस अपने से सेल्फिश माइंडेड पीपल अगर पावर में चले जाएं तो उसका क्या इफेक्ट हो सकता है, ये चीज़ आपको इस चैप्टर से समझ में आ रही है। अब विद this एक बार रिवाइज करें चैप्टर को। टाइगर किंग थे, टाइगर किंग के बचपन में भविष्यवाणी हुई कि वो टाइगर की वजह से मर जाएंगे, तो वो 100 टाइगर मारने की कोशिश करते हैं। 99 टाइगर्स मारने के बाद 100 टाइगर बदला लेता है, जो एक वुड का टाइगर था सिंपल सा, जिसका तिनका उनको चुभ जाता है और उसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है। ठीक है, तो with this I am ending this video. अगर अब आपको इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक करने हैं तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस गिवन है। कोई भी एमसीक्यू देखना है, लॉन्ग देखने हैं, शॉर्ट देखने हैं, थीम बेस्ड क्वेश्चन देखने हैं, everything is there. Character sketches देखने हैं, everything is there in the description box, playlist given है। और अगर नोट्स चाहिए एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए कोई भी, तो इस कम्युनिटी पे जाके चेक कर सकते हो नोट्स की, आप मैंने फोटोज पेस्ट कर दिया है। और अगर पीडीएफ डाउनलोड करना है तो वो मेरी इंस्टाग्राम आईडी से मिल जाएगा। इंस्टा नहीं चलाते तो कम्युनिटी से देख लो। मैं चलती हूँ, बाबा जी किरण, best of.
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का chapter journey to the end of the earth. इसकी राइटर है तिशानी दोषी। एंड गाइज ये जो चैप्टर है ये स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है, काफ़ी सारे जोग्राफिकल एस्पेक्ट्स हमें इसमें पढ़ने पड़ते हैं और, अ, काफ़ी डिफिकल्टी आती है इसको पढ़ने में। बट ये वीडियो देखने के बाद सारी डिफिकल्टी एंड हो जाएगी। काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है। हमारी जो राइटर है वो जाएंगे अंटार्कटिका। अंटार्कटिका जाके जो पहली बार देखो कैसी इंसान को लगेगा वैसा ही वो हमें बताएंगी, भैया इतना वाइट कलर की बर्फ़ उन्हें हर जगह दिखाई दे रही है, ना पेड़ है, ना पौधे हैं, ना बिलबोर्ड है, ना कोई खंबे लगे हैं वहाँ, ना कोई वहाँ पे घर बने हुए हैं, वहाँ सिर्फ और सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ है। और वहाँ जाके उन्हें कैसा फील होता है वो हमें बताएंगी। वहाँ जब वो जाती हैं तो उन्हें कंसर्न्स आ जाती है भैया एनवायरनमेंट की। जब आप वहाँ जाओगे ना और आप इतनी सुंदरता देखोगे एनवायरनमेंट की तो आपको भी डर लग जाएगा कि भैया कोई एक ऐसा दिन ना आए कि इतनी ग्लोबल वार्मिंग हम बढ़ा दें और यहाँ की भी बर्फ़ पिघल जाए। तो वैसे ही उनके साथ होता है, वो वहाँ जाके एनवायरमेंटली बहुत कंसर्न हो जाती हैं, फिर वो ये चैप्टर लिख के हमें ये सब समझा देती हैं। सिंपल सा चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं। स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर में वो हमें बताती है कि एक्चुअली में वो अंटार्कटिका गई कैसे थी। तो वो अंटार्कटिका एक शिप में बैठ के गई थी जो एक रशियन वेसल था, उसका नाम क्या था, उसका नाम था अकेडमिक शिलोस्की। ठीक है, ये रहा उसका नाम अकेडमिक शिलोस्की। ये एक ना स्टूडेंट्स का एक प्रोग्राम था, सारे स्टूडेंट्स इसमें बैठ के अंटार्कटिका जा रहे थे वहाँ सीखने के लिए कि वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, और वहाँ पे जाके वो समझते कि ग्लोबल कंसर्न्स इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है और हमें जो है अपने पूरे के पूरे अर्थ को बचाने के लिए पॉल्यूशन को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो सिंपल याद रखो, गई कैसे थी वो, अंटार्कटिका वो गई थी। अंटार्कटिका क्या है, सबसे कोल्डेस्ट है, ड्राइएस्ट है और विंडीएस्ट कॉन्टिनेंट है इन द वर्ल्ड. तो अंटार्कटिका के लिए ये तीन वर्ड याद रखना, कोई भी क्वेश्चन आएगा उसमें अंटार्कटिका से पहले ये डाल देना, coldest, driest, windiest continent of the earth पे तिशानी दोषी जी जाती हैं। किस में बैठकर जाती है, एक शिप में बैठकर जाती है जिसका नाम है एकेडमिक शिलोस्की।
ये इसको मत इमेजिन करनी है, मैंने ऐसी फ़ोटो लगा दी है और एक रशियन वेसल था ये, ठीक है। अब वो जाती हैं तो उन्हें जाने में वहाँ बहुत समय लगता है, वो स्टार्ट करती है अपनी जर्नी जो है चेन्नई से, दैट is जो है वो स्टार्ट करती हैं वो 3.09 degree north of the equator से स्टार्ट करती है और जाने में उनको ऑब्वियसली काफ़ी समय लगेगा, वहाँ कितना दूर है, तो वो कहते हैं मेरे को जाते जाते मैंने नाइन टाइम जोन्स क्रॉस करे, सिक्स चेक पॉइंट्स क्रॉस करे और तीन वाटर बॉडीज़ और बहुत सारे इकोस्फेयर्स को पार करके मैं अंटार्कटिका पहुँचती हूँ। भाई जब वो टाइम जोन, जैसे आपने देखा होगा अमेरिका का टाइम अलग होता है, इंडिया का टाइम अलग है, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का टाइम अलग है। जैसे जैसे आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री पहुँचते रहते तो टाइम जोन्स बदलते रहते हैं। तो अंटार्कटिका पहुँचने के लिए उन्होंने नाइन टाइम जोन्स क्रॉस करे, वन मार्कर में आ सकता है, छः चेक पॉइंट्स पे गई वो और तीन वाटर बॉडीज़ को उन्होंने पार करा, तब जाके वो अंटार्कटिका पहुँचती हैं। सौ, आप समझ लो कि उन्हें सौ घंटे लग जाते हैं ट्रैवल करते करते, सौ घंटे का वो ट्रैवलिंग करती है, तब जाके वो अंटार्कटिका पहुँचती हैं। कभी कार से करा, कभी वो ट्रैवल शिप से था, कुछ ट्रैवल वो प्लेन से था। इस सब के ट्रैवलिंग करने के बाद जब वो अंटार्कटिका पहुँचती हैं, वो कहती है जैसे ही मैंने कदम रखा अंटार्कटिका की ज़मीन पर तो मुझे बहुत रिलीफ मिला, बहुत चैन की सांस उन्होंने ली। ऐसा लग रहा था पूरा सफ़ेद रंग की बर्फ़ थी और ऊपर नीला आसमान था, तो एक होराइजन टाइप का वो लग रहा था। होराइजन मतलब ऐसा होता है एक ऐसी जगह जहाँ धरती आसमान मिलते हुए लगते हैं। तो वो अंटार्कटिका में उन्हें कैसा लग रहा था भाई, नीले रंग की बर्फ़ है, नीले रंग का आसमान है और सफ़ेद रंग की बर्फ़ है और इतनी दूर तक बर्फ़ फैली हुई थी कि ऐसा लग रहा था आसमान और धरती आपस में जुड़ रही हैं। वो देखकर उनकी आंखों को बहुत सुकून महसूस होता है and she felt very peaceful in the क्या हमारा अंटार्कटिका। अब जब वो अंटार्कटिका पहुंचती है गाइस तो उन थोड़ा सा अंटार्कटिका की हिस्ट्री के बारे में सोचती हैं, वो उस समय के बारे में सोचती हैं जब इंडिया और अंटार्कटिका सेम कॉन्टिनेंट के पार्ट थे। अगर अब तुम्हें ये नहीं पता तो गाइस हमने क्लास नाइन्थ में इसके बारे में पढ़ा था, we studied in class ninth की पहले मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले हमारा अर्थ ऐसा नहीं दिखता था जैसा अब वो है। हमारे अर्थ पे एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था जो था हमारा गोंडवाना लैंड, ठीक है। फिर आपको याद होगा कि कैसे हुआ था भाई, जो गोंडवाना लैंड है कॉन्टिनेंट्स में मूवमेंट्स हुई थी, कॉन्टिनेंट्स की जो टेक्टोनिक प्लेट्स हैं वो ड्रिफ्ट अपार्ट हुई और उससे क्या हुआ, इस तरीके से हमारा जो पूरा का पूरा अर्थ था वो बन गया था। एक बार जूम करके दिखाऊं इसे, ये देखो, ये फोटोज़ आपको ऐसी बहुत सारी नेट पे भी आप देख सकते हो कि इस तरीके से हमारा वर्ल्ड हुआ करता था। सारे कॉन्टिनेंट्स आपस में जुड़े हुए थे, but then the continents drifted apart. ये जो है हमारा इस तरीके से फिर अंटार्कटिका नीचे रह गया और बाकी सब कॉन्टिनेंट्स ऐसे अलग हो गए। तो वो इमेजिन करती है उस समय को कि कैसे हुआ होगा भाई कि इंडिया एशिया की तरफ मूव करा और हिमालयाज फॉर्म हो गए। नाइन्थ में ये सब हमने चैप्टर्स में पढ़ा है दैट गोंडवाना लैंड का क्या हुआ, इंडिया जो है वो ऐसे अंटार्कटिका से दूर होकर एशिया की तरफ मूव करा और हिमालयाज फॉर्म हो गए। और कैसे जो साउथ अमेरिका है वो नॉर्थ अमेरिका की तरफ जुड़ा जाके, तो वहाँ पे ड्रेक पैसेज बन गया। ड्रेक पैसेज बहुत इंपॉर्टेंट ओशन करंट जोन है जिसकी वजह से जो है ना पूरा ओशन का करंट सही से चलता है। दो दो ओशंस को वो जोड़ता है, पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन को ड्रेक पैसेज। इतना तुम्हें ज्योग्राफी लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये दो याद रखना। वो याद रखती है कैसे इंडिया जब एशिया की तरफ गया तो हिमालयाज बने और साउथ अमेरिका जब नॉर्थ अमेरिका की तरफ गया तो ड्रेक पैसेज खुल गया और उस पैसेज के खुलने के बाद एंटार्क्टिका नीचे जमा हुआ रह गया। पहले ज़माने में ना जब ये पूरा का पूरा गोंडवाना लैंड था और ये जो पूरा का पूरे कॉन्टिनेंट सब एक जैसे थे, यहाँ फोटोज़ में देखते रहो समझ जाओगे, वरना ज्योग्राफी की नाइन्थ क्लास की बुक को एक बार देख लेना, ठीक है। तो वैसे हमें तो लिटरेचर पोर्शन पे ही फोकस करना है। तो वहाँ पे ना पहले ज़माने में जब गोंडवाना लैंड इकट्ठा हुआ करता था तो बहुत गर्म होता था, इतनी गर्मी होती थी कि फ्लोरा फौना सपोर्ट नहीं कर सकती थी हमारी अर्थ। बट जब फिर डायनासोर्स मर गए, डायनासोर्स एक्सटिंक्ट हो गए और उसके बाद जब ये कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट अपार्ट हो गए, फिर फेवरेबल टेम्परेचर्स हुए और हम, हम ये मैमल्स आने स्टार्ट हुए, ठीक है। और वो जो है ये इस तरीके से पूरी की पूरी हिस्ट्री याद करती है कि कैसे गोंडवाना लैंड से जो है ड्रिफ्ट अपार्ट होके इंडिया अलग हो गया, सारे कॉन्टिनेंट्स बन गए और अंटार्कटिका अकेले नीचे रह गया, ठंडा का ठंडा अंटार्कटिका बन गया, ठीक है। अब जो ये अंटार्कटिका है गाइज वो ही अनटच्ड है, हर जगह पे हर कॉन्टिनेंट पे पॉपुलेशन आ गई, लोग रह रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ अंटार्कटिका ही है जो अभी तक अनटच्ड है बाय द ह्यूमन पॉपुलेशन। इसलिए जो अंटार्कटिका की ज़मीन है वो सबसे ज़्यादा प्योर है। वहाँ पे कार्बन अगर आप देखोगे नीचे फॉसिल्स हैं, अंटार्कटिका में जो हमारी असली हिस्ट्री है ना वो अब अंटार्कटिका के अंदर छुपी हुई है क्योंकि वो बिल्कुल भी पॉल्यूट नहीं हुई है। तो यही सब इंपॉर्टेंस उनको वहाँ जाके समझ में आती है। वैसे तो हम रोज़ अपनी लाइफ में लगे रहते हैं, हम कोई ध्यान देते क्या हमारी अर्थ पहले कैसी थी, मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले कैसी थी, हम लोग कुछ ध्यान नहीं देते। बट जब वो वहाँ गई अंटार्कटिका में, उनको वहाँ लेके जाया इसलिए गया था सो दैट स्टूडेंट्स को इंटरेस्ट आए अपने एनवायरनमेंट को जानने में, तो वो वहाँ जाके काफ़ी समझती हैं इन सब चीज़ों को। वो कहती है मेरे लिए, मैं कौन हूँ, मैं एक सन वर्शिपिंग इंडियन हूँ, मैं साउथ इंडियन हूँ, मैं रोज़ सुबह उठती हूँ, बहुत धूप खिलखिली मैं देखती हूँ अपने घर के सामने। तो मेरे लिए वहाँ अंटार्कटिका जाके, वहाँ इतनी भैया गहरी ठंड, वहाँ पे एक तो मेरे मेटाबॉलिज्म के लिए भी मुश्किल था उस ठंड को अडेप्ट करना, दूसरा मेरी आंखों को यकीन ही नहीं होता था, हर जगह बर्फ़ है, मुझे ऐसा लगता था कि मैं एक पिंग पोंग बॉल पे चल रही हूँ। पिंग पोंग बॉल क्या होता है, ये कंपेरिजन आ सकता है ऐसा मेटाफर में एग्जाम में कि वो उन्होंने अंटार्कटिका को पिंग पोंग बॉल क्यों बोला, क्योंकि जैसे ping pong ball white colour की होती है ना, वैसे ही अंटार्कटिका भी तो प्रॉपर वाइट कलर का था, तो उनको हर समय ऐसा लगता था कि वो एक पिंग पोंग बॉल पे चल रही हैं। अंटार्कटिका की स्पेशलिटी क्या है जो मैं आपको बता चुकी हूँ, अंटार्कटिका में गाइस कोई ह्यूमन मार्कर नहीं है, वहाँ जाके आपको ह्यूमन का नामो निशान नहीं दिखेगा, ना ही ह्यूमन के घर दिखेंगे, ना ही कोई ट्रीज़ वगैरह दिखते हैं, वहाँ बहुत ठंड होती है, ना ही कोई बिल बोर्ड की भैया ये ऐड लग रहा है, ये वाली सेल लगी है, यहाँ से जाके कपड़े खरीद लो, ये वाली क्रीम खरीद लो, कुछ नहीं होता है वहाँ पे, बिल बोर्ड्स वगैरह कोई भी बिल्डिंग नहीं है। वो कहती है अंटार्कटिका में रह के तो मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं अर्थ पे ही नहीं हूँ, ना वहाँ मुझे टाइम का अंदाज़ा होता था कि सुबह हो रही है रात हो रही है, पूरा दिन ऐसे ही बीत जाता था। और जो है रात को क्या होता था, रात को वो एस्ट्रल जो लाइट्स होती है ना, वो ग्रीन वाली जो बहुत सुंदर सी लाइट्स होती है अंटार्कटिका में, कह रही हम वो देखते थे, तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है अंटार्कटिका, वो तो आप समझ ही सकते हो। वो सब चीज़ें वो याद करें। कह रही अंटार्कटिका में बिल्कुल सन्नाटा रहता था, कोई शोर शराबा नहीं, हॉर्न बज रहा है, चिड़ियाओं की आवाज़ आ रही है या कुछ ट्रैफिक की आवाज़ आ रही है, कोई आवाज़ नहीं आती थी। बस एक चीज़ की आवाज़ आती थी अंटार्कटिका में थी, वो थी एवलांच की आवाज़। एवलांच क्या होता है, वो जो बड़े बड़े जो वो होते हैं ना आइसबर्ग्स जो होते हैं, उनके कई बार टूटने की आवाज़ आती है, बर्फ़ धंसती है और उनके टूटने की आवाज़ आती थी उन्हें अंटार्कटिका में। अंटार्कटिका में जितनी दूर वो अपने नज़रें घुमा के देखती थी उतनी दूर उन्हें आइसबर्ग दिखते थे। कुछ कुछ आइसबर्ग्स तो पाँच पाँच मंजिल की बिल्डिंग से भी बड़े होते थे, खुद सोच लो। और वो पूरा का पूरा हमें इमेजिन करो ना कैसा होगा पूरा अंटार्कटिका, वो हमें बताती है ऐसा था अंटार्कटिका। और अंटार्कटिका का जो पूरा वो हिस्ट्री अभी उन्होंने याद करी कि कैसे अंटार्कटिका तो अनटच्ड रह गया, बाकी सब कॉन्टिनेंट जब अलग हुए तो हम वहाँ पे बस गए और हमने उसे जो है पूरा का पूरा क्या बना दिया है, हमने अपने अर्थ को पॉल्यूट करना शुरू कर दिया है, ठीक है। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। चैप्टर ही चल रहा है गाइस हमारा पूरा नेक्स्ट टॉपिक। अब वो नेक्स्ट बताते हैं ह्यूमन इम्पैक्ट। अब यहाँ पे वो ह्यूमन इम्पैक्ट बताएंगे जो हम अर्थ को इतना नुकसान पहुँचा रहे हैं ना, उस सब के बारे में सिंपल गाइस उन्होंने इस वाले टॉपिक में बता रखा है। पहले अंटार्कटिका की सुंदरता बता दी, अंटार्कटिका गोंडवाना लैंड अलग हो गया, अंटार्कटिका नीचे रह गया अनपॉल्यूटेड बिल्कुल अनटच्ड, वो बता दिया। अब वो बता दिया कैसे हम ह्यूमन बींग्स ने अर्थ को बहुत ज़्यादा ख़राब कर दिया। वो कहते हैं ह्यूमंस जो है ना सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार साल हुए हैं ह्यूमंस को अर्थ पे आए हुए, ठीक है। और अगर हम जियोलॉजिकल क्लॉक के हिसाब से देखें तो ये बारह हज़ार साल कुछ नहीं होते हैं, these are equal to very seconds only. कहाँ डायनासोर ये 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 हम ह्यूमंस को आए हुए अभी बस बारह हज़ार साल हुए हैं अर्थ पे, और इस बारह हज़ार साल के अंदर ही हमने अपने अर्थ को गाइस रहने लायक नहीं छोड़ा है। हमने अर्थ पे वाटर पॉल्यूशन कर दिया, हमने अर्थ पे एयर पॉल्यूशन कर दिया, हमने अर्थ पे जो है नेचुरल रिसोर्सेज ख़त्म कर दी हैं, ठीक है। हमने इतनी ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज को बंद कर दिया कि हमारे ऊपर एक पूरा का पूरा ग्लोबल वार्मिंग की चादर ढक चुकी है और उसने हमारी ओजोन लेयर में भी जो है वो पूरा का पूरा गैप कर दिया। तो वो ये हमें इंपॉर्टेंस बता रही है कि भैया क्या क्या करा है ह्यूमन बींग्स ने डेवलपमेंट के सहारे, बोल बोल के कि डेवलपमेंट ला रहे डेवलपमेंट ला रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ बारह हज़ार साल के अंदर ही हमने अपने अर्थ को रहने लायक नहीं छोड़ा है। तो इसलिए अब हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है कि हम बीइंग अ स्टूडेंट ऑल्सो हम लोग इनिशिएटिव ले अपने अर्थ को बचाने के लिए। और तभी उनका जो ये प्रोग्राम है एकेडमिक शिलोस्की, इस प्रोग्राम को जो है चालू किसने करा था, जियोफ ग्रीन नाम के एक प्रोफेसर हैं। वो पहले सेलिब्रिटीज़ वगैरह को ना अपने शिप में बिठा के घुमाने ले जाते थे, बट फिर उन्होंने समझा कि भाई सेलिब्रिटीज़ और इन लोगों को ले जाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, इससे अच्छा मैं स्टूडेंट्स को लेके जाता हूँ, सो that जब वो अंटार्कटिका जाएंगे, जब वो ऐसी जगहों में जाएंगे तो वो समझेंगे सिचुएशन को, नीड को कि कितना ज़रूरी है हमारे लिए एटमॉस्फेयर को बचाना, इन्वायरमेंट को बचाना। और वो जब कल को किसी भी बड़ी पोस्ट पे आके सेटल होते हैं, जैसे हमारी राइटर बनी है हमारी ऑथर, तो उन्होंने चैप्टर लिख के हमें समझाया, आपको भी दो मिनट को लगेगा अरे नहीं भैया लाइट वाइट बंद कर देते हैं, गलत बात है, और जो है पानी इतना वेस्ट नहीं करते हैं। मिनिमम लेवल पे हर कोई अपनी तरफ से अपील कर सकता है लोगों को। सपोज करो कोई बच्चा वहाँ गया है स्टूडेंट ऑफ आइस प्रोग्राम पे, कल को वो कोई पावर में आ जाता है तो वो अपनी तरफ से स्टेप्स ले सकते हैं इन्वायरमेंट को बचाने के लिए। इसलिए जो उनके जियोफ ग्रीन जो पूरे हेड थे इनके पूरे के पूरे प्रोग्राम के, उन्होंने सेलिब्रिटी को ले जाना छोड़ के उन्होंने बच्चों को ले जाना स्टार्ट कर दिया अंटार्कटिका, कि बच्चे जाएंगे, सीखेंगे, कल को पावर में आएंगे, कल को खुद बड़े हो जाएंगे तो अर्थ को बचाने के लिए ये कैंपेन चलाएंगे, ये कुछ कोशिशें अपनी तरफ से करेंगे, ठीक है। तो ये याद रखना कि जिस प्रोग्राम के तहत वो वहाँ पे गई थी उसका नाम था स्टूडेंट ऑन आइस प्रोग्राम। ये एक कैनेडियन एडवेंचर एजुकेटर जो थे जियोफ ग्रीन, उनका इनिशिएटिव था। पहले वो बॉलीवुड पहले वो सेलिब्रिटीज़ वगैरह को ले जाते थे, बट फिर उन्होंने उनको छोड़ के जो है बच्चों को ले जाना शुरू कर दिया, सो that वो फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स है और वो कुछ चेंज ला पाएंगे जब वो समझेंगे, ठीक है। तो विद this हम चलते हैं उनके नेक्स्ट बात पे जो वो अब हमें समझाती हैं। वो कहती हैं कि अंटार्कटिका से मुझे एक चीज़ समझ में आई अंटार्कटिका जाके कि अगर हम छोटी चीज़ों पे ध्यान देंगे और अगर हम नीचे बहुत ग्राउंड लेवल से भी अगर हम चीज़ों को ठीक करना शुरू करेंगे तो वो भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकती हैं। जैसे कि वो हमें बताती हैं कि देखो जो अंटार्कटिका है वहाँ पे जो पूरा का पूरा समु-, पानी है, समुद्र है, उसमें फाइटोप्लैंक्टन होते हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि फाइटोप्लैंक्टन का क्या काम होता है, ये फोटोसिंथेसिस, सिंपल फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस पता है ना आपको कि कैसे खाना बनाते हैं, फूड बनाते हैं अपने लिए प्लांट्स। तो ये फाइटोप्लैंक्टन जो है पूरे समुद्र में होते हैं, इनके ऊपर पूरी मरीन लाइफ डिपेंड करती है। मरीन लाइफ फाइटोप्लैंक्टन को खाएगी, इनके ऊपर डिपेंड करती है ये। और ये फाइटोप्लैंक्टन कैसे जीवित रहते हैं, ये फोटोसिंथेसिस करके अपना खाना बनाते हैं और ये फोटोसिंथेसिस करके जीवित रहते हैं। अब क्या हो रहा है, जैसे कि जैसे हमारा गाइस ओजोन लेयर में होल हो रहा है, उस वजह से ये जो फाइटोप्लैंक्टन का काम है खाना बनाने का फोटोसिंथेसिस करके, ये सही से नहीं कर पा रहे हैं। और अगर फाइटोप्लैंक्टन ख़त्म हो गए या अगर फाइटोप्लैंक्टन की जो है कमी हो गई समुद्र के अंदर, तो उससे तो ना पूरी की पूरी मरीन लाइफ जो है, पूरी की पूरी हमारी फूड चेन ख़राब हो सकती है, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन क्या है, फूड चेन के हमारा पहला है। अब अगर यही गड़बड़ हो जाएगा तो आगे तक जितनी हमारी फूड चेन जाएगी तो अपने आप समझ जाओ वो पूरी की पूरी ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए वो कहती हैं कि अगर हम छोटी चीज़ों पे ध्यान देंगे, अगर हम फाइटोप्लैंक्टन के साइकिल को ठीक रखेंगे तो जो है बड़ी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। तो ये फाइटोप्लैंक्टन वाला एग्जाम्पल आप याद रखना। उन्होंने हमें समझाया कि अंटार्कटिका में पूरी मरीन लाइफ डिपेंड करती है इस फाइटोप्लैंक्टन पे, और अगर फाइटोप्लैंक्टन जो है सही से फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाए तो सोचो क्या होगा। नेक्स्ट वो ये भी सोचती है कि जो इतनी ग्लोबल वार्मिंग हम कर रहे हैं, इतना ज़्यादा अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो कल को अगर आइसबर्ग्स वगैरह जो अंटार्कटिका में हैं अगर वो पिघलने शुरू हो गए तो क्या होगा। जो हमारी हिस्ट्री है, जो कार्बन रिकॉर्ड्स हैं हमारे पास अंटार्कटिका में, वो सब हम खो देंगे एंड अर्थ will and. तो ये सब बातें ना कहती हैं घर बैठ के मुझे कभी मैंने नहीं सोचा इतना ग्लोबल वार्मिंग के बारे में। आज जब मैं यहाँ अंटार्कटिका की ज़मीन पे खड़ी हूँ तब मुझे हर चीज़ बहुत ज़्यादा सिचुएशन मुझे गहरी लग रही है, मुझे लग रहा है कि नहीं भैया हमें कुछ करने की ज़रूरत है to save our earth, to save our planet. और ये फाइटोप्लैंक्टन का एग्जाम्पल I hope आप, आप समझ गए होंगे, ठीक है। विद this ये चैप्टर बिल्कुल हमारे कंप्लीट होने वाला है। मैंने आपको कहा था बहुत सिंपल चैप्टर है, कुछ मुश्किल करने की इसको ज़रूरत नहीं है। लास्टली वो हमें समझाती है कि कैसे एक बार क्या हुआ, जब वो वापस आ रहे थे ना एकेडमिक शिलोस्की से अपने, तो ओशन के 65.55 डिग्रीज पे इनका जो शिप था वो अटक जाता है, वो बीच में कहीं रुक जाता है।
वापस आ रही थी।
तो फिर इनके जो पूरे के वहाँ पूरा ग्रुप होता है 52 बच्चों का, उनको एक ऐसा लकड़ी का फट्टा रख के जो है उतरना पड़ता है उस शिप पे से, और फिर वो पूरा के पूरे ओशन पे चलते हैं। तभी इस वाले टॉपिक का नाम है guys walk on the ocean, ठीक है। वो कहती हैं मैं और मेरे सारे के सारे जितने साथी थे मेरे साथ में, हम लोगों ने क्या पहने हुए थे, गोरटेक्स, यानी कि वो पूरे इक्विपमेंट्स, भाई इतनी ठंड में ऐसी थोड़ी चले जाओगे तुम, ग्लेयर्स पहन रखे थे सारे इक्विपमेंट्स के साथ पूरा वो लोग ना बर्फ़ के ऊपर चले।
जमी हुई बर्फ़ थी। She told us that 180 metres of living breathing salt water पर वो चली, मतलब उन्हें नीचे दिखाई दे रहा है जमा हुआ पानी है, शायद कोई मछली भी दिख रही है उन्हें, और वो उसके ऊपर चलते हुए 180 मीटर वो वहाँ पे चले। तब ये इसको क्या लिखा हुआ है, वॉक ऑन द ओशन, वो जमा हुआ ओशन था, तो वो उसके ऊपर चल के गए और ये उनके काफ़ी अच्छी यादों में से एक हो गया था। वो एक और बात बता कहती जब हम वहाँ चल के जा रहे थे ना, तो हमने वहाँ आइस के फ्लोर पे कोने में एक जगह पे ना सील बैठी हुई थी आराम से और धूप सेक रही थी। सील्स देखिए ना आपने, देख लो ये जो सील होते हैं ये कई बार शोज वोज में भी दिखाते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं। तो ये सील बैठ के कोने किनारे में धूप सेक रही थी, कह रही और इन सील्स को देख के मुझे लगा कि दुनिया हमारी ना हर जगह सेम सी ही होती है, हर सबके के ना तौर तरीके एक जैसे होते हैं। जैसे अब उनकी गली में क्या होता है जहाँ पे वो रहती है, मैं वो तो साउथ इंडियन है ना, वो कहती है मेरी गली में क्या होता है, मेरे घर के आसपास में जो डॉग हैं जब बहुत गर्मी होती है तो वो गर्मी से बचने के लिए जो है पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं, पेड़ की छाँव में बैठ जाते हैं। वैसे ही यहाँ पे इतनी ठंड है तो ये जो सील्स है ठंड से थोड़ा इनको ज़्यादा ठंड लगी है तो ये बैठ के धूप सेक रही हैं। तो शी is saying that पूरा वर्ल्ड एक्चुअली में सेम ही होता है, बस जो है हम सबके ना अलग अलग तौर तरीके। तो शी फेल्ट वेरी हैप्पी जब उन्होंने ऐसे सील्स को जो है धूप सेकते हुए देखा। ठीक है, अब जब वो अपने घर वापस आ जाती हैं, वो बताती हैं कि पूरे के पूरे उतने ही टाइम जोन्स को, तीन वाटर बॉडीज़ को और इतनी लंबी ट्रैवलिंग करने के बाद जब मैं अपने घर पहुंची तो मेरे को इतना मतलब पहले मैंने वो सब याद करा और फिर एट द एंड मुझे एक चिंता सताई कि अगर क्या होगा कि अगर एंटार्क्टिका फिर से गर्म हो जाए, क्योंकि हम लोग इतनी ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं, एक दिन ऐसा हो सकता है कि अंटार्कटिका भी पिघलना शुरू हो जाए पूरा का पूरा। तो वो डर जाती हैं ये सोच के कि अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा। एंड विद दिस वो इस चैप्टर को एंड कर देती हैं। ये चैप्टर लिखने का उनका मोटिव यही था सो that हम भी स्टूडेंट्स इसको पढ़ रहे हैं तो एक तो हम अपने कॉन्टिनेंट की ब्यूटी को जानें, पूरे अपने वर्ल्ड की ब्यूटी को जानें, अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट की ब्यूटी को जानें कि वो हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है, हिस्टोरिकली कितना इंपॉर्टेंट है, वहाँ कार्बन फुटप्रिंट्स है, वहाँ ऐसी स्पीशीज़ है और सब कुछ अनटच्ड है, वहाँ वहाँ ह्यूमन बींग्स ने जाके कुछ छेड़खानी नहीं करी है, तो वो इट इज़ अ प्योर, बिल्कुल प्योर है वो। अब अगर हमें एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बनना है, अगर हमें अर्थ पे रहना है, तो हमारी ड्यूटी है कि हम उसे बचाएं, क्योंकि अगर वो पिघल गया तो हमारा एंड भी नियर है। एंड जो वो फाइटोप्लैंक्टन का एग्जाम्पल उन्होंने दिया था वो इसलिए दिया था सो that हम समझे कि अगर हम मिनिमम लेवल पे भी, अगर आप घर पे पानी बचा रहे हो, अगर आप घर पे लाइट बचा रहे हो, अगर आप घर अपने लेवल पे भी ग्लोबल वार्मिंग करनी कम कर रहे हो, तो it will make a difference. जैसे कि जब फाइटोप्लैंक्टन फोटोसिंथेसिस अगर वो सही से नहीं कर पाएंगे तो उससे पूरी साइकिल फूड चेन बिगड़ जाएगी एंड हमारी लाइफ भी खतरे में आ सकती है। तो इसलिए even small things make a difference. जैसे मैं कहती हूँ आपको ना, रोज स्मॉल गोल बना के पढ़ाई करो कंप्लीट अपनी, डोंट बी स्केयर्ड। तो वैसे ही कि स्मॉल थिंग्स भी हमारे लिए डिफरेंस बना सकती है। तो अंटार्कटिका जाके उन्हें ये सब चीज़ें सीखने को मिली और एंड then ये चैप्टर आपका एंड हो जाता है। अब अब इस चैप्टर के जो बहुत सिंपल नोट्स हैं, इफ यू वांटेड तो जाके आप मेरी इंस्टाग्राम आईडी से भी चेक कर सकते हो, पूरी गाइड गिवन है। इंस्टा नहीं चलाते हो, I know that काफ़ी बच्चे एग्जाम टाइम पे, तो मैं नहीं कहती हूँ कि आप यूज़ करो सोशल नेटवर्किंग, तो आप जाके कम्युनिटी से चेक कर सकते हो। मैंने कम्युनिटी में भी इस चैप्टर के ऐसे ही सिंपल नोट्स डाल दिए हैं जैसे सिंपली मैं मैंने आपको ये पढ़ा दिया। तो मैं चलती हूँ आई होप अब आपको ये कोई डिफिकल्ट लगा चैप्टर, इतनी टेंशन ले रहे थे एंड है ना, ऐसे सारे चैप्टर पढ़ा दिया मैंने। तो जो है एक बार एक बार एग्जाम से पहले ये सारी वीडियोस देख लो, सारे चैप्टर आपके दिमाग में आ जाएंगे। अब बात आती है दीदी इस चैप्टर में से कैसा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आएगा, तो उसकी भी टेंशन मत लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो की जाके देखो। बाय बाय, ठीक है, बेस्ट ऑफ लक, मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का चैप्टर द एनिमी। गाइस ये चैप्टर I know बहुत ज़्यादा लेंदी लगता है जब हम एनसीईआरटी बुक में देखते हैं, बट आपको बता रही हूँ बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग है। एक मिनट भी अगर आप इसकी स्टोरी ध्यान से सुनोगे ना, आप बोर नहीं होने वाले हो। और जो है स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को बिना कोई टाइम वेस्ट करे। देखो इस चैप्टर में क्या होता है, एक जापानीज डॉक्टर है, उनका नाम है डॉक्टर सदाओ, उनकी वाइफ है हैना, ठीक है। उनका घर कहाँ है? उनका घर ना बीच पे है, जापानीज कोस्ट पे उनका घर है। और वो काफ़ी अच्छे ट्रेन डॉक्टर हैं, अमेरिका से वो अपनी पढ़ाई करके आए हुए हैं डॉक्टर सदाओ जी। एक दिन क्या होता है, उनके घर के बाहर जो है एक आदमी आ जाता है, वो समुद्र होता है ना, समुद्र से बह के एक आदमी आ जाता है। ये किस ज़माने की बात है, इस चैप्टर में उस ज़माने की बात हो रही है जब अमेरिका का और जापान का वॉर चल रहा था। अमेरिका और जापान ना दुश्मन थे एक दूसरे के। तो हमारे डॉक्टर सदाओ अपने जापानीज घर में जापान में बैठे हुए थे, पढ़ के आ चुके थे अमेरिका से। एक दिन ऐसे ही अपने घर के बाहर खड़े होते तो इनके घर के बाहर कोई बह के आ जाता है पानी में से। तो ये जाके देखते हैं, वो बहुत ही बेहोशी की हालत में होता है, बहुत ही घायल होता है वो इंसान। और देखते हैं जब ये उसको, तो वो कौन होता है, वो एक अमेरिकन होता है, वो एक प्रिजनर ऑफ वॉर होता है। प्रिजनर ऑफ वॉर मतलब कि वॉर के टाइम में जब एक कंट्री दूसरे कंट्री के जो है, अ, सोल्जर्स को या किसी ऑफिशियल को अगर पकड़ लेती है तो वो प्रिजनर ऑफ वॉर बन जाता है और वो कहीं से भाग के आया था। तो अब उसको उस घायल हालत में देखकर डॉक्टर सदाओ बहुत कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि वो डॉक्टर है तो उनका पहला एक सबसे बड़ी ड्यूटी क्या है कि वो किसी भी घायल इंसान को देख रहे हैं अपने सामने मरते हुए तो कि उसे ट्रीट करे, पहला उनका ड्यूटी ये है। बट दूसरी ड्यूटी उनकी क्या थी कि वो एक जापानीज सिटीजन है और उस समय पे जापान को और अमेरिका का वॉर चल रहा था, तो यानी कि वो आदमी उनके लिए दुश्मन है। तो वो काफ़ी कंफ्यूजन में आ जाते हैं, अब मैं करूँ क्या, इसे मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए, अब मैं इसे ऑपरेट करूँ फिर दोबारा इसे पुलिस के पास दे दूँ, वो भी इनको मार देगी। काफ़ी कंफ्यूजन में डॉक्टर सदाओ रहते हैं कि मैं इंसानियत का साथ दूँ या फिर ये सोचूं कि मेरी कंट्री से इससे वॉर चल रहा है और इसे मरने दूँ मैं। ये कंफ्यूजन में वो क्या करते हैं डॉक्टर सदाओ, वो इंसानियत का साथ देते हैं और सिर्फ और सिर्फ वॉर के बारे में सोचते हैं। ये आप जानोगे इस चैप्टर में। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं। तो दो मेन कैरेक्टर मैंने आपको बता दिए, पहला हुआ डॉक्टर सदाओ, फिर उनकी वाइफ हैना, दो बच्चे भी हैं इनके, एक तो बहुत छोटा सा है तीन महीने का, ठीक है। फिर डॉक्टर सदाओ के फादर के बारे में भी कुछ बातें हमें इस चैप्टर में बताई गई हैं। फिर इनके घर के बहुत सारे सर्वेंट्स हैं, जैसे कि एक इनके जो बच्चों की नैनी होती है ना, यूमी है, साथ ही के साथ में इनका गार्डनर है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, और एक जनरल है, जापान का जो जनरल है वो भी एक करेक्टर है। और मेन एक और करेक्टर कौन है, जो प्रिजनर ऑफ वॉर जो बह के आया था पानी से, उसका नाम है टॉम। तो बहुत सारे करेक्टर्स हैं और हर करेक्टर की अपनी अहमियत है। मज़ेदार चैप्टर है, चलो शुरू करते हैं। तो सबसे शुरू में हमें पहले ये बता रखा है कि डॉक्टर सदाओ जब छोटे हुआ करते थे, वो छोटे थे
तो वो अपने पापा के साथ ना जापान के कोस्ट पे, तुमने देखा है जापान के वो डोरेमोन कार्टून हम देखते हैं, वो काफ़ी बार बीच वाला सीन दिखाते हैं ना हाँ। तो जापान के कोस्ट पे जो है छोटे होते हुए डॉक्टर सदाओ घूमने जाया करते थे अपने फादर के साथ। वहाँ पे काफ़ी सारे पाइन्स है, बीच पे बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं उस जगह पे और पाइन ट्रीज लगे हुए हैं। तो अपने पापा के साथ वहाँ टाइम स्पेंड करने जाते थे। वो पाइन के पेड़ जो होते हैं उन पर चढ़ भी जाते थे। उन्होंने वो सीखा था कहीं पर, जैसे लोग कोकोनट ट्री पे सीख चढ़ते हैं ना, वो एक बार साउथ आइलैंड्स गए थे, वहाँ से उन्होंने देखा था लोगों को कोकोनट ट्री पे चढ़ते हुए। तो जब भी वो फ्री टाइम में अपने पापा के साथ उस बीच पे जाते थे तो वो पाइन ट्रीज के ऊपर चढ़ा करते थे। तो ऐसा उनका बचपन बीता था, वो उस जगह पे बहुत बार जाते थे। अब जब वो बड़े हो चुके थे तो आज उनका घर उसी जगह पे था जहाँ पे वो अपने पापा के साथ बचपन में जाया करते थे। कहाँ पे था उनका घर? उसी वाली बीच पे। एक स्क्वायर स्टोन का उनका घर बना हुआ था। भाई अमीर होंगे, काफ़ी अच्छा खासा इनका घर था। एक स्क्वायर स्टोन का इनका घर था गाइस, और सामने इनके घर के बिल्कुल क्या था, बीच व्यू वाला घर था हमारे डॉक्टर सदाओ का। जब वो छोटे थे इसी जगह पे अपने पापा के साथ खेलने आते थे। और इनके पापा ना, जैसे बीच है तो बीच पे आइलैंड होते हैं ना आगे समुद्र में, इनके पापा इन्हें हमेशा बोलते थे कि सामने वो जो दो आइलैंड्स तुम्हें दिख रहे हैं जापान के, ये वो दो आइलैंड्स हैं जो कल को जापान को तरक्कियों पे लेके जाएंगे। ऐसे उनके फादर की सोच थी। एक बहुत प्योर जापानीज थे वो, बहुत अपने कल्चर से जुड़े हुए थे जो डॉक्टर सदाओ हैं उनके फादर। अब जब डॉक्टर सदाओ छोटे हुआ करते थे तो उनके फादर से वो काफ़ी अटैच थे, पर ऐसा नहीं था कि उनके फादर उनको जो है काफ़ी मजाक करते थे या उनसे काफ़ी सीरियस टाइप के मैन थे डॉक्टर सदाओ के फादर। और डॉक्टर सदाओ के फादर चाहते थे कि उनका बेटा अच्छा खासा पढ़ाई लिखाई कर ले। तो जब डॉक्टर सदाओ 22 साल के होते हैं ना, तो वो अपने बेटे को अमेरिका भेज देते हैं पढ़ने के लिए, मेडिसिन डॉक्टरी करने के लिए। वो चले जाते हैं वहाँ डॉक्टरी करने के लिए 22 साल में, और वहाँ सिर्फ डॉक्टर ही बन के नहीं लौटते हैं, साथ ही के साथ एक बहुत अमेजिंग साइंटिस्ट बन के भी लौटते हैं। तो 22 साल की उम्र में डॉक्टर सदाओ पढ़ने जाते हैं अमेरिका, 30 साल की उम्र में आ जाते हैं डॉक्टर बन के, और डॉक्टर के साथ साथ साइंटिस्ट भी बन के आते हैं। तो इनके फादर को सोचो कितना प्राउड फील हुआ होगा कि मेरा बेटा जो है डॉक्टर भी बन गया और एक साइंट, उन्होंने अपनी आंखों के सामने जो है जो सपना था उनका सच होते हुए देख लिया था। अब वो साइंटिस्ट क्या बनते हैं डॉक्टर सदाओ? डॉक्टर सदाओ ने एक डिस्कवरी करी थी that how to render wounds entirely clean. जो घाव हो जाते हैं ना एक इंसान के, चोट लगी है कुछ भी हुआ तो वो जो घाव हो जाते हैं उस घाव को प्रॉपरली क्लीन करने से रिलेटेड इन्होंने कुछ डिस्कवरी करी थी, इसलिए ये एक साइंटिस्ट भी बन चुके थे और आगे इनका प्रोसेस इस पर चल रहा था। अब जैसे कि मैंने आपको बताया 30 साल के होकर डॉक्टर सदाओ घर आ चुके हैं अपने। अब इस समय पे ना वॉर चल रहा था अमेरिका का और जापान का। यूजुअली बहुत सारे सोल्जर्स के साथ डॉक्टर्स को भेज दिया जाता था इधर उधर कंट्रीज़ में या फिर वॉर वाली जगह पे, बट डॉक्टर सदाओ को भेजा नहीं गया था बाहर सोल्जर्स के साथ, ट्रूप्स के साथ। क्यों नहीं भेजा गया था? क्योंकि डॉक्टर सदाओ को जो जापान का जनरल था ना, मतलब प्रेसिडेंट टाइप का, उसको जब जो है डॉक्टर सदाओ की ज़रूरत थी। वो इतना ज़्यादा सेल्फिश था जनरल, उसे लगा कि अगर मेरी तबीयत ख़राब होगी, उसको कुछ हार्ट वार्ट प्रॉब्लम थी, तो उसको लगता था अगर मेरी तबीयत ख़राब होगी तो मुझे सिर्फ डॉक्टर सदाओ पे भरोसा है। तो वो सोल्जर्स के साथ डॉक्टर सदाओ को नहीं जाने देते वॉर पे, वो अपने अपने इलाज के लिए डॉक्टर सदाओ को जापान में ही रुकाए रखते हैं। तो अब आप ये याद रखना, डॉक्टर सदाओ जापान इसलिए है सो that वो जनरल को ट्रीट करते रहे, वरना तो शायद वो वॉर के लिए वहाँ ट्रूप्स के साथ चले गए होते। तो यानी कि डॉक्टर सदाओ एक बहुत स्किल्ड डॉक्टर हैं, ऐसे वैसे डॉक्टर नहीं है, वो बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड हैं, अपने काम में बहुत ज़्यादा माहिर हैं। अब एक दिन की बात होती है, आपको इनका बचपन पता चल गया, ये जवान हुए, ये डॉक्टर बने, सब कुछ आप इनके बारे में जान चुके हो, ठीक है। अब एक दिन की बात होती है, जो डॉक्टर सदाओ है अपने घर के बाहर खड़े होते हैं, अंधेरा होने वाला होता है, फॉग आ रहा होता है समुद्र के बाहर, बिल्कुल जो है फॉग वॉग आने वाला होता है, वरांडा में अपने बालकनी में खड़े होते हैं, इतने में ही इनकी वाइफ आ जाती है, ठीक है। वाइफ कौन है? इनकी वाइफ का नाम हैना है। उसने किमोनो पहन रखा था और उसके ऊपर ब्लू कलर का कुछ कवर डाल रखा था। किमोनो हमने देखा हुआ है कई बार शिनचैन को भी पहने हुए, तो उन्होंने किमोनो पहना हुआ था उनकी वाइफ हैना ने। वो आके उनको अफेक्शनेटली हग कर लेते, इतना बढ़िया बीच व्यू है and they love each very much, तो वो उनको आके हग कर लेती है और दोनों सामने खड़े होके अपना नज़ारा देख रहे होते हैं, भाई इतना अच्छा घर है, नज़ारा देखेंगे, तो वो घर के बाहर का नज़ारा देख रहे होते हैं। अब जो है इतने में ही हमें जो है पूरी स्टोरी में बताया जाता है कि डॉक्टर सदाओ और हैना कैसे मिले थे। देखो हैना जो है उनकी वाइफ, वो उनको अमेरिका में ही मिली थी, अमेरिका में ही वो मिली थी उन्हें, और उनको देखते सार ना डॉक्टर सदाओ को पहला वाला प्यार हो गया था, वो पहली नज़र वाला प्यार होता है ना, फर्स्ट साइड वाला, उन्हें हैना को देखते ही पहली नज़र वाला प्यार हो गया था। बट फिर भी उन्होंने जाके उसे पहले प्रपोज नहीं करा। जब उनको लगा ना कि हाँ ये प्योर रेस की है, यानी कि ये जापानीज़ ही है, तब जाके उन्होंने उससे फ्रेंडशिप करी, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर उनके फादर को पता चलेगा कि वो कोई और है, जापानीज़ नहीं है, तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो वो दोस्ती भी देखो अपने फादर का इतना दिमाग में रखते थे कि हैना से उन्होंने दोस्ती भी तब करी जब उन्हें पता चला कि वो कौन है, एक जापानीज़ है, ठीक है। वो लोग कहाँ मिले थे? वो मिले थे एक प्रोफेसर के घर पे, जो एक अमेरिकन प्रोफेसर थे, उनके घर पे डॉक्टर सदाओ रहने गए थे, उनका नाम था हार्ली, डॉक्टर प्रोफेसर हार्ली। तो उनके घर पे वो मिले थे हैना से। वो प्रोफेसर, उसकी वाइफ काफ़ी अच्छे तरीके से उन बच्चों को ट्रीट करती थी। बट जो है उनका घर, देखो यहाँ पे बता रखा है कि डॉक्टर सदाओ जब वहाँ गए थे तो आसान नहीं था अमेरिका में उनके लिए रहना, तो बहुत छोटा सा कमरा था, वहाँ पे अच्छा खाना भी नहीं मिलता था, अच्छी कंडीशंस नहीं थी, बट तब भी डॉक्टर सदाओ का बिल्कुल मन नहीं था वहाँ रुकने का, बट वो रुक जाते हैं जब वो हैना को देखते हैं, और वो मतलब कि एक हैना मिल गई ना उनको, वहाँ पे एक जापानीज़ मिल गई, तो वो एक तरीके से वहाँ पे रुक जाते हैं और वो वहाँ पे पढ़ाई करते हैं अपनी, ठीक है। तो हैना को वो अमेरिका में मिले थे, फिर वो लोग वहाँ पे साथ में रहते हैं, अमेरिका में पढ़ाई लिखाई अपनी करते हैं। बट देखो उन्होंने जल्दीबाजी नहीं करी, हैना ने और उनके जो है डॉक्टर सदाओ है, उन्होंने कोई जल्दीबाजी नहीं करी। पहले उन्होंने अपना स्कूलिंग कंप्लीट करी, डॉक्टर वॉक्टर जब सब बन गए वो, तब वो वापस आते हैं जापान, और फिर अंकल की परमिशन से, किसकी, डॉक्टर सदाओ की परमिशन से उनकी शादी करा दी जाती है प्योर जापानीज स्टाइल में। तो सब पढ़ाई वढ़ाई लिखाई ख़त्म करने के बाद उन दोनों की शादी हो जाती है। अब उनका हैप्पीली मैरिड कपल है, वो दो बच्चे भी हैं, उनमें से तो एक सिर्फ तीन महीने का है। तो ये आपको उनकी लव स्टोरी भी पता चल गई। अच्छी लव स्टोरी है ना, बढ़िया है ना, ठीक है चलो। अब वो दोनों अपना बाहर खड़े होते हैं अपने वरांडे में, वरांडा मतलब मैं तो वेड़ा बोलती हूँ, हमारे यहाँ तो वेड़ा बोला जाता है पंजाबी में, मतलब कि बैल्कनी टाइप में वो अपना खड़े हुए थे और बाहर वो बीच को देख रहे होते भाई इतना अच्छा व्यू है। सडनली उन्हें दिखता है कि भाई वो जो अंधेरा सा छा रहा था और साथ में कोहरा भी हो रहा था, फॉगी सा हो रहा था, सडनली उन्हें दिखता है कि कोई आ रहा है।
उस मिस्ट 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 मतलब होता है धुंधले, धुंध में से उन्हें कोई इंसान ना जो है समुद्र में से चलता हुआ ऐसे यूँ लड़खड़ाता हुआ चलता हुआ सा दिखाई देता है। वो एकदम से हैना ने हाथ पकड़ रखा था डॉक्टर सदाओ को, वो हाथ छोड़ देती है और एकदम से देखती है कौन है। दोनों रेलिंग के ऊपर झुक के देखते हैं कौन है। वो डर जाते हैं देख के, उन्हें लगता है कि शायद कोई फिशरमैन है और शायद वो घायल वायल हो गया होगा, गिर गया होगा बोट वोट में से, तो वो डूब के या तैर के इधर तक पहुँच चुका है। तो दोनों भागते हुए उस आदमी को चेक करने के लिए जाते हैं। काफ़ी अच्छे सिटीजन्स है, देखो अब ये नहीं आप पढ़ा है पढ़े रहने दो, कौन है छोड़ो, नहीं गए हैं देखने के लिए। है ना, वो अपने ड्रेस में भागती हुई जाती है, वो उसे ऐसे परी सी लग रही होती है जब वो भाग के जाती है। तो दोनों जाके उसे चेक करते हैं। डॉक्टर सदाओ देखते हैं वो आदमी ऐसे यूँ गिरा हुआ था और जो पूरे के पूरे पत्थर थे ना उस बीच पे, उससे उसको वो और ज़्यादा घायल हो चुका था, खून निकल रहा था उसमें से और उसको जो है बहुत ज़्यादा घायल हालत में था वो। तो वो क्या करते हैं डॉक्टर सदाओ उस आदमी को ना यूँ टर्न करते हैं। उनको लग रहा होता है कि कोई फिशरमैन है, पास ही के विलेज से आ गया होगा, गिर गया हो शायद और वो बह के यहाँ तक आ गया हो। उनको, उनके अकॉर्डिंग वो कोई फिशरमैन होने लग रहा था। बट जब वो उसको टर्न करके देखते हैं गाइस, तो हैना एकदम से चिल्लाती है। वो कौन था? वो एक वाइट मैन था। तुम्हें और हमें तो पता ही है ना, हमारे लिए कोई सस्पेंस नहीं है। वो एक वाइट मैन था, अमेरिकन था। हैना एकदम से डर के चिल्लाती है, ओ अ वाइट मैन। वो उसकी शक्ल देखते हैं, उसकी शक्ल पे से हैट हटाते हैं, एक उसके सर पे टोपी सी थी, वो बिल्कुल गीली हो रखी थी, तो उसको हटाते हैं तो उन्हें दिख जाता है वाइट मैन है वो। उसके येलो ब्लॉन्ड बाल होते हैं ना अंग्रेजों के, तो ब्लॉन्ड बाल थे उसके, और वो पहचान जाते हैं उसको कि ये एक वाइट मैन है। दोनों बहुत ज़्यादा डर जाते हैं उसको देखते ही, और डॉक्टर सदाओ देखते हैं उसको, वो चेक करते हैं, कहते हैं इसको तो गोली लगी पड़ी है। चेक करते हैं उसके पीठ पे पीछे ना गोली लगी हुई होती है, और उनको समझ में आ जाता है क्योंकि वो इतने ट्रेंड डॉक्टर हैं, उन्हें समझ में आ जाता है कि इसको कुछ दिन पहले गोली लगी थी और ये शायद इसको इलाज नहीं हुआ है, तो इसलिए जो है इसके घाव बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और अब जब ये ऐसे जो है पानी में गिर गया है ना, तो शायद रॉक वॉक जो होते हैं, जो पत्थर होते हैं बड़े बड़े पानी में, उसने इसके घाव को छिल दिया है और फिर से अब उसमें से ब्लीडिंग होनी शुरू हो चुकी है। तो वो बहुत, आप क्या सोच सकते हो कि वो बिल्कुल मरने वाली हालत में था, अनकॉन्शियस। उनके घर आके जो है वो जो हमारा प्रिजनर ऑफ वॉर है वो गिर जाता है, ठीक है। हैना चिल्लाती है, कहती है अरे इसको तो बहुत खून निकल रहा है, इसको तो बहुत खून निकल रहा है। अब सदाओ सोचता है भाई हम क्या करें इस आदमी का, क्योंकि अब उनका बहुत बड़ा डिलेमा, कंफ्यूजन उनके माइंड में। डिलेमा मतलब भाई वो इतनी परेशानी में आ जाते हैं कि भाई इसे मारें या इसे छोड़ें, मैं एक डॉक्टर हूँ, मैं कैसे किसी को अपने सामने मरता हुआ देख लूँ। वो बहुत कंफ्यूज, और इन्हें भी, भी पता होता है अगर घर लेके जाएंगे, सर्वेंट है इतनी घर में, क्या लोग सोचेंगे हमारे बारे में कि भैया हम तो अमेरिका पढ़ के आए हैं, हमें तो अमेरिकन से प्यार है। बहुत परेशान होते हैं वो दोनों। तो डॉक्टर सदाओ देखते हैं उसको, चेक करते हैं, कहते हैं इसकी तो गोली जो है पूरा वुंड खराब हो चुका है, बिल्कुल खून इतना निकल रहा है, और एक बहुत स्किल्ड डॉक्टर है वो, तो इतने में ही वो क्या करते हैं, सी मॉस जो समुद्र के पास में वो जो फंगस फंगस सी उगरी होती है उसको निकाल के उसका वुंड जो है उसको थोड़ा सा पैक कर देते हैं और फिर सोचते हैं भैया क्या किया जाए। वो आदमी अपने दर्द में चिल्ला रहा होता है, बड़ा सोचते हैं भाई क्या करें क्या करें। तो जो सदाओ कहते हैं, डॉक्टर सदाओ कहते हैं, देखो हमारे लिए बेस्ट ये होगा कि हम इसे वापस पानी में फेंक दे और ये जहाँ मर्जी चला जाए। हैना कहती है हाँ हमें यही करना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे घर में लेके गए तो लोग हमारे को देशद्रोही ना समझे कि हम इसका इलाज कर रहे हैं ऑल that. तो वो डिसाइड करते हैं कि इसे फेंक दे, ठीक है। तो फिर जो है डॉक्टर सदाओ हैना से पूछते क्या तुम मेरी हेल्प करोगी इसको वापस पानी में फेंकने के लिए? तो हैना कहते नहीं मैं ये काम नहीं कर पाऊंगी, आप अकेले करो। बट फिर डॉक्टर सदाओ दोबारा देखते हैं उसको, उसको मतलब वो बिल्कुल ऐसी हालत में होता है कि डॉक्टर सदाओ से रहा नहीं जाता। वो कहते हैं अगर ये बिल्कुल अच्छा खासा इंसान आता ना, ऐसे ही हो कि बिल्कुल इसको चोट नहीं लगी होती, गोली नहीं लगी होती, बिल्कुल फर्स्ट क्लास होता ये, तो, तो मैं इसे वापस पानी में फेंक देता या अभी पुलिस को बुला के पुलिस के हवाले कर देता। बट इसकी जो हालत है इस समय पे, that he is badly injured, मेरी, मेरी ह्यूमैनिटी मुझे अलाउ नहीं कर रही है कि मैं इसे ऐसे मरने के लिए छोड़ दूँ, because he is a doctor. उनकी पहली ड्यूटी ये है कि अगर कोई जो है दर्द में हो तो वो उसका इलाज करे। तो डॉक्टर सदाओ अपने मन में डिसाइड करते हैं कि हम इसको अपने घर लेके जाते हैं और इसको ट्रीट करते हैं। एक बारी को वो ये भी सोचते हैं कि अगर वो घर में शेल्टर करेंगे वॉर के समय पे वाइट मैन को, तो शायद सर्वेंट इन्फॉर्म कर दे, उनको जेल हो जाए, वो सारे वर्स कॉन्सिक्वेंस भी सोचते हैं। एक एक बात उन्हें पता है कि भाई मुसीबत हो सकती है उनकी अगर वो लेके जाएं उसे घर के अंदर, बट वो इंसानियत से भरे थे। तो दोनों क्या करते हैं, दोनों हस्बैंड वाइफ उसको उठाते हैं, फाइनली डिसाइड करते हैं कि उसे घर लेके जाएंगे। उसे उठाते हैं, वो बिल्कुल हल्का था, he was like a feather. Feather मतलब समझो कि वो खाया हुआ नहीं था, पता नहीं कितने दिनों से वो भूखा होगा। हैना उसके गर्दन देखती है तो उस पर इतने बड़े बड़े स्कार्स थे, और हैना को याद आ जाता है कि उसने सुना है कि जो प्रिजनर ऑफ वॉर होते हैं उन्हें बहुत टॉर्चर किया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है। तो हैना को डर लगता है कि ये छोटा सा बच्चा सा लग रहा है, इसको इतना टॉर्चर करा होगा। तो वो उसको उठाते हैं, ठीक है, बहुत पतला होता है वो और बाल वाल उसके कटे नहीं होते और कितने दिनों से हालत सोच लो, हमने काफ़ी मूवीज़ देखी हैं ऐसी जैसे। तो उसको उठा के जो है वो लेके जाते हैं अपने घर के अंदर। उसको वो ले जाके ना डॉक्टर सदाओ के जो फादर थे, अब वो मर चुके थे अंकल, उनके कमरे में ले जाते हैं। उनके डेथ के बाद से वो कमरा अभी तक यूज़ नहीं हुआ था, उनके कमरे में ले जाते हैं। वो कमरा कैसा था, बिल्कुल जापानीज स्टाइल कमरा था। अब हमारे लिए भाई शिनचैन डोरेमोन की फ़ैन हूँ मैं, मेरे को तो कोई डिफिकल्ट नहीं है भैया कि जापानीज़ कमरा कैसा होता है। वैसे ही वो जो बिस्तर जो है आपको निकाल के वो क्विल्ट बिछानी पड़ती है, बेड नहीं लगा होता और बिल्कुल सुंदर सा एक ही अलमारी होती है, वैसा सा उनका कमरा था, बिल्कुल नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा। वो उसको वहाँ ले जाते हैं। तो इतने में हैना क्या करती है, उसको रजाई निकालनी होती है नीचे बिछाने के लिए, सो that bed type बन जाए और उसमें उसको लिटा दिया जाए। तो हैना यूँ कबर्ड खोलती है और उसको दिखाई देती है ये तो मेरी वाइट वाली सिल्क वाली क्विल्ट है। थोड़ी लेडीज़ को होती है ना अपनी चीज़ों की टेंशन, तो उसे लगता है यार ये तो पूरी गंदी हो जाएगी ब्लड से, बट वो जो भी करती है उस चीज़ को छोड़ देती है। वाइट कलर की क्विल्ट होती है सिल्क की बनी हुई, उसके ऊपर रख देती है और उसके ऊपर प्रिजनर ऑफ वॉर को लिटा दिया जाता है। और अब जो है डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि सबसे पहले तो हमें इसे नहलाना होगा क्योंकि इतना खून लगा हुआ है इस पे and he is so dirty right now, सबसे पहले इसे नहलाने की ज़रूरत है। तो हैना कहती है नहीं नहीं अब मैं, आप मत नहलाओ इसको, आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसे टच करने की, मैं यूमी को बोल देती हूँ, यूमी इसको नहला देगी। यूमी कौन है, उनके बच्चों की नैनी है। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं जाओ जो मर्जी करो और गर्म पानी लेकर आओ और इसे नहलाना पड़ेगा हमारे को। तो अब जो है डॉक्टर सदाओ मीन वाइल ये भी सोचते हैं कि अब इसको क्या किया जाए, अब इसको घर तो हम ले आए हैं, अब इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा मेरे को, जो गोली इसके पेट में है या जहाँ भी है उसको बाहर निकालना पड़ेगा तभी ये ठीक होगा। तो हैना कहती है आप इसका ऑपरेशन करोगे? हैना को डर लगता है कि कल को लोगों को पता चलेगा इन्होंने ऑपरेशन कर दिया, बचा है इसको। तो हैना डरती भी है कि हमें इसको ऑपरेशन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बट डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि इसके ये तो काफ़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी सा बच्चा है, बीस बाईस साल का ही है, बट इसकी इम्यूनिटी देखो कैसी है कि इतने दिनों से ये इसको गोली लगी अंदर है इसके शरीर में और ये इतनी जो है चोटें खाई हैं इसने, बट तब भी ये ज़िंदा है। ऑपरेशन तो चलो मुझे करना ही पड़ेगा। वो अभी ये कन्फ्यूजन में होते हैं, डॉक्टर सदाओ रूम से बाहर चले जाते हैं कि वो ऑपरेशन करेंगे नहीं करेंगे, और हैना चली जाती है भाग भाग के यूमी को बुलाने। अब वो यूमी के पास जाती है, यूमी उनकी नैनी है, नर्सरी में जाती है। नर्सरी कोई क्लास भी नहीं थे बच्चे, जैसे बच्चों को जहाँ पे बच्चों के रूम को ही नर्सरी लिख दिया गया है बुक में, तो वो यूमी को बुलाने जाती है। छोटा सा उनका तीन महीने का बच्चा होता है, तो वो अपनी मम्मी की आवाज़ सुन के बुलाने लगता है, तो हैना को अंदर जाना पड़ता है। वो अपने बेबी को गोद में ले लेती है और यूमी बच्चे को सुला देती है, ठीक है। तो बच्चा सो जाता है। वो यूमी को कहती है चलो मेरे साथ तुम्हारे से एक काम है, और यूमी को ले जाती है वो हॉट वाटर की बकेट लेके उस रूम में जहाँ पे वो प्रिजनर ऑफ वॉर था, ठीक है। यूमी देखती है उस आदमी को, उसे पता होता है कि उसको नहलाना है। जैसे यूमी उसकी शक्ल देखती है, उसकी वो वाइट मैन है, उसके लिप्स देखती है, उसकी आंखें देखती है, उसके बाल देखती है, तो यूमी बकेट रख दी। यूमी कहती है मैं नहीं नहलाऊंगी इसको, एक तो ये इतना गंदा, ऊपर से वाइट मैन है, मैं नहीं नहलाऊंगी इसे। तो फिर हैना को आता है गुस्सा, because she was the master. वो कहते हैं तुम वही करोगे जो मैं कह रही हूँ तुम्हारे को, मैं तुम्हारी मालकिन हूँ। और ये बोलते ही हैना डर जाती है कि भाई इस समय मैं मालकिन नहीं हूँ, इस समय मैं कुछ गलत कर रही हूँ, अगर यूमी को गुस्सा आ गया और जाके इसने पुलिस को बोल दिया तो मेरी ही प्रॉब्लम हो जाएगी। तो एकदम से तो यूमी को चिल्ला देती है हैना कि नहीं तुम इसको साफ़ करो, इसको नहलाओ, बट फिर डर जाती है। फिर उसे कहती है ठीक है तुम जाओ, और फिर खुद से ही वो उसको नहलाती है। वो उसके जो रैग्स होते हैं उसने बिल्कुल गीले फटे हुए कपड़े गल चुके थे ना, उसके कपड़े पानी में था वो, तो उसके कपड़े पीठ पे से सारे हटा के वो उसको नहला देती है। ऊपर बॉडी, अपर बॉडी जो होती है उसकी, वो उसको बिल्कुल साफ़ कर देती है है ना। उसे काफ़ी अजीब भी लग रहा होता है क्योंकि वो जब अमेरिका में रही थी ना, उसके बाद आज पहली बार वो किसी अमेरिकन को देख रही थी, इतने समय से उसका कोई वास्ता नहीं था किसी अमेरिकन से, अब जाके वो किसी अमेरिकन को वो भी देख भी रही थी तो भैया इस हालत में, तो वो उसको क्लीन कर देती है। इतने में ही डॉक्टर सदाव आ जाते हैं अपना ऑपरेशन वाला बैग लेके। अब जब वो कहती है कि अच्छा आप इसको ऑपरेशन करोगे, वो कहते हैं हाँ मुझे ऑपरेशन करना पड़ेगा। और डॉक्टर सदाव जब ऑपरेशन के मूड में होते हैं ना, वो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं, वो किसी बात पे ध्यान नहीं देते हैं। He is not, he doesn't care about anything else. वो हैना की बात आधी सुनते हैं, जवाब नहीं देते, वो काम के समय पे बिल्कुल फोकस्ड रहते हैं। तो वो एक टावल बिछाते हैं और उसके ऊपर सारे इंस्ट्रूमेंट्स जो भी वो होते हैं वो सब वो रख देते हैं, और जो है हैना को बोलते हैं कि तुम्हें मुझे असिस्ट करना पड़ेगा इस ऑपरेशन में। तो चलो मैं आपको ऑपरेशन वाली स्लाइड निकाल देती हूँ कि अब यहाँ पे जो है ऑपरेशन होगा। वो कहते हैं तुम्हें मुझे असिस्ट करना पड़ेगा इस ऑपरेशन में। अब हैना देखती है कि वो जो उसको जो अब वो ऑपरेट करना स्टार्ट करने वाले होते हैं तो बहुत ज़्यादा खून बह रहा था उस इंसान में से, वो जो प्रिजनर ऑफ वॉर था, और उससे उसका जो फ्लोर था वो पूरा गंदा होने वाला था। उनका फ्लोर भी काफ़ी अलग सी मैट वैट बिछी होती है उस पर। तो हैना सोचते हैं मैं बाहर गार्डन से जाके ना कुछ जो कपड़े पड़े हुए फालतू के वो नीचे बिछा देती हूँ सो that वो गंदी ना हो। बट जितने में वो कपड़े लेकर आती है तो वो ऑलरेडी उनकी फ्लोरिंग गंदी हो चुकी है। तो, तो आप देखो हैना इस समय किस हालत में है।
उसे अपने रूम की भी टेंशन हो रही है, उसे अपनी ये भी टेंशन हो रही है हम देशद्रोही ना बन जाए, और उसे उसे इंसान की भी टेंशन हो रही है। तो किस स्टेट में होगी वो औरत, आप सोचो। तो और उसे अभी असिस्ट भी करना था ऑपरेशन में डॉक्टर सदाओ को। अब डॉक्टर सदाओ उसका ऑपरेशन करना स्टार्ट करते हैं और हैना को कहते हैं कि तुम्हें इसे एनेस्थीसिया देना होगा ना वो बेहोश तुम्हें करना पड़ेगा। वो कहती है मैंने आज तक करा ही नहीं किसी को बेहोश, मैं कैसे करूँगी? तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं no you have to help me now. तो वो कहती है ठीक है चलो मैं आपकी हेल्प करूँगी। वो बैठ जाती है डॉक्टर सदाओ के साथ में। आपको ये फोटो दिखाती हूँ, ये देख लो, ये रही फोटो, ये देखो फर्स्ट पेज पे। चलो एक बार देख लेते हैं फिर अच्छे से समझ में आएगा। ये देखो ये, ये रहा प्रिजनर ऑफ वॉर, ये देखो डॉक्टर सदाओ ट्रीट कर रहे हैं और ये रही हैना। अब जब वो हैना उसको, वो जब उसको ट्रीट कर रहे होते हैं तो वो चेक करते हैं कि वो उसके जो है नीडल, वो जो कुछ भी उनके हाथ में होता है और टूल्स से जब वो उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं तो उन्हें पता चल जाता है उसके शायद किडनी के पास गोली है। तो वो बुलेट को जो है जैसे ही वो अंदर करते हैं तो जैसे ही जब उसे ऑपरेट कर रहे होते हैं वो दर्द में चिल्लाता है बहुत ज़्यादा प्रिजनर ऑफ वॉर, क्योंकि गोली उसके अंदर अभी भी थी। और जैसे ही वो उसको जो है टच करते हैं तो बहुत सारा खून बहना शुरू हो जाता है उसके घाव में से, और ये खून देखकर जो है हैना को उल्टी आ जाती है। देखो इसके मुंह पे हाथ है ना, इसको एकदम से वॉमिट आती है, उल्टी आती है और ये बाहर जाके वॉमिटिंग करनी शुरू कर देती है। अब इस समय हमारे डॉक्टर सदाओ को बहुत गुस्सा आता है, वो कहते हैं मैं कर ही क्यों रहा हूँ ये काम, मैं क्यों इस इंसान को ऑपरेट कर रहा हूँ, मेरे को तो प्रॉब्लम ही होगी इसे ऑपरेट करके, ये मेरा एक दुश्मन है, he is white man, he is my enemy.
Okay, तो हैना की ऐसी स्टेट देखकर ना तो डॉक्टर सदाओ खुद से परेशान होते हैं, मैं क्यों कर रहा हूँ इसको ऑपरेशन, मेरा दुश्मन है, ये क्या ज़रूरत है मुझे करने की। बट you know वो ह्यूमैनिटेरियन इंसान है, उनमें इंसानियत है, वो डॉक्टर है, उनकी पहली ड्यूटी जो है वो उसे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो अब इतने में हैना आ जाती है, बिल्कुल ना बिल्कुल अब फ्रेश होकर हैना आती है, कहती है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे बताओ वो कहाँ है एनेस्थीसिया देने के लिए, वो वाइल कहाँ है और कॉटन बताओ मुझे कहाँ है। वो कॉटन और वाइल सब लेकर आ जाती है और हैन जो है डॉक्टर सदाओ के बराबर में बैठ जाती है। डॉक्टर सदाओ जो है अब उसको ऑपरेशन करते हुए जो है उससे बातें करते हैं। उनका एक स्टाइल है, देखो जब भी वो किसी को ऑपरेट करते हैं तो वो उसको माई फ्रेंड माई फ्रेंड बोलते हैं, वो बोलते हैं my friend it is here, ये तुम्हारी किडनी के पास में है गोली, ऐसे ऐसे करके बात करते हैं। इवन दो वो उसका फ्रेंड नहीं है, वो उनका एनिमी है, बट वो उनका एक तरीका है जब भी वो अपने पेशेंट को ट्रीट कर रहे होते हैं, वो एक सर्जन है तो वो ऐसे माय फ्रेंड माय फ्रेंड करके बोलते हैं, ठीक है।
तो डॉक्टर सदाओ
तो का ये तरीका है, वो माय फ्रेंड माय फ्रेंड करके बोलते हैं। अब जब वो उसको ऑपरेट कर रहे होते हैं, हैना का थॉट प्रोसेस अलग चल रहा होता है। हैना देखती है उस लड़के के यहाँ पे ना डीप स्कार्स होते हैं रेड कलर के, तो हैना उसको देख के सोचती है कि इस बेचारे को कितना टॉर्चर किया गया होगा, उसे डर लगता है, वो सोचती है काश छोटा सा बच्चा है ये, इसको काश टॉर्चर ना किया गया हो। बस अंदर ने तो उसे पता था कि टॉर्चर ऑब्वियसली किया गया होगा, क्योंकि जो उनका जनरल है वो तो अपनी वाइफ को, वो सोचती है जो जनरल है ना हमारा, वो तो अपनी वाइफ को इतना ज़्यादा मारता है, मैंने बातें सुनी है कि वो अपनी वाइफ को भी मारता है, तो सोचो जब ये प्रिजनर ऑफ वॉर है तो इसकी क्या हालत करते होंगे वो लोग। तो वो मनी मन परेशान होती है कि इस बच्चे ने क्या कुछ नहीं झेला होगा। और वहाँ पे डॉक्टर सदा उसको ऑपरेशन करते हुए अपने मन में क्या बात सोचते हैं, उन्हें अपने अमेरिकन प्रोफेसर की बात याद आ जाती है कि उनके प्रोफेसर ने उन्हें सिखाया था कि एनाटमी में जब भी किसी का ऑपरेशन कर रहे हो तो बिल्कुल ना बॉडी की पूरी आपको नॉलेज होनी चाहिए, फुल नॉलेज के साथ एक सर्जन को जो है किसी बॉडी का ऑपरेशन करना चाहिए, क्योंकि अगर वो नहीं करेंगे कुछ गड़बड़ हो जाए तो वो एक कार्डिनल सिन होगा, यानी कि उससे बड़ा पाप एक डॉक्टर के लिए नहीं होगा कि वो बॉडी की फुल नॉलेज के बिना
उसका जो है ऑपरेशन कराए। But doctor Sadao was a very expert doctor, वो जल्द ही चेक कर लेते हैं, उनको वो बुलेट मिल जाती है और वो बुलेट उसकी किडनी से बाहर निकाल देते हैं। वो बहुत ज़ोर के चिल्लाता है, गट्स गट्स करके वो अपनी इंग्लिश में कुछ बोलता है, बट अब जो है डॉक्टर सदाओ बुलेट निकाल चुके थे, वो बिल्कुल ही उसको टाके वाके लगा देते हैं और जो है बुलेट निकल चुकी थी। अब वो एक सिरिंज लेते हैं और उसमें एक वायल में से हाइपोडर्मिक जो भी कोई दवाई होती होगी उसके भर के उसको जो है इंजेक्ट कर देते हैं। ऑपरेशन सक्सेसफुल हो चुका था और फिर डॉक्टर सदाओ कहते हैं हैना को कि अब ये जिएगा, अब बच्चा ये ठीक हो चुका है। तो जो भी है आप देख सकते हो कि ऐसी हालत के इंसान को डॉक्टर सदाओ जो थे वो बचा चुके थे, उन्होंने उसको ऑपरेशन उनका सक्सेसफुल हो गया था, वो बिल्कुल ठीक हो गया था, ठीक क्या मतलब जिंदा हो चुका था। अब अगला दिन आता है तो अब हैना उसकी चिंता करती है, हैना उसकी देखभाल करती है क्योंकि उनके जो घर के नौकर थे उन्होंने तो वहाँ जाने से भी मना कर दिया था। हैना जाती है अगले दिन और जैसे ही वो हैना को देखता है ना प्रिजनर ऑफ वॉर, तो वो डर जाता है एकदम से। तो हैना कहती है प्लीज़ डोंट बी अफ्रेड, तो वो कंफ्यूज होते हैं भाई जापानी को इंग्लिश कैसे आती है। तो वो बताती है मैं कुछ समय जापान में रही थी तो मेरे को इंग्लिश आती है, उसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, वो जैसे तैसे करके जो है वो उसकी बात सुन रहा होता है और हैना उसको एक स्पून से सूप वूप खिला देती है, ठीक है। तो आप ये देखो कि हैना को अब ये सब भी करना पड़ रहा है कि उसे उसे खाना खिलाना पड़ रहा है और वो लड़के में भी बिल्कुल हिम्मत नहीं थी, वो जैसे भी करके वो खा लेता है। और जो है हैना को मतलब उसको सोचो हैना के साथ कैसा फील हो रहा होगा उसको, और हैना उसको थोड़ा सा कंसोल करती है, डोंट वरी अब तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, एंड ऑल that. अब तीन दिन बाद, मतलब तीन दिन वो वहीं रहा उनके घर पे ही prisoner of war. Third day आते हैं सदाओ, डॉक्टर सदाओ उस कमरे में जहाँ पे वो था, उनके फादर के कमरे में, और वो यंग मैन बैठा हुआ था। तो वो उसको देख के चिल्लाते, तुम पागल हो, तुम्हें मरना, तुम बैठे हुए क्यों? क्योंकि अभी उसकी बॉडी में इतना ब्लड नहीं था, अगर वो बैठा रहेगा तो उसकी डेथ हो सकती थी। तो वो उसे कहते हैं लाई डाउन, ठीक है। अब वो बच्चा सिर्फ सत्रह साल के करीब का था एंड वो डर जाता है और वो सोचता है कि अभी तो इन्होंने मुझे बचा लिया। तो वो डॉक्टर सदाओ पूछता है अब आप मेरा क्या करोगे, आप मेरे को पुलिस को दे दोगे क्या? तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं मुझे अभी खुद नहीं पता है मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ। और वो डॉक्टर सदाओ को ना बताने की कोशिश करता है मैं ये हूँ मैं ये हूँ। तो डॉक्टर सदाओ उसके मुँह पे हाथ रख दिए, कहते हैं मुझे कुछ मत बताना, ना मुझे अपना नाम बताना, मुझे अपने बारे में कोई इन्फॉर्मेशन मत बताना जब तक मैं नहीं पूछता। और फिर वो बच्चा मुँह उधर करके चुपचाप सो जाता है। हैना बाहर खड़ी होती है उस समय पे और जैसे ही डॉक्टर सदाओ बाहर आते हैं तो हैना बताती है भाई गड़बड़ हो चुकी है, जो सर्वेंट्स है ना, सर्वेंट्स ने प्रोटेस्ट शुरू कर दिया। सर्वेंट्स कह रहे हैं कि अगर ये ज़्यादा दिन तक यहाँ रहेगा तो वो काम छोड़ देंगे। और सर्वेंट्स को ये चीज़ बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है कि हम अमेरिकन को अपने घर में लग रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि हम अमेरिका इतने समय रह के आए थे तो हमारे मन में कुछ सॉफ्ट कॉर्नर है अमेरिकन के लिए, इसलिए हम इसे शेल्टर कर रहे हैं। डॉक्टर सदाओ कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, मैं एक जपनीज़ हूँ और मैं सिर्फ अपनी कंट्री से प्यार करता हूँ, ये सिर्फ मेरा एक, हमारी ड्यूटी है कि हमें ऐसे किसी को मरता हुआ नहीं छोड़ना चाहिए, इसलिए मैं इसे बचा रहा हूँ। अब सर्वेंट अपनी सारी ड्यूटीज़ तो कर रहे थे, खाना भी बना रहे थे, गार्डन भी संभाल रहे थे, बट अब उनकी नज़रों में ना एक जैसे कुछ शक की निगाहों से वो अपने मास्टर्स को देखते थे।
और आपस में हर समय ना टॉन्ट मारते रहते थे, बातें करते थे। एक बार उनका जो ओल्ड गार्डन था, जिसकी गार्डनर जो था, उसकी बात मैंने आपको बताई है, वो गार्डनर उनके घर पे कब से है? जब से डॉक्टर सदाओ छोटे थे। वो उनके फादर का गार्डन भी संभालता था, बढ़िया मॉस का गार्डन उसने बना रखा था। वो खड़ा हुआ था और साथ में उनकी कुक थी। कुक पता है क्या कर रही थी? एक बर्ड होती है, उसको कट करा था उसने और वो जो बर्ड में से ब्लड निकल रहा था, वो गार्डनर प्लांट्स में डलवा रहा था, वाइन प्लांट्स में। वो कह रहा था इससे जो है फर्टिलाइज़र की तरह काम करता है ये ब्लड। तो वो दोनों खड़े होकर बातें कर रहे होते हैं। वो गार्डनर कहता है कि ये जो हमारे बेटे हैं ना, ये मेरे मालिक के डॉक्टर सदाओ, ये अपने आप को कुछ ज़्यादा एक्सपर्ट समझते हैं कि मैं तो बड़ा अच्छा डॉक्टर हूँ, इसलिए इन्होंने इसको मर रहा था तो मरने देते ना, क्या ज़रूरत थी इसको बचाने की, बट ये अपने आप को कुछ ज़्यादा स्किल्ड समझते हैं, इसलिए उन्होंने इसको जो है बचाया है। और सामने वो कुक खड़े होकर उनके हाँ में हाँ मिला रही थी। वहीं पर जो यूमी है, यूमी बोलती है कि किचन में खड़ी होती है, जो हैना है वो ये सब सुन रही होती है बातें। यूमी कहती है ये जो भी कर रहे हैं एटलीस्ट इन्हें बच्चों का तो सोचना चाहिए ना, छोटे छोटे बच्चे। यूमी को बच्चों से बहुत लगाव है क्योंकि वो उनकी नैनी है ना, तो वो कहती है इन्हें बच्चों का तो सोचना चाहिए, कल को इन्हें जेल होगी तो बच्चों को कौन संभालेगा। और ये सब बातें वो इंटेंशनली कर रहे थे सो that उनके मास्टर जो है हैना जो है वो सुन ले और इन्हें घर से बाहर निकाल दे। यानी कि वो जो नौकर थे ना घर के, जो सर्वेंट्स थे, उन्हें काफ़ी अटैचमेंट था अपने मास्टर से। अब सीधा नहीं बोल सकते थे तो इधर उधर बातें करके चाह रहे थे कि उनके कान तक वो बात जो है वो पहुंच जाए, ठीक है। तो हैना ही सिर्फ और सिर्फ उसका ध्यान रखती थी। एक दिन वो हैना को अपना नाम भी बता देते, वो बताता है कि मेरा नाम क्या है, टॉम है। तो अब मैं उसे प्रिजनर ऑफ वॉर नहीं बोलूँगी गाइस, अब मैं उसे टॉम बोलूँगी, तो आप समझ जाना। अब सदाओ उसको रोज़ एग्जामिन करते थे, रोज़ जाके उसका चेकअप करते थे। और जब वो उसको चेक करने जाते तो वो देखते कि उसके टाके खुल गए थे और उन्हें समझ में आ जाता कि पंद्रह दिन के अंदर, पंद्रह दिन बाद तक ये बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कौन था वो? टॉम था वो, ठीक है। अब वो टॉम उनसे पूछता है डॉक्टर सदाओ से कि मैं, आप मेरे साथ क्या करोगे, क्या करोगे एंड ऑल that, और कहता है कि थैंक यू सो मच, आपने मेरी जान बचाई, आपने मुझे ज़िंदा कराया। तो डॉक्टर सदाओ से ये बोल के आ जाता है कि मुझे अभी थैंक यू मत करो, बाहर आ जाता है, क्योंकि अभी उन्हें खुद भी नहीं पता था ना कि वो उसको आगे बचाएंगे या नहीं, पुलिस को देंगे या नहीं देंगे। ही वॉज वेरी कंफ्यूज। अब वो रात हो जाती है, वो अपने रूम में आते हैं और वो एक स्टडी टेबल पे बैठ के एक लेटर लिखते हैं। लेटर किसको लिखते हैं? पुलिस सुपरिटेंडेंट के लिए एक प्रॉपर लेटर फॉर्म करते हैं। वो उस लेटर में लिखते हैं कि ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को, तो आप याद रखना किस दिन बह के आया था वो प्रिजनर ऑफ वॉर टॉम हमारा, वो आया था इक्कीस फरवरी को। वो लिख देते कि इक्कीस फरवरी को ऐसे वो कोई मेरे घर के बाहर बह के आया है और मैंने उसका इलाज विलाज करा, सारी बात वो एक रिपोर्ट बना के लिखते हैं, बट उसको पोस्ट नहीं करते हैं, सिर्फ उसको अपने सीक्रेट ड्रॉर में रख देते हैं क्योंकि वो अभी भी तैयार नहीं थे उसे जेल भेजवाने के लिए, ठीक है। तो वो उसको ड्रॉर में रख देते हैं। अब गाइस सातवां दिन लगता है, सातवां दिन शुरू हो जाता है। सात दिन हो गए थे, टॉम उनके घर पे ही था और सातवां दिन उनकी लाइफ का काफ़ी डेंजरस डे होने वाला था। सुबह सुबह जैसे ही वो उठते हैं तो घर का कोई काम काज नहीं हो रखा होता है, कोई सफाई नहीं, कोई खाना नहीं बना होता, बच्चे रो रहे होते हैं और उनके सारे जो सर्वेंट्स हैं उन्होंने प्रोटेस्ट लॉन्च कर दिया था। वो कह रहे थे हम जा रहे हैं, हम यहाँ काम नहीं करेंगे। हैना को बुरा भी लग रहा होता है बट उसमें वो प्राइड थी अपनी मास्टर, मास्टर वाली, वो सबको पैसे दे देती है और सब जा रहे होते हैं घर से, ठीक है।
अब जो वो यूमी है वो बहुत अटैच्ड है बच्चों से। यूमी हैना को आके बोलती है कि अगर बच्चे रात को बहुत रोएंगे मेरे बिना तो आप मुझे बुलाने आ जाना, आपको पता है मेरा घर कहाँ पे है। और बहुत तेज़ तेज़ यूमी रो रही होती है क्योंकि उसे जाना भी नहीं था और वो मजबूरी में जाती थी। बट हैना उसे नहीं बुलाती है। हैना ने सोच लिया था कितना भी मेरे बच्चे रोए मैं नहीं बुलाऊंगी यूमी को, क्योंकि उसमें थोड़ा अपनी प्राइड थी, ठीक है। तो वो सबको पैसे पे कर देती है। अब सर्वेंट सारे चले जाते हैं। अब सारी ड्यूटी हैना पे, तीन महीने के बच्चे को संभालना, दूसरे बच्चे को संभालना, घर का खाना बनाना एंड ऑल that. एक टॉम को संभालने के चक्कर में उन्हें इतना कुछ झेलना पड़ रहा था, इतनी टेंशन, और उन्हें ये भी डर था कि कल को किसी नौकर ने जाके पुलिस को बता दिया तो वो तो गए, ठीक है। अब वो जो है खाना वाना बनाती है, डॉक्टर्स दो बच्चों को संभालते हैं घर पे, और वो पूरा घर का काम वाम कर रहे होते हैं। अब इतने में ही उनके इस सातवें दिन की दूसरी बड़ी प्रॉब्लम होने वाली थी। हैना बैठ के कुछ काम कर रही होती है घर पे ही, और डॉक्टर सदाओ बाहर गार्डन में बैठ के बुक पढ़ रहे होते हैं। इतने में ही वो देखती है कि एक पुलिस वाला आ रहा होता है गाइस उनके घर पे। हैना डर जाती है बहुत ज़्यादा कि पुलिस वाला कहाँ से आ गया। एक मैसेंजर था, किसका, जनरल का मैसेंजर आया हुआ था। हैना बहुत ज़्यादा डर जाती है देख के, पैनिक में खड़ी हो जाती है और सदाओ के पास जाती है। वो पीछे पीछे आ जाते हैं मैसेंजर उस हैना के, और सदाओ बैठ के बुक पढ़ रहे होते हैं। तो वो बोलती है देखो कोई आया है, और सदाओ देखता है कि एक मैसेंजर है, बट सदाओ बिल्कुल कूल रहता है, वो ऐसा रिएक्ट नहीं करता जैसे हैना ने डर के रिएक्ट करा। और वो जो है पूछता है क्या हुआ, तो वो बताता है मैसेंजर की जो जनरल है उनकी तबीयत बिगड़ गई है और सदाओ को वहाँ जाना पड़ेगा। तो हैना जब सुनती है तो उसे ना काफ़ी रिलैक्स हो जाती है सुन के। तो हैना पूछती है मैसेंजर से बस यही बात है, तो वो मैसेंजर बोलता है क्या इससे भी बड़ी कोई बात हो सकती है। तो वो डांट सा देता है उसको कि तुम मतलब क्या सुनना चाहती हो। तो हैना तो इसलिए पूछ रही थी क्योंकि उसके मन में चोर था कि उन्होंने प्रिजनर ऑफ वॉर को संभाल रखा है। और वो जो है जनरल का वो जो मैसेंजर है वो चिढ़ जाता है इस बात पे कि तुम, मैंने कहा कि जनरल की तबीयत खराब है और तुम कह रही हो बस यही बात है। तो सदाओ कहता है मैं बस आ रहा हूँ, फाइव मिनट्स में मैं आ रहा हूँ अभी। और इतने में ही सदाओ आता है हैना के पास। हैना कहती है मुझे तो बहुत डर लग गया था, मुझे तो लगा ये सब एंड हो चुका है, अब हमें जेल वेल हो जाएगी। तो सदाओ कहता है भाई मुझे कुछ तो करना पड़ेगा अब इस लड़के के साथ, मुझे इसे घर से अपने बाहर निकालना ही पड़ेगा। वो बहुत ज़्यादा डर चुके होते हैं।
ओके, अब सदाओ पहुंच जाता है जनरल के यहाँ पे, ठीक है। अब जनरल को सदाओ गाइस सारी बात बता देता है कि कैसे मेरे पास आया वो और मैंने उसको ट्रीट करा है। जनरल उसकी ये बात सुन के इनफैक्ट थोड़ा सा खुश हो जाता है। वो कहता है अच्छा तुम तो इतनी बढ़िया डॉक्टर हो, मतलब मेरी जान एक सही आदमी के हाथों में है कि कल को अगर मैं भी मर रहा हूँ तो तुम मुझे बचा लोगे, मेरे को तुम्हारे पे ज़्यादा भरोसा हो चुका है। तो आप देख सकते हो कि ये जनरल कितना ज़्यादा सेल्फिश है। इन्हें सिर्फ ये है कि हाँ इनसे ये नहीं लग रहा है इन्हें कि उसने एक अमेरिकन को अपने घर में लग रही है, कहते ठीक है भाई ये तो इतना अच्छा डॉक्टर है, कल को ये मेरी भी जान बचा लेगा। फिर वो सदाओ से पूछते हैं मैं और कितने अटैक्स झेल सकता हूँ, दो तीन झेल लूँगा क्या, उन्हें हार्ट अटैक वगैरह आ जाता है। तो वो कहते हैं सदाओ कि सिर्फ आप एक ही अटैक और झेल सकते हो। तो वो अब जनरल बोलता है कि अगर मैंने ये बात अगर खुल गई और तुम्हें अगर जेल वेल हो गई या तुम्हें अगर एग्जीक्यूशन कराया होगा और अगर उसी दिन मेरे को अटैक आ जाए तो मेरी सर्जरी करने कौन आएगा, तो इसलिए मुझे तो तुम्हें बचाना ही पड़ेगा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं there are other surgeons also, आप उनसे भी अपना इलाज करा सकते हो।
तो जो है जनरल बताता है कि नहीं, मैं किसी और से अपना इलाज नहीं कराऊंगा। ज़्यादातर जितने भी डॉक्टर्स उन सर्जन उनके यहाँ पे थे वो जर्मन से पढ़े हुए थे, ठीक है, जर्मनी से पढ़े हुए थे। और वो कहते हैं वो ऐसे हैं कि अगर मैं मर भी गया तो वो ऑपरेशन को सक्सेसफुल बता देंगे, वो मुझे बचाने के लिए कुछ नहीं करेंगे, मेरा भरोसा तो सिर्फ तुम पे ही है, मैं तो तुमसे ही अपना ऑपरेशन करवाऊंगा। तो यहाँ सदाओ को समझ में आ जाता है कि वो जनरल उसके जो है कोई भी बात उसकी मान जाएगा जनरल, क्योंकि जो है उसे सिर्फ और सिर्फ सदाओ पे भरोसा था। अब जनरल कहता है कि ठीक है, ये तो बड़ा गलत हुआ तुम्हारे साथ कि तुम्हारे घर के बाहर एक अमेरिकन आ चुका है, बट चलो मैं कुछ करता हूँ। तो वो दोनों आपस में डिसाइड करते हैं। जनरल कहता है कि मैं एक काम कर सकता हूँ कि ये सब मैटर को मैं सुलटा दूँ, मैं प्राइवेट असैसिन्स कातिल भेज दूंगा तुम्हारे यहाँ पे, वो उसको मार देंगे। उन्हें बड़ा ट्रिक आती है कि वो एक कोई नर्व वर्व काट देते हैं, उससे बंदा मर जाता है बिना कोई आवाज़ हुए, तो मैं उसको मरवा दूंगा और तुम कहोगे तो बॉडी वॉडी भी मैं सारे डिस्पोज करवा दूंगा, किसी को पता भी नहीं चलेगा कुछ हुआ है। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं हाँ आप ऐसा कर दो, देखो जिस इंसान की उन्होंने जान बचाई है उसी का मर्डर प्लान करके आए थे वो, बट उन्हें क्या करते वो, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था। तो वो जनरल को कहते हैं ठीक है आप भेज देना रात को हमारे असैसिन्स, मैं उसके रूम का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला रखूँगा, वो गार्डन की तरफ से आ जाएंगे। रात हो जाती है, डॉक्टर सदाओ जब घर जाते हैं फिर गाइस वो जाके एक बार ना उससे मिलते भी हैं टॉम से, ठीक है, टॉम से मिलते हैं। और टॉम क्या कर रहा था भाई साहब, भैया गार्डन की तरफ जा रहा था उठ के, तो वो उसको डांटते तुम कहाँ जा रहे हो गार्डन की तरफ, तुमने परमिशन ली किसी से? तो टॉम कहते हैं मैं तो किसी से परमिशन लेता ही नहीं हूँ। तो वो उसे काफ़ी होम लाइक फील होने लग गया है और इतने में उसके हाथ में दर्द होने लगता है। पहले तो गुस्सा कर रहे थे, डॉक्टर सदाओ कहते हैं मेरे यहाँ हाथ में कुछ प्रॉब्लम लग रही है मुझे, तो डॉक्टर सदाओ एकदम से उसको चेक करने लगते हैं, कहते हैं बैठ जाओ मसाज करेंगे ना तुम्हारे को, तुम्हारी ये जो दर्द है ये ठीक हो जाएगा यहाँ से भी। तो उसे इतनी चिंता भी है उस बच्चे की कि हल्के से उसके हाथ में दर्द है तो वो उन्हें लग रहा है कि वो ठीक हो जाए और अभी उसका मर्डर प्लान करके आए हैं वो बिंदा मजबूरी, ठीक है। अब इतने में ही क्या होता है, रात हो जाती है, वो टॉम को जो है बेड पे लिटा देते हैं कि भाई तू सो जा आराम से, और वो अपने रूम में चले जाते हैं। उनको काफ़ी डर लग रहा था कि आज उनके घर पे क्या होने वाला है। वो हैना को कुछ नहीं बताते क्योंकि उन्हें पता था हैना डर जाएगी क्योंकि घर में कातिल आएंगे ये सब सुन के। वो हैना को कुछ नहीं बताते, चुपचाप सो जाते हैं। पूरी रात उन्हें कोई पत्ता हिलने की आवाज़ आ रही है, पेड़ के आवाज़ आ रही है, कुछ अगर पत्थर गिरने की भी आवाज़ आ रही है, पानी वाली जगह के पास उनका घर था, कोई भी आवाज़ आती तो वो डर जाते थे। उन्हें बार बार ऐसा लग रहा था कि फुट स्टेप्स आ रहे हैं, कोई चल के आ रहा है, ऐसा महसूस होता है, नहीं कोई नहीं रहा था, उन्हें बार बार महसूस हो रहा था कोई आ रहा है, कुछ मारा किसी ने, ऐसा कुछ वो सोच रहे होते हैं। सुबह वो उठते हैं, दरवाज़ा खोलते हैं, वो टॉम वहाँ बैठा था, कहते हैं हेलो, वो नहीं मरा था। अगले दिन वो फिर उन्हें लगता है कि भैया आज कुछ होगा। अगले दिन रात को ना बहुत ज़ोर की आवाज़ आती है, तो हैना कहती है मैं बच्चों को जाके देख कर आती हूँ। वो कहते हैं नहीं तुम यहीं बैठे रहो, यहीं बैठे रहो। हैना कहती है क्या हो गया, शायद वो उसका रूम का भी दरवाज़ा खुला रह गया, मैं उसको भी दिखाती हूँ। डॉक्टर सदाओ उसे नहीं जाने देते क्योंकि उन्हें लगता है असैसिन्स आ चुके होंगे। दूसरे दिन बट जब वो सुबह उठ के देखते हैं उस दिन भी टॉम अपनी जगह पे वहीं पे था, अभी भी असैसिन्स नहीं आए थे और जो है जो है टॉम बिल्कुल सही सलामत उनके घर पे था। अब इस दिन डॉक्टर सदाओ को आ जाता है गुस्सा, वो कहते हैं भाई अब मुझे इससे तो पीछे छुड़वाना पड़ेगा। तो वो डिसाइड करते हैं कि वो खुद एस्केप करवाएंगे इस टॉम को, प्रिजनर ऑफ वॉर को।
ओके गाइस, तो अब डॉक्टर सदाओ को बिल्कुल वेट नहीं हो रहा था कि वो क्या करे, इसको अब अपने घर में वो नहीं रखना चाहते थे। तो वो टॉम के पास जाते हैं और उसको चेक करते हैं और फिर उसको कहते हैं कि भाई अब तुम बिल्कुल ठीक लग रहे हो मेरे को, अगर मैं रात को एक बोट जो है तुम्हें दे दूँ और कुछ पानी और कुछ खाना दे दूँ तो तुम जो है रो करके बोट को सामने वाले आइलैंड्स पे जा सकते हो और तुम यहाँ से भाग सकते हो। टॉम बड़ा हैरान हो जाता है कि मुझे जाना होगा। वो कहते हैं हाँ अब तो तुम्हें यहाँ से जाना ही होगा क्योंकि ये बात छुपी नहीं रही है कि तुम यहाँ पर हो। तो वो पूरा प्लान बता देते हैं उसको, कौन हमारा जो टॉम है उसको बताते हैं कि मैं रात को बोट निकाल दूंगा, तुम उस बोट में बैठ जाना, वहाँ से सामने दूर आइलैंड्स है, मेरे घर से जो आके वहाँ पे बीच है वहाँ से वो दो आइलैंड्स है, वो जापान के ही आइलैंड्स है, बट उन पर फोर्टिफिकेशन यानी कि वहाँ पे कोई फोर्स वगैरह नहीं है, कोई ध्यान नहीं रखता उनका। क्यों? क्योंकि वो आइलैंड ज़्यादातर ना डूबे रहते हैं पानी के अंदर। अब स्टॉर्म सीज़न नहीं है तो इस समय वो आइलैंड डूबे हुए नहीं है, तुम जाके वहाँ से बोट से इतनी हालत है तुम्हारी कि तुम अपने आप जो है बोट चला के वहाँ तक पहुँच सकते हो, तुम वहाँ पे रहना। और जो है वहाँ पे कोरियन फिशिंग बोट्स आती है क्योंकि वहाँ पानी बहुत गहरा है तो बहुत मछली होती है, तो तुम उन कोरियन फिशिंग बोट्स में बैठकर यहाँ से भाग सकते हो। तो टॉम बहुत हैरान हो जाता है कि भाई ये मेरी जान बचा रहा है ये आदमी, फिर से मनी मन वो बहुत खुश होता है। डॉक्टर सदाओ उसको पूरा प्लान ये वाला बता के जो है बाहर चले जाते हैं, ठीक है। अब वो जो है हैना को कुछ नहीं बताते हैं सब के बारे में। वो रात को आने जो है फिर जो है एक बार फिर से आके उसको चेक करते हैं, उसकी पल्स वल्स चेक करते हैं कि ठीक तो है ना, चला लेगा ना बोट, बिल्कुल ठीक था वो, बस उसकी थोड़ी पल्स थोड़ी हाई थी because of the excitement कि वो बचने वाला है। अब जब बिल्कुल रात हो जाती है, अंधेरा हो जाती है, हैना को वो कुछ नहीं बताते, वो दोबारा उसके रूम में जाते हैं और वो स्टाउट बोट जो होती है, जो बोट होती है ना, वो निकाल देते हैं। वो उसके एक किमोनो पहना देते हैं, किमोनो जो होता है, और उसके सर पे काले रंग का कपड़ा भी बांध देते हैं सो that वो दिखाई ना दे कि वो अमेरिकन है उसके बालों की वजह से, ठीक है। अब वो उसको फ्लैश लाइट देने से पहले सोचते हैं क्योंकि अंधेरे में अगर वो फ्लैश लाइट जलाएगा तो पकड़ा जा सकता है, बट एक छोटी सी फ्लैश लाइट जो डॉक्टर सदा खुद यूज़ कर देते हैं उसे दे देते हैं और फिर उसे प्रॉपर इंस्ट्रक्शन बताते हैं, कहते हैं वो सामने आइलैंड है, तुम वहाँ तक जाना, तुम वहाँ जाओगे तो जो है तुम्हें वहाँ पे बोट वोट मिल जाएगी, और अगर बाई चांस ऐसा हुआ कि वहाँ पे तुम्हें कोई नहीं बोट वोट नहीं मिल रही और तुम्हें बहुत दिन वहाँ रहना पड़े और तुम्हारा खाना अगर ख़त्म हो जाए तो मुझे दो बार ऐसे फ्लैश लाइट से सिग्नल कर देना, जैसे ही सूरज डूब रहा हो तब, रात में मत करना, पकड़े जाओगे, जैसे सूरज डूब रहा हो ना तो तब मुझे सिग्नल कर देना, मैं समझ जाऊँगा तुम्हारा खाना ख़त्म है, मैं तुम्हें खाना दे जाऊँगा। और अगर तुम बिल्कुल ठीक हो वहाँ पे सही सलामत तो एक बार सिग्नल कर सकते हो और तुम जो है पानी में से पकड़ के फ़िश भी खा सकते हो, बट अगर फ़िश खाओगे तो रॉ खाना, जला के मत खाना आग, क्योंकि तब भी पकड़े जाओगे। पूरी उसकी इन्फॉर्मेशन बता देते हैं कि खाना बिल्कुल ख़त्म हो जाए तो मुझसे मांग लेना, ऐसे तुम वहाँ पे रहते रहना। जाने से पहले वो उसकी बोट में बॉटल्ड वाटर भी रख देते हैं, रजाइयाँ भी रख देते हैं दो, जो वो एक शॉप से लेकर आए थे। दोपहर में वो सब कुछ लेकर आ गए थे सीक्रेटली बिना हैना को बताए भी, और खाना भी। और जो है उसको फ्लैश लाइट दे के बिठा देते हैं। वो चला जाता है रो करता हुआ, एक आध बार वो रास्ते में फ्लैश लाइट जलाता है रास्ता ढूंढने के लिए, बिल्कुल अंधेरे में उसे भेजते हैं वो।
और फिर जो है हाँ, यहाँ पे आप समझो कि वो भाग गया प्रिजनर ऑफ वॉर और जो है डॉक्टर सदाओ उससे छुट जाते हैं। अब क्या होता है भैया, वापस उनका घर बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। उनके अब जो प्रिजनर ऑफ वॉर चला गया और उनके जितने गार्डनर वगैरह जितने भी नौकर थे वो सब घर पे वापस आ जाते हैं, खुश खुशहाल होकर वो सब काम करना शुरू कर देते हैं।
तो
बट जो गार्डनर होता है ना वो थोड़ा सा गुस्सा होता है क्योंकि इस बीच में उसका गार्डन थोड़ा ख़राब हो गया था। नाउ उनकी लाइफ फिर से वापस उसी ढर्रे पे आ जाती है अच्छा खासा। अब क्या होता है, अब हमें ये बात बताई गई है कि बीच में एक दिन जब उन्होंने भगा दिया था उसको जो है प्रिजनर ऑफ वॉर को, उस बीच में उसके बाद एक दिन रात को डॉक्टर सदाओ गए थे उस जनरल को ऑपरेशन करने के लिए। काफ़ी घंटों तक वो ऑपरेशन चला, उसके गॉल ब्लैडर के पास कुछ प्रॉब्लम थी और डॉक्टर सदाओ को लग रहा था पता नहीं ये बचेगा या नहीं बचेगा, उनके मन में डर था क्योंकि वो जनरल ही था जो उसे बचा सकता था डॉक्टर सदाओ को अगर ये बात अगर बाहर आए। बट एक हफ्ते बाद वो जनरल को होश आ जाता है और डॉक्टर सदाओ उनको फिर चेक करने जाते हैं और अब डॉक्टर सदाओ उन जनरल को बता देते हैं कि मैंने उसको टॉम को भगा दिया है, प्रिजनर ऑफ वॉर को भगा दिया है। तो जनरल ये बात सुनता है तो जनरल कहते हैं अच्छा मैंने तो तुम्हें प्रॉमिस करा था ना कि मैं कातिल भिजवा के उसे मरवा दूंगा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं हाँ। तो जनरल थोड़ा सा सॉरी बोलते हैं, कहते हैं सॉरी तुम देख रहे हो मेरी हालत कैसी है, मैं अपनी ही लाइफ में इतना बिजी था कि मेरे को याद नहीं रहा। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि your excellency, मैं अपनी कंट्री के लिए पूरा पेट्रियाटिक हूँ, मैं देशद्रोही नहीं हूँ। ऐसे कुछ उसे समझाने की कोशिश करते हैं जनरल को कि ये काम मैंने मजबूरी में करा, ऐसा नहीं है कि मैं अपनी कंट्री का दुश्मन हूँ। तो वो जनरल कहते हैं अरे कोई बात नहीं, मुझे पता है अगर ये बात अगर मैटर अगर कभी खुलता है तो तुम्हें पनिशमेंट नहीं मिलेगी, तुम सामने नहीं आओगे। तो डॉक्टर सदाओ को समझ में आ जाता है दैट ये जनरल तो बिल्कुल उनके हाथ में है, मतलब कि वो उनके इशारों पे चलने वाला है, वो समझ जाते हैं प्रॉपर, क्योंकि अभी भी उन्होंने जान बचाई है वो जनरल की, वो एक इतना लंबा ऑपरेशन करके, तो उनको सेटिस्फैक्शन अब मिल जाता है कि भाई ठीक है। और वो उसको बोलते हैं जनरल को कि मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ। जनरल कहता है हाँ मुझे पता है, तुम्हें मैं रिवॉर्ड दूंगा, तुम चिंता मत करो। तो यहाँ पे उनको क्लीन चिट मिल जाती है कि उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। अब वो जब वो घर आ जाते हैं तो उन्हें अपना असली रिवॉर्ड मिलता है। वो बाहर आके देखते हैं तो उन्हें कोई सिग्नल विग्नल नहीं दिखता, तो that means वो जो टॉम है वो भाग गया है, कोई कोरियन फिशिंग बोट आ गई होगी। उनको ऐसा लगता है कि हाँ चलो वो तो बच गया है, ठीक है। अब उनकी लाइफ बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है, सर्वेंट वुमेन सब घर में, now they were living happily. एक दिन डॉक्टर सदाओ अपने घर के वरांडे में फिर से बाहर खड़े होते हैं और अपने मन में सोचते हैं कि आज तक वो ना बहुत सारे अमेरिकन लोगों से मिले थे। सबसे पहले वो सोचते हैं अपने प्रोफेसर के और उनकी वाइफ के बारे में जिनके घर पे वो रहते थे और उन्हें अच्छा नहीं लगता था। फिर वो सोचते हैं अपने उन प्रोफेसर के बारे में जिन्होंने उन्हें एनाटमी सिखाई, ऑपरेशन करना सिखाया। फिर वो अपनी एक लैंडलेडी के बारे में भी सोचते हैं, किसी के फ्लैट पे वो रहते होंगे, उन लैंडलेडी के यहाँ पे वो बहुत ज़्यादा ना तंग करती थी उनको, बहुत ज़्यादा जो है अच्छे से नहीं पेश आती थी। और वहाँ पे वो सोचते हैं कि बहुत सारे अमेरिकन लोग हम जापानीज़ के साथ अच्छे से नहीं पेश आते थे क्योंकि वो प्रेजुडिस था उनमें, हमारे को रूम भी रेंट पे नहीं मिलता था, कोई हमसे अच्छे से बात नहीं करता था। सोच रहे थे वो अमेरिकन्स के बारे में कि कैसा उनके साथ ट्रीट किया जाता था जब वो जापान में थे। हर एक की शक्लें वो याद करते हैं, हैना के बारे में सोचते कैसे वो वहाँ पे मिली थी। सारे अमेरिकन लोगों से आज तक जिससे मिले हैं ना डॉक्टर सदाओ, उनका दिमाग में अपना चेहरा लाते हैं और एंड में लाते हैं इसका टॉम का।
कि वो कैसे टॉम आया और मैंने उसे बचाया और उसे भेजा। और लास्ट में ये सोचते हैं कि ऐसा क्या था जो मैं उसे मार नहीं पाया, मेरे में ऐसी क्या अलग बात थी कि मैंने उसको नहीं मारा और मैंने उसे भगा दिया। इवन तो उनके नौकर कह रहे थे मार दो, हर कोई कह रहा था मार दो, जनरल भी मारने को तैयार था प्राइवेट कातिल भेज के। वो अपने मन में सोचते हैं कि ऐसा मेरे में क्या डिफरेंट है जो मैं उसको नहीं मार पाया। क्या अब शायद वो अपने मन में सोचे हो कि वो देशद्रोही है इस वजह से नहीं मार पाया, अमेरिकन से प्यार है, बट नहीं गाइस, ऐसा कुछ नहीं था। He was a true doctor और वो एक इंसानियत में भरोसा करने वाले इंसान थे। उन्हें उस बच्चे पर तरस आ रहा था, उसके स्कार देख के तरस आ रहा था, तो इसलिए उन्होंने उसकी जान बचाई। और यहाँ पे आपका ये चैप्टर हो जाता है एंड। तो विद दिस आई होप समझ में आ गया आपका चैप्टर। I know थोड़ी लैंग्वेज डिफिकल्ट यूज़ करी गई थी, बट अब तो बिल्कुल समझ में आ गया ना। इससे interesting chapter I don't think so आपकी विस्तास बुक में। हाँ थर्ड लेवल है बट उसमें टाइम ट्रेवल है, इसमें तो पूरी एक स्टोरी पता नहीं कि अच्छी खासी पिक्चर बन सकती है इस चैप्टर के ऊपर। तो परफेक्ट चैप्टर है ये हमारा, बढ़िया कंप्लीट हो चुका है। अब इससे एग्जाम में बहुत ढेरों क्वेश्चन आ सकते हैं, वैल्यू बेस्ड भी बहुत आ सकते हैं, तो वो सब क्वेश्चंस के लिए आप क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का रिवीजन बैच देख सकते हो, जिसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और अगर नोट्स चाहिए तो इंस्टाग्राम आईडी का लिंक गिवन है, वहाँ पर सारे नोट्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर चुकी हूँ। इंस्टा नहीं चलाते तो कम्युनिटी से भी देख सकते हो। Bye bye, take care, best of luck. मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।
Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज आपको पढ़ाऊंगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का एक चैप्टर जिसका नाम है on the face of it. ये चैप्टर के मेन दो करेक्टर्स है, एक है डेरी जो एक फोर्टीन इयर्स का बच्चा है, एंड जो गाइज इसका रियल नेम डेरेक है। इसके साथ एक मिस हैपनिंग हुई है, इसके ना फेस का जो हाफ साइड है वो एसिड की वजह से बर्न हो चुका है और इसने उसकी लाइफ पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डाला है। डेरी बहुत मन से डरा हुआ रहता है, उसे लोगों के सामने आने में बहुत डर लगता है, उसमें बहुत फियर है, इन्फीरियोरिटी आ चुकी है उसके अंदर। उसे ऐसा लगता है कि जब लोगों के सामने जाऊंगा वो मेरे बारे में कुछ बातें करेंगे, एंड उसे लोगों से नफरत होनी शुरू हो चुकी है। वो मन ही मन इतना ज़्यादा परेशान है डेरी। दूसरी साइड पे है हमारे कौन, एक गार्डन के ओनर जिनका नाम है मिस्टर लैम। ठीक है, मिस्टर लैम भी जो है आप कह सकते हो कि फिजिकली इम्पेयर्ड है। इनका जो एक पैर है वो टिन का है, एक वॉर में इनकी ये जो लेग थी वो चली गई थी, तो अब टिन लेग है इनके पास। ये जो है ये भी फिजिकली इम्पेयर्ड है, बट इनका जो अप्रोच है टुवर्ड्स लाइफ बहुत अलग है। ये हर चीज़ को बहुत ही ब्यूटीफुल नज़रों से देखते हैं, बहुत पॉजिटिव वे में देखते हैं। एक दिन ये जो हमारा डेरी है बच्चा, आप यहाँ फोटो में देख सकते हो, ये मिस्टर लैम के गार्डन में चला जाता है छुपकर, और मिस्टर लैम इसे देख लेते हैं और ये दोनों बातें करते हैं। अब जो आज जो बातें आप देखोगे जो मिस्टर लैम और डेरी के बीच में होती है, आप देखना कि वो डेरी की लाइफ बदल देगी। जो उसके मन में इतने डर है, जो उसको कोई सपोर्ट नहीं करता, कोई उससे बात नहीं करता, जो जो बेचैनियाँ उसके मन में है, आज वो सब बात मिस्टर लैम को बताएगा और कैसे वो ट्रांसफॉर्म होगा ये हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। ये चैप्टर एक प्ले के फॉर्मेट में, यानी कि डायलॉग बाजी चलने वाली है डेरी और लैम के बीच में। तो let's start this play.
ओके, तो सीन वन से शुरू करते हैं। सीन वन स्टार्ट होता है मिस्टर लैम के गार्डन से। गार्डन में चिड़िया चहचहा रही है और हवा चल रही है, बहुत अच्छा सा गार्डन है उनका। और जो है डेरी धीरे धीरे गार्डन में चल रहा है और ऐसे चल रहा है कि भैया आवाज़ ना आए क्योंकि वो छुप के उस गार्डन में एंटर कराए। तभी सडनली क्या होता है, पीछे से उसको आवाज़ आती है mind the apples crab apples. ये आवाज़ किसकी होती है? डेरी ये आवाज़ सुनते डर जाता है और ये कौन है कौन है कौन है? ये आवाज़ होती है मिस्टर लैम की। देखो मिस्टर लैम उसे बोलते हैं बेटा ध्यान से नीचे ज़मीन पर क्रैब एप्पल्स गिरे हुए हैं। क्रैब एप्पल एक कुछ खट्टे से एप्पल्स होते हैं, इनसे जेली बनती है, जैम्स बनती है। तो वो उसको बोलते हैं बेटा ध्यान से यहाँ पे एप्पल गिरे हुए हैं, ऐसा ना हो कि तुम उन पे फिसल के जो है नीचे गिर जाओ। अब डेरी यहाँ पे बहुत डर जाता है गाइज और वो सहम जाता है क्योंकि उसे लग रहा था ये घर खाली है, यहाँ कोई नहीं रहता, इसलिए वो अंदर आ गया था। तो मिस्टर लैम्ब उसे कहते हैं अरे तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, डरो मत मेरे से। तो फिर से डेरी कहते हैं कि अरे मुझे तो लगा यहाँ कोई नहीं है इसलिए मैं यहाँ अंदर आ गया था। तो मिस्टर लैम्ब कहते हैं हाँ मैं घर में तो कोई नहीं है, अगर तुम्हें लग रहा है घर खाली है, हाँ घर खाली है, मैं अभी यहाँ गार्डन में बैठा हूँ तो अभी तो घर खाली है, तो तुम डरो मत, डर क्यों रहे हो, तुम आ जाओ यहाँ पे। तो फिर मिस्टर जो है डेरी फिर भी कहता है नहीं नहीं मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं there is no need to afraid, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, मेरे गार्डन के तो गेट्स हमेशा खुले रहते हैं, तुम गेट से भी आ सकते हो, तो तुम ही दीवार फांद के आए हो, सब लोग तो ऐसे ही अंदर आ जाते हैं। अब ये बात जैसे ही डेरी सुनता है कि मिस्टर लैम को पता है कि वो दीवार से कूद कर आया है और वो उसे देख रहे थे, तो डेरी को आ जाता है गुस्सा। डेरी कहता है अच्छा आप मुझे देख रहे थे कि तुम यू आर वॉचिंग मी. तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मैंने तुम्हें देखा, तुम दीवार से कूद कर आए। तो अब भैया ये बात सुनते ही डेरी बोलता है कि मैं कुछ चोरी वोरी नहीं करने आया हूँ आपके यहाँ पे। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मुझे पता है तुम चोरी करने लिए हो, चोरी करने तो बहुत छोटे छोटे बच्चे आए, तुम इतने छोटे भी नहीं हो। अब जो है गाइस डेरी ना थोड़ा सा ओपन अप होने लगता है मिस्टर लैम के साथ, कहता है मेरे को बस ना इस गार्डन में आना था इसलिए यहाँ पे मैं आ गया था और ये वो फलानी बार हम ऐसे बातें करना शुरू कर दिए। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों इतना डर रहे हो, तुम्हें आना था गार्डन में, आ गए बस बात खत्म। तो मिस डेरी कहता है आप मुझे जानते तो नहीं हो ना, मतलब कि वो ऐसा कहना चाह रहे हैं कि तुम मुझसे बात क्यों कर रहे हो, मैं तुम्हारे गार्डन में आ गया हूँ, तुम मुझे जानते भी नहीं हो और फिर कह रहे हो कि यहीं पे रुक जाऊँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं तुम्हें जानने में क्या, तुम एक बच्चे हो थर्टीन ईयर और समथिंग के। और डेरी कहते हैं नहीं मैं फोर्टीन को, अच्छा चलो ठीक है मैं जा रहा हूँ। अब डेरी जाना शुरू कर देते हैं, बट मिस्टर लैम फिर रोक लेते हैं उसको, कहते हैं अरे बेटा डरो मत, क्या किससे डर रहे हो तुम यहाँ पे, मैं हूँ, ये गार्डन है, डरने की ज़रूरत नहीं है तुम्हारे को, तुम यहीं रह लो अभी कोई बात नहीं। तो डेरी को अब आ जाता है गुस्सा, कहता है मैं नहीं डरता किसी से, मेरे को किसी से डर नहीं लगता, इनफैक्ट लोग मुझे देख के डरते हैं। अब आप समझ जाओ डेरी क्यों कह रहा था, क्योंकि उसके बर्न फेस की वजह से। तो मिस्टर लैम भी पूछते क्यों डरते हैं तुमसे लोग, क्यों लोगों को तुमसे क्या डरने की ज़रूरत है। तो डेरी बोलता है जैसे कि आपको नहीं पता क्यों डरेंगे लोग मुझसे, तुम ऐसा रिएक्ट कर रहे हो कि तुम्हें मुझसे डर नहीं लग रहा है, तुम भी मुझसे डरे हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं मुझे तो कुछ नहीं दिख रहा, मैं किस बात से तुम्हारे से डरूं। तो यहाँ पे जो है डेरी बोलता है कि हाँ मुझे पता है आप क्या सोच रहे हो मेरे बारे में, आप सोच रहे हो मेरी शक्ल देख के कि हाय बेचारा बच्चा पता नहीं क्या हुआ होगा इसके साथ में, आधा फेस इसका जला हुआ है, लोग भी जब मुझे ऐसे ही देखते हैं ना तो वो मेरे बारे में ऐसे ही सोचते हैं, मेरे को देख के डर जाते हैं, मैं तो खुद अपने आप को शीशे में देख के डर जाता हूँ, मैं खुद अपने आप से डरता रहता हूँ, आप ऐसे नहीं डर रहे होगे। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं मैं तो नहीं डर रहा तुम्हारे से। डेरी कहता है, आप डर रहे होगे मेरे बारे में। अब भाई मिस्टर लैम को इस बात पे बात नहीं करनी थी कि डेरी डेरी चाह रहा है कि मिस्टर लैम उससे पूछे कि क्या हुआ उसके फेस को, बट मिस्टर लैम बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे। तो मिस्टर लैम कहते हैं अभी जब थोड़ा सा मौसम बदल जाएगा ना, वो बात टॉपिक चेंज कर देते हैं, अभी जब थोड़ा सा मौसम बदल जाएगा ना, मैं जाऊँगा वहाँ से सीढ़ी लेकर आऊँगा और ये जो क्रैब एप्पल्स हैं इनको तोड़ूंगा सो that मैं उससे जैम बना लूँ। तो डेरी बोलता है अच्छा अब आप टॉपिक चेंज कर रहे हो, हाँ हाँ तुम भी बिल्कुल बाकी लोगों से जैसे हो जो रोज़ मुझे मिलते हैं, वो मुझे देखते हैं अपसेट हो जाते हैं और फिर इधर उधर की बातें करते रहते हैं, आपको भी मेरे से डर लग रहा है इसलिए आप मुझसे ये मेरे फेस के बारे में नहीं पूछ रहे हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं भाई तुम इतना ही बताना चाहते हो ना अपने फेस के बारे में, तो मुझे बता दो तुम्हारे फेस को क्या हुआ है, शायद तुम्हारा फेस क्या आग में जल गया है। तो डेरी कहते हैं नहीं नहीं, मेरा फेस जो है वो तो एसिड से जल गया है, आग वाग से नहीं जला है मेरा फेस, ठीक है। अब उसके बाद भी जो है ना गाइस, मिस्टर लैम बिल्कुल कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाते डेरी से। जब डेरी ने बोला एसिड से जला है तो वो नहीं पूछते कि कैसे, जैसे कोई नॉर्मल इंसान पूछेगा ना अच्छा एसिड से जला है कैसे, वो किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं, उन्होंने सुन लिया उसके बाद। तो डेरी बोलता है aren't you interested in me, तुम्हें मेरे में कोई इंटरेस्ट नहीं है क्या, मतलब मेरे को तुम इग्नोर कर रहे हो, तुम्हारे में मेरे में इंटरेस्ट नहीं है। तो मिस्टर लैम उसे समझाते हैं देखो तुम एक बच्चे हो, मेरे गार्डन में आए हो, जो इंसान मेरे गार्डन में आता है, जो भी चीज़ भगवान ने इस धरती पे बनाई मुझे सब में इंटरेस्ट होता है, ऐसा नहीं है कि मुझे तुम्हारे में इंटरेस्ट नहीं है। तो वैसे मिस्टर लैम को डेरी कहता है क्या रबिश, क्या फालतू की बातें कर रही हैं ये। तो रबिश वर्ड बोलते ही मिस्टर लैम अब डेरी को थोड़ा थोड़ा लाइफ लेसन देना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले वो उसे कहते हैं तुम रबिश कह रहे हो, कुछ भी रबिश नहीं होता है। कहते हैं वहाँ देखो मेरे गार्डन में, ये उनका लाइफ लेसन शुरू हो चुके हैं, क्योंकि वो डेरी में एक चेंज लेके आना चाहते थे। वो समझ चुके थे कि ये बच्चा बहुत डरा हुआ है, ये मतलब ये इसको लग रहा है मैं इससे डर रहा हूँ और ये मेरे अपने फेस की वजह से बहुत कॉम्प्लेक्स फील करता है। तो वो उसको बोलते हैं बेटा वहाँ कोने में देखो, गार्डन में तुम्हें क्या दिख रहा है, ये मैं कहता है फ्लावर्स हैं, ये ट्रीज हैं और वो है वीड। वीड क्या होता है, अनवांटेड प्लांट है। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं, मेरे लिए वो वीड नहीं है, मेरे लिए वो अनवांटेड प्लांट नहीं है, तुम उसको वीड गार्डन कह सकते हो, मेरे लिए वो भी प्लांट्स जैसे ही है। मैं जो है इस धरती पे किसी भी चीज़ को डिफरेंट नहीं मानता हूँ, जैसे फ्लावर्स हैं उनकी अपनी क्वालिटी है, वैसे जो वीड्स हैं उनकी अपनी क्वालिटी है। मैं किसी भी चीज़ के बीच में जो है डिफ्रेंसिएशन नहीं करता हूँ, तो इसलिए मैंने वहाँ पे एक गार्डन बना रखा है वीड का। हम सब दुनिया में सेम होते हैं, तुम और मैं भी बिल्कुल एक जैसे हैं, ठीक है। तो मैं यानी कि वो कह रहे, वो ऐसा समझाना चाहते हैं उसको कि किसी चीज़ में ना फ़र्क करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे अमीर गरीब, आप मान लो अपने दिमाग में ये कि ये गोरा है, ये ऐसा है, इसका फेस जला हुआ है, मैं ठीक हूँ, वो वो उसको समझाना चाहते हैं ये वीड है, ये सुंदर फ्लावर है, ये बेकार वाला प्लांट है। वो उसको ये समझाना चाहते हैं कि हमें ऐसा ना किसी भी चीज़ में भेदभाव नहीं करना चाहिए, तुम और मैं भी बिल्कुल सेम है। तो जैसे ही डेरी को वो बोलते हैं मिस्टर लैम कि तुम और मैं बिल्कुल सेम है, तो डेरी कहता है नहीं, हम दोनों तो बिल्कुल सेम नहीं है, तुम और मैं तो बहुत अलग है। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं, हम सेम ही है, तुम बस थोड़े जवान हो, तुम बच्चे हो, मैं बूढ़ा हूँ, तुम्हारा फेस जला हुआ है, मेरी एक लेग जो है, मैं लंगड़ा हूँ, मेरी एक लेग टिन की है। तो अब डेरी को ना सारी बातें छोड़ के अच्छा आपकी लेग टिन की है? क्यों है तुम्हारी लेग टिन की? वो ऐसे पूछना उनसे शुरू कर देता तो मिस्टर लैम बताते हैं, वो जो असली वाली थी, वो वॉर में मेरी जो है इट ब्लोन ऑफ़ यानी कि एक्सीडेंट हो गया था, उस समय पे चली गई थी। अब जो है मेरी ये लेग ऐसी ही है। तो अब डेरी कहता है, उनको देखो आप कि वो कितना ज़्यादा मन से परेशान है। डेरी कहता है कि बट आप अपनी ये लेग को ढक तो सकते हो ना। मतलब कि आपके ये टिन की लेग है, आप ट्राउज़र पहन के इसे ढक सकते हो। मैं तो अपने फेस को कभी भी नहीं ढक पाऊँगा। आप लोगों को तो लोग नोटिस नहीं करेंगे। तो मिस्टर लैम कहते हैं, ऐसा नहीं है, कई लोग मुझे नोटिस करते हैं कि मेरी टिन की लेग है, मैं लंगड़ा हूँ। कई बार कुछ छोटे छोटे बच्चे जो यहाँ गली के होते हैं, मुझे लेमी लैम लेमी लैम बोलते हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है। तो मिस्टर लैम कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, कई बार लोग मेरे को देख भी लेते हैं, कई बार लोग मुझे घूरते भी हैं दैट मेरी टिन की लेग है, बट लोग कुछ समय तक घूरते हैं, उसके बाद दुनिया में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं देखने के लिए, ज़रूरी नहीं है वो मेरे पर ही ध्यान देंगे। तो डेरी कहता है हाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मेरा फेस, मेरी शक्ल को देखते हैं लोग। तो डेरी को बार बार का इस मन में यही मन आता है, उसके मन में एक ही बात आती है कि अगर कभी भी वो सड़क से चल के जा रहा है और चार जनों के सामने जाएगा तो उन्हें बस एक ही चीज़ दिखाई देगी, वो है डेरी का फेस। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं, तुम्हारा फेस नहीं, दुनिया में और भी बहुत चीज़ें हैं देखने के लिए, जैसे कि क्रैब एप्पल्स हो गया, वीड हो गया, ये वो दुनिया में और बहुत सुंदर चीज़ है जिसको देखना चाहिए। It's all relative beauty and the beast. अब जैसे ही वो ब्यूटी एंड द बीस्ट बोलते तो डेरी कहते क्या कह रहे हो ब्यूटी एंड द बीस्ट? तो मिस्टर लैम कहते तुम समझाओ मुझे क्या कह रहे हो मैं ब्यूटी एंड द बीस्ट. तो डेरी को अब आ जाता है गुस्सा। डेरी कहता है मुझे सब पता है ये कहानियों के बारे में, बट ये ना सिर्फ फेरी टेल में होती है। आपको ब्यूटी एंड द बीस्ट की कहानी पता है क्या हुआ था? एक ब्यूटी थी, सुंदर सी लड़की, उसको एक बीस्ट से प्यार हो जाता है और जब वो उसको किस करती है तो वो एक प्रिंस में बदल जाता है। ठीक है, वो बीस्ट बुरा दिखता था बहुत, दिखने में अच्छा नहीं था, बट तब भी उसकी इनर सोल को देख के, उसकी अच्छाइयों को देख के वो लड़की को उससे प्यार हो जाता है। तो डेरी कहता है ये सब बातें कहानियों में ही अच्छी लगती है, मेरे को कभी भी कोई लड़की किस नहीं करने वाली है, चाहे कुछ भी हो जाए। इनफैक्ट मेरे को तो जब मेरी मम्मी भी किस करती है ना तो मेरे दूसरे वाले फेस पे करती हैं जिस साइड से जला हुआ नहीं है, और साथ ही के साथ में वो उनकी ड्यूटी है कि मैं उनका बेटा हूँ तो उनको करनी पड़ रही है, मेरे को प्यार करती है वो, वरना तो मेरे को मुझे ही कौन ही किस करेगा, कौन सी लड़की होगी जो मेरे से बात करना चाहेगी। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों, तुम्हें क्या पता है, क्या पता हो कोई, तुम तो करना चाहते होगे ना किसी लड़की को किस, तुम तो चाहते होगे कोई तुम्हारी गर्लफ्रेंड बने। तो कहता है कौन अलाउ करेगा मेरे को मेरी गर्लफ्रेंड बनने के लिए, मैं और कौन ऐसा होगा जो मेरा साथ देगा। तो मिस्टर लैम कहते हैं क्यों नहीं हो सकता, वर्ल्ड में कोई हो सकता है ऐसी लड़की हो जो तुम्हारे को जो है एक्सेप्ट करे एंड ऑल that. वो उसको समझाते हैं कि वर्ल्ड में कोई होगा। तो डेरी को आ जाता है गुस्सा, कह रहे क्या वर्ल्ड वर्ल्ड कर रही हो, ये तुम्हें लग रहा है ये तुम्हारा गार्डन जो फैला के बैठे हुए हो यही तुम्हारा वर्ल्ड है, ये कोई ओल्ड गार्डन तुम्हारा कोई वर्ल्ड नहीं है, दुनिया बहुत क्रूअल है। मतलब डेरी ये समझाना चाहते हैं कि मिस्टर लैम वहाँ बैठ के अपने वो दे रहे थे, थीसिस दे रहे थे उसको, दुनिया बड़ी अच्छी है, शायद तुम भी कोई लड़की मिला। तो वो उसको बोलता है मिस्टर लैम को कि आपको यहाँ गार्डन की चार दीवारी में बैठ के लग रहा है ये वर्ल्ड है, वर्ल्ड बहुत क्रूअल है, अभी बाहर जाओगे तो आपको पता चलेगा।
तो मिस्टर लैम उसका इस बार का जवाब देते कहते हैं हाँ अभी मैं गार्डन में हूँ तो मेरी दुनिया यही है, जब मैं बाहर जाऊँगा तो मेरी दुनिया बाहर चली जाएगी। अब डेरी अब डेरी कभी गुस्सा हो रहा है मिस्टर लैम से, कभी सिंपथी कर रहा है। अब फिर पूछते हैं आपके यहाँ लेग में दर्द होता है क्या? डू योर लेग हर्ट दर्द होता है? तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं, टिन में कहाँ दर्द हो रहा है, टीन की लेग है मेरे, दर्द नहीं होता है इसमें। और ये कब निकली थी? तो मिस्टर लैम बोलते हैं कि वॉर में निकली थी। फिर वो बोलते हैं जहाँ पे एंड हो रही है, मतलब जहाँ से तुम्हारी पैर कट चुका था उसके आगे से टिन लगाया, वहाँ पे दर्द होती है? तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ, कभी कभी जब होता है ना बारिश का सीज़न होता है तब दर्द होती है, बारिशों में दर्द बढ़ जाती है ना। तो फिर वो कहते हैं हाँ लोग मुझे ऐसे भी बोलते हैं कि देखो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पूरी ज़िंदगी दर्द में जीना पड़ता है, जिनके हाथ पैर कट जाते हैं, तुम तो फिर भी इतना कंप्लेन तुम्हें नहीं करनी चाहिए, कोई नहीं तुम्हारा फेस ही चला, you have two legs and all that. तो मिस्टर लैम कहते हैं मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा तुम्हें, मैं तो तुम्हें नहीं कह रहा हूँ ये सब बातें। वो कहता है कि मुझे काफ़ी लोग ये भी एग्जाम्पल देते हैं, सोचो अगर तुम अंधे पैदा हो जाते, तुम बहरे पैदा हो जाते, उससे अच्छे तो उस कंडीशन में तुम अच्छे समय पे हो। तो कहता है कि मिस्टर लैम कहते हैं हाँ तो वो सही तो कहते हैं तुम्हारे को, you that's true, you are good, तुम्हारे दोनों हाथ है, तुम्हारी दुकान है, तुम एक अच्छे खासे बच्चे हो, वो सही तो कह रहे हैं तुम्हारे को। तो डेरी कहता है बट इससे मेरे फेस तो नहीं बदलेगा ना। और फिर डेरी अपनी लाइफ का एक सबसे बुरा इंसिडेंट मिस्टर लैम को बताता है, कहता है एक बार क्या हुआ, मैं बस स्टैंड पे था और वहाँ पे दो आंटियाँ थी और वो आंटियाँ मुझे देख के कुछ कुछ बातें कर रही थी और उनमें से एक आंटी मुझे देख के बोलती है कि ये तो ऐसी शक्ल है जिसको उसकी सिर्फ माँ ही प्यार कर सकती है, कोई और इस बच्चे को क्या ही प्यार करेगा, कौन एक्सेप्ट करेगा। तो मिस्टर लैम उसे कहते तुम सुनती क्यों हो, तुम जो ये फालतू की बातें सुनने की तुम्हें ज़रूरत है क्या, और अगर तुमने सुन भी ली तो अपने दिल पे क्यों लगा रहे हो। तो इंग्लिश में पढ़ोगे so you believe everything you hear then. तो मतलब वो उसको कहना चाह रहे हैं कि अब उन्होंने आंटियों ने बोल दिया कि तुमसे कोई प्यार नहीं करेगा, तो तुम क्यों मान रही हो उनकी बातें, तुम जो कोई तुम्हें कुछ कहेगा तुम उसकी बात मान लोगे। तो डेरी कहता है वो बहुत गलत चीज़ थी, मुझे बहुत बुरा लगा जब उन्होंने ऐसा बोला। तो वो कहती है मे बी वो तुम्हारे लिए नहीं कह रही थी, मे बी उनके अपने बीच की बात थी, उन्होंने ऐसा उस मोमेंट में बोल दिया हो। तो वो डेरी को फिर भी बहुत बुरा लगता है। डेरी कहता है मैंने सुना, मुझे तो बहुत बुरा लगा, मुझे बहुत, मैंने ये चीज़ सुनी। तो, तो मिस्टर लैम कहते हैं क्या तुमने कभी कोई अच्छी चीज़ नहीं सुनी अपनी लाइफ में, कोई और बात नहीं सुनी है? तो डेरी कहता है और भी बहुत बात मैंने सुनी है, पता नहीं कितनी बातें मैंने लोगों की सुनी है, ये तो आंटी वाला एक केस है, बाकी बहुत लोग मेरे बारे में बहुत कुछ कहते हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं अपने कान बंद कर लो, मत सुनो उनकी बातें। तो यहाँ पे डेरी को लगता है कि क्या अलग सा आदमी है, ये पहली बार मेरे को मिला है यहाँ पे, और उसको बोलता है कि आप जो बातें करते हो ना मुझे अभी समझ में नहीं आ रही है आपकी बातें, क्योंकि वो उसको लाइफ का एक सही रास्ता दिखा रहे थे, वो उसको समझा रहे हैं तुम्हारे को फेस को लेकर कोई गलत बात बोल रहा है तुम ध्यान मत दो, अगर तुम तुम खुद से मत सोचो कि ब्यूटी एंड द बीस्ट वाले एग्जाम्पल कहते हैं, अगर तुम खुद को ही कमी समझने लगोगे खुद के अंदर तो तुम आगे कैसे बढ़ोगे, तुम सोचो यू आर ओके तो तुम्हारे साथ भी अच्छा होगा। वो उसको एक के बाद एक के बाद एक सीख देते रहते हैं। तो मिस्टर लैम बोलते हैं दैट uh, देखो अगर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पे मेरे साथ में, मेरी बातें तुम्हें समझ में नहीं आ रही है, तो गेट्स ओपन है, तुम जा सकते हो। तो फिर डेरी कहता है हाँ, और इतने में ही मिस्टर लैम कहते हैं देखो मेरे पास ना वहाँ पे एक मधुमक्खियों का छत्ता है, ठीक है। अब कुछ लोग कहते हैं कि वो मधुमक्खियों के छत्ते में जो बीज हैं वो बस करती हैं, ठीक है, उनकी भिनभिनाने की आवाज़ होती है, बट मेरे को उनके भिनभिनाने की आवाज़ में भी एक म्यूज़िक सुनाई देता है, मैं तो उनको सुन के भी बहुत खुश होता हूँ। तो डेरी कहता है हाँ मेरे को भी यहाँ ना बहुत अच्छा लगा था, बाहर से जब मैंने ये गार्डन देखा ना मुझे बड़ा सुंदर लगा था, तभी मैं यहाँ पे आ गया था। तो अब मिस्टर लैम उससे पूछते हैं कि अगर तुमने मुझे यहाँ अंदर बैठा हुआ देख लिया होता तो तो तुम नहीं आने वाले थे ना अंदर। तो डेरी कहता है नहीं, वो तो ऐसा होता ना कि मैं ट्रेस पासिंग कर रहा हूँ, मतलब कि किसी की प्रॉपर्टी पे उसके बिना इजाज़त के जा रहा हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं नहीं ये बात नहीं है, तुम किसी और रीज़न की वजह से यहाँ पे अंदर आने से डर रहे थे, तो क्योंकि तुम इसलिए डर रहे थे क्योंकि तुम्हें मेरे से डर लग जाता। तो डेरी कहता है हाँ मुझे लोगों के साथ रहना पसंद नहीं है, I don't like being near people, इसलिए मैं नहीं आता। तो यानी कि वो समझ जाते हैं मिस्टर लैम कि वो गार्डन के अंदर दीवार से कूद के इसलिए आता क्योंकि उसे लगा वो खाली है, अगर वहाँ पे उसे एक जना भी दिख जाता तो डेरी नहीं आता क्योंकि उसे लोगों को फेस करने में डर लगता है। अब वो एक और सीख उसे देंगे, हो सकता है एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाए कि डेरी को उन्होंने क्या सीख दी थी लोगों से बच, लोगों से ना डरने के लिए, तो अब ये वाली सीख याद रखना। तो वो बताते हैं कि देखो एक बार क्या हुआ था, एक आदमी था, उसको ना बहुत डर लगता था कि वो मर जाएगा, वो मर जाएगा, उसे लगता था उसे कोई बीमारी हो जाएगी, मर जाएगा, भर जाएगा, बैक्टीरिया हो जाएगा, उसे बुखार चढ़ जाएगा, मर जाएगा, अगर उसने किसी लड़की से प्यार करा वो धोखा दे देगी, उसकी याद में मर जाएगा, उसे बहुत कुछ लगता रहता था कि ये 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 रीज़न से वो आदमी मर जाएगा। तो एक दिन उस आदमी ने क्या करा, खुद को अपने कमरे में बंद कर लिया और अपने बेड पे जाकर लेट गया। तो डेरी कहता है अच्छा फिर वो बच गया? वो कहते हैं नहीं। फिर उसके ऊपर एक पेंटिंग गिरी सर पे जो उसके बेड के पीछे लग रही थी और वो मर गया। तो यहाँ पे डेरी हंसने लगता है और डेरी को इतनी हंसी आती है दो मिनट तक तो उसकी हंसी रुकती ही नहीं है। तो एक्चुअली में मिस्टर लैम उसे एग्जाम्पल दे रहे थे कि अगर आप खुद को लॉक कर लोगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। जैसे उस आदमी ने खुद को लॉक करा कि भाई मैं मरूँ ना, तो वो सर पे पेंटिंग गिर के वो मर गया। तो वो डेरी को यहाँ समझा रहे थे कि जो तुम सोच रहे हो कि तुम अगर लोगों से नहीं मिलोगे और लोगों को जो है अवॉइड करते रहोगे तो इससे तुम्हारा कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, इनफैक्ट तुम्हारे लिए ही ये बहुत गलत चीज़ होने वाली है। अब उनकी ये कहानी सुन के फिर से डेरी कहता है you are very peculiar. Peculiar मतलब आप बड़े अजीब हो, आप बड़ी अजीब बातें करते हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ कभी कभी करता हूँ। अब वो मिस्टर लैम से और फ्रेंडली हो जाता है, कहता है आप क्या करते हो सारा दिन यहाँ पे? तो मिस्टर लैम कहते हैं मैं बैठता हूँ, धूप सेकता हूँ यहाँ पे, गुड बुक्स पढ़ता हूँ। अभी तुम्हें लग रहा है मेरा घर खाली है, नहीं मेरे घर में बहुत सारी किताबें अच्छी अच्छी, मैं अच्छी अच्छी किताबें पढ़ता हूँ। और फिर डेरी कहता है आपके घर पे तो कर्टन भी नहीं लगे हुए हैं बिल्कुल भी। तो वो कहते हैं हाँ मेरे को ना किसी भी चीज़ को बंद करना पसंद नहीं है, मैं चाहता हूँ कि सनशाइन मेरे घर के अंदर आते रहे, इसलिए मैंने कर्टन नहीं लगाया। तो अब डेरी बहुत मतलब अच्छे मूड में है, तो देखो वो कैसी बात कहते हैं, कहते हैं हाँ मेरे को भी ना बारिश की आवाज़ पसंद है, जब हमारे घर पे ऊपर रेन की आवाज़ आती है तो मैं सुनता हूँ। तो अब देखो मिस्टर लैम ने कुछ बातें करके उसको ऐसा चेंज कर दिया कि अब वो ये नहीं सुन बात कर रहा है कि ये गंदा वो गंदा, ये मुझे ऐसे कहते हैं वैसे कहता है। अब वो क्या कहते हैं नेचर की बात पे आ गया है। अब वो अपनी पर्सनल चीज़ें मिस्टर मिस्टर लैम से जो है वो शेयर कर रहा है। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ देखो तुम खोए हुए थोड़ी हो, तुम भी तो अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, तुम्हें रेन सुनना पसंद है, बस तुमने लोगों की बातें सुन के खुद को ऐसा बना लिया है एंड ये सब बातें तुम अच्छी चीज़ें भी तो देखो सुनते हो। तो फिर अब डेरी अपनी लाइफ की एक और बुरी बात बताता है जो उसने सुनी है। वो कहता है वो ना मेरे बारे में नीचे बात करते हैं, वो मतलब उसके घर वाले कहते हैं वो मेरे बारे में बात करते हैं कि अगर कल को वो लोग नहीं रहेंगे तो मेरा क्या होगा, ऐसी शक्ल के साथ मैं अपनी ज़िंदगी में क्या करूँगा। तो मिस्टर लैम कहते हैं हे भगवान क्या है भाई, तुम्हारे दो हाथ है, तुम्हारे दो पैर है, you have got a tongue, you got a brain, everything like rest of the people of the world. तुम्हारा अपने माइंड को सही रखो भैया, तुम better than rest of the world भी बन सकते हो, तुम बाकी लोगों से भी आगे निकल सकते हो, क्यों तुम ऐसी बातें सोच रहे हो। तो डेरी को जब वो कहते हैं ना कि तुम बाकी लोगों से भी आगे बढ़ सकते हो because you have mind everything, तो डेरी कहता है कैसे? तो मिस्टर लैम कहते हैं जैसे कि मैंने करा है, बिल्कुल वैसे। अब डेरी पूछता है आपके कोई दोस्त वोस्त हैं क्या, कोई फ्रेंड्स हैं आपके? तो मिस्टर लैम कहते हैं अरे सौ दोस्त हैं मेरे, तो बहुत दोस्त हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा तुम तो यहाँ अकेले घर में रहते हो, कौन दोस्त है आपका? तो मिस्टर लैम कहते हैं जो भी इंसान मेरे इस गार्डन में आता है वो मेरा फ्रेंड है। कभी कभी बच्चे आ जाते हैं सर्दियों में, यहाँ पे मैं बॉनफायर लगाता हूँ, मेरे से टॉफ़ी लेते हैं, क्रैब एप्पल्स लेते हैं, तो जो भी यहाँ आता है वो मेरा फ्रेंड है। तो डेरी कहता है मैं तो नहीं हूँ पर आपका फ्रेंड, मैं भी तो यहाँ हूँ, मैं थोड़ी आपका फ्रेंड हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं तो हो भी सकते हो मेरे दोस्त। तो फिर वो डेरी कहता है कि आप मुझे जानते थोड़ी हो, ऐसे कैसे आप मेरे फ्रेंड बन गए? अब भैया आप सड़क पे चलते सौ लोगों को दिखते हो, अगर एक को स्माइल पास कर दी मतलब दोस्त हो गया आपका, मैं आपको दोस्त थोड़ी हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं इसका मतलब ये भी नहीं कि तुम मेरे दुश्मन हो। तो एक तरीके से वो उसे ये बताना चाह रहे हैं कि वो जो भी इंसान से मिलते हैं वो उसको अपना फ्रेंड मानते हैं। तो डेरी कहते हैं नहीं नहीं मैं आपका फ्रेंड व्रेंड नहीं हूँ। तो मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा ठीक है, तुम्हें अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि फ्रेंडशिप करने के लिए नाम पता घर का एड्रेस वगैरह ज़रूरी है तो ठीक है मुझे अपना नाम बता दो, मैं तुम्हारे बारे में जान लूँगा, तुम मेरे बारे में जान लोगे, फिर हम फ्रेंड्स बन जाएंगे। तो कहता है मेरा नाम डेरेक है, बट मुझे डेरेक पसंद नहीं, मुझे लोग डेरी कहते हैं, मुझे भी डेरी पसंद है। तो मिस्टर लैम कहते हैं ठीक है मैं भी डेरी बोलूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर वो कहता है डेरी पर शायद मैं कभी भी इस गार्डन में दोबारा वापस ना आऊँ, I might never come here, क्या तब भी मैं आपका फ्रेंड रहूँगा? तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ क्यों नहीं, अगर मैं नहीं भी आऊँगा, तुम अगर नहीं भी आए कभी, आज ही आज मैं सिर्फ तुमसे मिलूँ तो भी तुम मेरे दोस्त रहोगे। अब एक और बात यहाँ पे बीच में हुई थी, जब डेरी बोलता है ना मिस्टर लैम को कि भाई हम रास्ते में सौ लोगों से मिलते हैं तो इसका मतलब ये तो नहीं ना वो हमारे दोस्त हो गए, तो मिस्टर लैम ने कहा इसका मतलब ये भी नहीं कि वो हमारे दुश्मन हो गए। तो डेरी कहता है they are nothing, मतलब कि आप किसी से मिल रहे हो, आपको वो दिखाई दिया and you just pass them off, मतलब वो कोई भी नहीं है, they are nothing. तो मिस्टर लैम इस पे कहते हैं पीपल are never nothing, ऐसा नहीं है कि कोई भी इंसान नथिंग है। अब जैसे वो पीपल की बात सुनता है तो डेरी बोलता है there are certain people जिन्हें मैं अपने दिल से नफरत करता हूँ, मुझे वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो मिस्टर लैम बोलते हैं ये जो तुम बात कह रहे हो ना कि तुम लोगों को नफरत करते हो, ये बात तुम्हारे एसिड से भी ज़्यादा तुम्हारे को इफेक्ट कर सकती है। ये तुम्हारे अंदर अगर नफरत भर गई ना तो वो तुम्हारी लाइफ को उस एसिड से भी ज़्यादा डिस्ट्रॉय करेगी।
तो मिस्टर लैम
डेरी को समझाते हैं कि देखो ये एसिड ने तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा फेस जलाया ना आधा, अगर तुम अपने अंदर नफरत भरोगे तो वो तुम्हारी लाइफ को और ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है। तो डेरी कहता है सिर्फ, जैसे उन्होंने कहा ना सिर्फ फेस जलाया ओनली, तो डेरी कहता है सिर्फ मेरा फेस जलाया, तो उसे अजीब लगता है कि ये कैसे कह रहे हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ जैसे कि लेग जो है मेरी वो बॉम्ब में ख़राब हो गई थी, मेरी लेग ख़त्म हो गई थी बॉम्ब से, बट ज़्यादा गलत तब होता जब मैं अपने आप को दुनिया से शट ऑफ कर लेता जैसे तुमने करा है, और मैं ऐसे जी ही नहीं पाता। तो वो डेरी को एग्ज़ाम्पल दे रहे थे कि ऐसे लोगों से भागोगे और नफरत अपने मन में रखोगे अपना तो आप अपना ही गलत कर रहे हो। वो एसिड बर्न्ड फेस से भी ज़्यादा बुरा है अगर तुम अपने आप को इतना ज़्यादा इन्फीरियर कॉम्प्लेक्स महसूस कर रहे हो कि तुम कुछ नहीं कर पाओगे अपनी लाइफ पे, वो ज़्यादा बुरा है। तो डेरी अब फिर से बताते हैं उनको कोई बात, वो कहता है जब मैं आया था ना हॉस्पिटल से घर आया था तो एक आदमी कहता कि जो है इसको ना इसके जैसे दिखने वाले लोगों के साथ ही छोड़ देते हैं सो that जो है इसको बुरा फील ना हो। तो फिर मिस्टर लैम कहते हैं अच्छा मतलब ये क्या बात हुई कि सारे लंगड़े लोगों को इकट्ठा रख दो और सारे अंधे लोगों को इकट्ठा रख दो, ये कहना चाह रहे हो? तो मिस्टर लैम को डेरी कहता है हाँ उस आदमी ने तो ऐसे ही कहा था। तो मिस्टर लैम कहते हैं ऐसी कैसी दुनिया चलेगी, क्या तुम अपने आप को वैसा ही मानते हो जैसे कोई और एसिड बर्न फेस वाला होगा, क्या तुम अपने आप को उसको सेम मानोगे? तो डेरी तो वैसा नहीं चाहता था, बट सोसाइटी जो उसको आसपास में लोग मिलते हैं, कभी भी उसको किसी ने ये नहीं बोला कि बेटा कोई बात नहीं, तुम्हारा फेस बर्न है तो कोई बात नहीं, तुम अपनी लाइफ में और भी बहुत कुछ कर सकते हो। किसी ने उसे नहीं कहा, उसको हर किसी ने नेगेटिव वे में ही डील करा, हर एक ने उसको नेगेटिव थॉट्स ही दी उसके दिमाग में कि अगर उसका फेस जल चुका है तो मतलब उसकी दुनिया खत्म हो चुकी है, उसको हॉस्पिटल में ही छोड़ देना चाहिए। एंड इस तरीके से उस बच्चे को जो है आप सोचो कि उसको सपोर्ट करने की जगह उसे मेंटली टॉर्चर करा जा रहा था। अब डेरी मिस्टर लैम की ये सब बातें सुन के ना इंप्रेस हो जाता है और कहता है आप ऐसी बातें कैसे कर लेते हो, क्योंकि उसने कभी ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू किसी का सुना ही नहीं था। तो वो कहते हैं वॉचिंग, लिसनिंग एंड थिंकिंग, यानी कि मैं नई नई चीज़ें देखता हूँ, सुनता हूँ और सोचता हूँ, इसलिए मेरे को जो है ऐसी चीज़ बातें मैं कर पाता हूँ। तो डेरी अब खुश हो जाता है मन से और कहता है मेरे को भी ना ऐसा वाला गार्डन चाहिए, मेरे को भी ऐसा घर चाहिए जिसमें कर्टन वगैरह ना हो। तो मिस्टर लैम कहते हैं गेट हमेशा खुले है, मतलब कि बेटा तुम जब भी आओ तुम्हारा ही घर है, ये समझो तुम। बट डेरी कहता है नहीं नहीं मेरा थोड़ी हो गया ये घर। तो मिस्टर लैम कहते हैं जो भी मेरा है ना वो सभी लोगों का है। तो वो मतलब ऐसी मेंटालिटी के लोग हैं, मतलब इंसान है मिस्टर लैम की, उनका गार्डन में वो किसी को भी आने देते, किसी को मना नहीं करते। तो डेरी कहता है अच्छा जब मेरा मन चाहेगा मैं यहाँ आ जाऊँ, तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ आ जाना, शायद तुम्हें यहाँ पे और लोग दिखे तो तुम आ सकते हो। तो डेरी कहता है ओह, फिर वो कहता है दैट तुम परेशान मत हो, जब तुम्हारा मन हो तो तुम आ सकते हो यहाँ पे। तो मिस्टर लैम कहता है को डेरी कहता है कि अगर मैं यहाँ आऊँगा ना आपके गार्डन में तो शायद मेरे को देख के बाकी लोग आपके गार्डन में आना बंद कर दे, क्योंकि मेरी डरावनी शक्ल को देख के वो ना आए। तो मिस्टर लैम कहते हैं नहीं आएंगे तो नहीं आएंगे, नहीं आते तो ना आने दो ना, तुम आ रहे हो तो ठीक है, तुम क्यों इतना तो या सबके बारे में सोचते रहते हो, जो उनको सोचना है सो, सोचने दो। तो वो कहता है आप अपने बाकी फ्रेंड्स को क्यों रिस्क कर रहे हो मेरे चक्कर में कि मेरी एक आपके गार्डन में आने की वजह से बाकी लोग आपके गार्डन में आना जो है वो बंद कर देंगे। अब डेरी की ये बात सुन के मिस्टर लैम उसे कुछ बात समझाते हैं। वो कहते हैं देखो जब मैं स्ट्रीट पे जाता हूँ ना, सड़क पे जाता हूँ, तो छोटे छोटे बच्चे मुझे लेमी लैम लेमी लैम बोलते हैं, मतलब कि लंगड़ा लैम, ऐसे ऐसे करके मुझे चिढ़ाते हैं। बट कुछ समय बाद वो इस बात को भूल भी जाते हैं। कुछ समय बाद वो बच्चे मेरे घर आते हैं, मेरे से जो है टॉफ़ीज़ लेते हैं, मेरे गार्डन में आते हैं, अब वो मेरे से नहीं डरते हैं। अब डेरी फिर से पूछता है कि आपकी वॉर में चली गई थी लेग, तो वो कहते हैं हाँ। अब देखो गाइस यहाँ पे ना बात ऐसी चल रही है कि डेरी को थोड़ा बहुत तो चेंज कर दिया है मिस्टर लैम ने, काफ़ी सारे चेंजेस उसके अंदर ले आए हैं। उसको उन्होंने ये भी समझा दिया कि ठीक है, नहीं तुम्हारे कहने पे अगर मेरे बाकी दोस्त ना आए तो ना आए ना, कोई बात नहीं, तुम क्यों इतना सोचते हो सबके बारे में। अब डेरी उनसे पूछता है कि तुम अभी मुझे कह रहे थे मिस्टर लैम कि आप जाओगे, वो वहाँ से सीढ़ी लेकर आओगे और एप्पल वैपल तोड़ोगे यहाँ से, आप कैसे करोगे अगर बाई चांस ऐसा हुआ कि जो है कैसे चढ़ोगे आप? पहले तो ये कहता है। तो मिस्टर लैम कहते हैं मैंने इतनी ज़िंदगी में ना बहुत कुछ सीख लिया, मैं ले आऊँगा अपने आप सीढ़ी चढ़ के, एप्पल तोड़ लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब डेरी जो ये बात बोलता है ना गाइस, मतलब कि ये बहुत बुरी साबित होती है, आगे आपको पता चलेगा। डेरी बोलता है अच्छा अगर आप पेड़ पे ऐसे चढ़ोगे सीढ़ी लेके, बाई चांस सीढ़ी हिल गई और आप नीचे गिर गए और आप मर गए, फिर क्या होगा? ऐसे वो बोल देता है एकदम से। तो मिस्टर लैम कहते हैं मे भी ऐसा कुछ हो जाए। तो डेरी कहता है पर मैं आपकी मदद कर दूंगा अगर आप चाहोगे तो। तो यहाँ पे वो उनका फ्रेंड बन चुका है, कहता है ठीक है मैं आपकी मदद कर दूंगा अगर आप चाहते हो तो। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ मैं चाहता हूँ, कर दो मेरी मदद। फिर सोचता है नहीं नहीं मेरी जो मदर है ना वो मुझे बहुत डांटेंगी कि वो मुझे बहुत देर हो चुकी है घर से बाहर आए हुए, तो मुझे देर हो जाएगी। तो वो बोलते हैं मिस्टर लैम उसको तो क्या हुआ, जाओ अब लोगों का तो काम है वरी करना, कोई बात नहीं है ही रहो। तो फिर वो कहते हैं कि नहीं नहीं मेरे को जाना पड़ेगा, मेरी जो है मदर वो डांटेंगी। तो मिस्टर लैम उसे कहते हैं जाओ अपने घर जाओ, अपनी मदर को बता के आ जाओ, कोई बहुत दूर थोड़ी है तुम्हारा घर, तीन माइल दूर है, भाग भाग के जाओ, तुम्हारे पास पैर तो हैं, जाओ और वापस आ जाना। तो डेरी बोलता है उनको तीन माइल है, तो वो कहते हैं तो क्या हो गया, it's a fine evening, you have legs, जाओ कोई दिक्कत नहीं है। फिर डेरी कहता है कि अगर एक बार मैं घर चला गया ना तो मुझे मेरी मदर जो है वापस नहीं आने देंगी यहाँ पे। कई बार ऐसा होता है ना कि घर चले जाओ फिर दोबारा नहीं जाने देंगे। तो वो कहते हैं अगर मैं एक बार घर चला गया अपने तो मेरी मदर दोबारा यहीं यहाँ आने देंगी। तो वो उसकी मदर कह, तो मिस्टर लैम कहते हैं ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं कि तुम्हारी मदर तुम्हें रोकेंगी, तुम खुद अपनी मर्जी से दोबारा मेरे पास नहीं आओगे। तो वो कहते हैं नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, you don't know मी, मैं तो आना चाहता हूँ, मेरी मदर मुझे यहाँ पे आके रोकेंगी, you don't know मी। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ तुम ही खुद को जानते होंगे। डैडी कहता है नहीं मैं तो चाहता हूँ मैं आऊँ, बट मुझे कोई आने नहीं देगा। तो मिस्टर लैम कहते हैं अगर तुम चाहते हो तुम आओ तो कोई तुम्हें कुछ कहने के लिए रोक नहीं सकता, कोई तुम्हें नहीं टोक सकता, अगर तुम्हें आना है तो तुम आओगे। मिस डैडी कहता है अरे वो मुझे रोकते हैं भाई, दे टेल मी, वो मुझे कहते हैं मत जाओ। तो वो कहते हैं तुम्हें ज़रूरी है उनकी बात माननी, मत मानो उनकी बात। तो वो कहते हैं I don't want. अब डैडी को समझ में नहीं आता है, उसका मन भी है कि वो घर जाके अपनी मदर को बता के आ जाए मिस्टर लैम के पास, बस उसे डर भी लग रहा है कि अगर घर जाऊंगा और वो मना कर देंगे तो कैसे उनकी बात को टाल के यहाँ वापस आऊँगा मैं। तो काफ़ी कंफ्यूज है डैडी उस समय। वो कहता है I don't know what I want, मुझे नहीं पता मुझे क्या चाहिए। I want something no one else has got ever will have, something just like mine, मुझे तो बस कुछ अच्छा चाहिए अपनी ज़िंदगी में जैसा किसी के पास ना हो, मुझे ऐसा गार्डन चाहिए, मुझे कुछ नहीं पता। तो मिस्टर लैम कहते हैं तुम धीरे धीरे सब कुछ जान जाओगे, सब कुछ पहचान जाओगे। तो डेरी कहता है कैसे पहचान जाऊंगा मैं सब कुछ? तो वो कहते हैं मेरी तरह, just wait, watch and listen. जो तुम इतनी परेशानी अपनी लाइफ में भी जी रहे हो ना, जो इतने ज़्यादा टेंस तुम हो, धीरे धीरे जब तुम अपने मन को शांत करोगे, you will wait, watch and listen, यहाँ आओगे, यहाँ बैठोगे, मेरे साथ बीस को सुनोगे तो तुम धीरे धीरे चेंज हो जाओगे। फिर डेरी बोलता है those other people who came here do they talk to you and ask you things अब वो बिल्कुल वो वाला टॉपिक खत्म घर जाने वाला। पूछता है, जो लोग बाकी आते हैं आपके यहाँ गार्डन में घूमने वूमने, वो तुमसे बातें करते हैं क्या? तो मिस्टर लैम कहते हैं कि हाँ कोई करता है, कोई नहीं करता। कहता है कि मुझे आप पे ना बिलीव नहीं हो रहा है, आप झूठ वूठ बोल रहे हो, कोई दोस्त वोस्त नहीं है आपका, कोई नहीं आता इस गार्डन में, तुम अकेले यहाँ इस घर में रहते हो और किसी को फ़र्क भी नहीं पड़ेगा कि तुम ज़िंदा रहो यहाँ पे मर जाओ, तुम अकेले रहते हो, तुम झूठ बोल रहे हो। पता नहीं एकदम से क्या हो गया डेरी को, क्योंकि डेरी को मिस्टर लैम बोल चुके हैं ना कि तुम अपनी मर्ज़ी से वापस नहीं आओगे, तुम अपने घर वालों से डरते हो, तुम अपनी लाइफ का डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, तो उसका मूड अब चेंज हो गया। वो मिस्टर लैम को बोलने लग गया कि आप भी इस घर में अकेले रहते हो, तुम झूठ बोल रहे हो, मेरे से तुम्हारा कोई दोस्त वोस्त नहीं है। तो मिस्टर लैम कहते तुम्हें जो सोचना है सोच लो, अगर तुम्हें लग रहा है मेरा कोई दोस्त नहीं है तो नहीं है। फिर वो मिस्टर लैम कहता है अच्छा ठीक है, आपके बड़े दोस्त हैं ना, आप कह रहे हो तो मुझे कुछ के नाम बता दो अपने दोस्त के, तो वो सोच सकते हो, कोई भी नाम सोच सकते हो आप अपने लिए।
कोई भी आप कहते हैं नाम।
और फिर वो उठ जाते हैं कि ये पागल हुई है बच्चा, और वो जाते हैं बीस की तरह। वो कह रहे थे ना मैं सुनने जाऊंगा अपनी मधुमक्खियों की आवाज़ को, तो वो वहाँ जा रहे होते हैं। डेरी कहते हैं पागल हो तुम, पागल क्रेजी हो तुम। तो मिस्टर लैम कहते हैं हाँ बहुत अच्छा बहाना मार रहे हो तुम, तुम्हें वापस नहीं आना है ना तो इसलिए तुम अब मुझे पागल कह रहे हो, और वो भी तुम्हारा लाइफ को डील करने का बहुत अच्छा बहाना है कि तुम्हारा बर्नट फेस है। तो यानी कि वो उसको अब ये भी बोल देते हैं कि जो तुम वो भी सोच रहे हो बार बार हर चीज़ को लेकर, वो कहते हो ना मेरा फेस बर्नट है, मेरा फेस बर्नट है, ये भी तुम्हारी लाइफ का एक बहाना है, तुमने उस चीज़ को पकड़ के रखा हुआ है। तुम डेरी कहते हैं तुम भी औरों जैसे हो, आज तुम भी मुझे ताना मार रहे हो मेरे फेस को लेकर, अभी बताता हूँ मैं आपको, मैं जा रहा हूँ और मैं वापस ज़रूर आऊँगा, ठीक है। मिस्टर लैम कोई बात नहीं सुनते, मिस्टर लैम चले जाते हैं और डेरी चिल्ला चिल्ला के बोलता है you will see I will come back, मैं अभी जा रहा हूँ मम्मी को बता के मैं ज़रूर वापस आऊँगा, you will see, you will see. और फिर गार्डन में साइलेंस हो जाता है, मिस्टर लैम चले गए बीस के पास, डेरी डेरी भाग भाग के अपने घर में आ जाता है। अब आएगा हमारा सीन टू। अब डेरी अपने घर पे आ जाता है।
ठीक है।
अब डेरी ने घर आके अपनी मदर को बताया होगा कि मैं वापस जा रहा हूँ मिस्टर लैम के गार्डन में, तो वही होता है जिसका डेरी को डर, डर था। मिस्टर लैम के बारे में उसकी मदर कहती है तुम्हें नहीं पता, मैं जानती हूँ उसको, मैं सब जानती हूँ, मैंने उसके बारे में बहुत बातें सुनी है, अच्छा आदमी नहीं है वो, मैं नहीं जाने दूंगी। वो कहता है नहीं, उन्होंने मुझे इतनी अच्छी अच्छी बातें बोली है, आपको यकीन नहीं होगा उन्होंने मुझे क्या क्या समझाया या है। तो वो कह, मम्मी कहती है उसकी मैंने तुम्हें वार्निंग दी थी ना, ऐसे लोगों से नहीं मिलना, ऐसे स्ट्रेंजर्स के पास नहीं जाना है, नहीं तुम यहीं रहोगे, कहीं नहीं जाओगे तुम। तो डेरी कहता है आपको क्यों डर लग रहा है उनसे, what do you think he is, एक ओल्ड मैन है, उनके पैर नहीं है, इतने बड़े हाउस में रहते हैं, उनके घर में कर्टन भी नहीं है, वो बहुत अच्छे इंसान है, उन्होंने मुझे बताया कि मैं चीज़ों को देखूँ सुनूँ ये वो। तो मदर कहते हैं क्या सुनने को कहा है उन्होंने तुम्हारे को? तो वो कहता है वो मुझे कहते हैं कि मधुमक्खियों की आवाज़ सुनूँ मैं और ऐसे ऐसे मैं करूँ। तो उसकी मदर उसे डांट देती है, कहती है नहीं चुपचाप यहाँ बैठे रहो, then you stay and do your thinking here, तुम्हें ज़्यादा सोच विचार करनी है ना यहाँ बैठ के अपने घर में बैठ के कर लो, कहीं नहीं जाना तुमने। तो डेरी बोलता है I hate it here, यानी कि आज डेरी अपनी मदर को बोल ही देता है, कहता है मुझे अपने घर में गंदा लगता है, मुझे अपने घर में हेटिंग फील होती है, क्योंकि वो वही घर है जहाँ पे उसको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, वही जगह है जहाँ पे कोई आके ये बोलता है कि इसे हॉस्पिटल में छोड़ दो उन्हीं लोगों के साथ, कोई भी उसको सपोर्ट नहीं करता, वो कहता है I hate it here. तो उसकी मदर बोलती है you can't help the things you say, I forgive you. कहती है तुम अभी ये गुस्से में बोल रहे हो, चलो ठीक है मैं कुछ नहीं कह रही हूँ तुम्हारे को, I don't blame you, तुम बड़े परेशान हो इस समय पे।
तो उसके वो जो है डेरी बोलता है it's not something related to my face. तो उसे लगता है कि उसकी मदर जो है ना उसको उसके फेस की वजह से डांट नहीं रही है, कि वो बदतमीजी से बोला तब भी उसकी मदर डांट नहीं रही है क्योंकि उसका बर्नड फेस है। तो वो कह रहा है ये मेरे फेस की वजह से कुछ ऐसी बात नहीं है, मेरे को कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे फेस के बारे में, मेरा जैसा मन है मैं तो वैसा फील करूँगा और मैं तो जा रहा हूँ, मैं तो जा रहा हूँ मिस्टर लैम के पास क्रैब एप्पल्स तोड़ के लाऊंगा मैं। मदर कहती है रुक जाओ, बट डेरी नहीं रुकता, डेरी भागता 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 चला जाता है, ठीक है। आता है अब हमारा सीन थ्री, ही वॉज इन, मतलब उसे आउट ऑफ ब्रेथ था, वो हाफता हुआ पहुंचता है गार्डन में मिस्टर लैम के, ठीक है। अब मिस्टर लैम के गार्डन में एकदम से क्या होता है, जैसे सीन थ्री होता है, आवाज़ आती है, ब्रांचेस जो होती है ना ट्री की, उसके जो है थोड़ा शिफ्ट होने की, एक एप्पल के नीचे ज़मीन पे गिरने की, और फिर से ब्रांचेस के हिलने की आवाज़ आती है। और मिस्टर लैम बोल रहे होते हैं आजा इधर आजा, स्टेडी I got it, मतलब कि वो एप्पल्स को तोड़ रहे होते हैं कि अच्छा आ गया। और तभी जो है लैडर जो सीढ़ी थी वो क्रैश होती है, थोड़ी सी उसके टूटने की आवाज़ आती है, ब्रांचेस पे से सीढ़ी के गिरने की आवाज़ आती है और बहुत ढप करके साउंड आती है। अब और मिस्टर लैम्ब शायद नीचे गिर गए थे। अब इतने में ही डेरी आ जाता है गेट ओपन करके और चिल्लाता हुआ you see you see I came back, you said I wouldn't, I came back, बड़ा खुश होके कि मैं आ गया वापस, मैं आ गया। और जैसे ही वो देखता है मिस्टर लैम को, मिस्टर लैम बोलते भी हैं you have, but guys उस समय पे वो नीचे गिर चुके थे। फिर जैसे ही वो जाता है मिस्टर लैम को देखता है कि वो नीचे ज़मीन पे हैं, वो बोलता है mister Lamb, mister Lamb are you all right, I am here, मैं आ गया, मैं यहाँ पे आ गया। बट प्रॉपर साइलेंस होता है, मिस्टर लैम कुछ भी नहीं बोलते हैं। वो बार बार बोलता है I came back, lemme Lamb, I came back, I did came back. और डेरी रोना शुरू कर देता है because mister Lamb I think so unconscious थे और may be he is dead, ये तो हमें क्लैरिफाई नहीं करा गया है इस चैप्टर में। बट देखो गाइज यहाँ पे आपका प्ले एंड हो जाता है। तो प्ले बहुत सैड नोट पे एंड हुआ है, बट इस नोट पे एंड हुआ है कि मिस्टर लैम्ब खुद तो चले गए, बट वो बच्चा जिस जो सिर्फ फोर्टीन ईयर्स के, उसके आगे बहुत ज़िंदगी पड़ी है, उसके लाइफ पे ऐसा इम्पैक्ट उन्होंने डाला है दैट आज वो अपनी मदर से लड़के आया है। और सिर्फ लड़के नहीं आया है, जब उसकी मदर ने कहा मैं तुम्हें डांटूंगी नहीं, तो वो बोलता है कि इससे मेरे फेस का कोई लेना देना नहीं है, मेरे फेस की कोई बात नहीं है यहाँ पे, हर समय मैं अपने फेस के बारे में नहीं देखता रहूँगा। यानी कि आज उसके खुद मन में कॉन्फिडेंस आ चुका है कि क्या होता है शक्ल से, क्या फ़र्क पड़ता है, वो अपनी लाइफ में सब कुछ कर सकता है जैसे एक नॉर्मल बच्चा फोर्टीन ईयर्स का कर रहा है। And thanks to mister Lamb, ये सारा ट्रांसफॉर्मेशन उसकी लाइफ में सिर्फ और सिर्फ मिस्टर लैम की वजह से आया है। अब गाइज ये चैप्टर का रिविजन करना थोड़ा सा हौच-पौच हो जाता है, मिस्टर लैम ने कब कौन सी बात बोली ये वो, तो ऐसा कुछ टेंशन मत क्रिएट करो इस चैप्टर को लेके। तीन चार चीज़ें पक्की ध्यान रखना। एक ब्यूटी एंड द बीस्ट वाला एग्जाम्पल, एक जो वो अनवांटेड प्लांट वीड्स का उन्होंने गार्डन ग्रो कर रखा था क्योंकि वो किसी चीज़ में डिफ्रेंशिएट नहीं करते थे। तीसरी जो उन्होंने सीख दी थी वो जो वो आदमी ने खुद को लॉक कर लिया था वो वो इसलिए करी थी क्योंकि वो कहता मुझे लोग जो है वो पसंद नहीं है। ये तीन को बिल्कुल आप ध्यान में रखना। और बाकी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में बन के आ सकते हैं वो सब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का रिविजन बैच गिवन है, वहाँ पे हर एक वीडियो गिवन है, आप जाके हर चैप्टर के MCQ long short question prepare कर सकते हो। तो विद this bye take best of luck मैं चलती हूँ, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। एंड uh, अगर आपको इस चैप्टर की थीम जाननी है करेक्टर स्केचेस जानने हैं तो उनकी भी वीडियोस गिवन है you can go and watch bye bye और नोट्स के लिए कम्युनिटी एंड इंस्टाग्राम आईडी पे गाइड गिवन है वो तो सब आपको पता ही है तो आप जाके चेक कर सकते हो। मैं चलती हूँ bye take and best of
Welcome to my channel I am Simran Sahni आज आपको पढ़ाऊँगी क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश विस्तास बुक का आखिरी चैप्टर मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड और इसी के साथ हम अपने क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश के सिलेबस को सेकंड टाइम फुली कंप्लीट कर लेंगे। तो ये चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं दो बच्चियों की कहानी, एक का नाम है जितकालसा और दूसरी है बामा। अब तो ये बड़ी हो चुकी है, राइटर बन चुकी हैं, काफ़ी रेनोन्ड, बट इस कहानी के थ्रू उन्होंने हमें अपने बचपन के बारे में बताया है कि कैसे उन्होंने कुछ चीज़ें अपने बचपन में झेली हैं और कैसे उन्होंने उसे ओवरकम करा। पहला पार्ट का नाम है the cutting of my long hairs, जिसको जितकालसा ने लिखा है। वो एक नेटिव अमेरिकन वुमेन थी। एंड गाइज उनको अमेरिका में, क्योंकि वो एक नेटिव अमेरिकन थी, फोटो में देख लो, ये होते हैं नेटिव अमेरिकन पीपल, जो मतलब आप समझो कि ये इंडिजिनस पीपल होते हैं कि ये शुरू से यहाँ अमेरिका में ही रहते थे, they are the real people of America. और फिर भैया बाहर से लोगों ने आके यहाँ पे सेटल हो गए और फिर वो कल्चर बन गया। और ये तो वैसे के वैसे ही रहे, ये नए कल्चर में जो है नहीं हुए, जैसे हम ट्राइब्स ट्राइबल पीपल कहते हैं ना, वो आप समझ लो। तो these are the native American people. ये एक नेटिव अमेरिकन थी बाय हार्ट बाय सोल। और किस तरीके से अमेरिका में ना एक दौर शुरू हुआ था जब इन नेटिव अमेरिकन्स को ज़बरदस्ती इनके बच्चों को स्कूलों में डाल दिया जाता था, सो that इन्हें इंग्लिश बनाया जाए, इन्हें अमेरिकन बनाया जाए, छोटे छोटे कपड़े पहनाए जाए, वो टाई सूट बूट पहनाई जाए, और जो इनका अपना प्रॉपर कल्चर है उसको लीव करा के इन्हें ऐसा ग्रूम करा जाए। तो इनको भी जो है हमारी काला सा रियल स्टोरी है ये, ठीक है, उनका ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है। इनको भी बचपन में कार्लाइल इंडियन स्कूल में जो है भर्ती कर दिया जाता है, सो that इनको भी चेंज कर दिया जाए। अगर आप कभी गूगल पे सर्च करोगे तो आप देखना कि कैसे कितने बच्चों का यहाँ एडमिशन होता था और वो पहले कैसे थे, बिल्कुल नेटिव अमेरिकन अपनी रूट से जुड़े हुए, और कैसे उनको बिल्कुल बदल दिया जाता था, ठीक है। तो ऐसे ही हमारी जो ऑथर है जितकाला सा, उन्हें जो है वहाँ पे जो है एडमिशन उनका हो जाता है, बोर्डिंग स्कूल था वो एक, वहीं रहना था उन्हें, अपने पेरेंट्स से बिल्कुल दूर, अपनी मम्मी से दूर वो। तो वो कहती है पहला दिन, अब आज इस चैप्टर में उन्होंने हमें समझा, कहती है पहला दिन उस जगह पे, वो इतनी ठंडी जगह थी, ठंडी जगह थी, इसलिए उन्होंने उसको लैंड ऑफ एप्पल्स बोला। कंफ्यूज मत होना कि वहाँ सेब के पेड़ लगे थे, नहीं भैया, लैंड ऑफ एप्पल मतलब बहुत ठंडी जगह में उनका जो स्कूल था। और वो कहती है सुबह सुबह का टाइम था, इतनी ठंड हो रही थी, और सडनली क्या होता है, सुबह सुबह उनका फर्स्ट डे था स्कूल का। तो ये हमें क्या समझाएंगे इस पूरे चैप्टर में, जो उनका कार्लाइल इंडियन स्कूल का ना फर्स्ट डे था। नोट्स की टेंशन नहीं लेनी है, फिर से बता देती हूँ, जितने भी नोट्स हैं इस चैप्टर के, विस्तास बुक के हर चैप्टर के, फ्लेमिंगो बुक के हर चैप्टर के, मेरे कम्युनिटी पे भी डले हुए हैं, और इंस्टाग्राम आईडी का लिंक गिवन है, वहाँ तो गाइड गिवन है, आप डाउनलोड भी कर पाओगे, तो you can go and access it जहाँ से आपका मन हो। तो चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट डे वो बताएंगे, कहती है बहुत ठंडी जगह पर मेरा स्कूल था,
सुबह सुबह क्या होता है, एक बेल फ्राई, बेल फ्राई क्या होता है, बेल का टावर होता है जिसमें बड़ी सी घंटी लगी होती है, वहाँ से घंटी बजने की आवाज़ आती है तो एकदम से वो सुन के वो डर जाती है क्योंकि वो ऐसे आवाज़ों से यूज टू नहीं थी, एकदम से टंग करके आवाज़ आती है, she got scared. और उनको वहाँ पे बहुत अजीब लग रहा था पहले दिन क्योंकि वो कहती है इतनी अजीब गरीब आवाज़ें मेरे कान में आ रही थी, क्योंकि वहाँ पे लोग इंग्लिश बोल रहे थे, उन्हें इंग्लिश आती नहीं थी, फुसफुसाने की आवाज़, जोर जोर की बोलने की आवाज़, हर आवाज़ जो उनके कानों में आ रही थी वो एक दूसरी लैंग्वेज की थी, उन्हें बहुत अजीब लगता है। उन्हें इनफैक्ट जो जूते चल रहे होते हैं ना फर्शों पे, उसकी आवाज़ भी गंदी लगती है क्योंकि वो अपने कल्चर के जूते पहनती थी, मोकैजन जो कपड़े के बने होते हैं तो उस पर चलते हो तो आवाज़ नहीं आती। और वहाँ स्कूल में बच्चों ने जैसे हमारे स्कूल के जूते होते तो कितनी आवाज़ आती है ना, टक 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 टक, वैसी आवाज़ उनके कान में आ रही थी, उन्हें बहुत बुरा लग रहा होता है सुबह सुबह वहाँ पे। फिर वो कहती है कि वो बेल फ्राई से बेल बजी थी, इसका मतलब ये था कि हम सबको ब्रेकफास्ट के लिए जाना था लाइन बना के। तो तभी वहाँ पे एक बूढ़ी सी औरत आती है, अमेरिकन थी वो, पेल, और ब-, वे ब्लॉन्ड बालों वाली, और वो ज़बरदस्ती आके उन सभी लड़कियों को लाइनों में लगवा देती हैं सो that वो ऐसे लाइन में मार्च करते हुए वहाँ जाएंगे हॉल तक, मेस तक ब्रेकफास्ट करने के लिए। जब वो जा रहे होते हैं तो वो रास्ते में देखती हैं कि जो छोटी-छोटी इंडियन गर्ल्स, इंडियन गर्ल्स मतलब है वहाँ से नेटिव अमेरिकन, जो नेटिव अमेरिकन पीपल होते हैं उन्हें कभी-कभी ने-, इंडियंस भी कह दिया जाता है, ठीक है। तो वो कहते हैं वो नेटिव अमेरिकन जितनी भी लड़कियां थी, छोटी-छोटी बच्चे, उन्हें, उन्हें देख के बहुत अजीब लगता है क्योंकि उन्होंने बहुत टाइट फिटेड कपड़े पहने हुए थे और उनके बाल मुंडवा रखे थे, दे वर शिंगल्ड, और उनके जो है कल्चर में शिंगल्ड हेयर होना बहुत गलत चीज़ थी, अभी आप आगे समझोगे भी। तो उन्हें उन बच्चों की ड्रेस अच्छी नहीं लगती है। वो कहते हैं सब लड़कियों ने जूते पहन रखे थे वो सोल वाले, और मैंने अपने मोकैजन्स पहन रखे थे, मैं चल रही थी, मेरे कपड़े के जूतों में से आवाज़ नहीं आती, वो सब नॉइस करते हुए चल रही थी। अब वो चल के जा रही थी तो एकदम से क्या होता है, उन्होंने सर अपने ऊपर एक कंबल या शॉल टाइप कुछ ओढ़ रखा था, कोई उनका ऐसे यूँ खींच देता है तो उन्हें काफ़ी शर्म आती है कि क्या तरीका है, कैसे तुमने मेरा कंबल ऐसे खींच दिया, उन्हें काफ़ी अजीब लगता है। बट जब वो अपने सामने बाकी लड़कियों को देखती है जो उनके साथ में वहाँ पे एडमिशन हुआ था जिनका, वो देखते हैं कि अब वो तो इस सब चीज़ों की यूज टू हो गई थी, सबने टाइट टाइट ड्रेस पहन रखी थी, उनके कल्चर की ड्रेस बिल्कुल डिफरेंट थी। अब जो उन्हें कपड़े पहनाए गए थे यूनिफॉर्म, बहुत टाइट ड्रेस, जूते वैसे से, बाल कटे हुए, उन्हें वो चीज़ें पसंद नहीं आती है। कहती है फिर करते करते हम लोग लाइन में वहाँ पहुँच जाते हैं, मेस हॉल में पहुंच जाते हैं, तो सामने से लड़कों की लाइन आती है, वहाँ पे लड़के ऐसी मार्च करके आ रहे होते हैं। अब उन लड़कों में से उन्हें तीन लड़के अपने पार्टी के लगते हैं, अपने पार्टी के मतलब उन्हें उन्हें देख के लगता है कि हाँ इन लड़कों को भी उन्होंने वैसे कपड़े नहीं पहन रखे थे, थोड़े उनके कल्चर के कपड़े पहन रखे थे, अभी यूनिफॉर्म नहीं मिली होगी उन लड़कों को। और उन लड़कों की शक्ल पे भी ना प्रोटेस्ट दिखाई दे रहा था और अच्छा नहीं महसूस हो रहा था उन लड़कों की शक्ल पे हमारी ऑथर को लगता है। वो कहती है मुझे ऐसा लगा कि हाँ ये भी मेरे जैसे हैं, इन्हें भी यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। अब इतने में क्या होता है, वो कहती है एकदम से एक टिंग करके एक घंटी बजती है छोटी सी, हम सब लोग डाइनिंग टेबल के पास में थे तो मैं अपनी चेयर पे बैठ जाती हूँ, मुझे लगा घंटी बजी मतलब चेयर पे बैठो और खाओ, बट जब मैं चेयर पे बैठ गई मैंने आसपास में देखा तो कोई भी बैठा हुआ नहीं था, सब बच्चे खड़े हुए थे और कोई भी नहीं बैठा हुआ था। तो कह रही मैं एकदम से क्रॉल करती हूँ, अपनी चेयर से उठती हूँ तो ये सेकंड बेल बजा देते हैं और इतने में सब बच्चे बैठ जाते हैं चेयर पे। अब क्या हुआ, अब वो खड़ी हुई है, हर बच्चा बैठ गया, पहले सब बच्चे खड़े हुए थे, वो बैठी हुई थी, तो वो काफ़ी ना ऐसे सिस्टम में चल रहा था, एक घंटी बजेगी बैठोगे, एक घंटी बजेगी, ऐसे इस तरीके से सिस्टम चल रहा था। तो अब उन्हें बहुत शर्म आ जाती है, वो चुपचाप जाके अपनी चेयर पे बैठ जाती हैं, उन्हें काफ़ी अजीब लगता है, एम्बेरस फील हो रहा होता है।
अब इतने में ही क्या होता है, एक आदमी वहाँ कोने में इतने सारे टेबल लगे हुए, जो हैरी पॉटर देखा है तुमने, वो कैसे बड़े बड़े टेबल दिखाते हैं उसमें, और बच्चे जब वहाँ पे जो है पूरा खाना चल रहा होता है, वैसा सही उनका काफ़ी लंबा मेस हॉल था, वहाँ पे टेबल था। तो वो उस टेबल के कोने पे वो एक आदमी ना प्रेयर बोलता है, ठीक है। वो कहती है मुझे कुछ समझ में नहीं आता, क्योंकि वो एक फॉरेन लैंग्वेज में प्रेयर बोल रहा होगा ना ऑब्वियसली, तो उनको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, बट वो सुनने की कोशिश कर रही थी। वो ऐसे उठ के देखती हैं, ये सारे नोट्स बने हुए हैं गाइस, वो उठ के ऐसे कोशिश करती हैं कि भैया क्या हो रहा है, कौन बोल रहा है, उन्हें कुछ समझ में नहीं आता है। अब इतने में ही जब वो बिल्कुल भी अटेंटिव नहीं थी ना, वो इधर उधर देख रही थी कि कौन बोल रहा है प्रेयर, तो वो देखती है कि वो बुढ़िया, वो जो उनको लाइन बनवा के लेकर आई थी, वो उनको घूर के देख रही होती है गुस्से में, तो वो डर जाती हैं। अब एक और बेल बजती है और सब बच्चे कांटे चम्मच उठा लेते हैं खाना खाने के लिए। अब यहाँ आते आते हमारी ऑथर सैचुरेट हो चुकी थी, परेशान हो चुकी थी ये सब देख के कि भैया क्या हमको भेड़िए हैं, क्या जानवर है, क्या कर रहे हो तुम कि हम ऐसे करोगे तो हम ये वाला सिस्टम करेंगे, ऐसे करोगे तो मेरा शी स्टार्टेड क्राइंग, उन्हें रोना आ जाता है ये सब देख के कि एक घंटे पे बैठोगे, दूसरी घंटे, एक घंटे पे चेयर निकालोगे, दूसरी घंटे पे बैठोगे, फिर प्रेयर होगी, फिर तीसरी घंटे पे खाना खाओगे, तो उन्हें ये सोचनी है कि वो कोई हम मशीन थोड़ी है। एंड she started crying, ठीक है। अब कहती हैं ये पहला दिन का मेरा ऐसा नहीं था कि पहले दिन मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ, अभी और भी बहुत कुछ होने वाला था इस पहले दिन में ही मेरे साथ। वो बताती हैं क्या होता है कि मेरी फ्रेंड है जुडेविन, मेरे साथ में ही थी वो, उसको थोड़ी बहुत इंग्लिश आती थी, तो उस जुडेविन ने उन्हें बताया कि भैया उसने आ, सुना है वो पेल फेस वाली वुमेन को बोलते हुए, जो बूढ़ी सी पेल फेस वाली वुमेन है उसको बोलते हुए सुना है जुडेविन ने कि भाई इन बच्चियों के बाल काट दिए जाएंगे, जो इतने लॉन्ग हेयर से इनके, इन्हें कट कर दिया जाएगा। तो वो बहुत डर जाती हैं ये बात सुन के, और वो जुडेविन को कहती है कि मैं ऐसा नहीं होने दूंगी, मैं प्रोटेस्ट करूंगी। जुडेविन कहती है हमारे कहने से कुछ नहीं होगा, ये ज़बरदस्ती हमारे बाल कट काट देंगे, we have to submit. तो जो जितकाला है अभी उनमें अपने स्पिरिट, अपने कल्चर की स्पिरिट है, वो कहते हैं नहीं मैं पहले प्रोटेस्ट करूँगी, मैं पहले लड़ूंगी, फिर मेरे बाल कट जाए ठीक है, पर पहले मैं लड़ाई ज़रूर करूँगी। और उनको याद आती है कि उनके कल्चर में उनकी मदर ने उन्हें बताया था कि बाल जो कटवाए जाते हैं ना, वो या तो उन मोर्नर्स यानी कि जो कोई दुख मना रहे होते हैं, शोक मना रहे होते हैं, वो बाल काटते हैं, या फिर अगर कोई एनिमी, अगर कोई सोल्जर हो गया या कोई इंसान को अगर कोई एनिमी पकड़ लेता है ना, उसका दुश्मन पकड़ लेता है, तो उसके बाल कटवा दिए जाते हैं, या फिर जो कायर लोग होते हैं उनके बाल गंजा कर दिया जाता है, उनको जो कायर होते हैं, डरपोक होते हैं, उनके कल्चर में बाल काटना बहुत गलत चीज़ थी। तो वो उनको बहुत बुरा लगता है, वो कहते हैं मैं नहीं भैया अपने बाल कटवाऊंगी, मैं अपने ब्रेव हूँ, मैं नहीं कटवाऊंगी बाल। तो वो अपना प्रोटेस्ट कैसे करती हैं, वो देखती हैं जैसे ही आसपास में कोई नहीं दिख रहा होता है तो वो हॉल में से सीढ़ियाँ चढ़ के एक जाती हैं, कॉरिडोर दिखता है उन्हें और उन्हें एक कमरा दिखता है। वो उस कमरे में जाती हैं, उस कमरे में बहुत अंधेरा होता है, तीन बेड लगे होते हैं, हरे रंग के कर्टन होते हैं वहाँ पे, तो बहुत अंधेरा होता है। तो वो तीन बेड थे वाइट कलर के, उसके सबसे आखिरी वाले बेड के कोने में जाके नीचे छुप जाती हैं। वो सोचती है मैं यहाँ छुपी रहूँगी तो मेरे बाल नहीं कटेंगी। तो वो नीचे छुप के वहाँ पे बैठी होती हैं और धीरे धीरे जो है नीचे उन्हें हॉल में आवाज़ें आने लगती हैं और लोग उनको आवाज़ लगा रहे होते हैं, उन्हें बहुत ज़ोर ज़ोर की आवाज़ें आ रही होती है, सब उनका नाम बुला रहे होते हैं क्योंकि अब वो बाल कटने का प्रोसेस शुरू हो चुका था। वो कहती है मुझे जूडविन का भी आवाज़ आई कि वो भी मुझे बुला रही है, बट मैं चुपचाप बैठ के नीचे बैठी रही। कह रही जितनी बार मुझे ऐसा लगता किसी की चलने के फुटस्टेप्स की आवाज़ आ रही है तो मेरा दिल बहुत ज़ोर ज़ोर की धक धक करने लगता था, मुझे बहुत डर लग रहा था। आप इमेजिन करो वो छुप के बैठी हुई थी ना नीचे, और कहती है सडनली पता नहीं क्या हुआ, किसका मन हुआ, वो एक कमरे में तीन लड़कियाँ आ गई और जो है एकदम से उन्होंने आके ना वो कर्टेन्स हटा दिए। मतलब उस कमरे में जहाँ वो छुपी हुई थी कुछ लोग एंटर कर गए थे। कह रही एक वुमेन आती है और साथ में उनके लड़कियाँ आती हैं कुछ, और उन्होंने आते ही कर्टेन हटाया सबसे पहले। अब जैसे ही कर्टेन हटाया तो धूप आ जाती है उस कमरे में और वो कमरा बिल्कुल ही लाइट अप हो जाता है। और फिर वो लड़कियाँ कर, क्या करती हैं, कबर्ड्स के अंदर, ट्रंक के पीछे हर जगह ढूंढती है। और कहती है पता नहीं फिर क्या हुआ, किसी एक लड़की के दिमाग में आया, उसने यूँ बेड के नीचे देखा और मैं बेड के नीचे थी और उन्होंने मुझे खींच के बाहर निकालना शुरू कर दिया। She protested a lot. कह रही मैंने उन्हें ऐसे मारा बहुत ज़ोर की, मैंने कोशिश करी कि मैंने उन्हें स्क्रैच भी करा, इवन मैंने कोशिश करी खुद को छुड़ाने की, बट नहीं, उन्होंने ज़बरदस्ती मुझे बाहर निकाला और एक चेयर पर बिठा दिया। एंड वो चेयर पे भी बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट करती हैं, बट उनका प्रोटेस्ट फाइनली एंड कब होता है जब उन्हें कैची अपने यहाँ जो है गर्दन पे महसूस होती है और वो एक उनकी फ्लिक कटती है, उनकी जो पूरी लॉन्ग ब्रेड है सॉरी कटती है, कट कर देती है, वो ट्रिम कर देती है, तब उनका जो है सारा प्रोटेस्ट कह रही मैं बंद कर देती हूँ, मैं बिल्कुल ऐसी बैठी रहती हूँ और जो है उनके जो है बालों को शिंगल कर दिया जाता है, काट दिया जाता है बाय दोज पीपल. तो वो कहते हैं मैंने जब मेरे बाल कट भी रहे थे ना ज़बरदस्ती, तो भी मैंने प्रोटेस्ट करा, पहले मैंने अपने सर को ऐसे ऐसे हिलाया कि मेरे बाल नहीं कट पाए, बट वो इतने रूथलेस लोग थे कि उन्हें कोई तरस नहीं आ रहा था मेरे पे, उन्होंने बाल कट कर दिए। अब by the end of the day वो आराम से बैठी, बहुत परेशान होकर बैठी होती है, आराम से नहीं। And she was missing her mother. उन्हें याद आती है कि कैसे जब से वो अपनी मदर से दूर हुई हैं उनके साथ सब गलत चीज़ें हो रही हैं, कोई उन्हें पपेट की तरह झुला रहा है हवा में जैसे वो खींच के ले आए ना उनको, कोई उनके बाल काट रहा है, और not a single soul come to console her, कोई टीचर नहीं है उनसे बोलने की बेटा परेशान मत हो एंड ऑल that, नहीं, कोई उनको प्यार करने नहीं आया और उनको संभालने नहीं आया, वो चुपचाप वहाँ बैठी रही, रोती नहीं। और अब उन्हें ऐसा फील होता है कि वो एक एनिमल बन चुकी है और वो जो ये अमेरिकन लोग जो उन्हें चेंज करें वो हर्डर हैं और वो अब उनको चलाएंगे अपने हिसाब से। And she wrote this chapter और फर्स्ट डे उन्होंने ऐसे एक्सप्लेन किया। तो ये थी उनकी गाइस बचपन की कहानी, ठीक है। अब ये तो हो गई ज़ितकालासा की कहानी, उन्होंने पूरा अपना एक्सप्लेन कर दिया, ये उनकी मेमोरी ये है चाइल्डहुड की। बाद में वो एक काफ़ी अच्छी ऑथर बनी, उन्होंने फाइट करा, उन्होंने कार्लिजेल इंडियन स्कूल है ना उसके खिलाफ काफ़ी चीज़ों को लिखा और सच्चाई उनकी बाहर लेकर देखो वही आई, उन्होंने प्रोटेस्ट करा। जैसे बचपन में उन्होंने प्रोटेस्ट करा ना, आगे भी करा थ्रू हर लिटरेरी वर्क्स, उन अपने राइटिंग के थ्रू। जैसे आप आज पढ़े हो तो आपको सच्चाई पता चल गई। तो ये कहानी थी ज़ितकालासा की। अब पढ़ेंगे अगली कहानी जिसमें हम बामा की कहानी पढ़ेंगे। ओके गाइज, अब पढ़ते हैं हम सेकेंड पार्ट, जहाँ पे हम पढ़ेंगे जो हमारा नेक्स्ट पार्ट है जिसका नाम है we too are human beings. ये बामा ने लिखा है। बामा जो है गाइज बताती है अपने बचपन की कहानी। वो थर्ड क्लास में थी, बताती हैं जब मैं थर्ड क्लास में थी तो मेरे को स्कूल से घर आने में ना आधा घंटा लग जाता था, पूरा हाफ एन आवर। वैसे ज़रूरत बस दस मिनट की थी, बट मैं ऐसे ही घूमते फिरते आती थी मज़े से, इधर उधर दुकानों को देखते हुए। मदारी होता था, स्नेक चार्मर होता था सड़कों पे, तो आराम से मैं पूरी जितनी भी गैदरिंग मेरे यहाँ पूरी सड़कों पे होती थी ना, पूरा वहाँ उसको देखते हुए आ रही थी। आधा घंटा मुझे स्कूल से घर आने में लग जाता था। अब एक दिन वो ऐसा कुछ देखती हैं कि उन्हें लाइफ की कुछ रियलिटी समझ में आ जाती है अपनी लाइफ से रिलेटेड।
वो कहते हैं जब तक मैं बड़ी हुई थी तब तक मैंने ना किसी को ऐसे ओपनली अनटचेबिलिटी के ऊपर बोलते हुए बात करते हुए नहीं देखा था, बट मैंने कुछ इंस्टेंसेस अनटचेबिलिटी के जो है सफ़र करे थे। और वो अपने बचपन की कहानी आज हमें ही बताने वाली है।
ठीक है।
तो वो स्टार्ट ऐसी करती है, कहती है मेरे को स्कूल से घर जाने में तो वैसे तो बस दस मिनट का रास्ता था, बट मेरे को आधा घंटा लगता था जाने में। अब आधा घंटा क्यों लगता था, सबसे पहले उन्होंने मुझे हम लोगों को ये समझाया है। वो कहती है मेरा ओल्ड स्कूल बैग ऐसे मेरे एक शोल्डर पे होता था और मैं दस मिनट की वॉक को आधे घंटे में कवर करके घर जाती थी। क्या क्या देखती हुई जाती थी, देखो वो रास्ते में ये नोट्स बने हुए आप चेक करते रहो। कहती है मैं रास्ते में जितनी भी दुकानें होती थी बाज़ार को देखती हुई जाती थी। सबसे पहले रास्ते में उन्हें एक मदारी दिखता था, मंकी दिखता था उसके साथ में, फिर उन्हें एक स्नेक चार्मर दिखता था, फिर रास्ते में उन्हें एक साइकिल वाला दिखता था जो साइकिलिंग कर रहा था तीन दिनों से और तीन दिन से लगातार साइकिलिंग करता रहता था। फिर कुछ लोग आके उसके ना यहाँ पे नोट चिपका देते थे सो that उसको मोटिवेशन मिले और वो और पेडल करेगा। तो ऐसे करता वो उनकी सड़कों पे चलते रहते थे। फिर उनके सामने मरियाता टेंपल आता था, वहाँ बाहर भंडारा लगा होता था, वो वो सब देखती थी। और फिर गांधी जी का स्टैचू आ जाता था, आगे वो थोड़ी चलती थी तो गांधी जी का स्टैचू आ जाता था और उसके पास पास में बहुत सारे स्टॉल्स लगे हुए थे, वहाँ अलग अलग खाने की चीज़ें बिकती थी, तो वो ये सब चीज़ों को देखती रहती थी।
और फिर उनको
फिर उनको एक जगह दिखती थी, वहाँ पे एक आदमी जो है छोटे छोटे बीड्स की मालाएँ वगैरह बेच रहा होता था, तो हर स्पॉट पे वो रुक के हर चीज़ को देखता हुआ इंजॉय करता हुआ जाती रहती थी। कहती है मैं oh I could go on and on, मैं तुम्हें और भी बहुत बातें बता सकती हूँ कि किस तरीके से बहुत सारी बातें ऐसी थी। और उन्हें क्या दिखता था, और उन्हें जब आगे थोड़ा वो चलती थी ना तो पॉलिटिकल पार्टीज़ का कुछ स्टेज ऐसे सेट हो रखा होता था, वो स्पीचेस चल रही होती थी। एंड जब कुछ नहीं होता था देखने के लिए तो वो ना कॉफ़ी शॉप्स के बाहर खड़ी हो जाती थी और वो वेटर को देखती थी कि कैसे वो कॉफ़ी को ठंडा कर रहे होते थे एक कप से दूसरे कप में ट्रांसफ़र करके। और वहाँ आसपास में कुछ लोग बैठ के अनियन चॉप कर रहे होते थे, आँसू निकल रहे होते थे उनकी आँखों में से, वो सब वो देखती रहती थी। फिर एक आमंड ट्री आता था, यानी कि बादाम का पेड़ आता था, उसको देखती थी वो और धीरे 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 अपने घर आती थी। कहती थी रास्ते में मुझे कुछ वेंडर्स भी दिखते थे जो अलग अलग फ्रूट जो होते हैं ना, वेजिटेबल्स होती है सीज़न के according, mango, cucumber, sugar cane, अपने सीज़न के अकॉर्डिंग वो लोग वो बेचते रहे होते थे रास्ते में। इतनी ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल चीज़ें वो देखते हुए अपने घर आती थी। कह रही और मुझे काफ़ी बार कुछ ऐसी दुकानें दिखती थी, हलवाई की दुकानें, वो मीठे और जो है टेस्टी टेस्टी पकवान बेच रहे होते थे और हर स्टॉल पे खड़े होकर वो देखती थी और जो है फिर अपने घर पहुँचती थी। कहती अब एक दिन ऐसा ही हुआ कि मैं अपना बस्ता लेके अपने घर आ रही थी, ये सब चीज़ों को रोज़ देखते हुए आती थी मैं। एक दिन सडनली मैंने देखा कि मेरे गली के किनारे में एक थ्रेशिंग फ्लोर सेट हो रखा था। थ्रेशिंग फ्लोर क्या होता है, यानी कि वहाँ पे जो उनकी कम्युनिटी के ही लोग थे ना गाइस, वो कुछ काम कर रहे थे। जैसे अनाज जो होता है उसको साफ़ किया जाता है, विनोइंग जिसे हम कहते हैं ना कि उनको साफ़ किया जाता है, अनाज में से कड़ निकल जाए। तो वहाँ पे थ्रेशिंग फ्लोर सेट हो रखा था, साफ़ सफाई चल रही थी, अनाज की कड़ निकल रहे थे और वहाँ पे उनकी कम्युनिटी के ही बहुत सारे लोग काम कर रहे थे। कहती है वो कॉर्नर में मैंने देखा स्ट्रीट के, और वहीं पे एक साहिब बैठा हुआ था। कौन होता है? एक लैंडलॉर्ड बैठा हुआ था, हिंदी में साहिब कह सकते हैं। एक लैंडलॉर्ड बैठा हुआ था जो एक अपर कास्ट का था वहाँ पे, और वो सारे काम को अपनी देखरेख में करवा रहा था। वो कह रही वो एक बोरे के ऊपर साइड में एक पेवमेंट पे बोरा बिछा के बैठा हुआ था और वो सारा काम सामने चल रहा था, वो मतलब उन मालिक होगा ना, और वो सब लोग वहाँ पे काम कर रहे थे। कि सडनली मैंने देखा कि हमारी कम्युनिटी के एक एल्डर जो थे, उनकी कम्युनिटी के जो एक एल्डर थे, वो एक उनके हाथ में एक पन्नी सी थी, ठीक है, एक बैग था उनके हाथ में, और वो उस बैग को अंदर कुछ था खाने की चीज़, तो उसको ऐसे पकड़ के ला रहे थे उसके स्ट्रिंग से, सो that उनका हाथ उसको टच ना हो, ऐसे ऊपर से पकड़ के ला रहे थे। कह रही मैंने देखा उसको, उस पर ऑयली सा पैच था, तो मैं समझ गई वड़ाई है या फिर भाजी वाजी है उसके अंदर कुछ, और वो ऐसे चल के आ रहे थे उसको पकड़ के। कह रही मुझे वो देख के काफ़ी, फ़ोटो में देखो आप, ये देखो ये रही फ़ोटो, ये रही हमारी बामा, बस्ता इनके साइड में ये है। कह रही मुझे ये देख के काफ़ी अजीब लगा कि मेरे ये जो एल्डर है ऐसे क्यों चल के आ रहे हैं, मेरा मन कर रहा था मैं भी इनको कॉपी करूँ। और फिर इन्होंने देखा कि ये भाजी का ये जो भी पैकेट था, चाहे इसमें बड़ाई हो, ये उसको दे देते हैं ले जाके लैंडलॉर्ड को, लैंडलॉर्ड निकालता है उसमें से वड़ाई और खा जाता है, ठीक है। और फिर वो हंसते हंसते ये वाले सिनेरियो को देख के घर आ जाती है। घर आके वो कॉमिक वे में जैसे हमें बता रही है ना चल के ऐसे, वो कह रही है यही बात मैंने अपने भैया को बताई, अन्ना लिखा है। वो कह रही मेरे भैया को बिल्कुल हंसी नहीं आई, मुझे बहुत हंसी आ रही थी। तो फिर उस दिन उनके अन्ना बताते हैं, कहते हैं वो जो हमारे एल्डर हैं वो जान पूछ कर ऐसे वो बैग को पकड़ कर ला रहे थे, because जो वो लोग हैं, जैसे वो जो लैंडलॉर्ड है वो खुद को अपर कास्ट समझते हैं एंड उनको लगता है कि अगर हम लोग इस बैग को छू देंगे तो ये बैग पॉल्यूटेड हो जाएगा, इसलिए जो वो थे उन्होंने इंटेंशनली उस स्ट्रिंग से पकड़ा था सो that उस पर टच ना हो। अब ये बात सुन के जो है बामा को बहुत तेज़ गुस्सा आता है। आज तक उन्होंने इस चीज़ को कभी एक्सपीरियंस नहीं करा था कि ऐसा कुछ हो रहा है उनकी सोसाइटी में। आज जब उन्होंने अपनी आंखों से देखा तो उन्हें बहुत बुरा लगता है। वो कहती हैं अच्छा ऐसी बात थी, और अब उनको गुस्सा आता है। वो कहती है मेरा मन कर रहा है कि मैं खुद जाके इस बड़ाई के पैकेट को टच करूं और जो है ये कैसे लोग हैं, इन्होंने कुछ पैसा कमा लिया तो मतलब ये ये सोचेंगे कि ये हमें पॉल्यूटेड कह रहे हैं। She felt very bad from inside. और उन्हें ये भी फील होता है, वो कहती है हमारे कम्युनिटी के इतने नोन एल्डर हैं, ये काफ़ी रिस्पेक्टेबल मैन थे, ये इनके साथ ही ऐसा सलूक कर रहे हैं और इन्हें क्या ज़रूरत है ऐसे उसके लिए वड़ाई लेके जाने की लैंडलॉर्ड के लिए, खुद जाके लिया है ना वो लैंडलॉर्ड वड़ाई। उनके मन में बहुत गुस्सा भर जाता है कि नहीं मेरा मन कर रहा था उसको जाके मैं टच करूँ उस पैकेट को, और वो मनी मन सोचती है कि हमें इन लोगों के लिए ऐसा काम क्यों करना पड़ रहा है, क्यों हम उनके लिए उनके ऑर्डर्स पे वड़ाई लेकर आ रहे हैं। तो फिर उनके भैया उन्हें समझाते हैं, कहते हैं कि दिस प्रैक्टिस उनके साथ, उनकी कम्युनिटी के साथ बहुत बार होती है। और जो है अब बामा एक और इंसिडेंट बताती हैं। वो बताती हैं एक बार क्या हुआ, मेरे भैया जो है बाहर पढ़ते हैं कॉलेज में, कभी कभी जब वो घर आते हैं तो वो पास वाली लाइब्रेरी जो है उनके शहर से थोड़ी, उनके विलेज से थोड़ी दूर एक लाइब्रेरी है दूसरे विलेज में, बुक्स लेने जाते थे। तो ये तो पहला इंसिडेंट उनको पता था कि ऐसा कुछ हुआ उनकी कास्ट में। दूसरा वो बताती हैं कि क्या हुआ, एक दिन मेरे भैया पास वाली लाइब्रेरी से कोई बुक्स लेने गए थे, वापस जब वो आ रहे थे तो इरिगेशन टैंक्स के पास में दो आदमी उन्हें रोक लेते हैं और उनसे उनका नाम पूछते हैं। तो मेरे भैया ने उनको नाम बता दिया। नाम पूछने के बाद वो आदमी पूछते हैं तुम कौन सी गली में रहते हो, और गली में रहने का पूछने का सेंस ये होता है कि वो जानना चाहते थे कि वो कौन सी कास्ट के हैं, कि वो कौन सी कास्ट को बिलोंग करते हैं, वो अपर कास्ट के हैं या फिर नहीं है।
और ये चीज़ से बामा समझ जाती हैं कि उनके आसपास में ऐसी प्रैक्टिसेस हैं। अब बामा को बहुत बुरा लगता है ये सब के बारे में सोच के, जब उन्हें पता चलता है तो उनके भैया उन्हें समझाते हैं कि देखो अगर तुम्हें सक्सेसफुल होना है एंड इफ़ यू वांट कि आगे हमारी कम्युनिटी और हम लोग ये सब चीज़ों को फेस ना करें, तुम कभी फेस ना करो, तो तुम्हें अपनी पढ़ाई में ध्यान लगाना चाहिए। You should study as hard as you can, बहुत अच्छे से पढ़ाई करो, अपने फर्स्ट आओ, अपनी क्लास में अच्छे नंबर लेकर आओ, कोई तुम्हें नहीं रोक, एंड अच्छा नंबर लेकर आओ तुम।
स्टडी।
फिर बामा कहती है उस दिन जो मेरे भैया ने मुझे बात समझाई, मैंने गांठ बांध ली उस बात की और उसके बाद मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी। फिर मैं क्लास में फ़र्स्ट आई और जब भी मैं फ़र्स्ट आती थी तो मेरी सारी फ्रेंड्स और क्लास का हर बच्चा मेरे पास आता था, मेरे से बात करता था। एंड इस वे में बामा ने एक्सपीरियंस करा था गाइस अनटचेबिलिटी को, और जो है अपने भैया की बात उन्होंने मानी and she became number one student in her class. और आप देख सकते हो कि कैसे वो एक इतनी रिनोन्ड राइटर भी बनी और अपने एक्सपीरियंस को उन्होंने हमें इस चैप्टर के थ्रू भी बताया है। तो with this I am ending this video. आज खत्म हो चुका है गाइस हमारा विस्तास बुक का भी पूरा सिलेबस एंड जो है अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब नेक्स्ट वीडियोस क्या होने वाली है guys, that will be the revision batch of class twelfth English. ठीक है, आपका जो भी लेटेस्ट पैटर्न है सीबीएसई बोर्ड का, उसके क्वेश्चंस आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगे, चाहे वो एमसीक्यू हो, चाहे वो एक्सट्रैक्ट हो, चाहे वो लॉन्ग एंड शॉर्ट क्वेश्चन हो, you can go and check the revision batch. और अगर कोई क्वेरीज है तो पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। पूरा सिलेबस गाइज मैं पढ़ा चुकी हूँ, वन शॉट वीडियोस भी गिवन है, अलग अलग चैप्टर्स की भी वीडियोस गिवन है, मेरे वाइट बोर्ड पे भी वीडियोस है, डिजिटल बोर्ड पे भी वीडियोस है, सभी में बेहतरीन एक्सप्लेनेशन है। गो एंड स्टडी, आपको कोई डाउट्स नहीं रहेंगे। एक बार अगर आपने मेरी वीडियो से चैप्टर पढ़ लिया है तो you can go and watch all the videos. Best of luck for your class twelfth English exam. मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में रिविजन बैचेस में। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर नोट्स चाहिए तो एक तो आप कम्युनिटी से भी चेक कर सकते हो, दूसरा एक गाइड गिवन है मेरी इंस्टाग्राम आईडी से, वहां से भी जाके चेक कर सकते हो। तो once again bye bye, best of luck.
So finally पूरी की पूरी विस्तास बुक भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो आई होप अब तुम्हारे में बिल्कुल ऐसे कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि भाई ठीक है, अब हो रही है सौ में से सौ की तैयारी पूरी। तो अब हो गई विस्तास भी पूरी कंप्लीट। अब क्या बचा, अब बची पोइट्री फ्लेमिंगो की, तो वो कल आ जाएगा लाइव हमारा। तो कल पढ़ेंगे पोइट्री, फिर राइटिंग और रीडिंग सेक्शन को भी ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे बैक टू बैक। अभी भी कोई डाउट्स है तो पूछ लेना कॉमेंट सेक्शन में, ऐसे लगता नहीं कोई डाउट्स बचे होंगे आपके, ठीक है। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नोट्स के लिए कम्युनिटी इंस्टाग्राम दोनों से जाके देख सकते हो। और जो है गाइज एक बार आज प्लेलिस्ट को चेक कर लेना, मैंने प्लेलिस्ट रिक्रिएट कर दी है, आप इसको बैक टू बैक किसी भी दिन देख सकते हो।
जो वीडियो है आप।
मैंने इसकी प्लेलिस्ट बना दी है हर एक चैप्टर की, back to back back to back जाके पढ़ते रहो। ट्वेंटी फोर फरवरी को हमने लगानी है आग अपने पेपर में, शीटों पे शीटें भर के आनी है भाई। तो मेरे भाई बहन तुम्हारा नाम पढ़ूंगी अब मैं कमेंट सेक्शन में, कितने बच्चे बहुत ध्यान से पढ़ रहे थे। मैं चलती हूँ, बाय बाय, ठीक है, एंड बेस्ट।